कि आई गेस वी आर आप्सुलूटली लाइफ वड़ाफट से एक बढर कंफर्म कर दो कि हमारा अज वीजियो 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 और वीजियो वीजियो ऑद्यो एकदम बेतरीन तरीके से प्रॉपर है गया अरे वाई साव क्या वात है सार आज तो सरा मातंग मचाने वाले है नहीं, बराबर किसी चीज़ का तुम टेंशन लोगे नहीं, तुमको जो भी रेलिवेंट चीज़े सब मैं करवा दूँगा, ठीक है, तो चालू करते हैं आपन फटाफट से, एक बार एक बार कन्फर्म करों के सब कुछ सही है क्या, आवाज वगेरा तुमको आ रही है, येस अब वो क्या-क्या बात है, ध्यान से सुनना, अरे-अरे, बस-बस, अब सुन लो, सुन लो, बस हो गया, गुड मॉरिंग तुमारा, कितना लिखोगे, अच्छा ठीक है, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक भी कर देना, ठीक है, अब, जब भी भी आप अब देख रहे हो, एक बात का ध्यान लखना, नोट्समा चेंज करना, आपके बात जो नोट्स है वो लेकर बैठो, आपने जिन से भी पढ़क है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप अपने नोट्स लेकर बैठना, आपके सहूलियत के लिए, आपके convenience के लिए, यह जो होते हैं, मैंने कल कंपाइल करके मेरे टेलेग्राम पे शेयर किये थे, तो just because मैंने शेयर के, इसका मतलब यह नहीं कि आपको उसको प्रिंट लेना ही है, यह मैंने क्यों शेयर किया ताकि कोई solution वगेर आपको तुरन नहीं मिलता रहेगा, तो आप इस बोड नोट से ढून स अब इस मैराफ़न में मैं आपको concept भी कराऊंगा, question भी कराऊंगा, सिर्फ दो-चार बाते ध्यान रखना, सबसे पहली बात, आप जब यह मैराफ़न देख लोगे, उसके बात जब self study करोगे, तो जादा focus आप किस पर रखोगे, जादा focus आप सिर्फ वॉसिफ questions पर रखोगे, बराबर किस पर focus रखोगे, पहली चीज, उसके अलावा, जब आप यह मैराफ़न देख रहे हो, तो there is the possibility कि आपको कुछ कुछ चीज़े recall ना हो conceptually, तो suppose for example, मैं बढ़ा रहा हूँ और आपको है ना, यह decommissioning वाले concept recall नहीं हुआ, star mark करना, तो अब क्या करेंगे, star mark क्यों करवाया, जब यह index 16 को self study करने का time आएगा, तो जो concept आपने star mark कर रखे, आप सी वो concept पढ़ोगे, और उस अच्छे समझ गया, बहुत ही शानदार, अब बीना किसी बात के, बीना किसी रुकावट के, शुरू करते फटावट से, चलो, आ जाईए, तो अच्छा मैं बता दू, अपना flow का tension मतलो, अप मैं जीस sequence में करते वे जा रहा हूँ, उस sequence में करते वे चलना, आराम आराम से, ब्रेक कब होगा, क्या होगा, आपने ब्रेक लेने तो आये नहीं है, जितना खीचा के खीचेंगे, जब लगा ब्रेक के जरुवत आपने ब्रेक ले लिया करेंगे, तो अपने को चिंदा करने की जरुवत बिल्कुल भी नहीं है, चलो, so, let's start the session in, अरे, शुरू करते हैं, इसका property plant equipment, अब सबसे पहला point इसके अंदर definition है, definition अपने को इतना relevant है नहीं, but फटा वर देख लो, tangible, health for use, expected to be used for more than one period, ठीक है, ध्यान अटना, मत भी health for use हेगा, तो पीपी रहेगा, उसके पीपी के अंदर एक और चीज़ कवर है, bearer plant, इसका source कहा से होता है, आपको पता है, इन्डेस, फॉर्टिवर में तरी सम्तीन ओना इस बायलोजिकल असेट, उसमें दो तरह के होता है, एक होता है, प्लांट एक होता है, अब प्लांट के दो बाइफरकेशन होते है, bearer, non-bearer, तो ऐसे कोई भी प्लांट जिसका life more than one year है, उसको बलते है, bearer plants, क्यूंकि एक साल से जाधा तक, farmer को तो produce देने वाल है, just like a machine, जैसे machine से एक साल साथ output मिलने वाल है, वैसे farmer के लिए bearer plant से एक साल साथ उसको mangoes मिलने वाले है, बराबर तो इसके लिए bearer plant भी कहां कवड़ है, index 16 के अंदर कवड़ है, उसके बाद, recognition criteria, किसी भी PP को अब रिकॉर्ट कप करोग only when definition is met, PP treat करेंगे only when definition is met, definition नहीं meet किया, तो inventory treat करने का, ध्यान नकना, अच्छा, उसके अलावा, अगर आपके बास बहुत सारे insignificant, छोटे-छोटा items है, जैसे screws हो गया, net bolts हो गया, तो क्या हम उसको aggregate करके, एक single PP मान सकते है, वो बलता है, aggregate कलो को दिक्कत वाली बात नहीं है, उसके लावा, अगर आपके बास को safety या environmental equipment है, जैसे pollution control equipment हो गया, आप ऐसा कुछ काम करते हो, जैसे pollution होता है, तो इसको control करने के लाए आपने कोई asset install किया हो है, तो क्या वो भी PP होगा, हाँ, वो PP होगा, वो indirectly assist करता है, ठीक है, ध्यान रखना, अच्छा, आगे बढ़ते है फिर आपन, उसके बाद, बोला हुए measurement, अब measurement के अंदर दो चीज़े, एक है initial measurement, एक है subsequent measurement, एक है subsequent measurement, इनिशल का मतलब क्या होता है, कि अब day 1 पे मुनना, day 1 पे आप कौन से value पे record करोगे, तो day 1 पे हम always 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 at cost को record करेंगे, उसको बलेंगे initial measurement, फिर आते है subsequent measurement, subsequent measurement में हमारे पास अगर आपने asset को purchase किया है, तो purchase के अंदर क्या क्या आएगा, जैसे दुकान में का खरिद लिया मेन asset, अब यह purchase cost में क्या के include करना है, ध्यान से सुनना, सबसे पहले purchase price, अगर आपको कोई trade discount मिला है, what is the meaning of trade discount, normal course of business में को discount मिला है, उसको trade discount बोलते है, तो अगर ऐसा कोई trade discount म मिलने वाल है, उसको आप add कर देना, उसके लावा सारे directly attributable expense consider करो गया, बराबर इसमें क्या के include करोगे, इसमें employee cost आएगा, cost of site आएगा, delivery cost आएगा, अब इसमें सबसे important क्या है, cost of testing, पीपी को ready करने के पहले हम कभी-कभी test कंड़क करते है, तो उसमें जो भी खर्चा आया वो हम क्या करेंगे, add करेंगे, लेकिन अब इसमें important बात है, ध्यान से मेरी बात सुनना, ये बीच में amendment भी आया था, RTP के अंदर सुनलो फटाफट से, अब suppose मैंना testing का खर्चा है, 100 रुपे का, बराबर अब testing का खर्चा करते करते कभी-कभी क्या होता है, हम कुछ misilliness income भी सौ रुपे का, लेकिन जो testing के through misilliness income generate होई, वो 130 के generate हो गई, तो उस case में, जो अब income जादा है न, तो ये जादा income को क्या मैं profit and loss में transfer करूँगा, दा answer is no, बोलता है इसको भी आप cost से adjust करोगे, cost से adjust करने का मतलब क्या होता है, जब expense जादा होता है, तो cost में add करते, जब income ज general खर्चे है, advertising वाले खर्चे है, initial operating losses है, वो consider नहीं होगा, मैं आपको आसान बाशा में समझाता हूँ, अगर ऐसा कोई भी खर्चा है, जो PPE को ready करने में relevant नहीं है, वो consider नहीं करना, ठीक है, उसके लवा, एक और example याद रखना, कभी-कभी क्या होता है, हम कोई site को, एक car parking site क की तरह use कर लेते है, तो उसमें जो भी आप income कमाऊगे, suppose land है, construction शुरू नहीं किया है, तो उसको मैंने car parking के तरह use कर लो, थोड़ा सा income generate कर रहा हूँ, ये income आपकी profit and loss में जाएगी, ज्यान रखना, ठीक है, उसके लवा cash discount मेला है कुछ भी, तो वो भी जाएगा आपके profit and loss के अंदर, ठीक है, तो ये मैं जब asset purchase करूँगा, तो क्या क्या है, उसकी बात कर रहा हूँ, अब इसमें सबसे important है cost of decommissioning, dismantling site restoration, कभी कभी क्या होता है, मैंने PP आज खरीद लिया, किदर install कर दिया, 10 साल तक use करूँगा, लेकिन government ने बोला है, जिदर आपने PP को install किया है, जगे को आपको level proper करके देना पड़ेगा, उसको बलते है, site restore करके देना, तो site restore जब करोगे, तो उसमें खर्चा आएगा, अब ये खर्चा आज नहीं आएगा, ये खर्चा 10 साल के बाद आएगा, और ये पक्का पक्का आएगा, तो ये directly attributable expense तो होगा, क्योंकि पक्का पक anchor करना ही है, क्यों PPE की वज़े से anchor करना है, तो क्यूंकि 10 साल के बाद anchor करना है, तो आज आपने इसको कोई से value पर record करेंगे, आज आपने इसको present value पर record करेंगे, ध्यान रखना, कौँन से value पर, present value पर, present value निकालने को आता है न, अभी मैं azume करो, exam को टेम देख रहा तो ये अब पीपी में तो आड़ कर दिया आपने उसके बाद जो प्रोविजन है इसका क्या होगा फ्यूचर में इसको आप एवरी यहर के एंड पर वेरी गोड आशर आपको आता है या अन्वाइंडिंग करेंगे एवरी यहर के अन्वाइंडिंग करोगे इसकी तुमको समझ माता अब मुझे बता दो लाग के बदले टू पैसा एक साल के बात दूंगा तो वह जो ट्वेंटी ताउजेंड एक्स्टा चाज कर रहा है वह इंट्रेस्ट के लिए चार्ज कर रहा है तो यह इंट्रेस्ट आप असर की कॉस्ट में कप्तलाइज नहीं करोगे ठीक है इसको आ और वो बॉरिंग कॉस्ट इंडेस्ट 23 के सबसे होता रहेगा तब वरना इंटरेस्ट प्रॉफिट लॉस में जाएगा वो जब बॉरिंग कॉस्ट है तो आप उसकी बाते कर लेंगे चिंता आपको करने की जरुवत नहीं है बहुत शांदर यह अगर आपने असेट परचेस क चलो मैं लिखा वह दिखाते हो मैं आपको एक्षेंच में 3 प्रेफरेस्ट है सबसे पहला प्रेसर किसको दो गया सुन ना its कि अधर अंजर जा नहीं जो asset बहार जा रहा है उसके लिए ध्यान रटना, बहार जाने वाली चीज carrying amount पे भार जाती है, तो ये जो preference दिया हुआ है, वो किसके लिए दिया हुआ है, वो incoming asset के लिए दिया हुआ है, तो पहला preference क्या है, क्या बात रिट क्या शांदर आंसर के है तुमने, पहला preference is, fair value of asset given up plus cash paid if any, तो फर्स्ट प्रेफरेंस है, सेकंड प्रेफरेंस क्या है, fair value of asset acquired, मतलब जो asset acquired क्या उसकी fair value, थर्ड प्रेफरेंस अगर दोनों का fair value available नहीं है, तो carrying amount of asset given up plus cash paid if any, बराबर ये plus cash paid क्यू लिखा है मैंने, ये आपको मैंने ऐसा समलो याद रखने के लिए लिखा है, जैसे given up, अगर आपने asset दिया है, साथ में cash भी दिया है, तो cash paid भी given up में automatically आही जाता है, बटा भूलो ने इसलिए मैंने अलग से भी लिखा दिया है उसको, ठीक है ध्यान लखना, तो ये तीन preference किसके लिए, incoming asset के लिए है, outgoing के लिए नहीं है, outgoing तो carrying on पर भार जाएगा, ठीक है अपन record कर लेंगे, अगर कुछ difference आते हैं तो वो जाएगा profit and loss के, अंदर उसको बलते profit on exchange, ये था अगर आपने asset exchange में acquire किया है, या normal value वगएरा पर दिया, उसकी बात आपने इंडेश 20 में करेंगे, खतम हो गया ये, ये मेरा नन्ना मुन्ना क्या था, initial measurement, फिर मैं आऊंगा भी subsequent measurement के ओपर, कि आप किसी भी PP को subsequently कैसे measure करोगे, उसके रहे हमारे पस कितने model है, दो model है, एक है कॉष्ट मॉडल, दूसरा है रिवालुएशन, रिवालुएशन मॉडल, अच्छा कॉष्ट मॉडल क्या बोलता है, एक्जामपल दे रहे हैं, सबोज आपने PP को 10 लाक में खरीदा, लाइफ 10 येर्ज है, अब आपने एक साल यूज किया, तो एक साल से डेप्रिशेट करोगे, तो येर वन के एंड पे कुन से वालुए पर दिखेगा, 9 लाक में बस, इसको कॉष्ट मॉडल बोलते है, खरीदो, डेप्रिशेट करो, कैरिंग और पर दिखा दो, कॉष्ट मॉडल, ठीक है, अब रिवल मॉडल में क्या होता है, रिवल मॉडल में होता है, सब अपने पीपी खरीदा 10 लाक में, एक साल अपने क्या डेप्रिशेट, वैलू क्या बची, 9 लाक, अब ऐसा मालनो, रिवल मॉडल में, उसी साल के एंड पे, फेर वालू निकालता हूँ, तो मैंने निकाली फेर वालू, ठीक है, निकाली फेर वालू निकली 12 लाक, ठीक है, तो मुझे गेन आएगा न, क्योंकि 9 लाक से वालू 12 लाक होगी, तो गेन हो गया, तो मैं एक गेन बुक करूँगा, gain book करूँगा तो entry का मारूँगा मेरा PPE का value बढ़ रहा है तो बोलूँगा PPE account debit to revaluation gain because gain income है तो credit होएगा इससे मेरा होएगा क्या इससे मेरा PPE का value बढ़ जाएगा है ना तो अगर मैं आपसे पूछू अब मेरा revised carrying amount कितना रहेगा मेरा revised carrying amount perfect answer to lx पर देखेगा इसी को बोलते revaluation model मतलब revaluation model के अंदर मैं अपने नन्ने मुन्ने पीपी को किस पर रखता हूँ fair value पर रखता हूँ इतना आसान है भाई सावी है बस और gain book करने को आना चे जाएगा उसकी बात अभी में नीचे करूँगा सब को समझ पढ़ता है यह वाला बात ठीक है तो cost model तो simple है अब अगर आप reval model follow करोगे तो कुछ बात आपको ध्यान में रखनी है कितनी बात है कुछ बात साल में दो बार तीन साल में एक बार कैसा तो बोलता कर अगर asset की value में changes significantly होता है तो हर साल एक बार करना पड़ेगा लेकिन अगर asset की fair value में changes significantly नहीं होता है तो तीन से पाट अब इसके अंदर यह है treatment of accumulated depreciation on data of revaluation जब आप revalue कर लोगे तो पुराने वाले depreciation का क्या होगा यहां ध्यान रखना सबसे पहली बात पुराने वाले अपन क्या करेंगे मैं आपको सिखाता है example लेके सीखते है suppose मेरा asset 100 lakh का है ठीके अब मैंने 2 साल तक asset को use किया तो 2 साल depreciate किया carrying amount कितना बचा 60 lakhs ठीके अब मैंने किया fair value okay 75 lakhs तो मेरा gain आगया 15 lakh रुपेगा ठीके अब यह जो पुराना वाला 40 lakhs का accumulated depreciation है उसका क्या होगा तो उसको treat करने कितने मितर अपने पास perfect answer 2 method है क्या बात है क्या बात है 2 method है अपने पास सबसे पहला method क्या है या तो आपन उसको eliminate कर देंगे या eliminate नहीं करेंगे ठीके और gross block के अंगिस्ट बाहर कर देना उसको तो accumulated depreciation account debit to gross block 40-40 उसके बाद जो gain था वो book करने का लग से PPE to revaluation gain ठीके तो इससे हुआ क्या मेरा PPE का net block gross block दोनो 60 पर आ गया revaluation gain 15 का हो गया पीपी मेरा दिग गया 75 ठीक है अच्छा एक दूसरा method भी है कि आपन उसको eliminate नहीं करेंगे अगर eliminate नहीं करेंगे तो कित्ते step follow करने का अपने को यादे क्लास में discussion 3 step follow करेंगे कित्ते step 3 step सबसे पहला आपन ढूंदेंगे percentage gain अब percentage gain कैसे ढूंदेंगे भाई स asset ठीक है तो मैंने बोला 15 divided by 60 में को 24 पसंट का gain आया अब यह percentage gain आप 2 amount के उपर अपलाए करना एक gross block के उपर और depreciation के उपर ठीक है तो gross block पर अपलाई किया मेरा value आए 25 रूपीज डेप के उपर apply किया मेरा value आए 10 रूपीज ठीक है अब gross block और depreciation दोनों को इतने value से increase कर दे और balancing figure by default आपका revolution gain आएगा तो इससे होगा क्या मेरे balance sheet में gross block 100 के बदले 125 दिख गया depreciation 40 के बदले 50 दिख गया और net block 60 के बदले 75 दिख गया अब आप बोलोगे सब किया क्यू फटा फट से logic सुन लो इसका ताकि आपको अच्छे से याद रहेगा वो बोलता है आपका basically जो net block है जो net block है वो 60 से 75 हो रहा है तो इसमें किता पसंड का increase हो रहा है 25 पसंड का increase हो रहा है तो बाकी दोनों को भी प्रोपोस्टे 25 पसंड से increase कर दो यह logic है अच्छा यह पहले वाले method में क्यू नहीं होते है विकॉस पहले वाले method में आपन यह eliminate कर देते और gross block यह आपन 60 के पर ले आते हैं तो करनी की जरुवत नहीं है इसलिए दो method चलो लॉजिक भी discuss कर लगे क्या बात है सर मजा आ गया ठीक है आगे बढ़ू आगे बढ़ू सर अब इसके बाद था revaluation to be applied to entire class of asset जब आब revalue वगेरा करोगे तो suppose मेरे पास land है तो जितने भी lands है सब पे revaluation सब पे सब पे revaluation ऐसा तो entire class पे same class पे same method लगाना पड़ेगा अब same class का मतलब क्या होता है जिसका nature से मैं characteristic से मैं उसको same class बोलते है अब example ले रहा हो ध्यान से सुनना suppose मेरे पास बहुत तरह की building है और मैंने एक building को revalue किया तो कि मैं बाकी building को भी revalue करूंगा depend करता है अगर एक industrial building है और एक office building है just because surname building building है इसका मतलब भी नहीं कि सब को revalue कर देना सबोज मेरा सरनेम आका शम्मानी हो गया तो मैं कि अम्मनी का बेटा हो गया है तो सभी वैसे बच्छो भी है तो just because दोनों building है इसका मतलब भी नहीं कि दोनों को आप revalue कर दोगे industrial building का nature अलग है office building का nature अलग है तुम समझ रहे हैं समझ गये सा ठीक है तो उस पर लगला method चल जाएगा उसके बाद treatment of revolution gain and loss यह भी बड़ा का चीज है ध्यान से सुनना treatment of real gain loss चलो मैं आपको यहां दिखा भी रखा यहां से देख लो रीवल gain loss का जाएगा ठीक है रीवल का मतलब unrealized gain loss है नहीं है क्योंकि आपने fair value पर रखा तो gain arise हुआ था तो देख पहले पूछने का जिंदगी में कब revalue किया मैंने बोला जिंदगी में first time revalue किया तो जिंदगी में पहली बार प्यार हुआ है तो बोलता है gain आया तो OCI में transfer करने का OCI में भी NR में transfer करने का ठीक है अगर जिंदगी में पहली बार प्यार हुआ है पहली बार revalue और loss है तो कहा transfer करने का उसको profit and loss में transfer करने का ठीक है यह समझ गया अब अगर आपने subsequently revalue किया है मतलब दूसरा प्यार है दूसरी बार revalue कर रहे हो और gain आया तो directly OCI नहीं loss में gain को transfer करोगे उसके ऊपर कोई और gain आता है तो वो OCI में जाएगा ठीक है मैं example देता हूँ इधर ध्यान दो सबसे पहले में loss आया सब्सेक्वेंट रूपीस का ठीक है और बात में gain आया 130 का तो पहले क्या करोगे to the extent of previous loss पहले 100 रुबे का gain profit loss में जाएगा excess 30 का gain OCI में जाएगा वासर example भी लेला मज़ा आ गया आगे बढ़ जाता हूँ अभी loss आया मतलब सबसेक्वेंटी loss आया तो फिर तो देखो पहले क्या था अभी loss पहले भी loss तो यह वाला loss profit and loss अभी loss लेकिन पहले का gain था तो फिर जितना previous gain था उतना loss आप profit and loss में transfer करोगे उतना loss आप पुराना gain है उतना loss OCI में जाएगा balance loss profit and loss पर जाएगा सर समझ मा आ गया मज़ा आ गया सर ठीके तो यह था treatment of gain and loss अब काफी बच्चे एक सवाल पूछते सर OCI R-NR के अंदर फरक है मेरी बात ध्यान से सुनना 20 सेकंद के अंदर confirm कर दूँगा R-NR का मतलब क्या होता है R-N R-NR का full form क्या होता है non-reclassifiable to PNL अब अगर OCI NR होता है तो क्या होता है जब आपका PPE बाहर होएगा तो जितना भी revaluation profit आपने book किया है वो सीधा revaluation surplus से निकल कर retained earnings में transfer होएगा मतलब directly within other equity transfer होएगा NR का मतलब होता है not classifiable to PNL तो जब आपके PPE book से बाहर जाएगा तो जितना भी आपने OCI में profit book करके other equity में जागा किया रहेगा वो other equity के revaluation surplus से निकल कर retained earnings में जाएगा लेकिन अगर यही OCI R होता R तो जब PPE बाहर होता है ना तो जितना भी आपने revaluation surplus में profit book किया है वो पहले PN channel में transfer होता है उसलिए बोलते री classifiable to PNL समझ गया यह कब करना जब PPE बाहर होगा तब है ना तो NR होगा तो उसको profit loss में लेकर मत आना उपुराने profit को उसको सिधा retention में डाल देना लेकिन अगर R होगा तो उसको लेकर आने का समझ में आता है यह वाला बात समझ गया सर क्या ब इसका मतलब क्या है होता क्या है जब भी आप कोई OCI में profit बुक करते हो OCI अनर में profit बुक किया यह अनर का profit ultimately other equity के reval surplus में जमा होता हूँ चलता है ठीक है अब यह जिंदगी बर surplus के अंदर ही पड़ा रहेगा यह क्या होगा इसका तो यह surplus से कब यह basically non free reserve होता है ठीक है तो क् surplus से निकल कर return earnings में जाएगा यह तो आपको मैंने बताया था जब आपका पीपी बुक से भार हो जाए लाइफ खतम हो जाया या पीपी बेस दो तब यह optional निये करना ही पड़ेगा आपको इसमें important वाला क्या है excess depreciation कभी कभी क्या होता है अब इसका example बताओ sir excess depreciation का मतलब क्य ठीक है अब तो आपका revised carrying amount कितना हो गया fair value पादेगा 12 lakhs लाइफ कितनी बच्ची है 9 years तो आपको पता है ना जब आप रिवालू करते हो carrying amount बढ़ता है तो आपका depreciation prospectively increase होता है your depreciation increases prospectively यह बात पता है आपको पता है ना sir ठीक है अब तो आपका depreciation year 2 में कितना आ गया 1.33 आ प्रीशन की वजह से excess depreciation कितना आया मैं बुलूँ 0.33 आ गया company ना option दे रखाए आप चाहो तो इतना excess depreciation surplus से निकाल कर RE में हर साल transfer कर सकते हो इतना excess depreciation surplus से निकाल कर RE में हर साल transfer कर सकते हो बराबर तो मैंने बता देको surplus से निकल जाएग उत्ता excess depreciation RE में चला जाएगा, यह इ जब लोज आगा तो पॉसिबल नहीं है चलो ठीक है आगे बच आते हैं फिर अपना आगे आता है क्योंट आगे कुनसा है component accounting अब कभी कभी क्योंता है एक मेर्वाट करना होटा है टागे टो हाँ क्लास वालों को याद अगया था जेट प्ले इंजन वाले एक्जामपल है ना तो आजाओ इदा दिखा जाताओ फटाफट से आपको तो सब्स प्राइवेट जेट था 100 लाग रुपे का इंजन का लाइफ फाइवेस बॉड़ी का लाइफ 10 यह तो क्या करने का आपको प्लेस कर दिया अप जो भी आपने उपर है कॉंपने ओनट के रहें च और पर दीके और आप ने वाले आपने वाले पर आपने सब्सक्रांट कर डेंडर माइनस कर देना, ठीक है तो क्या जब भी आपने कोई component रेप्लेस किया, तो नए वाले component का value एड़ करोगे, पुराने वाले component का value माइनस करोगे, ध्यान रखना, अब इसमें भाइफर केशन दे देना, कि इसमें से नया engine का value इतना है, बॉड़ी का लाइफ इतना है, नय engine का ज तो प्रॉब्लम नहीं थी ना अगर सबका लाइफ ही सेम है सबका साथ में हपीवटे में आएंगे फिर उसके बाद अगर कोई पार्ट रिप्लेज करोगे तो पुराना वाला वाला वैलू रिकॉर्ड करना वासान मजह आ गया ठीक है उसके बाद अगला पॉइंट सब्सिक्वेंट कोश्टिंग कर एक बार पीपी खरीद लो उसके बाद आपने उसके ओपर कुछ सब्सिक्वेंटली खर्चे किये मतलब एक बार रिलेशन्शिप में आ गये उसके बाद हर साल पॉपकॉर्ण खिला रहो पिक्चर दिखा रहो उसको बोलते सब्सिक्वेंट कोश्टिंग कर वासर मज़ा आ गया थीक है अब इसमें देखना पड़ेगा खर्चा किस नेचर का है अगर रिपेर से मेंटरेंस वाला खर्चा है तो वो जाएगा आपके प्रॉफिट लॉस में अगर आपने कोई पार्ट रिप्लेस किया है अगर आपने कोई major component रिप्लेस किया है तो उस case में फिर क्या करेंगे उस इसमें यही इंपोर्टेंट है, ध्यान रखना, यह इंपोर्टेंट स्टार माग कर लो, अब इसका मतलब क्या सुनना, सपोज आपका प्लीन का लाइफ 20 यर्ज है, गौवन बोलता है, एवरी पाथ चाल में इसका इंस्पेक्शन करने का, है ना, तो क्वेश्चन इस, क्या आप day one पे inspection अलग से करोगे है? नई, day one पे जब asset मिलेगा, वो तो inspect हो के यह आए रहेगा, और हर एक inspection किते साल में कंदग करना है? पात साल में, इसका मतलब जब day one पे asset आपको मिला है, तो वो inspect होके आया है ना, तो वो बोलता है, इसके उपर भी component accounting apply कर देना, तो इसमें e इसमें एक इन्सपेक्शन का खर्चा is already included, उसमें इन्सपेक्शन वाला खर्चा is already included, तो इसके चते एक्जामपल देखो फटावट सहीदर, सपोज मैंने बोला कि नॉर्मली इन्सपेक्शन करोगे, तो टुडेश्ट टम में 10 लागा खर्चा होता है, तो ऐसा माल लेनेगा क कि 100 लाग के अंदर 10 लाग का इन्सपेक्शन खर्चा is already included, और अगर खर्चे का इन्सपेक्शन के लिए इतना बाकी के लिए इतना, तो इन्सपेक्शन का वालडेटी कितना था सिफ पात साल, तो इसको फाइवेज मार्ट करोगे, और बाक के से लिएज को 20 लाग, मतलब इ बहुत शानदार, चलो, आगे बढ़ जाते है, उसके बाद आएग अपना land and building, वो बोलता है land and building है, तो land and land अलग करनेगा, building, building अलग करनेगा, land जनरल लाइफ infinite अदर depreciate नहीं करनेगा, हाँ, बाइचांस, land ऐसी नेचर के हुई, इसका लाइफ finite है, तो depreciate कर देना, लेकिन building तो always depreciable होती ही, ठीके ध्यान रटा, उसके बाद, depreciation, वो depreciation का मतलब क्या होता है, depreciation का मतलब है, आपन जो asset को capitalize करते है, हर साल profit loss में डालने को बोलता है, depreciation, method कोन से, SLM, WDV, universal production, ध्यान रखना, depreciation revenue के बेस पर आप चार्ज नहीं कर साते, यह नहीं कि मैंने जितना बेचा मत करना, जब वो ready हो जा तब depreciation कर देना, एक और चीज होती है, स्केंदल, suppose ready हो गया 1st FEP को, मैंने use करना शूरू किया 1st March को, आपने use कब से क्या फरक नहीं पड़ता, ready हो गया ताना 1st FEP को, 1st FEP से depreciation कर देना, उसके लावा, cessate मतलब बंद कप करेंगे, या तो asset base दो के या फिर asset 105 में चला जाएगा तब, अब पूरा EFR पढ़के आया तो मालूम रहेगा, 105 में जाएगा, जैसी 105 में आया, depreciation ceases, ठीक है, नहीं या तो बढ़ा दूंगा, उसके लावा, depreciable amount क्या होता है, जब SLM follow करते हो, तो आप कैसे करते हो, cost minus residual value, divided by the life, तो इसका मतलब आप तो आपको जितने साल में benefit मिलेगा, आप उतने साल में depreciate करना, ठीक है, ध्यान रखना, उसके लावा, जो भी ये method है, आरवी है, useful life है, इसको आप every year review करने का, इसपर India से change हुआ, तो change in accounting estimate, estimate का change क्यों गोलते है, क्योंकि आप इसको prospective accounting follow करने का, पुराना change नहीं करने का, उ अब मैं थर्ड येर पर आया, और मुझे मालूम पड़ा, सो नहीं, 120 इंकर करना है, उसको बलते है, changes in decommissioning, restoration, similar liabilities, मतलब ये जो change है, ये unwinding की वेड़े से change नहीं हो रहा है, मेरा जो original estimate था, वो ही change हो गया, तो change का effect कैसे देंगे, इसका better understanding question के अंदर आएगा, लेकिन, concept समद लो पहले, कि आपने इसका effect कैसे देंगे, suppose आपको सबसे पहले ये देखने का, कि asset को उनसे model पे ह है, एक simple सी बात धियान रखना, अगर decommissioning amount change हो रहा है, calculation मैं सिखा दूँगा, but effect कैसे देंगे पहले वो समद लो, अगर asset आपके cost model पे है, तो जो भी change है, उसको cost suggest करने का, इतना याद रहेगा, सर कैसे, suppose मेरा decommission का खर्चा बढ़ गया, खर्चा बढ़ने समय क्या करता ह लाइबिलिटी बढ़ाता हू, टू प्रोविशन बढ़ाऊंगा, तो debit क्या कर देना, पी-पी, suppose मेरा decommission का खर्चा गिर गया, तो लाइबिलिटी कम हो रही है, तो provision debit करूंगा, credit क्या कर देना, पी-पी, तो आप basically cost model में PP से adjust करना ये changes को, simple, अच्छा, अगर आपका यही asset reval model पर होता तो, तो जो भी change हो रहा है, उसको आप revaluation gain loss adjust करोगे, कहां adjust करोगे, revaluation gain loss है, इसका मतलब, suppose मेरे provision को increase करना है मुझे, तो मैं बलूँगा 2 provision, debit क्या करने का reval loss, simple, आपका मेरा provision गिर रहा है, तो मैं बलूँगा debit provision, credit क्या करने का, credit all gains, revaluation gain, इतना याद रहागा क्या, इसका मतलब asset कौन से model पर वो देखो, cost model पर cost adjust करो, reval model पर revaluation gain loss की तरह, मज़ा आ गया सर, है ना, मज़ा आ गया, यह अपने concept को आपने कर दिया, रफा दफा, भाई साब क्या मज़ा आ गया सर, अब concept ही नहीं, आकाश कंदू की खास बात क्या है, question भी कराएगा, सब को दो तरह question होगे, एक तो जिसका मैं बात ही नहीं करूँगा, last day पर सब करते मत बेटना, बेवकूफू की तरह, ठीक है, येडी की तरह सब करते मत बेटना, खतम हो जागा तुमारा काम, सब मत करना, अपने marking को भरुसा करना, और तुमारी marking ने तो मेरे पर भरुसा करना, ठीक है, मैं ये नहीं बोला, जो mark करूँगा, वो ही आएगा, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ, मैं बोला, mark करा होए questions किये, तो कोई भी question आतो बना लोगे, तुम समझ रहे हो क्या, तो मैं वो question बताऊंगा, जो आपके सारे concept cover कर जाएंगे, ध्यान रखना, ठीक है, तो दो तर टीन थी, ठीक है, 1 CR की, बोलता है, day 1 पर अपने को breakdown नहीं दिया हूए components का, ठीक है, अब life 10 years है, अब चाप breakdown क्यों नहीं दिया components का, शायद हर एक component की life सेम होगी, इसलिए breakdown नहीं दिया अपने को, अब बोलता है, 6th year के end पर मैंने part replace कर दिया है, ठीक है, जो आपने part replace किया ह उसका नया value 45 lakhs है, ठीक है, अब discounted वगरा दिया हूँ, अब ये क्यों दिया आपको समझेगा, तो करना क्या है, 6 साल के end पर आप आए, तो पहले 6 साल के end पर value पर आजाओ, ठीक है, तो मैं लेके आता हूँ को 6 साल के end की value पर, इधर को, इधर गया मेरा, illustration number 8, one sec, let me see, एक स दे दे ना, बस, ये तो ढूणने में टाइम जाएगा अपना, one sec, अरे मैं ऐसी discuss कर लूँ के, इसके जरूवा देगा अपने को, छोड़ोगो सब, हाँ, सबोध आपने कोई part replace किया, तो आप 1 CR को पहले 6 साल से depreciate करोगे, ठीक है, तो 10 साल की life है, तो 60 lakhs है का depreciation, 6th year के end प पहला value है, उसको आप add करने का, लेकिन component में एक और बात थी, क्या करना अपने component के अंदर, component के अंदर, अपने को पुराना वाला carrying amount है, वो minus करने का है, अब वो कैसे मिलेगा, वो दिया वाई नहीं है, तो आपको उसमें बुद्धी लगानी पड़ेगी, कि कोई चीज अग निकालने के लिए, तो इससे आपको day one की cost मिलेगी, है न, इससे आपको क्या मिलेगी, day one की cost मिलेगी, old वाले engine की, old वाले engine की, अब मुझे पुराने engine की day one की cost नहीं चाहिए, छे साल के बाद की carrying amount चाहिए, तो इसमें से 6 है, इसका depreciation माइनस करना, संबलो, मैं roughly ले रहा कुछ ऐसा आजाता है, 20, 13 lakhs का असपास, मैं random ले रहा हु कुछ भी ठीक है, सपोज यह old carrying हमा 13 lakhs आगे, तो बस इसको minus कर देना 13 lakhs को, ऐसा, तो इसके अंदर tricky part क्या था, पुराने वाले engine का आपको value नहीं दिया गया है, तो पुराने वाले engine का value ढूनना was the trickier part, clear यह वाल 10 lakhs की, इसके अंदर legal cost included है, अलक्स आड करने का जरूवत नहीं है, work चालू कब किया है, first में से, तो यह preparation leveling of land, capitalize करोगे, कोई material खर्चा किया, material पर खर्चा किया, capitalize करोगे, employment, जो involved है construction में, capitalize करोगे, लेकिन, जितने महीने construction चला, उतना ही capitalize करोगे, वह बोलता है, construction चला है 30 न 7 months capitalize करना, उसके बाद ongoing overhead allocation using overhead allocation model, general overheads कभी allocate मत करना, car parking वाल income, बता चुका, कभी capitalize मत करना, relocated employees, employees को एक जगे से, दुसरे के ट्रांसफर किया, capitalize मत करना, opening ceremony, आरे राहूल गंदी को बुला, बुला की ribbon काटो, capitalize मत करना, ठीक है, तो यह सब आपने जो capitalize किया, very good, उसके बाद बो हो जाए, उस दिन से depreciate करोगे, मतलब, current year में कितना महिने depreciate करोगे, 31st March, मतलब, 4 महिने के लिए, ठीक है, उसके बाद, वो बोलता है, useful life कितना है, 40 years, हाँ, अब इसमें component accounting भी है, बोलता है, इतना भी asset बनेगा, उसमें थोड़ा roof भी होगा, roof का life 20 years होगा, बाग के असर का component है, land भी तो है, तो जितना भी cost आएगा, जैसे मुझे, suppose for example, cost मिल जाते है, मेरे को यह उपर था, मिला गया था, कहा है, देखने दो जा रहा, suppose मेरे को cost आ इतना, 199.125, example, अभी small discuss करना बाकी है, तो अब क्या करोगे आप, इसको आपको bifurcate करना पड़ेगा, land में, building में, building के दो हिस्से, normal building और roof, ध्यान रटना, तो land के लाइफ तो infinite होता है, उसको आप depreciate नहीं करोगे, जो roof है, roof, उसका लाइफ 20 years है, तो depreciate for 4 months based on 20 years, बराबर, जो बाकी building है, उसका लाइफ 40 years है, तो depreciate based on 40 years for 4 months, ठीक है, ध्यान रटना, तो इसमें 3 component है, ध्यान रटने वाली उसके लाबर decommissioning का बात किए, कि 40 years के बाद हम खर्चा इंकर करेंगे 20 million का, तो अपने को decommissioning तो आज के टर्मस में capitalist करना होता है, वो बोला हो है, 40 years के बाद का discount factor दिया होगा, तो 20 million into यह multiply करना, आपको आज का मिल जागा decommissioning, वो मुझे मिल गया, तो मैंने उसको add कर द तो कौलिफाइंग अचेट पे किया गया, interest का खर्चा capitalist कर सकते हो, बराबर तो इसमें loan लिया 17.5 का, अब यह specific borrowing है, तो specific borrowing में क्या करते है, जितना समय construction चला, उतना पूरा interest आप कंचड़क कर सकते हो, तो construction मेरा चला है में से लेके November 7 months तक, तो 17.5 lakhs पे 7 by 12 करके, 6% करके, जितना भी आपका amount आएगा, वो आप पूरा capitalist कर सकते हो, लेकिन इसमें जो income होई है आपको, normal income, temporary income from this loan, वो भी आप minus करोगे, तो proceeds from this loan, आप minus करोगे, और interest आप consider कर लोगे, तो वो net net करके 5.1 to 5 वाता है, वो आपने add कर लिया, ध्यान रखना, clear, बस, वो पुछा था, carrying amount factory क देखो, मैं एक बात बोलता हूँ, question का last line ध्यान से पढ़ा करो, पूछा किया है, यह नहीं कि AD कितर चालू करना, solve करना, शुरू कर दिया, अभी मत करना, देखना, पूछा किया है, तो अपने को क्या पूछा है, year end का पूछा है, year end का पूछा है, year end का पूछा है, 5 million का, ठीक है, अब यह खर्चा कितन साल के बात करना है, 10th year के बात करना है, discounting rate 8% दिया हुआ है, और company कौन सा model फॉलो करता है, cost model फॉलो करता है, तो इस question के दो पार्ट है, पहला पार्ट में क्या बोलता है, carrying amount ढूटो, PPE का, और decommissioning का value ढूटो, हर साल के end पे, अगर कुछ नहीं, पहले PP का value दिया है, उसमें decommissioning का present value अड़ कर देना, ठीक है, तो जब मैं add करूँगा, चलो मैं दिखा जाता हूँ कैसे करना है, इसको यहां फटा-फट से देखो, तो आपने, जो भी आपको cost दिया है, उसमें आपने decommissioning का value अड़ किया, आपको total value मिलग decommissioning का, ठीक है, अब मैंने बस entry mark के दिखा दी, अब क्या करना आपको, पहला case बोलता है, कि आपके estimate में कोई change नहीं हुआ है, तो फिर क्या करोगे, carrying amount, PP का हर सल क्या रहेगा, अरे हर साल का depreciation करोगे, तो मिल जागा carrying amount, तो मैं हर साल क्या करूँगा, opening लिखूँगा, हर स लिखूँगा, तो ऐसा आपको हर साल निकालते वे चलना है, simple, similarly decommissioning का भी value चीए, year end पे, तो कैसे निकालोगे, opening, unwinding, closing, this closing will become opening year, इस पे unwinding करना, फिर closing, फिर opening बनेगा, इस पे unwinding करना, फिर closing, ऐसा खेला कूदी करते वे चलना, unwinding amount, add करना, ध्यान ना, add क्यों करेंगे, entry interest to provision, तो provision बढ़े आई ना, थियान रखना है यह वाली बात का, यह पहला case CCS में को दिक्कती नहीं है, मजा तब आएगा, जब हो क्या बोलते है, case B के अंदर, कि at the end of fourth year, fourth year के end पे, मेरा estimate change हो गया, estimate क्या change हुआ, बोलते है, अब, end of useful life में, हमको 8 million incur करना पड़ेगा, instead of 5 million है ना, तो अब, अपने को amount किस साल के हिसाफ से दिया हुआ है, last year के हिसाफ से दिया हुआ है, वो बोलते है, अब, आपको last year में जाकर, 5 के बतले, 8 incur करना है, तो पहले तो कब change हुआ है, फो त यह end पे change हुआ है, तो इस change को, आप four year के हिसाफ से लेकर आओ पहले, तो मैंन छे साल से discount करोगे, तो कर दिया सा discount 6 साल से, उसके बाद, अपने को मिलेगी present value, 8 million के एसाफ से, इसको आप compare करना, 4th year के end के, पुराने वाले estimates है, यह रहा, 4th year के end के, पुराने वाले decommissioning का compare करना, तो यह मेरा नया present value, compare करो, पुराने present value से, तो decommissioning का amount बढ़ रहा है की गिर रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बराबर, 4th year के terms में निकालू, तो 1.88 से बढ़ रहा है, तो अब मैं यह बढ़ने हुए decommission को कैसे consider करूँगा, मैंने सिखाया था ना, जब भी decommissioning estimate में change हो, पहले तो मेरा decommissioning का value भी change हो जाएगा, तो subsequently मेरा depreciation will also change, और subsequently मेरा unwinding will also change, अब मेरा decommissioning last last year में दाके 8 million हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना, बस, यह आपको simple सा बात ध्यान रखना है, इसमें एक बात ध्यान रखने वाली है, कि जो increase decrease हुआ है, आपको increase का amount directly नहीं बता है, कि फिर मेरा आता है, 18, 18 को extra mark करो, simple घर पर एक बार refer कर लेना, बट इसका मैं better version करा रहो आपको, illustration no.19, यह भी चुम्मा question है, आज तक exam में आया है, मुझे पता नहीं क्यों नहीं आया है, यह हर बार आने का capacity है, ठीक है, सुन लो, एक power plant है, है ना, और उस पर decommissioning भी है, very good, 40 बोलता है, कि assume that a market-based discounted cash flow model, अब यह fair value, वो देखो न, इतना बड़ा नाम, चिन्ना स्वामी मुत्तु स्वामी वेनु को पल आया, अब यह fair value है बाबा, वो, इस 1,15, कब का दिया है fair value, 31st March 14 का, शान्ति से करने का, आपको cost कब का दिया था, 1st April 11 का, अब भी सही हो गए, एक बाब बता दो, हाँ हाँ बबा, अभी सही हो गया, अभी अभी सही, अभी सही, अभी सही मैं चालू करूँ आपस रिपीट करूँ, यस रिपीट करता है, सुन लो, तो अपने को दिया हुए cost, ठीके, 1,20,000 का, उसमें D. Commiss ने इंक्लूड है, 10,000 का, अपने को fair value का दिया हुए, 31st March, आज footing का fair value दिया हुए, ठीके, तो पहले आपको carrying amount निकालनी पड़े की उस दिन की, तो अब मैं कैसे करूँगा, देख लो, फटाफट से, तो सबसे पहले मैं को cost दिया हुए, 3 साल करूँगा depreciate, मुझे carrying amount मिल जाएगी, अब मैं इस carrying amount को fair value से compare करूँगा, लेकिन यह fair value है ना, पूरी fair value नहीं है, this is after deduction of allowance of 1164 decommissioning, अब मुझे बताओ, मेरे जो cost है, उसमें decommissioning included है ना, तो मेरे fair value के अंदर भी include होना चाहिए ना, बट यह include 10,000 उमत करना, आज के terms में करना, तो आज के इसाफ से value 11 section दे दी हुए question के अंदर, ठीक है आप निकालते तो भी roughly इतनी ही आती है, वो मेरे बाज़न करके दिया हुए, तो आप पूरी वाली fair value निकालोगे, compare करोगे, 1,11,000 carrying amount है, fair value जाद है, gain आएगा, बस यह gain आपन बुक करेंगे, जिन्दक में पहली बार gain आया, तो OC INR में जाएगा, तो इसके entry का देती है gain की, PP to reval gain मेरा PP का value बढ़ गया, और मैं gain book कर दूँगा, मैंने एक प्यारा strike बना के दी दिया, तो मेरा PP इतना दिख रहा है, जो gain book किया, वो reval surplus मा आ जाएगा, और decommissioning मेरा इतना दिख रहा है, इसका exact amount actually 11,576 है, but question में आपने को 11,68 दिया हुआ है, कभी-कभी ऐसा rounding off का फर 15 पे खड़ेता न, तो पहले 15 पे आ जानेगा, तो एक साल depreciate करनेगा based on the revised carrying amount, और 31st March 15 की carrying amount पे आ जाओ, आगे sir carrying amount पे, एक बार आप 31st March 15 की carrying amount पे आ जाओगे, उसके बाद, बोला है कि decommissioning का जो provision है, वो गिर जाता है 5000 से, decommissioning का provision 5000 से गिर रहा है, अब ये जो decrease है, ध्य अपने को 10th year के साब से दिया, आपन present value term में increase decrease लेकर आये थे, जैसे 1.88 आया था न, increase, वो आपन लेकर आये थे, यहाँ वो directly 1.88 दिया हुए, ऐसा मान लेने का, तो directly decrease का amount दिया हुए, अब मैं क्या करूंगा, तो ये decrease का treatment will depend, asset कौन से model पे है, तो asset यहाँ, cost model पे नहीं, fair value model पे है, तो इसको आपन fair value suggest करेंगे, कैसे करेंगे, एकदम simple है, गिर रहा है provision, तो बोलेगा provision debit 2, गिरने वाली चीज में credit balance आया, तो gain ही आएगा, revolution gain, gain होएगा, अब ये gain का जाएगा, देखना अपने का पहले का था, मैं बोलू, EC asset पे पहले भी gain आया था, और अभी भी gain तो ये वाला gain OCI में जाएगा, simple, तो देखो, बोला हूए मैंने, कहां गया मेरा ये, provision to revolution gain, पहले भी gain, अभी gain, तो ये वाला gain OCI में जाएगा, ये एक चीज हो गई, ठीक है, तो इससे, क्या इससे मेरा carrying amount of asset change होएगा, नहीं, cost suggest करना ही ने, cost को ऐसी रहने देना, सि मेरी dec decommissioning को जो provision के value है, वो 12,180 से 5,000 हो जाएगी, sir, 2,180 कैसे आई, एक साल और unwinding के आता है, उसको 11,600 से लेकर, इसले 12,180 हो गई थी, तो 5,000 से गिर जाएगी, ठीक है, अब इसमें last में एक और चीज करने बोला है, कि आँ वापस से fair version perform करो, अब ये fair value वापस से net of allowance for decommissioning दिय करने का fair value के अंदर, तो मैं 1,7,000 में ये नया वाला decommissioning add करतूंगा, बराबर, तो ये रही मेरी carrying amount, ये रही मेरी fair value मुझे इस पार loss आजाता है, अब ये loss डिरेकली पेरल में transfer करूंगा, ना मुन्ना ना, डिरेकली पेरल में नहीं, तो क्या करेंगे, sir, अरे ECS पे पहले gain पड़ा है, तो सारा loss आप OCS adjust कर देना, बस, तो मैंने extract बना के वापस दे दिया, ये मेरा asset की value, ये मेरा equity की value, जो इतनी थी, उसमें से इतना loss के वज़से कम हो जाएगा, और मेरा provision का value after reduction इतना हो जाएगा, तो इस asset में तीन चीज़े, मैं बोलू, यादी कर लेने का ती question important है, हर chapter में 4-5-5 question बताऊंगा, उतने करके जाओगा, chapter खतम हो जाएगा, तुमको इतना मजा आजाएगा ना, तुम बोलो के वा, sir, खुद करते तो बहुत समय लगता, अब मेरे बताने का जब खुद से करोगे ना, तो तुमको लोगे, वा, sir, आ रहे मैं कोई याद, ए या तो eliminate करेंगे या नहीं करेंगे, यह उसी के ओपर है, और लेडी example करवा चुका, same question है, ठीक, एक बार देख ले ना, बस इसको, हाँ, यह यह भाई, एक चुम्मी दे तो इसको, दे दिया चुम्मी, अब सुन लो ज्यान से, इतना बढ़िया question है, है 15 सा question, लेकिन इतना क अब मैं कैसे करूंगा, तो 5 साल का depreciation कितना है इसका, 5 साल का depreciation है, 12.5 लेक्स कैसे आया सर, 30 माइनस 17.5, तो 5 साल का depreciation 12.5 है, तो पर अनम का कितना रेगा, पर अनम का, it will be 2.5 लेक्स पर अनम depreciation, अब यह क्यों निकाला सर आपने, अरे अगर आप day 1 की cost divided by पर अनम डेप कर मैं दिखा तो कहा मिलती है मेरको, यह देख लो इधर, हाँ आई एर, आई एर, आई एर, आई एर, देखो, ऐसे करके मुझे life मिलती है, मिरेकाल से 12.5 की, 12.5 की मिल जाती है, ठीक है, समझा सबको यह वाला पाट, ठीक है, उसका बोला क्या है भी, बोलते है हमने 11, 1st April 1 को 1st April 6 को हमने reval किया, मतलब 5 साल के बाद reval perform किया, 10% upward revolution, तो पहले क्या करोगे, ledger बनाओगे 5 साल तक का, अब 5 साल का ledger कैसे बनाओगे, अरे खरीदा उसकी entry, 5 साल तक depreciate करो, closing, फिर depreciate, closing, यसे 5 साल तक करने का, कब तक, 1st April 16 के opening balance तक ना आजा, तब तक आ जाना, ठीक है, करके आगे सर, अब क्या बोलते है, reval मैंने कब क्या यह देखना, 1st day पे के last day पे किया है, अगर last day पे करोगे, तो पहले depreciate करना, फिर reval करना, यहां first day पे किया है, तो directly reval कर लेंगे, बुला जितना भी value था, उसका 10% upward revolution, जिन्दगी में पहली बार प्यार हुआ है, पहली haven limited avail the option given by nds, of transferring some surplus, as the asset is used by the enterprise, यादे, वो transfer कब करते है, surplus से, re के अंदर, excess depreciation, तो जैसे जैसे आप जितने साल में, excess debt charge करोगे, उतना amount, surplus से निकाल कर, re में चला जाएगा, अब इसका impact क्या पड़ेगा, बाद में मालू पड़ेगा, तो यह मैं 2 साल तक, नए value पे depreciate तो 2,75, 2,75 दो साल तर depreciate किया, मेरा excess depreciation कितना है per annum, पहले मैं 2,50 depreciate करता था, अब मैं 2,75 depreciate करता हूँ, तो मैं excess कितना depreciate कर रहा हूँ, 25,000 per annum में excess depreciate कर रहा हूँ, बराबर, तो ऐसे मैंने 2 साल तर charge किया है, तो total में मैंने 50,000 excess debt charge किया है, यह 50,000 का amount, आपके reward surplus से निक अब बोलता है, इसी 2 साल के बाद downward revalue किया 15%, अब देखना इधर, तो downward revalue के लिए, पहले carrying amount लगी कि 2 साल के बाद की, carrying amount was 13,75,000, इसी 13,75 पे मैंने downward revalue किया 15% का, ठीके, तो जब इसका 15% निकालोगे, तो 206,250 आएगा, अब आता है खास बात, यह reval loss कहाँ जाएगा, तो अब मेरा previous gain किता था, अगर आप देखोगे तो आप बोलोगे से मेरा previous gain 1,75,000 था, लेकिन मैं बुलिए उस 1,75,000 मैं से 50,000 आप ओलेडी retained earnings में transfer कर चुके हो, तो balance gain कितना बचा रहेगा surplus के अंदर, से 1,25,000 बचा है, इसे लिए वो excess debt वाला treatment दिया था आपने को, नॉर्मल बचा ही नहीं है, 1,75,000 मैं से 50,000, तो मैं अल्री किता ट्रांसर कर चुका, balance बचा है से 1,25,000 का, तो मैं बोलूँगा 2,6,250 मैं से 1,25,000 मैं से 1,25,000 मैं से 1,25,000 मैं से 1,25,000 मैं से अजज़श करूँगा, बाकी loss में profit loss में डालूँगा, यह आपको मिला, तो मैंने यह दे कर मारती बेचने की, simple, that's it, बराबर ध्यान रटना, मजा आगया सर, फील आगे बढ़ो, आगे बढ़ो सर, उसके बाद question number 2, क्या है से इसके अंदर, सुन लो फटाफर से बहुत easy है, आपने असर का काम शूरू किया 1st April को, ठीक है, क्या क्या खर्चे incur किये, material पे खर्चा क नहीं करते हैं, नमत consider करना, employee cost for construction staff, 3 months का दिया हुए, लेकिन बात बोलू, नीचे जब पढ़ो के, तो मालू पढ़ेगा, 2 मेना ही चला है construction, तो इसमें से प्रोपोर्शनली 2 मेने का अप्लाइस करना, बाकी जाएगा profit and loss में, फिर overheads, इसमें क्या दिया हुए, ये दिया उसके अलावा, payment to external advisors relating to construction, कैपलाइस करोगे, dismantling restoration, present value पे कैपलाइस करोगे, इसका information यहां दिया हुए, present value पे कैपलाइस करोगे, यहां तक clear है, ठीक है, तो आपन जब असर की cost निकाल लेंगे, ready कब हुआ है, 31 में को ready हुआ है, तो जो भी value मिलेगी, 31 में की मिलेगी, inspection करोगे, अरे 4 सल के बात करोगे, वो छोड़ो, inspection पढ़ते ही समझ जाने का, कि हमारे day 1 के cost में भी तो यह खर्चा included होगा, होगा सर, तो जितनी भी आपकी day 1 की value आएगी, चलो मैं दिखाई दे तो आपको इदर, किदर, किदर गया रे मेरे राजा बेटा, ओले मिला बाब inspection कितने साल में करोगे, चार साल में करोगे, तो इस inspection की life कितनी हो गई, चार साल हो गई, इसको चार साल पर depreciate करना, और बाग के शर के life 8 years हो गई, तो इसको 8 years के साथ देप्रिशेट करना, बस year end की value मिल जाएगी, ध्यान अटना depreciation से 10 months के लिए करना, क्योंकि 31st में को ready हु पूछा रहेगा तो, अच्छा, अब इसमें को अब ध्यान रटना, अगर आपको decommissioning का value लिखना है balance sheet में, तो ये value मत लिखना, year end की value चाहिए, year end की value के लिए क्या करोगे, 10 months के लिए unwinding करोगे, तो कैसे unwinding करोगे, इसकी rate कितनी तिरे, उसकी present value की, तो बोलने का 5% discounting rate है तो into 5% into 10 by 12 कर दे ना बस, 10 months का unwinding आपको मिल जाएगा, ठीके तो unwinding करोगे 10 मेने का, तो value आपको ये मिल जाएगी, simple, is this clear to everyone, yes sir, absolutely clear sir, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो sir, उसके बाद, एक बात कहूँ आपसे, इतने question भी कर लिए न, कोई माय का लाल, आपका exemption रोख नी सकता पटाफट से कर दू, सर से, अरे सर से, मोरी चुनिरी जाए, जाए, सर से हमारे index 16 जाए, सरक के सरक, सरक, ठीक है, तो हमने index 16 को क्या कर दिया, अब फटाफट से अगले index पर आ जाए, अच्छा मेरी बाद ध्यान रखना, कभी भी जब अभी पढ़ रहो ना मेरे साथ, तो stress लेकर मत बैठना, stress में काम खराब होएगा, मैं कोशिश करूँगा, जित्ता महल चिल रखू, उतना चिल रखूँगा, ठीक है, टेंशन लेने का जरूवत नहीं है, हसते खेलते पड़ेंगे, दिमाग में अच्छते जाएगा, ठीक है, बट मा आगे बढ़ उसके पहले एकदम सही है, वाह, मजा आ रहे लाए वलते है, वाह, क्या बात है, बहुत ही शांदर, बहुत ही जानदर, ठीक है, चलो, तो मैं फटाफट से अगले इंडेस पर बढ़ जाओ क्या फिर, हाँ सर बढ़ो ना जल्दी से, चलो, आपन अगला इंडेस पर 38 पर जाते है, 38 पर और पास भी जाना, CA बनके मुझे पाटी भी जाना, ठीक है, इंडेस 38, इंटैंजेबल असेट, ठीक है, अब इसके अंदर अपने को क्या क्या धणड़ना सुन लो, सबसे पहला प्ट है, डेफिनेशन, ठीक है, स्टार्टिंग दर रिविजिजिन इन 3, 2, 1, 1, गो, 38 या पिर अगर वो किसी अलग कॉंट्रेक्ट में राइज हुआ है तो इदेन्टिफाइबल है एक्जांपल जैसे होता है आप लेक्षेस वाला गुडविल आप इसको अलग से बेच सकते हो को इंडेस्ट 21 का मिल जाएगा बेसिकली यह बोलता है जो भी वैलू दिख रहा है एक्जाक्ली उतने फिक्स्ट और डिटर्मिनेबल अमांड में रिलाइज़ेबल नहीं है उसको बलता है नॉन को समझ जाएगा विदाओट फिजिकल सिफ्टेंस हैं एक गाइडेंस दिया हुए अगर किसी असेट में दोनों कॉम्पोनेंट तो फिर क्या बोलेंगो उससेट को तो देखता है विच इस दा मोर सिग्निफिकेंट एलिमेंट जैसे सीडी में आया सॉफवेर तो पैसा सीडी तो इनिशल कॉस्ट पर होता है पर्चेस किया सेम लाइक बात नहीं करना एक्षेंज में एक वायर किया वह सेम लाइक प्रेफरेंस है अपने पास इंकमिंग असर्ट के लिए फेर वाले उफसर गिवन प्लस कैश पेड वो नहीं है तो फेर वाले उफसर एक्वायर वो भी अगर आपने कोई बिजनस कॉश्ट में पर टेक वर करना एडली बोलने कोई खरीदने वाले के लिए उसकी कॉस्ट होती है तो फेर वाले पर टेक वर करेंगे क्योंकि ऐसे कुछ इंटेंजेबल है जो आपने वाले के विकार्ड कर सकती है तो ऐसकेले वो इंटेंट नहीं यह थो गोण जब मैं खरीद रहा हूँ तो आईकन रिकॉर्डिट थीके second, तीसरा, जब भी भी आप excess PC pay करते हो, suppose आपने business combination में PC pay किया, 50 का, है ना, और net asset acquire किया, आपने 40 के, तो जो excess pay किया, 10 वो गुड़ुल के लिए पेकिया होता है, तो वो बोलता है, simple, तीसरे point में, चौते point में, कभी-कभी क्या होता है, कोई दो intangible, साथ में ही बिख सकते है market में, जैसे, suppose मैंने BB वचल खरिद लिया, है ना, तो BB वचल का जो logo है, और जो उसकी tagline होगी, yes people, है ना, तो जो tagline हो logo है, वो साथ में बिखता रहेगा market में, तो जब मैं इसको record करूँगा, तो मैं साथ में record करूँगा, ऐसे internally generate करने का मतलब क्या होता है, खुद बनाया तो, तो उस case में, अगर आपने internally generate goodwill किया है, गुड्डू को generate किया है खुद से, तो कभी record मत करना, ठीक है, other than goodwill है, तो हर intangible को दो phase में bifurcate करने का, research phase, development phase, research phase के अंदर अपने को पता नहीं होता है, कि अशट बनेगा नहीं बनेगा, तो जितना भी amount है, सब जाएगा profit and loss में, बराबर, question में, दिया वरत है, कितना research है, कितना development है, और development phase में, क्योंकि अपने को पता है, कि अशट बनने वाला है, हम यहां जो भी खर्चा करते है, कि हमारा development phase शुरू हो चुका है, हमको कैसे मालू पढ़ेगा, कि friendship से प्यार में आ चुक है, तो वह बोलता है, कि जिस दिन development phase शुरू होने वाला होगा ना, उस दिन 6 condition check करने का, अगर 6 के 6 condition meet हो गई, तो बोलते ना उस दिन से आपको प्यार हो गया, उस दिन से development phase begin हो गया, अब वह 6 condition क्या है, सुन लो, सबसे पहले technical feasibility of completion होना चाहिए, intention to complete होना चाहिए, complete होने के बाद वह use या sell कैसे होगा, वह बताने का, इसका future इकनावी benefit होना चाहिए, availability of, मतलब इसको complete करने के लिए, क्या आपके पास technical financial resources available है क्या, और क्या जितना भी खर्चा करोगे, reliably measure कर पाऊगे क्या, यह 6 condition meet करेगा, तो development phase begins, अब सर याद कैसा रखेंगे, मैंने एक hint दिया हो, इसके लिए ध्यान रखना, इसमें से 2 condition है, वह कुछ नहीं आपका recognition criteria है, future benefit and cost can be measured reliably, 2 condition completion को लेकर है, feasibility of completion, intention to complete, और बागे 2 condition AA है, availability of resources or ability to use yourself, ऐसे करके याद कर लो, कहा नहीं कतम, ठीक है, तो यह 6 meet है तो क्या आएगा, development फे शुरू हो जाएगा, development फे शुरू होने के बाद भी, सिर्फ direct वाले खर्चे capitalize करना, इसका मतलब इसमें भी सिर्फ, जो भी relevant खर्चे capitalize करना, selling, admin, abnormal cost, यह सब capitalize मत करना बेटके इसके अंदर, उसके बाद कुछ other important points, relating to internally generated intangible asset, कभी कभी क्या होता है, किसी company को समझ नहीं आ रहा है, कि हम कुन से phase में है, तो भाई तुम friendship phase में ही हो, तुम research phase में ही हो, उसके बाद, कुछ item, apart from the goodwill, इनको भी अगर internally generate किया, तो record मत करना, कुन से, brand, customer database, publication title, master, sir इसका मतलब क्यों होता है, news public होता है, तो उसको आप intangible record नहीं कर सकते हैं, ठीक है, उसके लावा, अच्छा यह important बात, अगर normally आपन research development पुझा खुद करते हैं, तो research का खर्चा P&L, development capitalize, लेकिन अगर मैंने किसी और का किया हुआ research, acquire किया तो, अगर आपने किसी और का किया गया research acquire किया है, तो वह जो research में आपने payment किया है, वह आप capitalize कर सकते हो, provided it meets the definition and identifiable criteria, ध्यान रखना, अगर ऐसा बोले ना, कि मैंने किसी और का research acquire किया, तो आप capitalize कर सकते हो, अच्छा, एक ओ, clarification, जब आप किसी और का research acquire करते हो, जब आप किसी और का research acquire करते हो, तो आप capitalize करते हो, अब acquire करने के बाद, भी आप आप खुद कुछ research करोगे न, उसके ओपर, तो खुद का किया गया research, profit and loss में जाएगा, और खुद का किया गया development capitalize होएगा, लेकिन जो आपने किसी और का research acquire किया, वह आप capitalize कर सकते हो, तो ध्यान रदा, तो मैंने बोला भी, अगर आपने incomplete purchase किया है, इसको आप capitalize करोगे, purchase करने के बाद, खुद research किया, तो वह profit and loss, और खुद का किया research, और खुद का किया development, capitalize कर देना, उसके बाद subsequent measurement, यह अपना initial खतम होगे, सबको समाझ में आया यहाद तक, yes or no, yes sir, yes or no, with the one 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 way, subsequent measurement, अब इसके अंदर किया है, दो model अपने पास, एक cost, और एक revaluation, यह तो sir, कि तब देखे ला लग रहे, same like 16, हाँ, फरक है, फरक है, हम तुम अलग है, फरक है, फरक है, क्या फरक के साथ, यहाँ जब revaluation use करोगे, तो fair value active market की चाहिए, कहां की value चाहिए, active market की value चाहिए, what is the meaning of active market, इसा market जहां intangible, regularly, frequently, purchase sale होता है, उसको बलता है active market की value, तो यहाँ अगर fair value active market की नहीं है, तो आप reval model यूज नहीं कर सकते हैं, यहाँ के condition PPE के अंदर नहीं ता ध्यान लगना, उसके बाद, frequency वाला point same है, treatment of accumulated amortization, याद दो treatment है eliminate करो, उसके अलावा, यहाँ यहाँ फरक है, revaluation to be applied to entire loss of asset, अब होता क्या है, suppose हमने का try करना, suppose मेरे पास इदर 5 software है, हम क्या बोलते हैं, same class पर same model, लेकिन मैं बोल रहा हूँ, इसमें से 4 software की active market है मेरे पास, एक की active market नहीं है, तो जिसकी active market है उसके लिए fair value चलेगा, जिसकी active market नहीं है उसके लिए cost चल जाएगा, मतलब अगर एक single class में किसी particular asset की active market वाली value नहीं है, तो इसके लिए cost चल जाएगा, लेकिन अगर पांचों की value होती है active market की तो तो फिर अलगलब follow नहीं कर सकते, ज्यान रखना, एक की नहीं है बाकि सब की है तो फिर अलगलब चल जाएगा, उसके बाद treatment of reward gain loss, it is same like PPE, टाइम बेश मत करना फालतुगा, और treatment of reward surplus to RE, surplus RE में कब जाएगा, या तो जब intangible base दोगे तब, या फिर वो excess depression की तरह same है excess amortization, same है, subsequent cost incurred, जब intangible खरितते हो, और उसके बाद future years में कुछ खर्चे करोगे, उसको बलते है subsequent cost incurred, अब इसका क्या करेंगे, normally बोलता है intangible के अंदर, जब subsequent खर्चे करते हो, तो they do not result in FEBs, future benefit, profit loss में transfer करेंगे sir, लेकिन मैंने एक चीज़ डिसकर्स की थी, कि it is possible कि कभी कभी कोई subsequent cost, आपको benefit दे सकते हैं, कैसे, अरे वो software की अगर आपने validity increase कर दी, तो उस case में अगर आपको लगता है कि benefit मेले, तो capitalize कर देना, but maximum case में नहीं होगा, उसके अलावा, fifth point, expenditure incurred but no intangible asset, यादे class मां बताया था, कसम खाना ऐसे कसम खाना, God promise करना, कि मर जाएंगे, मिड जाएंगे, लूट जाएंगे, लेकिन एक खर्चे कभी भी capitalize नहीं करेंगे, कोन से खर्चे, वो question आपको confused करेगा, कोन से खर्चे सुन लो, research वाला खर्चा, start-up वाला खर्चा, training का खर्चा, advertising का खर्चा, relocation वाला खर्चा, यह खर्चे दिखे, तो सीधा profit and loss, वो कभी-कभी confuse करेगा, कि यह ना advertising किया बहुत benefit मिलेगा, मिलेगा तो मिलेगा जेमें रखने का benefit को, सीधा profit and loss में डाल देगा, कहा नहीं खतम, ठीक है, ओके, उसके बाद amortization, it is same like PP, बज एक परक है, amortization के method कि है, SLM, WDV, units of production, और भी कोई follow कर सकते हो, revenue के based amortization चलेगा क्या, नहीं चलता है normally, एक case में चलेगा, क्या होता है, suppose कभी-कभी, मेरे पात license है, आपने मेरे से पूछा life कितना license का, मैंने बहुत लाइफ नहीं पता, तो फिर license का validity कितना है, government ने बोला, जब तक आँ 50 करोर का collection ना कलो, तब तर लाइसेंस आपका है, मतलब यहाँ license का life, is dependent on my revenue collection, तो जहाँ life is dependent on revenue, वहाँ revenue के base पर amortize कर सकते हो, because जितना में revenue collect करूंगा, उतना life कतम होएगा ना मेरे license का, तो जहाँ life revenue पर dependent है, वहाँ amortization based on collection चल जाएगा, बाकी case में नहीं चलेगा, ठीक है ध्यान ना, बाकी सब कुछ same like PPE है, उसके बाद residual value, बोलता है normally assume to be zero, लेकिन कभी-कभी ऐसा possible है, question में दिया वरता है, कि third party ने commitment दिया हुए, कि वह तुमको कुछ ना कुछ value दे देगा, तो अगर commitment है ऐसा third party का, या फिर आपको लगता है कि कोई active market है, जहाँ थोड़ा बहुत subscribe value का पैसा मिल सकता है, तो उस case में residual value मान सकते हो, लेकिन अगर कुछ नहीं बोला है, तो zero assume कर लेना, उसके लाब़ा useful life, intangible का life अगर infinite है, तो आप उसको amortize नहीं करते हैं, उसको इंपेरिमेंट टेस्ट annually करते हैं, थर्ड इससमा बात करेंगे इस बारे में, लेकिन life finite है, तो amortize करोगे, कुछ guidance दिया हुआ है, दो guidance अध्यान रखना, पहला guidance क्या बोलता है इदर सुन लो, license है, बोला validity 40 years की है, लेकिन मेरे को लगता है कि मेरे को license का benefit 10 years तक मिलेगा, क्यों? अरे 4G अभाई बंद होने वाले अभी, बराबर तो मेरे को लगता है कि मेरे को benefit 10 years मिलेगा, तो validity से फरक्ष नहीं परता, आप amortize कना 10 years के अंदर, पहले चीज़, कभी-कभी क्या होता है, second point, कभी-कभी होता है, जब आप license खरीद रहे हो, 10 years के लिए, तो government ना आपको option दिया, कि चाहो तो 10 साल के बाद, 5 साल के लिए और renew कर लेना, at a very nominal price, तो अब मैं life day 1 से 10 साल मानू की 15 साल मानू, तो it depends, अगर आपको day 1 पर पता है, कि आप पक्का पक्का renew करोगे, तो day 1 से life 15 years मान लो, लेकिन अगर आपको लगता है, कि आप शायद renew नहीं करोगे, तो 10 years मान लो, intention दिया वार एगा, don't worry about it, 9 point annual review as per index rate, भाई कर लेना, चेंज बाद वाद चेंजन अकाउंटे एस्टिमेट सेम, impairment 36 कंदर करेंगे, the recognition it is same, वा सर, मज़ा आ गया, फिल आगे सर, फिल आगे फिल आगे, question करो sir, question करो भटा भट से, खतम करो इसको, आव आओ, इतना बढ़िया question आ गया, पहले में मज़ा आ गया देखके, सुनना इदर, illustration no.3, क्या बोलता है, बोलता है न, अब यह अच्छा question है ठीक है, पहले के है, तो इसमें से 7 lakh का खर्चा है, वो 31st March 11 के slots के लिए है, और जो 1 lakh है, वो prepaid के nature का है, है न, तो क्या करेंगे sir, तो उस case में जो 8 lakh पेकिया, उसके entry क्या रहेगी, आप बोलोगे, जो current year का है, वो expense करो, जो next year का है, उसको prepaid book करो, इंटाइंजिबल असरी के तरा book नहीं कर सकते हैं, यह बाद ध्यान रखना, advertisement को आप इंटाइंजिबल असरी के तरा book नहीं कर सकते हैं, एड़िस्में प्रीपेट तो ही सकता है यार, इत्त राड़्लिक वला बात तो कह ली देंगा, तो यह prepaid रह सकता है, पिर अग्ले साथ इसको राइट अफ कर देंगे, simple, okay, उसका बोलता है, मैंने फोला सवाला खर्चा और क्या next year में, ये खर्चा भी next year किया है, इसका slot भी next year के लिए, तो next year इसको क्या कर देना, next year आप इसको profit loss में transfer कर देना, simple, ये था आपका illustration number 3, ठीक है, एक second देना मुझे मेरे को एक second देना, okay, यप, रुकावाट के लिए खेद है, आगे बनो, चलो, अब आता है illustration number 6, ये भी अच्छा question है, ये आप self कर सकतो हो, ये exchange के ओपर है, ठीक है, अब इसमें अच्छा बात क्या है, मैं discuss कर लिए अफटाफर सुनना, इसमें दोनों company के point अभी से बोला व acquire किया, software earth से, है न, और बदले में क्या दे license दिया, अब दोनों company के point अभी से पूछा हुआ है, ठीक है, तो इसमें अपने को ध्यान रखने वाली बात के हम बताता हूं, मैं आपको रुको इदर, किदर के अपना ये, ठीर ठीर, ये देखो, तो पहले लिख लो, इसमें चा प्लस cash paid, second preference acquired को, third preference given up plus cash paid if any carrying amount पर, ठीक है, अब solve कैसे करने का, एक company को पकड़ने का पहले, पहले sun को पकड़, ठीक है, sun के लिए, पहले entry मार दिया कर, sun के लिए acquired के software, और गया क्या license है, तो बुलने का software debit to license, हर case में कोई भी case हो, software debit to license, software debit to license, ये entry मारने आ गया, ठीक है, ज यहां 3 case दिया हुआ है, ठीक है, मैं यहां देख लो, यहां simplify कर रखा है, मैंने 3 case दिया हुआ है, पहला case किया है, fair value of asset given up plus cash paid if any, given up कुन साथा license, का license का fair value है, है, तो record कर, कोई difference नहीं है, very good, second case में आ जाओ, fair value of asset given up, क्या given up का fair value है, given up given up license, license का fair value है, है, record कर, difference को डाल profit and loss के तीसरा, fair value of asset given up, given up का fair value है, license का fair value है, नहीं है, तो carrying amount पर record कर ले इसको, उनको समझता है कैसे करने का, entry mark, outgoing का पहले, फिर income का खिला कुदी करते रहे, अच्छा, फिर अप, इसके earth के point विशा, earth ने क्या किया भाई, earth ने license acquire किया, software दिया, तो entry mark, license आया, software गया, license आया, software गया यह करने को आता है, आ गया, अब क्या करने का, जो बहार जा रहा है, carrying amount पे, इसको बहार का carrying amount पे, carrying amount पे, carrying amount पे, अब अच्छा क्या, incoming, incoming के लिए खिला कुदी कर, पहला preference क्या है, fair value of asset given up, earth के लिए given up software है, तो software का fair value है कि देख, software का fair value है, record का license को, इस value पे है, second case में, fair value of asset given given up, given up is software, software का fair value नहीं है, तो required का fair value ले, है, sir required का, required पे record कर, तिसरे के इसमें, किसी का भी fair value नहीं है, to carrying amount पे record कर, कहो नहीं को, बुद्धी लगाने का exam के अंदर, समझ गये गया, चलो, आगे बढ़ जो, अच्छा, एक और चीज, 38 के जब, आगे वाले questions करोगे ना, तो उ सुन लो, सुन लो, सुन लो 30 का ग्यान, थोड़ा सा, थोड़ा सा दे रहो, impairment, कैसे करते है, दो amount compare करते, carrying amount, recoverable amount, बराबर, अगर carrying amount जाद है, recover कं कर पाओगे, है ना, इसका मतलब क्या है, carrying 120 लेकिन, recover उत्ता करी नहीं पाओगे, तो impair हो गया, कितने का impair होगा, 20,000 का impairment loss हो ग होगे, तो impair हो गया, ऐसा समझो, यह carrying out बना आपके passing marks, आपना, यह passing marks 60 है, लेकिन आपने कितना लाया, आपना 50 लाया, सर यह सब बातें मत करो, exam के पहले है, समझ गे ना, ठीक है, तो यह सब समझ जब बातें नहीं करूँगा, फिर यह सब, ठीक है, आगे बढ़ो, अब ध मेरा research है, profit loss में, second development है, capitalist करेंगे, तो capitalist करेंगे मतलब, अच्छा अभी asset बन रहा है, बना नहीं है, तो amortize मत करना ब्योगोफो की तरह, amortization begins when the asset is available for you, अब तक available हुआ नहीं है, तो मैं क्या करेगा, मैं capitalist करेगा, 900 रुपे के उपर, अब year end आपको recoverable amount दिया, 1000 रुपे गा, है ना, तो बुद्धी लगाना, मेरा carrying amount किता है, 900, recoverable किता है, 1000, तो difference दिखके, जप्टा मत मार दाना, impairment loss, 100 रुपे, carrying amount 900 है, recover जाधा किया है, passing mark 60 है, लाया तुमने 70 है, बोलो, मज़ा आ गया ना, मज़ा आ गया, no impairment loss, सर आप समझ आ रहे है, सर, मत किलो, सर है, ठीक है, क्या बोलता है, expenditure अगले साल, 6000 का incur किया, एक बार development phase शुरू हुआ, तो हर बार development phase ही चलेगा, एक बार development phase शुरू हुआ, तो हर साल, development phase ही चलेगा, चल रहे है, सर, तो मैं capitalize करूँगा, अब मेरा capitalize amount, 900, plus 6000 हो जाएगा, तो it will be 6900, ठीक है, अब आपको वापस से क्या, अच्छ दिया वा नहीं था, very good, ठीक है, उसके बाद next year से आपको दिया वाए, अभी इस दिन से available for use हो गया था, लास्ट डे से, तो अग्ले साल amortize करोगे, live 6 साल, तो एक साल के बाद आपको carrying amount मिली, अब question में, इसी साल के end पर आपको recoverable दिया वाए 5000 का, तो देखो ना, मेरा carrying amount after depreci इसी दिन का recoverable is 5000, तो लॉस आएगा ना, कि carrying amount जाद रिकावरेबल कम है, तो impairment loss आगा, चार्ज कर लेना, revise carrying amount मिल जाएगी, बस बता देना, कितना carrying amount है, कितना गया profit and loss में, तो इस साल में, थोड़ा amortization की वाए से गया, बाकी गया impairment loss की वाज़ा से, कहां नहीं काता, हो गय अरे, कोई धंका question, यह रा गया, illustration no.27, सुनो क्या बोलता है, आसान बाशा में समझाता हो, short में समझाता हो, बोलता है हमने पूरे साल में खर्चा किया 18 lakhs का, हैना 12 months का खर्चा 18 lakhs है, अब इन्होंने क्या बोला, हमारा development phase जून से शुरू हुआ है, हैना जून से शुरू ह मतलब, April और May, आपका research phase था, तो उन्होंने बिवकुफु की तरह क्या किया, पूरा 18 lakhs काइप्टलाइस कर दिया, आरे, ना मुना ना, इसमें से पहले 2 मेने का खर्चा research है, तो वो PML में जाना चाहिए ना, और 10 मेने काइप्टलाइस होना चाहिए, बराबर वो आप question पूरा 18 lakhs काइप्टलाइस कर दिया, गलत किया देव से ना, है ना, तो अब हमको यह बताया नहीं, कि पहले 2 मेने का खर्चा कितना था, तो प्रोपोश्टेंट निकालने का, कैसे निकालोगे, तो 18 lakhs into 2 by 12 करोगे, तो 3 lakh रुपे आएगा, यह research phase है, और 18 lakhs into 10 by 12 करोगे, तो 15 lakhs आएगा, यह development phase है, सिफ 15 lakhs capitalize करोगे, 3 lakhs डालोगे profit and loss पे, तो एक rectification entry pass करना ही पेड़ेगी, क्योंकि आपका intangible आज 18 पे दिख रहा है, 18 से 15 पे राना पड़ेगा, तो entry का मारोगे, P&L to intangible asset, ताकि intangible asset 3 lakhs से कम कर दोगे, यह आपन एक साथ में entry मारते क्योंकि तो 2 इसमें 2 एक, तो offer है आपके पास, तो यह fair value हो जाएगा, यह value inus हो जाएगा, तो आपन which levels higher लेंगे, तो recoverable amount 9.6 है, अब आप देखो आपका intangible कितने पे दिख रहा है, after research को भार करने के बाद 15 पे दिख रहा है, लेकिन recoverable आपका 9.6 है, तो impairment loss भी होगे, आपका 5.4 क तो यह भी जाएगा profit and loss में, मतलब 2 खर्चे profit and loss में जाएगे, और उतने amounts आपका intangible कम हो जाएगा, तो एक rectification entry pass करोगे तो मज़ा आ जाएगा इसके अंदर, ठीक है, देखो मैंने pass भी किया हुए, research phase का 3 लाग, impairment loss का 5.4 लेक्स, और उसके बाद आपका, जितना भी था 8. like 40, intangible उतने से कम हो जाएगा, तो 18 lakhs पर दिखने वाले intangible, इतना कम करने के बाद 9 lakh 60 पर दिखेगा, that is a revised caring amount, simple, खतम सर्मजा आ गया, आगे बढ़ू, आगे बढ़ू सर्, उसके बाद, अच्छा पहला question ध्यान रखना, उसमें क्या बोलता है, सुन लो, एक important बात है, normally कि आपन किसी भी employee को capitalize नहीं कर सकते है, क्योंकि employee को पर control नहीं होता है, तो अगर कोई employee आपके पास है, तो उसको आप कभी भी intangible नहीं मान सकते, लेकिन क्या होता है, इसके अंदर, मैंने एक player, जैसे IPL वगरा में होता है, जैसे रोहिच चर्मा में मुंबाइ इंडर्स के उसके बाद, यह LDR question, चांदर question है, ध्यान सा सुनना, क्या बोलता है, question number 3, यहां 3 asset है, ठीक है, पहला, 3 intangible asset है, ठीक है, क्या बोलता है, सुनलो, पहला मैंने एक company खरीदा, PC दिया 13,20, net asset आया 10 lakhs का, तो मैंने जो access पे क्या गुडविल है, तो मेरा गुड़ू कितना हो ग अब एक goodwill is never amortized, it is only tester for impairment annually, बराबर तो goodwill 3.2 day 1 पे था, 3.2 year end पे रहेगा, simple, amortize मत करना उसको, दूसरा, अब आपने franchise acquire किया है, 4th of May को, सौल के बीच में, किसी मन के बीच में acquire किया है, बट एक बात लिखे है, लाश में जाकर, कि जिस साल आप खरीते हो ना, उस साल amortization लोगे, irrespective of the date of acquisition, आप अगर 4th में को खरीदो, कि 4th July को खरीदो फरक नहीं पड़ता, आप जिस साल में खरीदोगे, उस साल में पूरे year का amortization, यह मैं directly करने नहीं बोला, question में बोला गया, इसलिए आपन ऐसा करेंगे, जहां नटना है वाला बात, is this clear to everyone, तो इसमें full year का amortization लेना, अब कैसे लेंगे, 80 lakhs में खरीदा है, तो first year में कितना amortization करोंगे, life 5 years दी हुई है, तो 80 into 1 by 5 के पूरे साल amortize कर देना, अब इसमें एक और चीज़ है, आपन जब खरीद रहे हैं, तो 80 lakhs तो अफरेंट पे कर रहे है, उसके लाबाद जितना revenue कमा होगे, उसका 2% भी पे करेंगे, तो यह जो 2% हर साल पे करोगे, यह जब जब पे करोगे, तब तब profit loss में जाएगा, यह capitalize मत करना, बिकोज हमको आज नहीं बता हम कितना पे करने वाले, ठीक है, उसके बाद, एक copyright require किया है, 2 lakh 50 को में उसको register किया, तो यह capitalize करोगे, एक और amount दिया ह हुआ है, हमने किसी पे case किया, और वो case हम जीत गए, मतलब जो भी है, successful prosecution के लिए, अब जब case किया, तो खर्चा लगा न मेरे को, lawyer खर्चा वगेरा वगेरा, तो बोलता है, यह 7 lakhs ता खर्चा मुझा लगा, किसी और पे case करने के लिए, क्या करू उसका, भाई, यह capitalize मत करना यह profit loss में जाएगा, किसी और को दूख देने वाले खर्चे, capitalize मत करना, profit loss में जाएगा, जो register किया, वो capitalize करोगे, इसका life 10 years दिया हुआ है, मेरे क्याल से, तो 10 years में amortize कर दिना, तो अगर presentation दिखना है, तो ऐसा कुछ होगा, आप पहले दिखाओगे, goodwill, यह opening भी इतना आता amortize कुछ होगा नहीं, closing कितना, franchise जतना amortize होगा, closing कितना, copyright जतना amortize होगा, closing कितना, सारे closing को add करोगे, year end पे intangible कितना मिल जाएगा, उसके अलावा, PNL में क्या जाएगा, PNL में first revenue amount दिया हुआता, पढ़ोगे, adjustment number 2 मिलेगा, 10 lakhs, अब जितना revenue कमाऊगे, उसका 2% pay भी amortize नहीं करोगे, इसकी आगे बढ़ो, आगे बढ़ो सर, उसके बाद, यह वाला भी अच्छा question है, सुनलो मेरी बात ज्यान से, सपोज मैंने एक machine खरीदी, like 15 years है, लेकिन क्या बोलता है, एक commitment है, कि कोई third party, 5 years के बाद, मुझे 60% इसकी value return करने को ready है, मतलब after 5 years, इसकी residual value क कितनी है, 12 lakhs का 60%, at is 7.2 lakhs, अब मैं यह RV consider करूँ की नहीं करूँ, तो आप अगर आगे पड़ोगे, तो company क्या बोलता है, company intends to sell in 5 years, company का intention है, 5 years में base देगा, तो भली life 15 years है, मिरको फरक नहीं पड़ता, मैं कितने years में amortize करूँगा, मैं 5 years में amortize करूँगा, अब amortization कैस बराबर, तो ऐसे आप निकालेगा amortization, वो कितना आता है, 96,000, इन्होंने घदू ने क्या किया, इन्होंने 12 lakhs divided by 15 years कर दिया सीधा, ना RV consider किया, ना proper life consider किया, तो बताने का गलत कि आदेव से न, है न, बस वो ग्यान देकर आजाना, उनको काहन नहीं करता, ओ भाई साब, क् इसको भी आपने क्या कर दिया, सरक, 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 कर दिया, सर, very good, चलो, तो, खतम हो गया, अपने इंडेस पाफटावट से, टाइम खुटी नहीं करने का, आपका टाइम बहुत किमती है, टाइम खुटी ज़रा भी नहीं करने का, ठीक है, मैं एक मिनट चरब पानी पील मैं दो, दस सेकंड का ब्रेक लेड़ा दो, पानी पीके, ठीक है, यह प्यास है, बड़ी, मजा आ गए, सर्यार, फिल आ रही है, एकदम फिल आ रही है, बापस से बोलूँगा, लाइक करें देखा न, और सबस्क्राइब करें न, देखा, कुछ फाइदा ही निए, सबस्क्राइब के विन देखने का फाइदा ही निया, भाई, हाँ, मैंने देखा, काम नहीं आता, तो लूट सुन लो आगे बढ़ो लेट्स स्टार्ट दरीविजन ओव इंडेस 40 इन 3 2 1 & Go सबसे पहला इंडेस 40 रहना नाम कहा इसका इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी है अब इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी वाले इन्डेस में कब आनेगा तो इसको वर्ते इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी अब मेरे इंटेंशन के ओता है या तो मैं इसको चलाओंगा या में इसको भाव बढ़ने का बेस दूंगा किया तो cost क्या होगी वह same like PPA, सिफ़ decommission का बात नहीं किया हो है, exchange required किया वह same है, तीन preference और commercial substance नहीं है तो एकी preference है, उसके बाद अगर कोई PPA कभी-कभी अपन lease पे लेते हैं, lease पे लिया कोई investment property तो उस case में 116 के हिसाब से आपन accounting करेंगे उसका measurement वगेरा, fair value is only for disclosure purpose, और कभी-कभी अगर fair value नहीं मिलती है, तो उसका fact along with reason disclose कर देना, मतलब अगर आपसे कोई पूछे कि IP में fair value चाहिए क्या, तो बोलनेगा हाँ चाहिए, लेकिन record नहीं कर सकते, सिर्फ disclose करनेगा, और अगर fair value नहीं मिलती है, तो यह fact plus reason बता देनेगा कि हमको fair value नहीं मिलती है, simple, समझा, चलो, आगे बट रहा हूँ मैं, subsequent costing cut, servicing पे खर्चा किया, profit and loss, कोई part replace किया, अगर आपने investment property का, तो बस नया वाला value भार, पुराना वाला value record, simple, sorry, नया वाला value record, पुराना वाला value भार, भाई उल्टाक बोल दिया, ठीक है, चलो, आगे, अब आता है मजा, अब main काम यहां से शुरूएगा, property held for more than one purpose, मतलब आपने एक IP खरीदा, और उसको एक से जाधा purpose के लिए held करके रखा, उस case में कैसे करेंगे फिल, तो उस case में बोलता है, if the property is held for more than one purpose, तो यह चेक करने का क्या वो property, separable है क्या, suppose 10 माले की building है, 3 floors में use कर रहा हूँ, 7 floors rent पर चड़ा रखा है मैंने, अब जो पार्ट में use कर रहा हूँ, अभी floor wise तो अपर अलग से बेच सकते हैं न, 10 floors है, 3 floors use, 7 floors rent, तो यह floors can be separable, तो जितना use कर रहा हूँ, उतना PPE, जितना rent पर दिया उतना IP, separately record करने का, लेकिन, if the two parts cannot be sold separately, है न, suppose मैं 30% घर use कर रहा हूँ, 70% घर rent पर है, तो यह मत बोलना, which is the more element, यह नहीं बोलने का आपन, कि है न, 70% rent है तो पुरा IP, नहीं, इस case में, अगर single flat है, तो separable तो नहीं, अलग से बेशने सकते इसको, उस case में देखना, whether PPE का element is significant or not, significant का मतलब majority नहीं होता है, significant का मतलब क्या यह 30% material है कि आपके लिए, तो अगर आपके लिए 30% material है, बराबर, तो उस case में आप बोलोगे, भाई held for use portion is significant, पूरा property मेरे लिए PPE हो जाएगा, अगर आप बोल तो नहीं नहीं, 30% significant नहीं है मेरे लिए, तो उस case में आपके लिए पूरा property IP हो जाएगा, तो majority मत देखना, किसमे majority है, नहीं, यह देखना use वाला portion significant है क्या, significant मतलब material है क्या, जयते 30% मिल रहे तो material है भाई, तो उस case में use वाला portion material है, तो पूरा property ध्यान लगा, उसके बाद, ancillary services provided to occupants of property, आपने property के साथ साथ कुछ चोटी मोटी ancillary service भी दी, तो उस case में क्या करने का, तो उस case में देखने का, जो service दिया है, वो significant and insignificant है, suppose मैंने एक hotel land पे दिया किसी को, hotel के साथ, एक security guard भी दिया साथ में, तो security guard के service देना, is a insignificant service given, तो फिर उस case में, जो hotel आपने land पे दिया हो IP ही रहेगा, लेकिन suppose मैंने hotel land पे दिया, hotel के साथ सारी service भी दी मैंने, cooking, security, reception, housekeeping, shipping, सब service मैं ही दे रहा हूँ, hotel भी मेरा, सारी staff भी मेरे, तो जब आप service ऐसी दे रहे हो, जहाँ staff भी पुरा आप ही का है, तो उस case में, आपने service दिया वो significant है, तो यह IP ही नहीं, एक तरीके से आपका ही hotel, आपका ही staff, तो आप ही चला रहे हो भाई, तो यह PPE हुआ फिर उस case म होगे, तो घर का property घर के अंदर ही है, तो PPE ही रहेगा, ध्यान रखना, ठीके, simple, उसके बाद, transfer to or from investment property, क्या आप investment property से किसी और index में, या किसी और index से, IP में आ सकते हो, क्या, आ सकते हो, only when there is evidence of change in use, इसका मतलब क्या है, for example, suppose अभी मैं कुछ चीज यूज कर रहा हूँ, मैं सो सोच रहा हूँ कि मैं इसको rent पे देना शुरू कर देता हूँ, rent पे दिया, नहीं, use करना बंद किया, नहीं, सोच रहा हूँ, सोचने से classifier चेंज नहीं करने का, suppose मैं कुछ यूज कर रहा था, use करना बंद किया, rent पे देना शुरू कर दिया, evidence है भी change in use का, तो आपका 16 से व 40 में transfer कर रहा हूँ, तो जब आप इस दिन पे 16 से 40 में transfer करोगे, तो यहां की carrying amount है, वो IP की क्या बन जाएगी, cost बन जाएगी, ध्यान रखना, ठीक है, तो मतलब carrying amount पे transfer होईगा, ऐसा कहां कहां transfer हो सकता है, IP, PP और inventory, इनके बीच में transfer हो सकता है, ठीक है, अच्छा एक और च या life खतम हो, simple, एक summary दिया हो है, बाद में घर पर बैटकर refer कर सकते है, या आपके IP के सारे concept हो जाते है, खतम, अब आजा इसके कुछ questions करते है, मज़ेदार questions करते है, आजा, इसके अंदर सबसे पहले आप directly jump मार के आओगे, यह वाले question पे, illustration number 9, बड़ा शांदर और simple सा question है बोलता है, first April 11 को मैंने property खरी दी, land खरी दी, land है, तो depreciate करूँगा, नहीं करूगे सर, ठीक है, 2CR में खरी दी, और इसको rent पे देना शुरू कर दिया, lease पे देना शुरू कर दिया, तो मैं बोलो, यह मेरे ले क्या हो जाएगा, यह मेरे ले IP हो जाएगा, ठीक है सर, कब तक lease पे दिया मैंने, मैंने 31 सप्टेंबर दर lease पे दिया, अच्छा बीच में fair value अगरा भी दिया हुआ है, वह साल के end पे, मेरे को fair value पे record करना ही नहीं है, it can only be relevant for disclosure purpose, ध्यान अतना, ठीक है, फिर 31 सप्टेंबर तक मैंने इसको rent पे दे रखा है, अब 31 सप्टेंबर के बाद मै आपका ordinary course of business बन जाए, तो वह चीज आपके लिए inventory बन जाती है, तो इसका मतलब वह 31 सप्टेंबर को IP से निकल कर inventory में चला जाएगा, कौन से value पे जाएगा, 2CR पे ही जाएगा, sir क्यों, अरे 2CR की day 1 की value थी, depreciate करोगे नहीं, और IP में रखते cost पे हो, तो यही value 31 एक बार इंडेस 2 में आ गया, फिर इंडेस 2 की accounting करना, अब इंडेस 2 की accounting कैसे करोगे, तो बोलते हैं, इंडेस 2 में आने के बाद, मैंने मेरे को एक conversion करना ना, flats के अंदर, तो मैंने 60 लास के और खर्चे इंकर करने शुरू किये, तो यह हो गया directly attributable expense, तो यह मैं 2CR के अंद किती 2.6 CR, यह एंड पर, यह तो आप inventory में हो अभी, 31st March 16 पर, अब inventory में आपन कॉस्ट या NRV, whichever is lower रखते हैं, अब वो बोलता है, यह flat अभी भी incomplete है, तो यह WIP stage में, अब इंडेस 2 के साब से, WIP की NRV क्या होती है, it is the fair value selling price, selling price क्या है, हार एक flat का selling price 50 lakhs है, आप 10 flat बनाने व to 10 flat, बराबर 10 flat into 50 lakhs, 5 CR, लेकिन WIP में क्या होता है, selling price में से, आप cost to sell, और cost of completion भी minus करते हो, यह cost of completion 40 lakhs का रखा होगा है, कि अभी WIP से FG बनने में, और खर्चे इंकर होने बाकी है, तो वो cost of completion भी minus करोगे, तो NRV आपको मिलेगी 4.6 CR, तो या तो cost पर, या NRV पर, station number 10, अब क्या बोलता है, सुनलो, बहुत simple सा पाट रही है, मेरे पास एक IP था building A, कब खरीदा मेंने, वो तो बोलता है, अच्छा, पहले वो बोलता है कि 31st March 20 के साब से information दे रहे है, IP खरीदा अपने 10 CR में, वो बोलता है, at the, at that time useful life was 20 years, very good, out of which 5 years have expired, as on 1st April 19, बोलता है 1st April 19 के हिसाब से 5 साल खतम हो गया है, लेकिन अपने को 31st March 20 के हिसाब से चाहिए, तो मैं बूलो, अगर 1st April 19 के हिसाब से 5 साल खतम हुआ है, तो 31st March 20 के साब से 6 साल खतम हो रहेगा, तो आप total building A को कितना depreciate करोगे, ये 5 years भी depreciate करोगे, प्लस extra 1 year भी depreciate करोगे, total 6 साल आप depreciate कर करना है, क्या solution दिखाऊंगा, तो बढ़िया रहता न, अपने लिए, देख लो इदर, building A, दिखता building A, ये सार दिखता है, तो cost 5 साल depreciate किया, current year का मैं अलग से depreciate किया, तो मैंको value मिल गई 7 CRP, ठीक है सर, उसके बाद एक building B भी थी, वो भी IP है, बोला हुए, कि मैं held कर रहा ह for capital appreciation, IP हो गया, ठीक है, purchase किया, 19 में, अभी एक साल पेले purchase किया है, तो इसको कितना depreciate करेंगे, एक साल depreciate करेंगे, like 40 years है, तो कर दे भाई depreciate, तो कर दिया depreciate, तो मेरा ये दोनों building, देखेगा IP के अंदर, building A, building B, दोनों IP के अंदर दिख गया, fair value भी दिया हुए, it is only for destroyer, प note कैसे देंगे, अरे, जो question में लेका है, चाप देनेगा, की inputs ये सब यूज किया, मैंने करके, एक बार देखो के समझ जाएगा, आपको, जब question का, weightage ज्यादा रहेगा, तो दे देना, weightage पांच माक करेगा, तो देने का जरूवत नहीं है, ठीक है, वो सिर्प्रेकर में डि लिखोगे, तो सिर्फ current year का लिखना, जैसे building A में पात सल पहले का भी है, तो वो पेनल में नहीं आएगा, पेनल is prepared for the year, तो सिर्फ current year का आएगा, clear ये वाला part, ये सा clear, खतम होगे ये वाला part, done and dusted, ठीक है, उसके बाद, question number 1 पे आजाओ, question number 1 में किया है, सुन लो, बोलता ह मेरे पास पहले 7 floors है, जो मैं use कर रहा हूँ, तो पी-पी, बाकी के 3 floors vacant है, वो नीचे बोलता है, मैं rent पे दिया, तो ये IP हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद क्या बोला हूँ है, कि total, इसकी cost के 10 CR, 10 floor की cost 10 CR है, अब नीचे bifurcation भी दिया हूँ है, कि cost of top 3 floors is 3 CR, बराबर, तो top 3 माले की cost 3 CR है, तो ये 7 floors की value कितने हो जाएगी, 7 CR हो जाएगी, आगे और क्या बोला हूँ है, the remaining 7 CR, can be allocated 25 towards land, and 75% towards building, तो ये जो PPE है, PPE के दो हिससे है, land और building, तो 7 CR है, उसमें 25% land, 75% building, ये खुदी बाइफरकेशन करना, और मेरे काल चाहरा कुछ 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 करने का अब land, अच्छा आपने को fair value भी दिया हुआता, तो fair value को भी है ना मैं इसी cost के ratio में बाट दूँगा, मुझे fair value total दिया हुआता, bifurcated नहीं दिया हुआता, तो total fair value 15 lakh दिया हुआ है, तो मैंने इसी ratio में बाट दिया, sir fair value क्यू चाहिए, by chance PPE के लिए अगर आपने rewire model follow किय लेकिन नीचे बोला है कि PP के लिए अपने cost ही चूज करते हैं, तो कोई बात नहीं, फिर काम का नहीं इसका fair value कुछ भी, अच्छा IP के लिए उनको fair value model यूज करना है, उनकी इच्छा है कि वह fair value यूज करें, मुझे बताओ, IP के लिए fair value model चलता है या, IP के लिए fair value model चलता ह लेकिती, एक साल से तीनों को कर देना depreciate, land depreciate होएगा नहीं, building और IP दोनों होएगा depreciate और आपको year end के value मिल जाएगी, एका छोटा सा line लिख दो के ज्यान देकर कि भाई fair value सिर्फ बिस्टो परपस के लिए, क्लिए IP में subsequent measurement cost पर होता है, तो मज़ा आ जाएगा, एक्जाम में इसमें बहुत सारे concept cover होते है, सुनलो क्या बोलता है, बोलता है, दो पीपी था, एक IP था, दोनों पीपी फेक्टरी था, ठीक है, purchase price दिया होए, market value दिया होए, life दिया होए, subsequent measurement, एक का cost, एक का reval, और IP के लिए रिवेल, फिर गलती कर रहे है, गलत किया देश से ना, बोलने बोलता है, अगर आप किसी के लिए रिवेल मोडल यूज कर रहे हो, तो जो भी gain आएगा gain, वो हम PNL में डालेंगे, आरे gain PNL में नहीं, gain जाता है भाई, loss आया तो PNL में जाता है, अब बोलता है, analyze करो, की भाई, analyze करने बोला है न, तो ज्यान देंगे नहीं देंगे, देंगे, अफकोस देंगे, ज्यान भरपूर्नी देने का, relevant चीज़े लिखोगे तो समझ जाएगा, जहाँ जाँ जाँ मिस्टेक के उसका ज्यान देने का, सेम क्लास से मड़वला ज्या अब बोलने का बस, थोड़ा बहुत आप बोलोगे तो काम बन जाएगा, clear वाला पाट क्या, absolutely clear सर, अब आगे बढ़ो फटाफट से, आगे बढ़ो सर, अब present कैसे करेंगे, इस question को आप दो case में solve करोगे, अपने को यह नहीं बताया गया है कि PP के लिए कौन सा model follow करना है अंसर क्या आएगा, बराबर तो वो आपको presentation देना पड़ेगा, देख लो कैसे देना है, suppose मैं देखो बता रहा है concept कौनसा कौनसा code करना है, यह board notes आपको चीह है, कौनसा कौनसा concept करना है, मैंने डाल लगए टेलिग्राम पर जाकर देख लेना होगा, ठीक है, आपको सिफ reference क अगर दोनों PP को revalve पर रखोगे, तो पहले depreciate करोगे एक साल के लिए, फिर इस carrying amount को fair value से compare करोगे, ठीक है, तो आपको revise carrying amount मिल जाएगी, same applies to second PPE also, पहले depreciate करना, फिर compare करना fair value से, क्योंकि fair value यह रंका दिया हुआ है, ठीक है, तो अब जब balance sheet बनाओगे, तो एक तो PP एक और चीज आएगी, वो है, revalve surplus, आपका अधर equity के अंदर क्यों, जो gain book किया है, वो OCI से निकल कर, अधर equity में जमा होता हुआ चलता है, तो वो भी दिखेगा इंदर, ठीक है, उसके बाद, PNL cash track में, डेपरिशन दिखा दोगे, और OCI R में जो balance है, वो भी दिखा दोग पहले आपको total खर्चे दिए, कि building बनने में कितना खर्चा लगा, ठीक है, तो वो जितने भी relevant खर्चे आपन capitalize करेंगे, लेकिन इसमें से, इसमें से क्या बोलता है, इसमें से 60,000 refundable taxes है, अच्छा lag हुआ क्या, अभी सही है क्या, अभी सही है, अभी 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 अभी, अभ सही है न, अभी सही है, ठीक है, वापस repeat कर देता हूं, मैं, सुन लो, खरीदा, capitalize, non-refundable tax, capitalize, legal cost, capitalize, ठीक है, उसके बाद क्या बोलता है, 1 lakh building approval में, capitalize, 10 lakh construction cost, capitalize, लेकिन, this 10 lakhs includes 60,000 refundable taxes, तो जितना भी refundable tax है, वो आपको minus करके capitalize करना पड़ेगा, विकॉस इंक्लूडिंग है, त 10 lakhs पसे 60 minus कर देना, तो 9 lakh 40 capitalize करोगे, उसके बाद, 40,000 abnormal खर्चे, कभी capitalize मत करना भाई, ठीक है, अब total खर्चे आपको मिल जाएगा, तो अगर total करोगे तो आएगा 63 lakh 40,000, ठीक है, अब वो क्या बोलता है, बोलता है, दो माले का building है, तो हम ground floor, subsidiary को rent पे दे रहे, और first floor खु यूज किया वो PP, लेकिन अगर CFS के point of view से बात करोगे, तो rent पे तो अपने subsidiary को यह दिया हुआ है, तो दोनों portion PPE रहेगा, simple, बरावर खतम हो गया, उसके अलावा, उसके अलावा कुछ नहीं करना, उसके अलावा खतम करना है इसको, अरे खतम करना इसको, आरे हम जीत गए सर बताओ या, वरन हाफ आवर के अंदर तीन इंडेस मुटा दिया अपने, कवन कवन इंडेस, 16, 38, 40, तो इसको भी, आरे सरक बाजू में, सरक सरक आ दिया भाई साब इसको, अब आजा फटा फट से अगले इंडेस पे, अब अगला कुछा करेंगे, इंडेस 36, तो फटा तरा तरा तेरा सुरू, तेरी बाते, तेरी आदे, तणहा राते, बताओ भाई, 1,800 लोग अभी वी लाइव है, कंसिस्टेंटली, सबके सब एक्जमिशन लाएंगे, सर, क्या बात है, आजाओ, चलो, इंडेस 36, लेट साट दे रिविजन, इन, इन, 3, 2, 1, and go, इंडेस 36, ह अब मेरी बात ध्यान से सोओना, इंप Judούμε का मतलब क्या होका है, इंपेर्मेंट का मतलब हrica का मिनमें, इसके सकोप में तीन इसके痛 करें ध्यान रड़ां, 16, 38, 40. वाले असेट, К remains करेंगे, सर, आब इंपेर्मेंट कं योटा कब है, जब क्येरिंग अमाउंट जादा है, र से मिल जाएगा सर रिकावरेबल कहां से मिलेगा ढूंड़ना पड़ेगा इसको निकानने के लिए कितने अमाउंट यह फटाबट से आंसर करो मेरे को वेरी गुड़ आंसर दो अमाउंट चाहिए एक चाहिए FVLCTS जिसको मैं बोलता है Fair Value Less Cost to Sell या Fair Value Less Cost of Disposal है ना या फिर वालू इन यूस ठीक है दोनों में से अब FVLCTS कैसे ढूंड़ते कुछ है नहीं Fair Value दिया वारेगा Cost of Disposal दिया वारेगा Fair Value में सब माइनस कर देना मिल जाएगा FVLCTS value in use कैसे मिलता है अपने को nothing but present value of future cash flows होता कि जब आप Asad यूस करोगे तो यूस करके कुछ cash flow generate करोगे ना future cash flows लेने का question में दिया हुआ रहेगा तो suppose में को लगता है मैं 5 सल तक Asad को यूस करेगा तो 5 सल के cash flows दिये वे रहेंगे future के बस उसका आपको present value पर लेकर आने का है cash flows दिये वे रहेंगे ध्यान दियान दरना एक question अचा आपन ढूंते भी है कितने cash flows हो भी करेंगे आपन तो यह क्या होता है value in use तो it includes cash flows में क्या क तो suppose पात सल असल के यूस करोगे आप साल के बाद तो आप जाके असल को बेचोगे ना है ना तो वो जो फिफ्ट यर के end बेच के रिच के रिचल वायलू मिलेगा ना वो भी cash flow का पार्ट बनेगा लेकिन वो कौन से year की cash flow में गरूंगा और्स ये cash flow में सेकेंड ये cash flow में इसको आप last के cash flow मेंड करना क्यूं अरे asset use करने वाले हो तो पहले पात साल यूस करोगे फिर बेचोगे ना मतलब पैसा कम मेरेगा पात सल के बाद तो उसको लास्ट अवाले cash flow मेंड करना सर क्या बात है यार तनमे पिंकी मंसी सनूती तुम लोग यार तुम लोग पढ़क तो मेरे cash flow इतने है मैं सोच रहा हो कि अगर मैंने BB साट आप किया तो मेरे cash flow बढ़ जाएंगे तो अगर tie up किया ही नहीं है तो मैं बेटकर सपना बेख रहा हो कि करूंगा तो इतने cash flow बढ़ जाएंगे किया क्या ना इनना तो इग्णोर करने या cash flows जो existing situation है वो consider करने का हा value in use पर guidance दिया हुआ है क्या guidance दिया हुआ है सुनना अगर आपके cash flows foreign currency में आए तो यहां दो चीज़ होती है सबसे पहला convert कैसे करेंगे rupees में है ना second discounting rate इंडिया का लेगी foreign का ले है तो यहां दो बात ध्यान अतना discounting rate जिधर के cash flows है वहां का लोगे cash flows foreign के तो discounting factor foreign का लोगे पहला चीज़, second चीज़, present value से जब convert करोगे dollar से rupees में तो कौन से rate पर convert करोगे, जिस दिन value in use निकाल रहे हो उस दिन की conversion rate पर, that means spot rate पर, उन लोग confuse करने के लिए आपको future के rate देंगे, ले मत लेना, ठीक है ध्यान लगना, ठीक है, अब यहां कुछ circumstances दिये हुए, यह समझा ह इसमें क्या सुनना, कभी-कभी क्या होता है, मेरे को FVLCTS नहीं मिलता है, कभी-कभी होता है, असट के बेचने वाला price है नहीं मेरे पास, तो मैंने summarize कर रहे है, अगर FVLCTS नहीं मिलता है, तो क्या अकेला value in use, recoverable बन सकता है, बन सकता है, यह ना चलेगा, लेकिन अगर value in use न बेचने वाले value अकेला recoverable बन सकता है, लेकिन अगर सिफ बेचने वाले value है, use वाले value नहीं है, तो बेचने वाले value को आप सिफ recoverable नहीं मान सकते है, तो उस case में का करेंगे हम, उस case में हम जाएंगे towards the concept of CGU, cash generating unit, example दो sir, मेरा mic है, camera है, iPad है, laptop है, यह सब individual के cash to generate नहीं करते है, सब को मिला दोगे, तो यह मेरे लिए CGU है, सब मिला के cash to generate करते हैं, कैसे, आप जो मुझे शायद fees भरोगे उसके form में, बराबर तो उसकी testing अपन CGU में करेंगे, बड़ तुम लोग पढ़के आयो मेरे को लग रहे हैं ना, सर, देखो तुम लोग को इतना याद आ रहा है चोड़ी बात है, तो एक्जाम में तुम को recall होईगा, और तुम रोते रहते हैं, मेरे को recall नहीं हो रहा है, सब तो recall हो रहा है, ऐसी फाल तुम में रहते हैं तुम लोग, आजाओ इदर, यह समझा तुम लोग को, ठीक है, उसके बाद, recognizing and measuring and impairment loss, impairment loss हम कैसे निकालेंगे, ठी यह impairment loss कहा जाएगा, सर, cost model पे है, तो PNL में जाएगा, अगर asset rival model वाला है, तो impairment loss को आप revaluation loss की तरह treat करोगे, है ना, मैंने class में बताया था, सिफ treatment same होता है, treatment same होता है, मतलब, revaluation loss का अपन क्या करते है, देखते हैं ना, पहले क्या था, अगर पहले का भी loss, अभी भी loss, तो ध्यान रटना सिफ treatment same है, nature अलग है, क्यों, impairment loss कैसे निकलता है, carrying amount और recoverable amount compare करके, reval loss कैसे निकलता है, carrying amount और fair value compare करके, हम तुम अलग है, फरक है, फरक है, फरक है, लेकिन तोनों का treatment same है, anyways, चलो, आगे बढ़े, yes, आगे बढ़ो, sir, when to conduct impairment test, ठीक है, that means frequency of impairment test, frequency मतलब, जिंद indication आने पर test करने का, indication can be external, internal, वो read कर लेना इक बार, लेकिन, तीन असर के case में, annual impairment test is compulsory, annual impairment test is compulsory, कितने असर के case में, तीन असर के case में, वो तीन असर कुन से है, intangible with infinite useful life, intangible under development, or goodwill acquired in a business combination, अब मैं इसकी hint दता हूँ, याद कैसे रहेगा, तीनों के तीनों intangible है, और तीनों amortize नहीं होते है, कैसे, intangible with infinite useful life, amortize नहीं होता, intangible under development, जब तक वो development stage में, amortize नहीं हो रहे है, और goodwill amortize नहीं होता, तो ये तीनों को आप annual impairment test करोगे, ध्यान लगना, simple है, उसके बाद, ये होगे अपना, फिर आता है अपन CGU के ओपर, cash generating unit, CGU का मतलब क्या होता है, ऐस group of asset, जिसका अपन impairment है, साथ में कंडग करने वाले, अलग-अलग नहीं कर सकते, उसको बलते है CGU, group of asset, साथ में के cash flow generate करते है, उसको बलते है CGU, उसका test भी साथ में होएगा, अब, एक company में क्या, एक ही CGU हो सकता है, क्या नहीं, there can be multiple CGU, अब इसको better समझाने के लिए, मेरे पस आपके लिए शांदर example है, वो refer करोगे, तो फटा पटसी revise हो जाएगा, इदर आ जाओ, आओ मुन्ना आओ मेरे पास आओ, आरे सर, आरे सर, आरे सर, इदर देख लो, CGU, सुनलो, क्या बोलता है, group of assets, that generates cash flows together, example, मेरा teaching का setup, mic, laptop हो गया, camera हो गया, ipad हो गया, mic हो गया, जैसे मैंने बता है, यह साथ मुन के cash flow generate करता है, आपके fees के form में, ठीक है, तो मैं पहले carrying amount लिखूंगा, total, लिखती है सर, अब recoverable amount, अब recoverable amount, individual था क्या मेरे पास, अरे individual नहीं है मैं तबी तो CGU में आ रहा हूँ ना, बबा, total है मेरे पास, कि सब मिलके इतना cash flow generate करती है, ठीक है, carrying amount है, recoverable amount है, अब carrying amount जादा है, recoverable कम है, मतलब जितना carrying amount आओ, उतना recover करी नहीं पाओगे, तो impairment loss हो गया, ऐसा मानलो, पहले carrying amount लिखो, फिर recoverable लिखो, अगर यह amount positive आता है, simple है, clear, okay, यह अपना basic CGU हो गया, उसके बाद, अच्छा CGU में क्या liabilities हो सकती है, हो सकती है, जैसे decommissioning liability है, तो वो CGU का part बन सकती है, अगर को liability CGU का part है, तो liability को आपन यहां से minus कर देंगे, मतलब सारे carrying amount आपना add किया तो na, liability वाला carrying amount minus हो जाएगा, ध्यान आणा liability होगी, फ होता तो देख लेना कभी, हाँ, आगे, अब किस की बात की, गुड्डू की बात की, वो बोलता है, गुड्डू को भी CGU में allocate करने का, क्यों, गुड्डू का अभी individual test possible नहीं है, सिर्फ गुड्डू, गुड्डू से cash हो कितना है, कैसे मालूम पड़ेगा, नहीं मालूम प अब गुड्डू मिलाके दो लाक रुपिया है, अब यहां तीन case possible है, पहला case में क्या बोलता है, गुड्डू का benefit मिलता है CGU1 के अंदर, तो जब गुड्डू का benefit CGU1 में है, तो बताओ मैं गुड्डू कहां allocate करूँगा, मैं गुड्डू CGU1 में allocate करेगा, तो CGU1 में ती of carrying amount allocate कर देगा, यह पहला चीज हो गया, मतलब goodwill allocable है, तो allocate कर, और impairment test कर, CGU2 का रुखासुखा test वेगा, क्यों उसमें goodwill है नहीं है, अब आता है मेरा case number 2, जहां goodwill का benefit मेरको दोनो CGU के अंदर मिलता है, 25% मिलता है CGU1 में, 75% मिलता है CGU2 के अंदर, जब दोनों जगे पे म 25% goodwill CGU1 में जाएगा, बराबर, बस, CGU1 में 20% allocate के impairment test कर, अब जो loss आएगा, जितना goodwill आपके CGU में, उतना allocate कर देना, बाकी बचावा loss, बाकी asset में in the ratio of carrying amount, ठीक है, अब CGU2 में, बाकी 70% allocate होएगा, यहां loss नहीं है, तो कुछ भी allocate मत करना, simple, यहां भी दिक्कत नहीं है, मज़दार है, तीसरा case, benefits in both CGU's, but cannot be allocated, कभी-कभी क्या होता है, यह, आपके मिन में सवाल आएगा, यह, कैसे मालूम करना कितना मुश्किल है, चंडड यही बोलता है, कभी-कभी है, आपको पता है, कि गुड्डू का benefit, दोनों CGU के अंदर है, लेकिन allocation ratio नहीं होता है, आप सब दो स्टेज का मतलब क्या होता है, सुन लो, स्टेज नमबर वन, पहले टेस्ट करने का, इंडिविज्वल सीजी उसको, यह, मान के गुड्विल ही नहीं, सोच लो, गुड्डू ही नहीं आपका, और टेस्ट कर, तो CGU 1 का टेस्टिंग किया, जो भी loss आया, दोनों को कर देना, combine, और उसमें गुड्विल का तड़का लगा देना, तो CGU 1 को भी combine किया, 2 को भी combine किया, गुड्विल को भी add कर दिया, कर दिया सत, तो 1 में जब लिखोगे, carrying amount, तो कौन सा carrying amount लिखे, 1 में 2 carrying amount था, एक पुराना वाला, और एक impairment loss के बाद वाला, तो impairment loss के बाद वाला carrying amount लेना, ठीक है, तो year I will take 18 lakhs, बराबर तो यह मेरा carrying amount CGU 1 का, CGU 2 में impairment loss था ही नहीं, तो जो carrying amount था ही लिख दिया, अब इसमें goodwill add कर दो, क्यों? देखो, goodwill को मुझे यह नहीं पता, individually कितना benefit मिल रहा था, लेकिन दोनों में benefit मिल रहा है, यह तो पता है ना, त इस case में, नहीं हो सता, क्यों? बाकी दोनों का testing अल्लेड हो चुका है, तो जो भी loss आएगा, goodwill जितना ही आएगा, एक conceptually बोल रहा हूं मैंको, मैंने लिखा भी conceptual note, कि stage जब ऐसे test कर रहे हो ना, जहां आप 1 और 2 को test करके आए हो, और अभी वापस test कर रहे हो, यह testing आप goodwill के लिए कर रहे हो, यहां जो भी loss है, goodwill जितना ही आएगा, उसको पर आही नहीं सकता, conceptually, थ्यान ना, ठीक है, चलो, clear यह वाला part, perfect answer in Narendra Divya, very good, very good everyone, क्या बात है, शांदार, clear, ठीक है, उसके बात, एक और item है, वो होता है corporate asset, what is the meaning of corporate asset, office building, यह office building वगरा जोता है, admission office व पहला teaching business, ऐसे दो CGU है, अब दोनों का admission office खोला है मैंने, अब यह admission office से अकिला cash flow नहीं आता, हाँ, लेकिन है admission office, मेरे दोनों business को assist जरूर करता है, cash flow generate करने के लिए, बराबर, तो उस case में मैं क्या करूंगा, corporate asset को भी CGU में allocate करना परता है, अब कैसे करेंगी, अरे यहां भी मैंने one में allocate किया, test conduct किया loss आया, अब येडे की तरह, ये मत बोलना, कि सारा loss आएगा पहले corporate asset में, ना मुना ना, ये goodwill थोडी ना है, वो logic से goodwill के relevant है, बराबर, तो यहां जो भी loss आया, वो बाकी सारे asset में, including corporate asset, carrying amount के ratio में allocate करना, clear का यह वाला part, यहां येडे की तरह, मत पहले इसमें allocate करेंगे, फिर बाकी में, वो सिफ goodwill के लिए होता है, तो corporate asset में फरक क्या है, अगर ये allocate करने के बाद loss आया, तो सब में in the ratio of carrying amount allocate कर देना, ठीक है, उसके बाद, case number two, दोनों में benefit मिलता है, तो बस benefit दोनों में मिलता है, तो allocate कर, और test conduct कर, simple है, मज़ा third case में आ corporate asset, जो भी loss आया, वो बाकी asset में allocate कर दो, ठीक है, फिर stage two में आऊगे, जहां आप CGU1, CGU2 और corporate asset, तिनों करो एक combine, CGU1 कल रिवाइस वाला carrying amount, CGU2 में वो carrying amount लिख देना, corporate asset जितना मिता add कर देना, अब जो loss आएगा, है न, normally आपन क्या बोलते, loss में allocate करना, लेकिन हम logically सोचो one or two का तो test already हो चुका न, one or two का test already stage one में हो चुका, तो यहां एक बात ध्यान अटना, अगर यहां कोई loss आजाए, तो one or two में मत allocate करना, सिफ corporate asset में allocate करना, लेकिन सर आपने तो कहाता है, इसमां किल allocate नहीं करेंगे, अरे लेकिन इस case में करना पढ़ेगा न, क्यूंकि इनों क पास हो चुके, तो इन दो को थोड़ना आपन बोलेंगे, तुम न्यूस तले बस में एक्जाम दो, तुम समझ रहे हो गया, समझ गया सर, हां, तो बस में यही कह रहा हूँ, कि इनका test हो चुका, तो अब stage two में जो loss आएगा, वो सिफ में allocate करना, वो note मैंने conceptually दे रखा है, अगर बायचांस आपको एक्जाम के एक दो दिन पहले वापस है, note वगरा देखना हो, अभी भूल गए, board notes का मैंने pin भी कर रखा है, telegram का link, जाके देख लेना, अभी pause करके लिखने में time खोटी मत करो, जाके download करो, अपने पास सरको वह आपकी सहूलत के लिए, मैंने upload किया अगे बढ़ो सर, चलो, फिर, recognition and measurement of an impairment loss in CGU, अचा, CGU में loss कैसा locate करेंगे, discuss अलड़ी कर चुके, पहले goodwill में, फिर बचावा जो loss हो बाग की asset में, अचा, ध्यान रटना, कभी-कभी ऐसा possible है, कि आपके CGU में, कोई PPE है, कोई intangible asset है, उसके लावा, कोई normal investment है, investment property नहीं, normal investment in shares, normal inventory वगेरा है, तो ये inventory और investment वगेरा आपके CGU का पार्ट बन सकता है, लेकिन इसमें आपको loss allocate मत करना, loss सिफ उनमें allocate होगा, जो 30 स्कोप में आते है, clear वाला part, ठीक है, उसके लावा इस दो note थीगा, इतने relevant नहीं है, आग या जो, reversal of impairment loss, जो loss book किया है, क्या उसका reversal हो सकत condition है, external, internal, ठीक है, अच्छा, उसके लावा, अब जब reversal करोगे, तो निकालें कि कैसे amount में सिखाता हो, बड़ उसके पहले, reversal कब कर सकते और कितना कर सकते, और इसका effect क्या रहेगा, अगर आपने reversal कोई individual asset पे किया है, तो देखना पहले, asset कौन से model पे, अगर asset cost model पे है, तो reversal क amount gain की तरह जाएगा profit and loss में, अगर asset reward model पे है, वो जितना भी reversal किया है, उसको treat करना लाई का revaluation gain, अब इसकी तरह treat किया मतलब देखना पहले क्या था, पहले का gain, अभी भी gain तो ये वाला gain होसी है, पहले loss अभी gain तो ये वाला gain पहले profit and loss फिर होसी है, simple, अच्छा, जब CGU में reversal करोगे, सिर्व एक बात का ध्यान दखना, सब का reversal हो सकते, except for goodwill, goodwill पे कभी भी impairment loss का reversal नहीं हो सकता, या ध्यान रहेगा, अभी इतना याद रहेगा, अच्छा, अब reversal का amount कैसे निकालेंगे, वो calculation बड़ा important है, तो इसके लिए मापको दिखाओ, जड़ा example आओ, इदर जड एक्जामपल देख लो, फटा-फट से एकदम crystal clear हो जाएगा, suppose मेरे पास, पहले में reversal की बात करो, in case of individual asset, ठीक है, इतना मेरे पास asset था, दो साल depreciate किया, यह मेरी carrying amount, यह मेरी recoverable amount, impairment loss book कर दिया, 40 rupees का, ठीक है, अब impairment loss book किया, तो मेरा carrying amount change होएगा, तो मैं हस्ते खेलते, normal asset को use कर रहा था, तो जब मेरा carrying amount change हुआ, तो मेरा depreciation भी कम होगया, subsequent years में, तो मेरा 2 साल और use किया, ठीक है, अब मेरा carrying amount होगया, 90 है, clear, ठीक है, अब recoverable amount जाके बढ़ गई, तो impairment gain तो आपन book नहीं कर सकते, लेकिन जितना loss पहले book किया, वो तो reverse करी सकते हो, तो कैसे करेंगे, जब ऐसा reversal दिखे, तो देखो, reversal कितने का दिख रहा है, उसको बलते है actual reversal, तो actual reversal 90 और 140 compare करेंगे, तो 50 रुपे का दिख रहा है, फिर आप निकालोगे maximum reversal, अब maximum reversal कितना कर सकते है, 40 मत बोलना, क्यों, compute करना पड़ेगा, कैसे निकालेंगे, 2 amounts ही है, maximum reversal निकालने के लिए, प मैं बूलो, अगर मैं impairment करता ही नहीं, तो मैं ये 2 साल, और ये 2 साल, 4 साल तक normal 20 का depreciation चार्ज करता है, बराबर तो मेरी value होती 120, 200 minus 4 का depreciation, बराबर, तो ये carrying amount अगर जिन्दगी में impairment नहीं होता, तो क्या होता, और second आपको चीए carrying amount after impairment, ये कैसे मिलेगा, जिस दिन reversal देख रह है वो, या कितना maximum, तो जेतना maximum उतना reverse करूगे नहीं, whichever is, इसले बूलता है, whichever is lower, तो इतना maximum reversal कर देना, अब सर, maximum reversal कम कैसे आया, मैंने तो impairment 40 का book किया था, logic, फटावर से बता हो, सुन लेना ध्यान से, जब impairment 40 का book किया, तो मैं बूलो, आपने बाकी 2 साल में 5 रुपे का depreciation क कम charge किया, 5 रुपे का expense कम charge किया, तो आपको already 40 में से 10 रुपे, 10 रुपे का benefit तो मिल चुका, तो 30 reverse कर पाओगे, यह हो गया logic, खतम कहानी उसके, उसके बाद, एक और example दिया हो है, CGU वाले case में reversal कैसे करोगे, सुन लो, suppose CGU था, उसमें 2 category बाट दी मैंने, एक normal assets था और गु तो गुडविल तो amortis होएगा नहीं, यह से depreciate करेंगे, लाइफ 10 रुप, तो एक साल का value कितनी बची, 18 रुटल 20, अब recoverable amount दियावे 5 रुप, 15 रुपे का, 20 carrying amount recoverable 15 रुप, बराबर तो बताओ कितने impairment loss आएगा, आएगा 5 रुप, ठीके, तो बाटेंगे कैसे, मैंने क्या पहले सारा loss किस में जाएगा, पहले सारा loss जाएगा, गुड्डू के अंदर, तो गुड्डे में बाट दिया पहले सारा loss, बैलेंस वास का जाएगा, between other assets, वो बाकी asset मैंने एक single category बनाई है, अलग-अलग दिया होता तो बाट देने अंदर ratio of carrying amount बाकी के अंदर, ठीक है, अ आपको recoverable amount दे दिया, तो बढ़ गया recoverable amount, तो impairment gain तो नहीं होता, लेकिन पहले loss book किया, तो reverse हो ही सकता है, अब पहले यह देखो actual reversal कितना दिख रहा है, तो मैंने देखा कितना दिख रहा है, लेकिन क्या निकालना परता दूसरा maximum reversal, अब यह कैसे निकालेंगे, simple, दो amount चाहि तो जब निकालोगे carrying amount if no impairment was there, ignore goodwill, सिर्फ इसका देखो, अगर impairment नहीं होता, तो मैं बोलू, एक साल और दो साल, मैं 2-2 लाग से depreciate करता, तो मेरी value बनती 16 लाग, क्योंकि 20 में से 2 साल तर depreciate करता, बराबर, और real में carrying amount क्या है, वो यहां साब को मिल जाएगी, जिस साल reversal impairment और carrying amount after impairment, मिल जाएगी है, बराबर difference देखो maximum reversal मिला, तो actual दिख रहा है, लेकिन maximum इतना ही कर पाऊगे, तो maximum करने का न फिर, कर दो maximum, और यह सारा maximum reversal सिर्फ में allocate करना, गुड्डू को कुछ करना मत भाई, एक बार गुड्डू गया, तो गया कहनी खतम होगी, उसकी, clear यह समझ के दम बढ़िया तरीके से, ठीक है, अब इसमें एक और concept है, non-controlling interest, the impact of goodwill impairment, यह मैं एक दम last में करा, last में बतला भी chapter के end में कराता हूँ, तो पहले मैं जितना करा, उसकी question discuss कर लेता हूँ, फिर इसको भी discuss करूँगा question के साथ, ठीक है, तो मुझे याद दिला देना, किस दरा भूल गया भी करा, फटावट से, करके जाएंगे न आपन, और मैं बताओ, 36 से मेरे को feel आती है, तुम समझ तो feel आती है मत तब, और वो gross up वाले concept मेरे को feel आती है, तो कर ले न, सिखाऊंगा मैं भी, आजाओ, फटावट से आजाओ, चलो, पहले आप लोगे यह व उसमें बाक किया, अब 11 का अपने को डेटा दिया हुए, 13 पे क्या हुआ है, 13 पे कुछ तो करना है, तो पर 13 की कैरिंग लेकर आओ, कैसे लेकर आओगे, इसको 2 साल से डेप्रिशेट करो, लाइफ कितनी दी हुई है, लाइफ मेरे का से 20 यह दी हुई है, तो 2 साल से डेप् 10, यह मेरा कैरिंग अमांट, 2 साल से इसको किया डेप्रिशेट, यह मुझे मिल गया इधर, ठीक है, गुड्डू मेरे को दिया हुए, ऐस रह जाएगा, इसी दिन पर आपको रिकावरेबल दिया हुए, 2,12,000, मैंने 2,12,000 लिख दिया इधर, ठीक है, अब मेरे को बता, इ 10, 15 को बहुए, तो दो साल और डेप्रिशेट कर, दो साल और डेप्रिशेट कर, तो दो साल डेप्रिशेट कर, बेस रूंद रिवाइस केरिंग अमांट, बराबर ठीक है इतना आया, यह मैंने, अब वो बोलता है उसके बाद बाद वापएस से रिकावरेबल अमोंट दिय तो रिकवरेबल अमौन दे दिया, sir अब sir impairment loss तो नहीं है लेकिन पहले loss किया book उसका reversal दिख रहा है, sir अब कैसे करेंगे reverse पहले difference निकाल के देखो, actual कितना दिख रहा है reversal निकाल लिया, sir अब मेरे को maximum reversal निकालना है अब फटा फट से मेरे को answer करोगे कितने amount निकालने पड़ेंगे जल्दी से में को जवाब दोगे फटा फट से कितने amount निकालोंगे इसके लिया maximum reversal के लिए very good answer दो amount निकालोगे, sir बराबर पहला amount कौन सा निकालेंगे अगर जिन्दगी में impairment नहीं होता तो carrying amount क्या होती बराबर और रियल में जिस दिन reversal चेक करो उस दिन की carrying amount छाप दो नीचे यह देखलो difference मिलगा maximum reversal तो actual ज्यादा विखर है लेकिन max इतने कर पाऊगे तो कर दो maximum reversal कहां allocate करोगे इसको other asset में allocate करोगे रिवर्सल करने से value बढ़ जाती है तो आपकी value दुबार बढ़ जाएगी भाई साथ तो value बढ़ाके हो गई आपकी reverse carrying amount इतनी है बताओ भाई मैं बोलता हो यह question बुचो 100 mark का बुचो कहानी कतम करो इसकी है ना चलो आगे बढ़ो आगे बढ़ो सर कॉमन पूल वाले question में last मिलेता हो ठीक है साथ में मुझे याद दिलाना मतलब वह ग्रॉस अप वाले concept में last मिलेता हो पहले में normal question कराते तो फटाफट से उसके बाद अपने पास कुन सा question है यह वाला शांदर question इसको भाई शांदर वाले LDR मार्क करना इसमें 103 भी आ रहा है और इसमें 36 भी आ रहा है ठीक है अब पहले क्या data दिया हुए सुन लो अपने को data दिया हुए कि हमने 80% interest purchase किया किसी में और उसके लिए हमने क्या-क्या PCP किया वो दिया हुए हमने इतना PCP किया और हमारे शेर की value इतनी थी ठीक है उसके बाद cost of issue अगे कुछ करना निया profit loss में जाता है उसका कुछ करना मत आगे legal cost अगे इंकर किया directly related to equations का भी कुछ करना मत है profit loss में जाएगा आगे fair value दिया हुए अपने को किसका fair value of INA is measured at 1.3 million तो INA जितना acquire का value दिया हुए और NCI को भी fair value पे लेना है अपने को पता ना 103 में NCI निकालते है आपन fair value के उपर NCI निकलने के 2 method होते एक PSN एक fair value तो वो निकालते है आपन fair value के असाब से yes they use the market value of Pluto limited for this purpose no impairment of goodwill arising on acquisition of Pluto was required at this much ठीक है अब करें कैसे मेरे बात ज्यांसा सुनना यह data क्यों दिया हुए आपको normally बाखी question में goodwill दिया हुए था यहां आप 103 का method के goodwill निकालोगे कैसे निकालेंगे PC PC प्लस NCI PC कितना है 80% NCI निकालोगे आप 20% के साब से minus करोगे आए ने तब क्या मिलेगा यह करके goodwill मिलेगा भाईसा ऐसा निकालोगे तो कैसे निकालेंगे दिखा देता आपको फटावट सेधर आजाओ कुन सा question दरे है PC दिया हुए निकाला उसके NCI मुझे fair value पे निकालना है वो data दिया हुए fair value कैसे निकालोगे करके निकाल दिया सर है ना फिर आयने निकाला goodwill मिला अमर को अब goodwill के लिए का information दिया हुए बोलता है goodwill का benefit टीनों के अंदर मिलता है और ratio भी दिया हुए इस ratio में मिलता है मैं बुलू मेरे example का second वाला case हो गया सब में benefit मिल रहा और ratio दिया हुए तो भाई ratio दिया हुए तो very good allocate कर test कर allocate कर और test कर सर करना ही कुछ नहीं अपने को तो मैंने इतना goodwill बिलता है तीनों में कैसा allocate करूंगा अब यहां loss आ रहा है तो पहले किस में जाएगा पहले loss गुडविल में जाएगा तो यहां allocate करने के जरुवती नहीं है C वाले case में goodwill allocate किया टेस्ट किया loss 102 का आया तो अब बहुत ज्यादा loss है तो पहले goodwill में गुडविल से अपना देखना बाजू अले गुडविल मत देखना किसार उपर भी तो पड़ा है अभे वो मत यूज करना तुम्हारे CGU में जो गुडविल वहां allocate करना भाई तो तुम्हारा अब इसमें के सब्सक्राइब का तो अब इसमें का यूज का यूसफुल लाइफ विद्दिया है और तीनों का यूसफुल लाइफ अलग-अलग है ठीक है दो corporate asset है X और Y ठीक है एकस के लिए क्या बोलता है वो allocable है प्रो रेटा बेसेस पे मतलब एक corporate asset है corporate asset को अपन CGU में allocate करते है अब कैसा allocate करेंगे तो बोलता है यह allocable है normally हम बुद्धी का लगाते carrying amount ratio में allocate कर दो लेकिन अब खास बात यह है कि अपने को प्रो डेटा बेसेस तो इन्होंने क्या किया है आपको याद रेगा तो वेरी गूड हाँ वेरी गूड वांसर एवरी वन वो तनमे वेरी गूड वेट्स के बेसे लगे कैसे वेट्स इन्होंने carrying amount और useful life दोनों का weight लेकर उसको allocate किया हुए करेंगे आपन तो carrying amount into useful life correct weights पहला statement test कैसे करेंगे पहले stage में हम तीनों को test करेंगे individually लेकिन x तो allocable है न तो x को include कर लेंगे फिर second stage में हम a b c सबको add करेंगे और उसमें y को भी add अलग से करना पड़ेगा बराबर तो कैसे करेंगे इदा फटा फट से देख लो मैं दिखा दे तो आपको इंदर आचा हो solution नीचाही है मेरे पाची दिल देख लो तो पहले मैंने क्या किया मैंने बोला x allocable है तो तीनों x को और test करो ठीक है अच्छा जो भी loss आएगा जैसे cg1 में loss निया है cg2 में loss आया तो बेवकुफु की तरा क्या मैं पहला loss सारा इसमें allocate करूँ के x के अंदर आरे ना मुन्ना ना corporate asset है तो दोनों में इंदर ratio of carrying amount allocate कर देना मराबर ठीक है c में भी loss है दोनों में allocate के इंदर ratio of carrying amount ये stage 1 में टेस्टिंग हो गए जहां मैंने x को include किया y को include नहीं किया अब stage 2 में टेस्ट करेंगे जहां आपन a b c 3 को करेंग कंबाइन क्या इसमें मुझे x को अलक्स आड़ करना पड़ेगा क्या आरे a b c 3 में x अल्लेड है तो अलक्स आड़ करने का जरूवत नहीं है c y को add कर दे भाई ठीक है तो जब मै carrying amount लिखूंगा a b c का तो revised carrying amount लिखना मतलब अगर किसी cg में impairment loss आया रहेगा तो after impairment loss लिखना बराबर तो मैंने 3 cg का amount लिखा y को add कर दिया ठीक है अब टेस्ट किया अब फिलाल तो कोई loss नहीं है लोग mistake करते difference दिखाने की impairment loss लिख्या जाते है तो उनको आता सब है तुम exam आमें silly mistake करके आतो इसलिए माक्स नहीं आता silly mistake मत करना दिमाग थंडा रखना तो carrying amount 3071 है लेकिन recover आप 3200 ही कर पाऊगे मतलब जादा recover कर पाऊगे दिक्कत ही नहीं है तो कोई loss नहीं आया अच्छा एक और चीज इदर सिखा के बेज रहो बाइचांस loss आता just because corporate asset है इसका मतल में योगेश very good समझे नहीं यह वाला part करके आओगे न भाई देखो बोलते ना paper tricky आएगा तो tricky में क्या ही करेंगे यह सभी करेंगे छोटा मूटा गुमाइंग और क्या करेंगे और कुछ नहीं करेंगे इन लोग ठीक है चलो आगे बढ़ू आगे बढ़ू सर मजा आ रहा जो आपका पूरा 36 start to end cover करता है है अब सुनलो क्या बोलता है मैं फटाफट सापको wholesome way में revise कराता हूँ है न कोशिश हो गई तो जब self practice करो गए तो एक बार इसको roughly कर लेना solve टीक है क्या बोलता है सुनलो इसमें 2 machine है एक machine A है एक machine B है अब क्या बोलता है machine A का individual test possible है तो machine A क अलग से test करेंगे आपन लेकिन machine B क्या बोलता है machine B बोलता है अकेला कुछ नहीं कर सकता machine B से अकेले कुछ नहीं होता तो machine B के लिए हमको CGU बनाना पड़ता है जिसमें machine A भी आता है machine B भी आता है और साथ-साथ में दो और आइटम आते inventory और goodwill अब आप बोलो के sir A का test तो ह दो चुका अकेले वह अबस क्यों आएगा अरे वह सी B के लिए आएगा वह सी B के लिए आएगा वह सी B के लिए वापस बराबर तो अगर मैं आपको उसका solution दिखाओ ऐसा है machine A का करेंगा individual सब कुछ B के लिए individual इससे होता नहीं कुछ भी तो इसके लिए बनाएंगे CGU जि सीखो कैसा data दिया हुए देख लो सबसे पहले अपने को machine अभी machine A का test करने individually machine A को देखो machine A खरीदा अपने April 11 13 पे जो भी अपने को निकालना है वो 31st March 18 पे निकालना है मतलब पहले इसको 5 सल depreciate करना पड़ेगा जब depreciate करोगे इसकी life चाहिए life 10 सल दी हुई है अब गलती प इससे आपको मिलेगा पर है न बराबर तो जब निकालोगे तो इस बात का अपको ध्यान रखना है कि ये गलती ना करो तो कैसे निकालोगे देख लो इधर आपने बोला 10 लाक्स उसमें 5 सल का depreciation ये consider करना मत भूला carrying amount मिल जाएगी है न अब बारियाती अपने recoverable amount की कैसे निकालेंगे दो चीज़ चाहिए एक value in use एक FLCTS value in use का information यहां दिया हुए cash flows को करो present value पे लेकर आओ लेकिन last के cash flow में बोलता है excluding residual value तो को hint भी दिया है सिखाया थाना concept के time पे कि square करना होते 50,000 को तो कर देना है बस इस FLCTS उसका data यहां दिया हुए मतलब 75% data question में सिफ machine A के data के लिए दिया हुए तो अभी FLCTS में ध्यान रखना क्या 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 दिया हुए fair value दिया हुए है उसमें valuation fees दिया हुए dismantling cost दिया हुए packaging cost दिया हुए legal cost दिया हुए अब जब आप बोलते ना less cost to sale तो जो direct selling वाले खर् cost to sale और बाकी legal cost packing cost minus करना valuation fees मत less करना नियान रखना वाला पार्ट ठीक है तो मेरा FLCTS आता है 450 मेरा value in use आता है 489,650 तो मैं क्या लेगा 489,650 याद अपना exam में अगर rounding off के वैसे फरक आरा चलता है marks नहीं कटेगा उसका ठीक है चलो तो मैंने बोला carrying recoverable whichever is higher यह higher ले लिया carrying amount इतना recoverable कम है तो impairment loss आया क्योंकि एसी machine A का test हो रहा है तो loss allocate करो machine A में machine A की revised carrying amount हो जाएगी change यहां तक हो तुम लोग मेरे साथ हो सर और life अभी पात साल ही बच्ची है अब आपन क्या करेंगे CGO का test करेंगे अब CGO में test कैसे करेंगे इसमें क्या क्या items है machine A B inventory goodwill A का value क्या लिखेंगे revised वाला carrying amount लिखना B में क्या value लिखेंगे question में B का data दिया हो है पड़ोगे तो मालूम पड़ेगा कि B को आपने 15 में खरीदा और क्यूंकि 15 में खरीदा है और हम अभी 31 मार्ट 18 में खड़े है तो 3 साल करेंगे depreciate तो यह B क की value आपको मिल जाएगी बराबर inventory और गुड्डू का value question में दिया हो है पड़ोगे तो मिलेगा आपको का दिया हो है देखो इदर जा इन्वेंट्री गुड्डू की बात कि इमां दोनों का value भी दिया हो है अपने को कितना अच्छे लोगे सर वेरी गुड तो बस अभी चा किरिंग आपको के अब करेंगे यह अधन कने वाली बात सबसे भेड़ ढूर और सर बचा ने किसमे में आलोगेट करऊच का किया में अय क्यू क्यू टेस्ट हो चुका बराबर क्या में inventory में आलोगेट करूँ अनई क्यू आउट उघ्ट आवकोड और ये फ़र्ट। का डिषयन था। जैर। पास्टैट्व का डिषयन मेगा। बी का अपने पास after impairment loss, revise caring amount बच्वी life है, भाई कुछ नहीं, निकाल दोना इसके basis पे आर depreciation, आपको मिलके caring amount एक साल के बाद की, समझा, मिली यह सर, अब क्या बुला हुआ है, अब बुलता है, reversal करना है अपने को, किसका, किसका reversal करना है, एक तो machine A का reversal करना है, और एक CGU का reversal कर अपने को ची है, recoverable, काहां से मिलेगा सर, वो दिया हुआ है, मेरे खाल से question के अंदर, machine A का देख रहा है, तो machine A का recoverable कितना दिया हुआ है, 450 दिया हुआ है, तो मैं लिख दता हूँ, 450 रिकावरेवल, कि इदर लिखा मेने, इदर नीचे लिख दिया, 450 अब कैसे करेंगे सार अरे एकदम सिंपल है, उस पहले आपन देखते, actual reversal गया है, दिख रहा है, फिर निकालना होता है, maximum reversal, कैसे निकालनेगे, जिंदगी में impairment नहीं होता, machine A में, तो carrying amount क्या होती है, तो भाई, अगर जिंदगी में impairment नहीं होता, तो पांच सल depreciate किया था, एक साल और depreciate कर देता, नॉर्मली, तो यह मेरी carrying amount होती है, अगर जिंदगी में impairment नहीं होता, तो, और बस, जिसता reversal चेक कर रहे है, उसका carrying amount कॉपी कर दो, इदर, compare कर लो, मिल गया maximum reversal, और क्या ही चीज़ के अंदर, बराबर तुम देख लो भाई, actual दिख रहा है, 48-280, बट maximum इतना ही कर सथा, तो जब reversal निकालोगे, तो पूरे CGU में जितने asset है, उसका carrying amount चाहिए, machine A का भी निकाला ताजा ताजा, लिख दे, machine B का, अरे आपने part B में जब depreciate कर रहे है, वो ही machine B की carrying amount है, आज की, लिख दो, inventory तो बदला नहीं है, वो change तो हुआ नहीं है, तो 2,00, रहेगा, goodwill बचा ही नह है, second यह recoverable amount, बस, अब recoverable amount, question में कैसे दी हुई है, question में अपने को है, actually 2-3 चीज़े, question में ऐसा बोला है, कि पूरे CGU का value is 11,00, और सिर्फ machine A और machine B का देखोगे, तो 7,60, तो इन्होंने क्या किया ICI के अंदर, 11,00 नहीं लिया है, उन्होंने बोला है, हम combo वाली value लेंगे, 7 goodwill पे reversal लागर, इसला level नहीं लिया, बद ध्यान रतना, यह वाला पार्ट, question पढ़ोगो समझेगा, यह वाला पार्ट, ठीक है, उसके बाद, तो यह carrying amount हो गई, यह recoverable amount हो गई, compare करके देखो, actual गितना दिखर, actual तो इतना दिखर है, लेकिन अब इतना reversal कर सकते है, क्या, वो निकालना है, जिंदगी में impairment नहीं होता, तो value क्या होती, यह तो आपन machine का already उपर निकालके दिखाए न, 430 होती, बस इसका निकालना आना चीए, machine B का, अगर impairment नहीं होता, तो machine B को मैं 3 के बदले, 4 साल depreciate करता normally, बराबर, यह मिल गए मुझे machine B की value, inventory, as it is, रहेगा, चाप दो नीचा आके, बस ना भाई मिलगा न, maximum reversal, तो actual यह maximum, देख लेंगे, अब और ध्यान रटने वाली बात, normally यह जो reversal हुआ, यह किस में allocate करते है, सब में allocate करते है, लेकिन, अब देखो, goodwill में reversal कर सकते, नहीं, inventory out of scope नहीं कर सकते, machine A का reversal अलेड़ी हो चुका, तो बच कौन सी machine B, तो यह पूरा जमेला आपने की ऐसे machine B के reversal के लिए है, समझा यह वाला पार्ट, देखो, मैं revision में आपको सिफ overview दे सकता हूँ, practice तो करना ही पड़ेगा, don't take this as a point की भाई आ गया मेरको, practice चाहिए, तो जो question में बता रहो ना, उसकी तो practice करी लेना, वस, चलो, मज आ गया सर, तो आपने काफी विस्तार में इसको discuss कर लिया, I hope अभी question आपके लिए easy हो जाएगा, illustration number 33, एक और अच्छा question है सुन लो, अच्छा कभी भी question लेंदी दिखे न आपको, लाश में solve करने का, छोड़ दूँगा, लाश में solve करने का हो सके तो, ठीक है, अब लेंदी बोलता है, machine खरी दिया, अपने 5 लग की, जब question बड़ा दिखे तो अब देखलो, चाहता क्या है वो तुमसे, वो बोलता है कि value in use निकाल के दो, तो value in use के लिए cash loss सही है, future cash loss, वो directly नहीं दिया हुआ है, बोलता है महनत करवाएंगे तुमसे, तो कर लेते है महनत, अब कैसा बोलता है, machine खरी दितने में, जब मुझे value in use शही है, तो मुझे cause से कुछ काम ही नहीं है, फिर बोलता है, अच्छा value in use में हम future cash loss लेते हैं, तो हमारा current year 12-13 है, तो हम current year से चुरू नहीं करेंगे, हम future के years लेंगे, 13-14 से शुरू करेंगे, तो अगर आपको दिखता रहा त तो देखो मैंने इसमें भी चालू किया 13-14 से दिखाता हूं मैं आपको रुको, 13-14 से मैंने शुरू किया है, बराबर अब क्या बोलता है, बोलता है, 10,000 हमने बेचे पिछले साल में, 190 के साब से, हमको पिछले में क्या बेचा उसा फरक नहीं पड़ता है, future में क्या करगे दिया है, selling price 200 होगी 13-14 में, यही हमारा first year है, 200 लिखेंगे और बोलता है, हर साल 3% से बढ़ेगी, तो कुछ नहीं, मैंने लिखा 300 और हर साल 3% से बढ़ा दिया मैंने वालों को, ठीक है, उसके बाद अगला data क्या दिया हूए, number of units का, बोलता है, पहले तो आप बेचोगे 10, 10,000, उसके बाद आप 5% से एक्स्टर एक्स्टर बेचोगे, तो कुछ नहीं, मैंने पहले वाले साल में लिखा 10,000, और हर साल 5% से बढ़ा दिया मैंने, costing का question है, selling price into number of units, cash inflows मिल जाएगा, लिख दो, ठीक है, अब आपको अगले data में cost का information दिया हूए, कि आपकी cost 160 है पहल मतलब first year 160 होगी, फिर next year से 1% से बढ़ेगी, और उसके बाद 2% से बढ़ेगी, भाई बहुत simple है, तो पहले साल 160 लेगा, अगले साल 1% से बढ़ा, subsequent year 2% से बढ़ा ले, cost मिल गई, तो number of units into cost करोगे, तो cash outflows मिलेगा, inflows minus outflows करोगे, तो मजा आ जाएगा, net cash flows मिल जाएगा, लेकिन इसमें और भी data दिया हुआ है, सबसे पहले, बोलता है हमको इसको regular maintenance करना पड़ेगा, कब करेंगे maintenance one time खर्चा है 15-16 में, तो maintenance करोगे न, तो 15-16 के cash flow में भार कर देना, उसको, उसके बाद क्या बोला हुआ है, residual value दिया हुआ है, आरे residual value तो में, last cash flow में add करूँगा तो भाई जितने भी outflows है, वो minus कर देना, जितने भी inflows है, वो add कर देना, net cash flows आपको मिल जाएगा, इसमें बाकी कुछ भी data दिया हुआ था, वो irrelevant आपके लिए, वो बोला था, कि technology में invest करेंगे, तो हमारा खर्चा गिरेगा, भाई technology में invest करोगे, खर्चा गिरेगा, लेकिन करना ही नहीं है, मैंने बताया था, अगर कोई future restructuring, जिसका कोई evidence नहीं है, उसको consider मत करना, यहां देखिया, बीबी सर के बाद जाओंगा, तो मैंने cash flow बढ़ेगा, consider किया था, नहीं किया था, तो यहां भी मत करना, very good, ठीक है, बस cash flows मिल गए, present, आपको discount rate 8% दिया हुए, तो आप discount factor use करके present value निकाल लेना, सब present value को total करोगे तो value in use मिल जाएगा, this question is based on solving, इसले 10 माक का है, मैं तो बलता है, इसको 10 के बतले 100 माक का पूछो, कहानी कतम करो sir, very good, आगे बढ़ू, आगे बढ़ू sir, उसके बाद 34 is very simple, एक बार इसको refer करना, क्या बोलता है, सुन लो, वो बोलता है, हमारे पास एक asset था, बराबर ये data आपको दिया हुआ, value in use निकालने के लिए, तो value in use निकाल लेना, उसके बाद अपनी cost वगेरा, carrying amount वगेरा कितनी, मैं रिकाल से carrying amount दी हुए आपको इसके अंदर, कि निकालना पड़े, आता दिया हुए, carrying amount अपना इतना है इतना अच्छे लोगे, carrying amount भी दिया हुए, ये इस साब value in use निकालोगे, FULCTS कितना वो भी दिया हुए, 6 लाग में बेचोगे, और 96,000 खर्चा आएगा, बराबर तो मैं रिकाल से 5,4,000 अच्छा आएगा, तो बोलता है कि इसी asset के nature में, 36,000 का पहले gain वगेर आया था, तो अच्छे अच्छे लोगे, तो जितना भी loss आया, जितना gain था पहले उतना अच्छे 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 लोगे, बाकी loss अच्छे लोगे, बस और कुछ निए, और ये भी बोला है कि इसमें government ने कुई compensation प्रॉमिस किया है, है ना, but it may compensate, प्रॉमिस किया है, मतलब इसे हावा उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, question number one, question number one का similar question है, आपन 21 में करेंगे, इंडेस 21 में, तो वहाँ देखनेंगे, detention वाली बात नहीं है, वाँ, मज़ा आ गया, तो इसे के साद अपना index 36, जो main था, वो तो गया, common pool बाकी है, common pool कर लेतेगा, फटा-फट से yes, मेरेको आप 10 second होगे, मेरेको notes खुलना पड़ेगा, common pool का, मेरेको 10 second देना, बस रुख जा, अब मेरेको, मिल गया, मिल गया, हमको index 36, मिल लेको, आजा, आओ, सुन लो, कंसर सुन लो क्या बूलता है, कभी-कभी क्यों होता है, आपको पता है, NCI निकलने के दो मेथड होते है, fair value और PSNA, ठीक है, fair value और PSNA होते है, ठीक है, अब सुन लो, अगर आपका NCI fair value पे है, तब तो very good, तो आपको पता है, goodwill होता है, full, जो दोनों को बिलों करता है, parent NCI है, अगर NCI PSNA पे, तो goodwill होता है, partial, वो सिर्फ parent का होता है, ये बाद आपको पता है, ठीक है, तो अब जो मैं कंसर पढ़ाने जा रहा हूँ, ये सिर्फ तभी relevant है, जब आपका NCI PSNA पे है, जब आपका NCI किस पे, PSNA पे है, तो पहले example सुन लो, फिर एक अगर 280, अब question क्या बोलता है, concept क्या बोलता है, ये जो recoverable amount दियावा रहता है, इसमें भी, जब recoverable देगा question, तो other asset और goodwill, दोनों का मिला के देगा, लेकिन जो recoverable amount निकाला गया है question के द्वारा, वो full goodwill के इसाब से होता है, ये जो दिया हूँ है, ये जब निकाला था, तो good full मानके निकाला देते है, full मतलब इसमें parent NCR, दोनों का stake होता है, तो ये comparable नहीं हो हा रहिए, क्योंकि carrying not आपने अपने निकाला है, goodwill partial मानके, recoverable amount आपने निकाले, goodwill full मानके, तो ये comparable नहीं होता है, तो अब इसको comparable बनाना पढ़ता है, तो कैसे बनाएंगे comparable? तो ये जो अ 80% स्टेक का गुडविल 80CR है, तो 20% का कितना होता, 20 होता, तो यह मैंने निकाला, नोश्टनल गुडविल, वाइ नोश्टनल, विकॉज यह मैं सिर्फ और सिर्फ इम्पेर्मेंट परपरस के लिए निकाल लो, बाकि इसका कोई काम नहीं है, निकाल दिया सर, यह करने के बन इसका का गुडविल भी नोश्टनल था, तो इसका लॉस भी नोश्टनल है, बुक नहीं करने का, समझे ये goodwill national इसका loss भी national बुक नहीं करनेगा इसका मतलब मैंने total में कितना goodwill बुक किया 30 का other set पे बुक किया रहेगा और ये जो 80 पेरंग का goodwill है उतना बुक किया तो मैंने 110 का ही impairment loss बुक किया मैं logics में नहीं जा रहा हूँ अब इसको में को पता है थोड़ा बहुत समझा रहेगा अब आपको प्रैक्टिस की जरूवत है अब मैं question कराऊँगा आपको आज आओ इदा ध्यान से देखनो मैंने बूला भी ये bifurcation कैसे करोगे 130 में से 100 का goodwill है 30 other assets है goodwill में 20 NCI का 80 पेरंट का अब इदा ध्यान दे दो फटाफट से अब मैं आपको कुछ question कराता हूँ मीठे मीठे प्यारे प्यारे किदर गया रहे मेरा question ए मेरा फैजल सबका बदला लेगा रहे तिरा फैजल किदर गया फैजल अरे question वाला page चला गया रूको लाना पड़ेगा चू मंतर चू मंतर आजा question वाला page आजा चू मंतर ये लो आगया illustration no.11 पर आना है अपने को ठीक है मैं ये concept को शांती से करा रहा हूँ इसका reason बता है कि मैं बता रहा हूँ मेरे को लग रहा है ये दिख रहा है मेरे को मेरे को अधुनला धुनला धिख रहा है ऐसा धुनला धुनला धिख रहा है मेरे को पाउने दो बजाई ये तुम समझे रहो का ये concept पे question मेरे को धिख रहा है common pool के board notes मैं telegram पे डाल दूँगा common ये जो 36 के board notes नहीं होगे common pool वाले मैं डाल दूँगा 80% shares are subsidy के कितने में लिया आपने 32,000 में लिये 33,000 में लिये अभी IA नहीं दिया हुए 3000 का और NCI को PSNA पे ले अगर NCI PSNA पे है क्या gross up apply होईगा होईगा सर इधरी तो होईगा ठीक है अब दिया हुए PC इतना NCI इतना ये सब question का ये पार्ट है goodwill इतना ठीक है at the end of financial year carrying amount is reduced to 2700 excluding goodwill ठीक है अब बोलते है recoverable है check करो अब मैं आपो करके दिखा रहा हो एक question करके दिखा रहा हो बाकी refer कराऊंगा देख लेना सबसे पहले मेरा net asset कितना है net asset 2700 ठीक है मेरा good do कितना है मेरा good do है 800 बराबर ठीक है ये 80 पसंग के इसाब से है तो फटाफट से मेरे को बताओ अगर मुझे पहले gross up करना पड़ेगा तो national NCI में add करेगा कितना add करेगा 80 पसंगा 800 20 पसंगा कितना फटाफट से बताओ 200 रहेगा सर ठीक है तो ये हो गया 1000 ये हो गया 2700 अब मेरा सर अब मैं बाटूंगा कैसे तो पहले बाटो 1700 के लॉस को आप कैसे बाइफट करोगे आप बोलोगे सर पहले 1000 का गुडविल था नोशनल गिनके तो 1000 गया गुड़ू के अंदर 700 गया अधरशट के अंदर अब गुड़ू में दो लो गया एक पैरेंट और एक NCI है 80% पैरेंट 20% NCI है बराबर मतलब 800 पैरेंट का पैरेंट का गुडविल भूख था इसका लॉस भी भूख होगा NCI का गुडडूathankom ה जो भी भूख मत करना तो आपने टूडल कितना भूख एक तो ये 800 भूख और एक ये 700 भूख यह तो आठ सो पलस 700 आप कितना भूख करोगे 1500 भूख करोगे आया करने को? आया करने को न अरे मसा और क्या चीए भाई सा मज़ा आ गया ना इधर किदर भाई दिखाऊ उनर को पटापट से एक तो इनका सल्वेशन समझता नहीं अपने को जादा देख लो इधर दिखारो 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 यह रहा इलक्षेशन नमबर 11 700 और 800 1500 का लोस आपने बुक किया है ठीक है यह पहला कि है second case second case में क्या बोलता है recoverable amount 2800 है अब सुनना second case में recoverable amount 2800 है एना मेरी carrying amount कित्ती थी मेरी carrying amount थी 3700 बराबर तो carrying amount 3700 था recoverable था 2800 लोस बताओ ना लोस 900 का लोस है अब यह loss के लिए goodwill अकेला sufficient है goodwill अकेला sufficient है बराबर तो मैं बोलू यह पूरा goodwill में जाएगा अब goodwill में 80% parent का 20% NCI का 80% कित्ता आता है 720 20% कित्ता आता है 180 NCI का goodwill भी नोस ना लोस भी नोस ना बुक मत करना यह 720 आप बुक करोगे कहाने काता तो बुला वह देख लो यह 900 का लोस आएगा कर लोगे ना भाई आया तो संभाल ले ना भाई देखो तुम्हारे भरवस वतन साती हो इसका एक और question भी करो अभी जो simple simple है वो आपको बता दूँगा mark करने के लिग कर के जाना ठीक है यह देख लो यह भी LDR अच्छा question है चलो करा देता फटावर्चा देख लो common pool है सुन लो 80% parent है PC इतना दिया हुआ है ठीक है identifyable asset कितने है 1500 अब वो बोलता है NCI फिर PSNA पर अरे NCI फिर PSNA पर तो gross up करेंगे नहीं करेंगे करेंगे सर क्यों नहीं करेंगे ठीक है फिर क्या बोलता है अब अगर आप देखोगे तो 2100 का PC अपन ने पेक है 80% के लिए तो अगर आप वैसे goodwill निकालोगे न तो पते कितना आएगा 80% का goodwill 80% का PC 2100 अब इसमें NCI आड करोगे 300 रुपे का PSNA के एसाब से PSNA मतलब INA का proportionate और INA माइनस करोगे तो goodwill आया 900 का अब इसमें एक चीलाइन बोली थी कि goodwill of 500 related to those synergies have been allocated to other CGU's बोलता है 900 में से 500 का goodwill किसी और CGU का है other CGU का है तो हम जिस CGU को impairment test कर रहे है उसमें ये 500 आ goodwill आना ही नहीं चाहिए उसमें सिफ 400 का बचावा goodwill आएगा ये ध्यान लखने वाली बात है पूरा का पूरा allocate करके मत बैट जाना ठीक है तो एक साल का depreciation करने के बाद आपकी other CGU क्यारिंग अब इतनी बचती है goodwill आप इतना है allocate करना पूरा 900 मत allocate करना ठीक है अब ये goodwill partial है इसको करो gross up निकालो impairment loss impairment loss जितना भी आएगा goodwill के अंदर बाकी other set में या बुक करोगे जितना goodwill में गया उसका 80-20 करना इनसे एका goodwill notional loss भी notional बुक मत करना पेरंट का बुक कर लोगे तो इसमें important part क्या था ये वाला part था goodwill निकालना और goodwill का सिर्फ 400 कंसर्ट करना बाकी same simple है इसका एक और question है वो भी बहुत अच्छा question है बता रहो सुन लो मेरे को लगता है अच्छा question बन के आ सकता है वो exam के अंदर पता है कुन सा है वो दिखाता हू मैं आपको MTP, RTP का question है बहुत ही शांदा तगडा question है वो ये वाला question number 2 of MTP, RTP सुन लो क्या बोलता है देख लो इकर अना सुन लो क्या बोलता है 80% acquire क्या है 190 के लिए ठीक है NCI फिर PSNA पर अरे NCI PSNA पर तो फिर से क्या करेंगे फिर आपना allocate करेंगे किस के अंदर मतलब फिर वो अपने को करना पड़े है कर लेंगे सा gross up ठीक है goodwill का amount वगेरा दिया है ढूंड लेते देखते कितना अच्छा अपने 80% के लिए 190 पे किया है और 200 का INA है तो PC PLUS NCI MINUS INA करेंगे तो मिल जाएगा ठीक है सर उसके बाद क्या बोलता है carried out annual review of goodwill no impairment have been evident ठीक है on 12 and 13 the review involved allocating the asset into 3 CGU's बोलता है CGU 3 है अब मचा पता है क्या 3-3 CGU आपके पस it was not possible to meaningfully allocate the goodwill into individual CGU's बोलता है goodwill का test individually आप allocate करके नहीं कर सकते है तो कितने stage में impairment testing करोगे सर 2 stage में testing करेंगे 2 stage में पहला stage में क्या रहेगा पहला stage में तो पहले मैं goodwill निकाल लूँगा ठीक है कैसे निकालोगे आएगा goodwill निकालने को 103 वाले calculation के इसाब से ठीक है अब बोलता है goodwill allocable नहीं 2 stage में test करो पहले test करेंगे individual CGU's A, B, C without the goodwill ध्यान रखना तो इसमें goodwill allocate नहीं करेंगे अब इसमें जो out of scope वाले asset उसमें loss allocate मत करना जैसे current asset है current asset out of scope है अगर loss आए तो उसी PP और intangible गंदर allocate करना यह संभाल लेना ठीक है तो test किया मैंने individual CGU's को फिर combine करूँगा CGU को including goodwill अब इधर मज़ा आएगा CGU 1, CGU 2, CGU 3 अब गुडविल लिखना अब जो goodwill लिखा यह PSNA वाला goodwill है partial goodwill है बराबर क्या तो अब test directly मत करो इस में इस goodwill में national add करो national तो national add किया यह 30-80% का है तो 20% का कितना 7.5 अब किया अब किया ठक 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 carrying amount आगया recoverable कितना है 350 बराबर बस अब 23.5 का loss है मैं बुलो goodwill से कमी loss है तो बस goodwill में जाएगा 80-20 कर दो जितना parent का उतना book करो जितना NCI का NCI good to be national loss be national नहीं आई विगा allocate ठक है तो मैं allocation में आपको दिया हुआ भाई भॉत मेहनच से पढ़ाया संभाल लेना मैं पहले बता राइतमन फ्ला के आना अगर exam में आ और कोई में को message किया कि sir मेर से गलती हो गई मैं रो दूँगा तुम रो ना रो मैं रो दूँगा ठीक है अब मैं इसका आपको notes डाल दूँगा किसके ओपर टेलेग्राम के ओपर ठीक है चलो आजो अगले इंडेस करेंगे तो इसको अरे इसको तो किया ही निया अद्बूत और विश्वस निया है ना हो गया sir अरे हम जीत गए कैसे जीत गया sir तो इसको भी आपनने क्या कर दिया sir sir से अरे sir से हमारी चुनरी फिर से चले गई क्या हो गई सरक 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 चलो ठीक है अब मैं आपको है ना यह लंच ब्रेक अभी मतलो तुमने पढ़ा ही कितने तो तुम खाना खाऊगे तुमको खाना उतरेगा कैसे कले से बेब 5 दिन बाद पेपर है तुमको ब्रेक मांगना ही मैं तुमको एक मिंटी ब्रेडर दूंगा ज Technology कि पानी दो मिंटी कह देता हू मना खुशी कुशे दू बरेक सब्सक्राइड ना खाऊ है तुमको यह जत पढ़ाना की सब्सक्रणाशने जो सर देखो एटेंब का बात आ गई है नहीं चीए बरे तो ले लो दो मिंट का ले लो अभी 12.42 हो रहा है 12.45 शाथ में रिजुम कर चाहूँगा ठीक है सलोने डाल दूंगा टेंशन मतलो जो भी रेलिवंट 36 का बोर्ट नोट से कॉमन पूल का जो भी है सब में डाल दूंगा टेलिग्राम पर मिल जाएगा शाम तक नेक्स्ट इंडे असापन करेंगे 105 एक के वाई साब कोलते हैं है वेरी गुड़ बताओ ब्रेक में मिर से बुलवा रहे हैं अरे थोड़ा शान्त हो जाओ सांस लेनू सांस लेनू अला सांस समय आ रहा हैं हो आप दिखाय देरहा हैं हो अच्छा है मजनू चल फटा फट ब्रेक खतम कर चल अमजनू गाड़ी निकाल चल अरे भगवान का दिया सब कुछ है दौलत शौरत इंसत है बस एक सीए की डिगरी चाहिए मजनू जा पूछ के आ चल यही करवाल हो तुम है अक टीचर गलत बनके अक्टर बनना था इसह तुम्हारा मैराथिन लेकर अक्टिंग में चले जाता हूँ छोड़ देता हूँ बलेंगे सार छोड़ना है बाद में छोड़ना पेल मैराथ्न लो पूरा फिर चोड़ना है था अमेर खन की नहीं आती मैं इक डालोग आता है उसका उत्तिर यार अरे यार फरान यार इदरता बहुत राजुवाय इदरता बहुत है पाटशल यार पाटशला इसकी इतनों संटेंस आते बुस्ट तुम यह कर वालो पहले भाई गाना गाव सर तुमकर टेंशन है न तुमकर बड़िया गाना से खाता हूँ ठीक है वो गाना सुननेगा अरे जिया ओ बिहार के लाला जिया तु हजार साल जिया ओ बिहार के लाला जिया तु हजार साल यह तम सुर्की पुरी वाट लगाती यह न अफिर आएगा तनी नाची के है तनि गाई के तनि नाची गाई सब के मन वहलावारे भैया हाँ हो गया तुम्हारा ब्रेक खत्म 1245 डन मैं शुरू करो अगला इंडेस आजाओ आँ मुन्ना आओ देखो चिल रखने का माहौल ठीक है ज्यादा टेंशन देने का नहीं आपन टेंशन दे देंगा सबको लेंगे नहीं आजो इंडेस 105 ठीक है अच्छा फटा फट समय को बता दो इसके पहले कुण्च कुण्च कर चुके है इंडेस 16 PPA, 38 Intangible, 40 IP, 36 Impairment of Asset अब मैं आ रहा हूँ इंडेस 105A नाम कहा है Non Current Asset Held For Sale and Discontinued Operations ठीक है इसमें दो पार्ट है पार्ट A कह है Non Current Asset Held For Sale पहला पार्ट ठीक है अब इसके अंदर कैसे डिसकस करेंगे ध्यान रखना सबसे पहला दो पार्ट में बाट दने कैसे इंडेस को ठीक है Non Current Asset Held For Sale पहला पार्ट रहेगा इसक इसमें कॉनसे वाले Non Current Asset की बात होगी 16, 38, 40 वाले की बात होगी ठीक है अब इसमें Definition दिया हुआ है किसी भी Non Current Asset Held For Sale किसी भी Non Current Asset को Held For Sale में Classify कप करेंगे जब आपका Intention उसको बेचने का rather than using it Sir बेचने का Intention है तो 2 में जाने का न Business नी है मेरा बेचना इसने 2 में ने गया Sir बेचने का Intention तो 40 में जाने का Held For Capital Appreciation नहीं यहां मेरा बेचने का Intention है within 12 months तो अगर अगले 12 मेरे बेचने का Intention है तो 105 में है बेचने का Intention दो 3 सल बाद है तो 40 में जाते हैं आपड ठीक है ध्यान रत्मा अब तो यह समझ गया Non Current Asset Held For Sale उसके बाद है जहां जहां Non Current Asset की बात होती है कभी-कभी आप Single Asset की बदले Group of Asset Liability को साक में Dispose करने का सोचते हो उसको बलते है Disposal Group तो उसकी बाद भी करता है वो इतर अच्छा अब थर्ट पंडे क्लासिफिकेशन किसी भी Non Current Asset को Held For Sale में क्लासिफाइग कब करोगे मतलब किसी भी 16, 38, 40 वाले Asset को 105 में कभी लेकर आओगे जब वो दो कंडेशन मेट करेगा पहला Asset मस्ट भी Available For Immediate Sale है न? And Sale मस्ट भी Highly Probable ना पहले वाले का मतलब बताओ Sir Suppose पहले वाला मैंने सोचा कि मैं मशीन बेचूंगा 1st April को लेकिन बेचने के पहले उसको थोड़ा रिनोवेट वगयरा करेंगे पेंटिंग करा के बेचेंगे सब ताकि पैसे जादा मिले तो पेंटिंग करा के बेचने में 3 मेन लग गये 30 जून को वो रेडी हुआ तो अवेलेबल फॉर इमिडेट सल कभी है वो 30 जून से तो 105 में 30 जून को जाएगा तो यह काम बाकी रहेगा, तू भी चलेगा, पहले से 105 में आ सकते हो, ठीक है, ध्यान दखना, उसके बाद, गोलता है, सेल मस्ट भी highly probable, सेल प्रॉबेबल है की नहीं, हमको कैसे मालूम पड़ेगा, बराबर तो 5 कंडिशन मीट करता है, सबसे पहला, management मस्ट भी committed to the plan of sale, second, active program to trace a buyer, मस्ट भी initiated, तीसरा, market करोगे, तो उसकी fair value के आसपास वाली market वाली निकालना, बराबर expectation होनी चेकी, एक साल में completion हो जाएगा, और withdrawal from the sale is unlikely, इसका आपको याद है, तो class जितने भी पड़े थे मेरे से, मैंने शादी के example लिया था, कि अपने भरत भाई की शादी, प्रभेबल कव होगी, जब एक तो वो committed है, दूसरा, भरत भाई शादी करने निकले, उसके लिए क्या trace करना पड़ेगा, तीसरा, अगर भरत भाई खुद सी B.com पास है, तो लड़की भी सी वास पास की देखनी पड़ेगा, यह नहीं कि खुद है, B.com चाहिया, I.M.M.B.A वाली लड़की, बराबर तो market close to its fair value, आउकाद वाला देखने का, उसके बाद चाउता, expectation होनी चाहिए कि एक साल में शादी हो जाएगी, पाचवा, शादी करने के ठानी, तो मु करने का नहीं, withdrawal is unlikely, यान हो गया सारे points, loss of controlling subsidiary, कभी-कभी क्या होता है, हम subsidiary को बेचने का सोच रहे है, तो subsidiary के सारे asset liability भी 105 में classify हो जाएगे, उसके बाद exception to the period of one year, कभी-कभी क्या होता है, हमने क्या बुला, 105 में कब आना, जब expectation होगी, कि एक साल में बीच जाएगा, एक साल में बिच जाएगा, एक सा जाए रहो, उसके बाद, the word sale includes exchange, मतलब आप मोलता है head for sale, तो not necessary कि पैसे के लिए बेच हो, exchange भी कर सकते हो, उसके लाबा इसमें important ये वाला है, new asset acquired with a view of subsequent disposal, याद है, जब नया नवेला asset खरीदते हो, बेचने के लिए, तुरन बेचने के लिए, तो उस case में standard नापको तीन मे जाए असर के लिए available है, जो आप खरीदते हो बेचने के लिए, ध्यान रतना, उसके बाद criteria met after reporting period, अगर 105 criteria meet किया year end के बाद, but date of approval के पहले, तो इसको non adjusting event मानना, as per industry, ध्यान रतना, उसके लावा, non current asset to be abandoned, what is the meaning of abandoned, abandoned का मतलब होता है, आप इसको use करना, बंद कर रहे हो, dump कर बेचने का intention नहीं है, बंद करने का, use ही नहीं करूंगा, जैसे मैंने एक नया phone खरीद लिया, तो पुराना phone बेच नहीं रहो, रख दिया, और ड्रॉर में उसको pack करके, उसको बलते है, abandon कर देना, तो abandon asset 105 में नहीं आता है, 105 में वो आते है, जिनको आप बेचने का सोच रह Abundant का मतलब क्या होता है, कि आप permanently उसका ना बंद करो, बेचो को भी नहीं, उसको abandon बोलते है, अगर temporary उसका ना बंद किया है, तो नहीं वो held for sale है, नहीं वो abundant asset है, ज्यान रखना, ओके, यह हो गया, उसके बाद आता है measurement, किसी भी non current asset held for sale को, कैसे classify करोंगे, तो बोलता है lower of carrying amount या FVLCTS, दोनों में से whichever is lower पे classify करोंगे, logical भी है, asset को बेचने का सोच रहो ना, तो बेचने वाले value पे रखना उसको, तो या तो carrying amount या FVLCTS, whichever is lower, by chance FVLCTS lower है, तो आपका तो asset 100 पे दिख रहा था, अब FVLCTS 90 आ गई, तो आपको 10 से asset को गिराना पड़ेगा ना, अब यह गिराओगे ना, इसको भी प्यार से impairment loss ही बोलते हैं, लेकिन यह कुनसा वाला impairment loss है, यह 105 वाला impairment loss है, क्योंकि यह impairment loss मैंने carrying amount और FVLCTS compare करके निकाला है, 36 वाले impairment loss में, carrying amount और recoverable amount compare करके loss निकालता हूँ, जान रखना है यह वाला बात, फिक है, तो impairment loss और दबुक्कन asset की वाल अब कुछ other important points, जब आप नया नया असर खरीते हो बेचने के लिए, मतलब नया नया असर आते ही 105 में चला गया है, तो उसको cost पे नहीं, cost या FVLCTS विचेवर पर रखना, उसके अलावा, अगर business combination में कोई ऐसा asset आया है, जो बेचने वाले हो, मतलब business combination में कोई 105 का asset आया है, तो normally business combination में हम fair value पे take work करते है, लेकिन business combination में को 105 का asset आया है, तो उसको FVLCTS पे take work करना, clear, yes sir, उसके अलावा, जिस दिन 105 में आ गया, जिस दिन 105 में आ गया है, depreciation amortization immediately stops, उस दिन बंद कर देना depreciation, तुरंथ, इसलिए 16 के अंबर बोलता है, 38 में बोलता है, कि depreciation बंद कब करे यहां तो asset base दो तब, मतलब यहां तो asset का life खता हो जा तब, यह asset 105 में आ जाये तब, ज्यान रखना, clear sir, okay clear sir, अब इसमें जब impairment loss आएगा, तो क्या करेंगे, impairment loss का आपन write down करेंगे, asset के value कम करेंगे, और यहां भी जो loss book के फ्यूचर में उसका reversal हो सकता है, reversal कैसे निकालेंग hypothesis में सीखके तो आए है, कितने बार सीखोगे उसको, अब आता important पर disposal group, मैंने क्या खाता, यहां जो भी discussion करेंगे, वो non current asset पर तो applicable है, वो disposal group पर भी applicable है, तो अब मैं आपको इसका example है, तो फटा फटा फट से ध्यान देना, रुको जा रहा, यह रहा, disposal group, देख लो इधर, तो suppose मेरे पास है न, disposal group में यह सारे assets थे, PPE, intangible, inventory, goodwill, debtors, ठीक है, तो disposal group में मैं सबको साथ में dispose करने का सोच रहा हूँ, carrying amount दिया हुआ है, अब FLCTS दिया हुआ रहेगा, loss आ गया sir, अब यह loss किसमें allocate करेंगे, same logic like CGU, पहले loss जाएगा goodwill के अगर है तो, बचावा loss, किसमें जाएगा, सब में मत डालना, सिर्फ उनी asset में जाएगा, जो इसके scope में आते है, इसके scope में आते है, PPE, intangible, बराबर, तो बस बाकी बचावा loss, तीन का loss, इन में allocate होएगा, inventory और debtors, disposal group का पार्ट हो सकते, लेकिन loss उसमें allocate नहीं होगा, यह अगे, तो यह सब मैं आपको अल्रेडी समझा दिया, इसमें भी reversal possible है, goodwill पे reversal नहीं होगा, वो पता है अपने को, changes to a plan of sale, अब यह भी मज़दार है, बोलता है, किसी और index 105 में थोड़ा समय रहे, थोड़ा समय बिताया आपने, अब mood बदल गया, अब बोलता है, अब बोलत कर लिया, अब बोलते नहीं करनी, तो क्या करें, चले जाओ आपे single category के अंदर, वो यह बोलता है, जब 16 से 105 में आए, अब एक साल रहे 105 में, अब बोलते भाई, नहीं करना, तो चले जाओ 16 के अंदर, दिक्कत यह है, कोन से value में जाएंगे 16 के अंदर, दिक्कत यह है, 16 में होगे 8 lakhs, इस दिन 105 मीट कर गया, इंगेजमेंट कर ली भाई, तो ठीक है, carrying amount यह, फिल से, तो लोवर यह था, तो loss book किया, very good, 25 का loss book किया, अब 105 में आ गये, तो depreciation करेंगे कि आपन, नहीं करेंगे, it seizes, तो हम 31st March 24 को है 105 में, एक साल तक asset को उसी में रखा, कोशिश किया, है न, depreciation तो नहीं करेंगे, क्योंकि 105, it seizes, तो एक साल बात भी इसकी value इतनी रह गई, अब बोल तो mood बदल गया, अब वापत जाओगा, अब single category में, तो वापत single बनने गया, तो 105 से जाओगे 16 में, उनसे value पे जाएंगे, तो एक simple सा value निकालने का, अगर जिंदगी में 105 मे नहीं आते, तो आज carrying amount क्या होती, मैं बुलो, अगर 105 में आता ही नहीं, तो मैं 2 साल तक depreciate करता, उसके लावा ये साल भी करता depreciate, और ये loss भी बूख नहीं करता मैं, तो मैं basically अगर 105 में नहीं आता, तो मैं 10 लाग को 3 साल से straight SLM base पे depreciate कर देता, तो मेरी value उती 7 lakhs, तो आप कोन से value पे जाओगे, 105 16 में आप 7 lakhs पे जाओगे, दिक्कत ही है, currently आपका asset 7.75 पे दिख रहे है, currently आपका asset 7.75 पे दिख रहे है, आपको 7 पे जाना है, तो क्या करना पड़ेगा, पहले 7.75 की value को 7 पे लानी पड़ेगी, तो asset को decrease करना पड़ेगा, तो मैं बोलूंगा 2 asset क् asset decrease हो रहा है, और debit कर देना profit and loss, उसका logic वगेरा मैं नहीं हाँ दिया हुआ है, अब logic में नहीं कुसर हूँ, clear है वाला पार कर तुम लोगे समझ मा आता है, कर लोगे नहीं वाला आया, तो कर लेंगे asset, ठीक है, खतम, उसके बाद, presentation कैसे करेंगे, balance sheet में किसी भी 105 के asset का, बो उसके बाद, part B है, discontinued operation, what is the meaning of this, वो बोलता है, अगर आप कोई भी component of business, dispose करने का सोच रहे हो, it can be a line of business, it can be a geographical area, और it can be a subsidiary, for example, suppose मैं CS, CFS, CS पढ़ा रहा हूँ, मैंने बोला, CS पढ़ाना बंध, discontinued operation, suppose मैं suppose पढ़ा रहा मुंबई, पूना, हैदराबाद में, मैंने बोला, पूना पढ़ाना बंध, तो, discontinued operation, तो मैं या तो major line of business dispose कर रहा हूँ, या जोगरी फिए इरा disposed कर रहा हूँ, या फिर, कोई subsidiary बेच रहा हूँ, इसको बोलते है, discontinued operation, अगर ऐसा कोई operation है, तो क्या करनेगा, सबसे पहला, profit and loss में, continuing का profit अलग से दिखाते, discontinuing का profit अलग से दिखाते है, समझता है, ठीक है, उसके अलावा, D point, change to a plan of sale, कल को सोचा कि मैं बंद करूँगा, लेकिन बंद किया ही नहीं मैंने, तो discontinued operation हो दुबारा वो कहां चले जाए, continuing का तो चले जाएगा, ये बात समझती है, ठीक है, अब एक extra part मैं आपको सिखाया था, मेरें से, जो बच्छों confusion होता है, सुनना, disposal group और discontinued operation हो फरक क्या हुआ, disposal group का मतलब क्या होता है, group of asset liability, job dispose करने का सोच रहो, अगर ये group of asset liability, क्या separate major line of business, या separate geographical area है, तो अगर ये group of asset liability, separate line of business, या separate geographical area है, तो ये disposal group भी होगा, ये discontinued operation भी होगा, लेकिन, अगर ये separate line of business, नहीं है, तो यह सिर्फ डिस्पोजर गुरूप होगा, डिस्कंटिनिक अपरेशन नहीं होगा तो दोनों होने से क्या फरक पड़ेगा तो आपको प्रॉफिट अलग से दिखाना पड़ेगा और बैलेंस शीट में वन जिर फाई के असट को अगे बढ़ू, आगे बढ़ू, आगे बढ़ू, उसके बाद यह तो concept खतम भी होगा भाई भाई तो शुरू होते हैं खतम होगा भाई मेले क्वेचन आइंगे, मेले कलन अलजुन आइंगे, आओ इंडेस 105, क्या बोलता है सुनलो फटापट से, इसमें इलस्ट्रेशन नमबर टू, शांदार है, यहना क्या बोलता है सुनलो कब खरीदा, 11 में खरीदा, मैंने बोला शाबाश, अब बोलता है 13 में हमने इसको हेल्ट फर से में क्लासिफाइक कर दिया, लेकिन इंपेर्मेंट टेस्टिंग प्रोवाइट्स, एस्टिमेटेड रिकावरेबल अमॉंट फोलेक सेवेंटी, ओ हो हो हो, रिकावरेबल अमॉंट दिया तो मुझे किस की आदानी चाहिए, 36 की आदानी चाहिए, तो बेसिकली हिंट दे रहा है कि 105 में जाने के पहले, एक हलका तो कैरिंग अमॉंट है, रिकावरेबल अमॉंट है, आप पहले क्या बुक करोगे, इंपेर्मेंट लॉस बुक कर लोगे, कर लिया सर, यह इंपेर्मेंट लॉस मेने कौन सा बुक किया, 36 का इंपेर्मेंट लॉस बुक किया है, क्यों कि रिकावरेबल अमॉंट दिया ठीक है अब आपको एक और चीज दी रहेगी question में अब आपको शायर FVL CTS भी दुबारा दिया रहेगा FVL CTS 4,60 दिया हुआ है तो आप क्या करोगे आप आपके पास carrying amount है revised वाली FVL CTS भी है अब आप impairment test कर रहे हो 105 वाला तो आपको loss at 10,000 का या आप 105 के साब से book कर लेना तो impairment loss to PP आपने entry मारती सर मज़ा आ गया ठीक है तो हमें revised carrying amount मेरे को मिलेगा 4,60 मतलब एक ही दिन पे उसी दिन पे 36 का impairment test भी किया 105 वाला test भी कट भी थिया 36 में लॉस कितना है 50 का 105 में लॉस कितना है 10 का मेरी revised carrying amount हो गई 4,60 अब क्या बोलता है अब बोलता है कि मैंने एक साल तक में रहा इसके अंदर शायद ऐसा ही बोलता है कुछ एक साल तक आपन रहे इसके अंदर फिर बोलता है 31st March 14 को the criteria is no longer met mood बदल गया व्याद है changes to a plan of sale तो क्या करेंगे mood बंदल गया तो सबसे पहले उस दिन के carrying amount को पर आओ तो 31st March 13 को carrying amount 4,60 थी 105 में है तो depreciation तो करेंगे नहीं तो depreciation नहीं किया carrying amount मिली 31st March फुटिंग की 4,60 अब इस दिन सीजो के criteria आप जाओगे वापस 16 के अंदर कौन से value पर जाएंगे बस दिमांग लगाना है जिन्दगी में 105 नहीं होता तो आज value क्या होती अब जिन्दगी में 105 नहीं होता तो आज value क्या होती एक बात ध्यान रटना 105 नहीं होता तो भी 36 तो तुम्हारे जिन्दगी में फिर भी होता 105 नहीं होता फिर भी ये तुम्हारे जिंदगी में फिर भी होता बराबर तो आप कैसे निगालोगे वैल्यू छे लाग दो साल करते हैं फिर 36 का इंपरिमेंट लॉस बुक करते हैं और फिर इसको आप एक साल से डिप्रिशेट करते हैं तो अगर आप जिंदगी में 105 को पहले गिराओगे 26 154 से तो आसट गिरेगा और डेबिट पेनल कर देना अच्छा लाग हुआ था वापस वापस ठी नहीं होते तो अभी 36 तो होता ही न आपके जिंदगी में बबा तो कैसे निकालेंगे सुन लो पहले डे वन की वैलू 6 लाग दो साल नॉर्मल डेप्रिशेट करते हैं फिर 36 का लॉस बुक करके 4.7 वैलू आती फिर इसको आप एक साल डेप्रिशेट करते हैं तो आपकी वै कुछ ही वैलू पर चले जाना 16 के अंदर ठीक है अच्छा क्वेश्चन में आपको न एक और चीज दिये रिकवरेबल अमॉंट वापस से मैंने बोला कैरिंग अमॉंट तो का मैं रिकवरेबल जाता है कोई लॉस है ही नहीं वेरी कुड आइसे का सलूशन खतम हो जाता है रह चा है एक पर में था दिसक्स किया था अब यच्छा बढ़ा यह रिवर्सल निया तो क्या हूआ इंपेर्में नियोकी स्में फेल सकता है ना उन्होंने वो डिसक्स्ति नहीं करें चा तो कि अके बढ़ जाओ आगे बढ़ जाओ अगे बढ़ जाओ सर लेकर लेना प्ली मतलब यह पूछ रहे डिस्कंडर्ण ऑपरेशन है या हेड़फरसल है या नहीं वो बता देना आप चलो उसके अलावा इलस्टरिशन नमबर सेविन यह कर बढ़िया क्वेशन सुन लो फटावर से क्या बोलता है बोलता है उन फर्स जून हमने सोचा कि हम बेचेंगे लेकिन 34 जुलाई को कमिट हुए हम जिस दिन कमिट होते है उसी दिन वंजिरफ अपलिकेबल होता है यह ना तो हम वंजिरफाय में किस दिन पर जाएंगे 34 जुलाई को जाओगे फिर घ्यान दिया हुए अपने को ठीक है आगे फिर अच्छा अप सबसे पहले करोगे हमारे प्यार आदू के अंदर 500 रुपया फिर जो बचावा लॉस है वह यह यह प्लांट और बिल्दि इन में आलोकेट है क्या कहता है तो बचा हुआ 350 इंदा रेश्य आफ क्या पूछा क्या कहता असेश वेदर मैनुफेट्चर यूनिट कैन वी क्लासिवाइड एलफ फोर सेल एंड रिजन देरफोर जब रिजन वगेरा मांगा तो बेसिकली क्लासिफेकर्शन का क्रेटर आपको इसके अन्दर तो कंसेप देखे हाने का उसके बद मेजरमेंट मांगा है 31 जुलाई को करके दे दिया फिर यहर इंपर मांगे मेश्य में एक साल के बाद का यहर इन 31 जुलाइ के बाद वरे रहें, 31 December, अब दिक्क्रत पता है, 31 December का data दिया हुआ ही नहीं है, फिर भी बोलता है, measure करके बताओ, और कैसे measure करेंगे, तो सिर्फ दो लाइन का ज्यान देकर आने का उनको, क्या बोलनेगा, कि जस लाइन पे हमने देखो इदर दिया हुआ है, It is provided that fair value on your end, is less than caring about, यह लाइन question में लिखी हुई थी, कि fair value काम है, तो बस, thus the impairment law shall be allocated in the same way between the assets, falling within the scope of the standard as shown, जैसे आपने 31 July को किया, वैसे ही अपनों calculation 31 December करना है, यह ज्यान दिक्कराने का, क्योंकि amount नहीं अपने पास न, इसलिए, ठीक है, इसी का एक similar question, illustration number 8 भी अच्छा question है, अगेन अपने को एक साल पहले का data दिया हुआ, जो irrelevant बन जाते है अपने लिए, 15 September का अपन 105 में जा रहे है, ठीक है, तो 15 September का carrying amount चीए, दिया हुआ है, ठीक है, उसके बाद, इस दिन का carrying amount दिया हुआ है, इस दिन का मेरे पास क्या है, FVL CTSB है, 19 lakhs minus 70,000 तो, 18 lakhs 30,000 तो मैं दोनों के अंदर, जो asset के scope में नहीं, उसको छोड़ देना, ठीक है, तो आपको revised carrying amount मिल जाएगी सबकी, goodwill, intangible, financial asset, PP, DTA, current asset, current liability, NCL, ठीक है, अब क्या बोलता है, अब वो बोलता है, year end पे, इधर के एक से करना, अब वो बोलता है, year end पे, आपको year end पे भी data दिया हुआ है पिछले question में यह data missing था, पिछले question में यह data missing था, अब data दिया हुआ आपको इधर, financial asset, DTA, current asset, current liability, non current liability, अब आपको इसी दिन का FVLCTS भी दिया हुआ है, 1650, तो year end पे भी आपको वापेस से measure करना पड़ेगा, carrying amount यह FVLCTS, अब कैसे करोगे सुन लो, अब इन्होंने क्या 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 है, इन्होंने क्या क्या सुनना, इन्होंने समत्दारी क्या किये, इन्होंने आपको सब का value नहीं दिया है, इन्होंने आपको सिर्फ और सिफ, financial asset, DTA, current asset, current liability, non current liability का value दिया हुआ है, किसका missing है, goodwill missing है, बराबर intangible asset missing है, और PPE का value missing है, year end पे, अब कैसे निकालोगे, सु काम किये इन्होंने, तो आपन क्या करेंगे, जो value दिया हुए, पहले वो लिख दिया मैंने, यह जो दिय थे मैंने लिख दिया हुए, year end के values, अब बाग की सब के value कैसे मिलेंगे, मैं बोलू, जिस दिन आप 1005 में आये थे, उस दिन का carrying amount है, और 1005 में आने के बाद, depreciate तो ह होता नहीं है, तो जो value यहां थी, वही value copy करने हैं आपको, समझें क्या, जो value 15 September को थी, वही value लेगी 31 March को, बस, लिख लेना भाई, सुमझा तुम को यह वाला बात, यह तो copy same as 15 September, आपके बास यह है, अब जो भी loss है, goodwill तो बचा नहीं है, loss वापे सा allocate करते हैं, intangible PPE के अं अच्छा यह वाला question number one, question number one, मेरे क्याल से यह May 23 में आया है, मेरे क्याल से, yes, क्या बोलता है, वो बोलता है, asset अपने पास 24 LX का, ठीक है, इसमें वो बोलता है, कि 38 September को, मतलब 20 साल के बाद, 2.5 S के बाद, मैंने इसको temporarily stop किया, use करना, क्या यह 105 में आएगा, क्या यह 105 में नहीं आएगा, सर, नहीं आएगा, नहीं आएगा, नहीं आएगा, नहीं आएगा, नहीं आएगा, 105 में नहीं आएगा, क्यों, भाई, temporarily बंद किया है, नहीं यह 105 का asset है, बाद में वापिस यूज करने वाले हो, anyways, ठीक है, अब account, जैसी accountant वड़ आया, राजता फिलाया रह तो वो आपके कुछ ऐसे निकलेगी, देख लो, तीन साल तक आप डेप्रिशेट करोगे, carrying out 15 lakhs आगी, अब नॉर्मली अपने पास फेल सीटियस है, बराबर, तो इन्होंने यह रहन की फेल सीटियस कित्ती दी है, 12 lakhs, तो अभी 105 में तो आ नहीं रह, तो फेल सेटियस अक अके लिए कवरेबन नहीं मान सकते, तो इन्होंने इसको जीरो अजूम करके, 36 का इंपरिमेंटेश कंडग कर दिया, अभी क्यू क्या काई के लिए उसके सब में जरूरत नहीं, एक्जाम में है, तो कर देना चाहिए, खतम कहानी, ठीक है, कुछ कुछ जगे ऐसा है, तो र हो गया, 105 को भी, तनी नाची के, तनी गाई के, तनी नाची गाई सब के वनवेलावार, चलो आओ, अब मैं क्या कर रहा हो, सुनो बटावर से, अगला इंडेस करो, मेरे को दो इंडेस और करने, फिर मैं ब्रेक दूंगा, जिसको ब्रेक पे जाने का है, ब्रेक माना के आज कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अब इतना फ्लो बनाया तो खीचलो ना, तुम यार ब्रेक लेने आयो की पढ़ने आयो बताओ, ब्रेक ब्रेक ब्रेक, चलो, पर आजाओ, काफी लोग जारे ना ब्रेक पे बाई, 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 3, 2, 1 and go सबसे पहले इंडेस 41 नाम के अग्रिकल्चर सबसे पहले स्कोप देख लो क्या क्या कवर्ड है स्कोप के अंदर इसमें कुण से कुण से असेट कवर्ड है एक तो कवर्ड है बायलोजिकल असेट अगर आपको इनदेस 41 के किसी भी अईटम को लेकर गवर्मेंट ग्रांट मिलने वाल है तो घ्रांट भी हाई कवर्ड है किस पे किस पर अपलिके भल नहीं सुनलो जिस लैंड पे खेती बाड़ी के लिए कुछ इंटेंजबर से डियूश किया अप्लिकेबल नहीं आफ्टर पॉइंट अफ्वर्वेश्ट प्रड्यूस यहां कवर्ड नहीं इंडेस्टू में कवर्ड है बयर ब्लांट शिस्टीश में इंडेस्टू कवर्ड रिया ऑगियर दिय ऐ होए अग्रीकेल्स अपको मैं बताए थ्यानवात्यार अप्द्ड करेश्टू से दूसरा अइंड बेत्या और शीर लेट है जैसे काव से निकाला काफ, agriculture activity है, ठीक है, very good, next point is recognition criteria, कभी भी, कभ record करने का, वह तीन condition, control, FEB, और fair value of cost can be measured reliably, measurement, अब इसका initial subsequent, same है, ठीक है, अब मैं बुल तो, मोटा मोटी, फोर्टिवर में, दो चीज़ कावड है, एक biological asset, और agriculture produce, at the point of harvest, बराबर, तो biological asset को किस पर measure करेंगे, day one से ही, कोई cost cost नहीं है, सीधा FVLCTS पर measure करेंगे, ठीक है, और agriculture produce को भी किस पर measure करेंगे, FVLCTS पर measure करेंगे, अब मेरे बाद ध्यांसा सुनना, biological asset वाले case में, अगर FVLCTS नहीं है, तो, तो उस case में cost use कर सकते हो, और बात में, FVLCTS मिल जाए, तो वापस FVLCTS use कर लेना, लेकिन agriculture produce में, FVLCTS नहीं है, तो ऐसा नहीं बोल सकते है, standard बोलता है, इसका FVLCTS होना ही चाहिए, होगा ही होगा, क्योंकि इसका intention ही बेचने का होता है, तो इसका FVLCTS होगा, तो यहां को exception available नहीं है, उसके अलावा, जैसे मैंने क at the point of harvest 41 में covered है, और after the point of harvest index 2 में covered है, तो जब at the point of harvest है, वो after the point of harvest में जाएगा, जब वो 41 से 2 में जाएगा, तो जो 41 की उस दिन की FVLCTS है, वो index 2 के लिए cost बन जाएगी, क्या बन जाएगी, इंडेस 2 के लिए cost बन जाएगी, वो यहां दिया है second point के अंदर, आपको समझता ह कि FVLCTS कैसे निकालेंगे, मैं आपको इसमें help करता हूँ, ध्यान देना इदर, फटा-फट से, देख लो क्या बोलता है, निकालना सिखा रहा हूँ, ध्यान से सुन लेना कैसे निकालेंगे आपन, suppose मैंने 100 काव खरीदे, 500 रुपीज पे, अब इसका selling cost है, 1000 रुपीज, मैं आज incur करूँगा क्या, नहीं, ये selling cost का भी incur करूँगा, जब मैं काव को बेचूँगा, तब मैं selling cost incur करूँगा, मैं आज निकार करने वाला इसको, बराबर तो कैसे करनेगा फिर इस case में, तो इस case में, सबसे पहले आपने day one पे payment कितना किया है, 50,000 का, तो two cash money में आप 50 कर देना, ठीक है, लेकिन आप biological असर को कुन से value पर record करोगे, FVLCTS पर, FVLCTS क्या होगी, जो आपने payment किया है, मालो आज की fair value है, और fair value में से, जब बेचोगे, तब कितना खर्चा करोगे, 1000 रुपीस, तो वो आज ही less कर देनेगा, तो 49,000 आप FVLCTS पर record करोगे, ठीक है, तो पर चेजिंग कोश्ट क्या करने का, इसको cash bank में आड करने का, आप जब cash bank करते हो, अगर कोई purchasing cost किया होता, तो इसमे आड कर देता हमें, ठीक है, एक बाद ध्यान रखना, अगर आपने कोई selling का costing कर किया है, तो वो cash bank में आड मत करना, वो FVLCTS से माइनस करना, ये छोटा सा आप hint याद रखो के ना, भाई, जिन्दगियों का mistake नहीं होगी तुम्हारी, बराबर, जितना भी आपका main cows के लिए payment है, cows के लिए आपने किता पे गिया है, पात्सुर रुपया, ये आपकी cost भी है, ये आपकी आज की fair value भी है, अब देखना, खर्चे किया है, purchasing गया है, selling खचा तो FVL citrus से माइनस कर देना, बस इतना ध्यान रखोगे ना, कभी mistake नहीं होगा जिन्दगी में तुम्हारा, चलो आगे बढ़ो, जैसे हाँ देखो दिया हुए, एक example number 2 में, biological asset agriculture producer FVL citrus पर खरीदा मैंने, 100 cow पाच्चो रुबे का, तो ये मेरी cost भी है, ये मेरी fair value भी खर्चा, 52,000, FVL citrus क्या होगा, जितना cow के लिए pay क्या वो fair value, less only the cost to sell, तो 50,000-1,000, ये मेरा हो गया, 49,000, difference profit and loss में चला जाएगा, आधे से जादा लोग इधर ही mistake करते है, ध्यान रटना, ये mistake मत करना, exam के अंदर, हो गया sir, अब मैंने बता दिया, mistake नहीं होगी, मेरी guarantee है, सबसे पहला है, what are the reasons due to which biological asset का value change हो सकता है, सबोथ अपने पास एक शाबाज नाम का animal है, बरा बरा जजबाती मत होना, example ले रहा हो, ठीक है, चल चलो, आकाश नाम का ले लो, बस ये एक है नाम का, तुम भाई, मेरा नाम से मजा के ले लो, तुम वाई, सेंटी हो जागे तो मेरा value कितने से बढ़ा, 7000 से बढ़ा, बराबर अब ये बढ़ने का दो reason होता है, क्या, एक तो real में मेरे fair value में change हुआ है, उसको बलते है price change, और एक क्योंकि मेरी उमर बढ़ी है, मेरी बाली उमर या 3 साल से 4 साल हो गई, तो value change होता है, अब ये bifurcation देना होता है, आप 300 का, अब मुझे bifurcation देना है, मैं कैसे दोंगा, तो सबसे पहले निकालना है, मुझे price change, price change आप कैसे निकालोगे, price change में आप same day पे खड़े हो जाने का, same day पे, same day पे खड़े हो जाओ, अब देखो, कि 3 year वाली काउ की value, आज कितने, sorry, same day पे खड़े हो जाओ, और compare करो, क कि आज के दिन पे, 950 के value है, बराबर, 2 year वाले काउ की, और अब यही 2 साल वाली काउ की value कितनी थी, 900, तो अगर मेरी उमर में change नहीं होता, सुन लो, अगर मेरी उमर में change नहीं होता, मेरी उमर सेम होती, 2 साल का ही होता मैं, तो फिर मेरे value में कितना चेंज होता, उसको बलत बराबर यूँकि दो साल की काव एक साल पहले 900 की थी, एक साल के बाद 950 गिये, इसको बलते है price change, मतलब मेरी उमर बड़े बिना मेरी value बड़ी न, price change, इसी दिन पे दो साल वाले काव की वैलू 950 है, इसी दिन पे तीन साल वाले काव की वैलू 1200 है, तो सिधा से दिख रहे है कि उमर जादा है, तो सेम डे पे इसकी वैलू 250 से जादा है, उसको बलते है physical change, कोई भी एक निकालना सीख लो, दूसरा balance figure ले लिया करो, ध्यान रतना, जलो, मज़ा आ गया सर, उसके बाहरा जो काम की बाते है, अब जो भी gain loss आता है, ध्यान रतना, biological asset or agriculture produce, इसको आप F.E.L.C.T.S. पे रखते हो न, तो जो भी gain loss आएगा, वो day 1 पे आ जाता है, day 1 पे बैगा, year 1 पे बैगा, year 1 पे बैगा, year 1 पे आ सकता है, तो जो भी gain loss है, और से concept यहां, जो भी जाएगा profit and loss में जाएगा, clear, ठीक है, उसके बार, last point, मैंने का काहता, जो भी asset यहां covered है, उसका government grant भी हही covered है, जो भी asset यहां covered है, उसका government grant भी है covered है, तो अब कुन से asset यहां covered है, एक तो agriculture produce at the point of harvest यहां covered है, और एक biological asset other than barrier plants यहां covered है, बराबर, तो जि से मिलता है biological asset का, ठीक है, तो अब अगर आपको grant मिला है biological asset के लिए, ठीक है, तो उस case में, पहले ये देखना, biological asset को आप कौन से model पर रखते हो, अगर आप biological asset को FVL CTS पर रखते हो, तो यहां आना, अगर आपका biological asset cost पर है, यादे cost follow कर साथ है exception में, अगर ये नहीं है तो आप conditional है या unconditional है, अगर grant unconditional है, मतलब आपको biological asset दिया, और बोला कोई condition निये, जो करना करो, तो जितना भी grant है, पूरा का पूरा day one पर जाएगा profit and loss के अंदर, लेकिन अगर आपको government grant मिला है, और वो conditional grant है, condition क्या अब ये सुनना, पाँच साल तक biological asset को specified purpose के लिए यूज करना, इस नॉर्मल ही बुद्धी क्या चलती है, कि over the period of five years grant book कर लो, नहीं, इस case में, इंडेस 41 में, अगर grant conditional है, तो सारा का सारा grant, five years के बाद ही जाएगा profit and loss में, between the five years कुछ नहीं करना, समझा ये वाला part, अब इसमें exception वाला point भी है, वो point है न, exam point है वो इस अता relevant है, वो बोलता है, अगर grant के refund के समय, proportionate refund करना है, जैसे होता न, आपको grant plan 10 lakh रुपीज का, लेकिन government ने क्या बोला, अगर breach किया, तो proportionate refund करना, सब हो 3rd में breach किया, तो 3rd, 4th, 5th का refund करना, 1st, 2nd का refund मत करना, तो जब refund proportionate होगा न, तो आप booking भी proportionate कर सकते हैं, लेकिन है किसी question में आता नहीं है, तो इसको आप नहीं आद रखेगा, तो भी चलेगा, में इसको आद रखना आप, clear वाला part, ठीक है, इंडियास 41 के concept हो जाते है, अब आते हैं, question के ओपर, आओ मुन्ना आओ, मेरा 41 आ गया, सुन लो, बहुत simple simple question, इसमें कुछ है नहीं जादा, ठीक है, दो चार गिंदिये question आते हैं, गुंपर के वो ही आते, illustration number 4, क्या बोलता है, सुन लो, बोलता है, मिरे पास एक land है, अच्छा चाहिए, क्या पर ले यह देख लो, इनको extract चाहिए, balance sheet का, तो दे दे देंगे, balance sheet का, अब कैसे देना है, सुन लो, बोलता है, land कहां देखेगा, balance sheet में देखेगा, land क के लिए अपने को बोला है, cost model follow करना है, तो cost पर रखने का, year end पर भी, year end पर चाहिए, ठीक है, cow खरीदे, आज खरीदे दब 2 साल के है, तो 10 लाग में खरीदे, ठीक है, very good, मिरे को तो year end पर record करना है, तो year end पर मैं कैसे record करूँगा, मैं year end पर, year end की value पर record करूँगा, अब तो year end की value कैसे मिलेगा, ध्यान लखना, ये 2 years का आज है, तो एक साल के बाद, happy birthday मराएंगे इसका, तो ये 3 साल का हो जाएगा न, बबाबा, होएगा सा 3 साल का, तो 3 साल का cow का value कैसे मिलेगा, नीचे टेबल दिया हो है, तो बोलने का, 31st March 12 को, 3 साल की value कितनी, 5,500, और ये directly F.E.L.C.TS है, ये ही F.E.L.C.TS है, ये ही F.E.L.C.TS है, बस increase होगे शायद value, तो मेरे काल से वो 10 lakh से होगी, 11 lakh से होगी, 11 lakh से होगी, एक लाग का increase book करने का, तो balance sheet में आप 11 lakh पे दिखा होगे, PNL में आप 1 lakh पे दिखा होगे, that's it, सब को समझता है ये वाला पाट, ठीक है, उसके बाद, grant, grant है, non-refundable मतलब, unconditional grant है, पूरा का पूरा जायका पेनल के अंदर, day one पे, उसके बाद, बोलता है, दो खर्चे इंकर किये, 6 lakhs to maintain the condition of animals, and 4 lakh as breeding fetal local farmer, बता हो, farmer लोग भी 4 lakh रुपर साल का कमारे, बता हो, C.A. को भी मिलना चाना, 14 lakh रुपर है तो, मिलना चीए उसके बाद, बोलता है, 1st October को, मुबारक हो, आपके घर पे काफ हुए है, 100 काफ हुए है, अब जब काफ पैदा हुए, खरीदे तो है नहीं, तो जो पैदा हुए है, जितने भी उसकी value है, सब income है आपके लिए, कितनी value है उसकी, देखो दिया हुए, 1st October को newborn की value 1100, तो 1100 record पड़ करें पूरी income है, अब ये 1st October की income है, मेरेको तो year-end की income चाहिए, तो October में पैदा हुए, तो March तक happy birthday नहीं हुआ है, 6 मेने के हुए से, तो 6 मेने का value 1300 हो जाता है, तो ये जो increase हुआ 1100, 1300 ये भी आपकी income है, तो इस case में दो-दो income आएगी, 1100 की और 1300 की, जो भी बुक क लेना, और year-end by balance sheet में पूरे value पे दिखा देना, फिर दूद बढ़ा है आपके बास, दूद कितना बढ़ा है, तिन लिटर, inventory में दिखा देना, उसकी value दिया हुआ, कितना, 24 रुपीस दिया हुआ, दिखा देना, 24 रुपीस पर खादम नहीं, और ये दूद फ्री में जेन समझा कर देना बाई, clear, आगे बढ़ते हैं, ओ, ओ, मज़ा आया, illustration no.6, xy limited is a farming entity where cows are milled on a daily basis, milk is kept in core storage immediately after milking, okay, on 1st October, xyz had 500 cows, all were 3 years old, तीन साल वाले cow की value क्या है, had had, इसको अलग से entry pass करें, record मत करना, ये आपको opening stock है, ये आपका क्या है, opening stock है, 3 साल वाले cow, मेरे पास है, 3 साल वाले cow की value, 1st को 27,000, but cost to sell 1000 रुपिया है, तो 26,000 पर net-a-net-e record करेंगे आपने इसको, ये अपना opening stock है, बराबर, तो अकर आप दे 30 सटेंबर को, 20 cows became sick and they died, oh my god, बड़ा बुरा लगा मुझे, तो cow मर गे तो loss हो गया अपने लिए, बराबर, तो अब भार करना है cow को, जिंदगी में गुसूल याद रखना, जब भी भार करोगे, तो carrying amount पर भार करने का, कैसे मिलेगी carrying amount सर, अरे proportionately 500 cow की value इतनी थी, तो 20 cow की value कितनी, निकालो proportionate और जो मारी वो loss है, तो 2 कर दो biological asset भार जा रही है, तो बोलो 2 biological asset और debit कर दो profit loss पूरा का पूरा loss हो गया, very good, अब क्या हुआ, on 1st October, purchased 20 replacement cow फिर अपने महले में, एश्वर याई, हो था न, हाँ, एश्वर आगे अपने महले में, भाई साब, है न, ठीक है तो 20 replacement cows आई, 21,000 में आपने खरीदा है, ठीक है, 20 cows का क्या है, 1 year old है, अब खरीदा आपने 21,000 में, तो cashman 21,000 होगा, लेकिन अपने को record 21,000 पर ने record FLCTS पर करना है, तो चुपके से देख लेना, कुछ cost to sell है की नहीं, तो मैं चुपके से आकर देखता हू, 1 year old में, 1 year old में 21,000 लेकिन cost to sell 1,000 है, तो इसको तो मैं FVLCTS से माइनस करूंगा ना, तो इन लोग भुंदू बनाएंगे, भुंदू बनना मत, 2 cashman में 21,000 के साब से record करना, लेकिन इसको तो आप FVLCTS परी book करना, 20,000 के हिसाब से, डिफरेंट जाएगा आपका PNL में, तो यह दूसरी category of cow बंच गई आपकी, क्योंकि इनकी उमर अलग है ना, compared to other, तो उपर जो 3 साल वाली थी, वो मेरे 480 बचे है, और जो 1 साल वाली थी, वो मेरे 20 है, बराबर ध्यान रखना, फिर दूदे अपने पास, 120 रुपे का है, और selling cost 1 रुपी है, तो दूद को रखेंगे आपन, 19 26,500, minus cost to sale, तो आप उसको रखोगे 25,400, पर तो आप देख लो ना, अभी, मेरी 480 काउस की नई fair value, less cost to sale है, 25,400, compare कर लो पुराने वालू से, पुराने में था 124, अभी हो गया 121, गिर गया ना, loss बुक कर लेना, similarly 20 काउस, ये 1 यर की थी, 1st October को, अभी 1.5 यस की हो गई, व ये भी, मैंने बहुत कच्रापटी मचा रख है इसके अंदर, उड़ा साफ कर दू, साफ करो सा, चल, सुनलो कैसे करना है अभी, वो बोलता है, अपने पास, 100 काउए, 1 लेक में खरीदा 30 सप्टेमबर को, अभी खरीदा है, तो एंट्री मार देना है, इसकी, subsequent transportation cost for 1000, that is similar to the cost इसका मतले है ये खर्चा एक नी दो लोग के इंकर करने वाले है, ये transportation cost परचेजर भी इंकर करेगा, और ये हजार रुपाय सलर भी इंकर करेगा, जब उन्हें ना, similar to the cost, तो दोनों इंकर करेंगे, ध्यान रखना है, तो ये आपके cash bank के अंदर भी add होएगा, और ये आप बराबर, cash bank में इसका impact नहीं आएगा, ये ध्यान रखना भाई, जो hint दियाना वो बहुत important है, उसके बाद, तो आपन कैसे record करेंगे, देख लो है, आपको दिखा देता entry में, आपने 1000 cash bank के अंदर एड़ किया, लेकिन FPLC निकालते समय, आपने 1 lakh रुपीज लिया, उसमें स देख वापस निया वाला fair value निकाला वापस का, तो मेरे काल से table बना के करने का, ये मेरा पहले का fair value, let's cost to sell, year end पे ये मेरा net FPLCTS, तो increase हो गया, तो increase का आप entry मार देना, biological asset to profit and loss, बराबर उसके बाद, उसके बाद क्या हो गया, उसके बाद 1st June को, 18 goat was sold, तो भाई, जब भार जाएगी, उसको भार आप कोन से value पे करोगे, भार आप carrying amount पे कर देना, बराबर, तो आपन क्या करें, carrying amount कैसे निकालने के सर, सबसे बहले ये बताओ, 100 goat की value revised वाली इतनी थी, तो 18 goat की carrying amount किती, भार करना carrying amount पे, बराबर cash bank record कर लेना, और net जाएगा आपका profit and loss में, अब ये मज़दार है, बोलता है, where value of the remaining goat is 820, 42 goats were slaughtered on that day, with a total cost of 4200, the market price for the care case on that day was 48,300, इसका मतलब क्या है, आप slaughter करके उसको care case में convert कर रहे हो, basically आप index 41 से index 2 में जा रहे हो, तो आप 41 से 2 कोन से value पे जाओगे, जो 15 September की F.E.L.C.T.S है, उस पे जाओगे, धियावा F.E.L.C. market price of 48,300, बरावर इसका cost to sell भी दिया होगे, तो net selling price पाप चले जाओगे, अब एक बात ध्यान रखना, जब आप 41 से 2 में जाओगे तो entry क्या होती है, तो आप 41 को भार करोगे, तो आप 2 index 41 का जो भी biological asset है वो, और debit करोगे inventory को, ठीक है, आप एक बात ध्यान रखना, जब यह तो बाहर carrying amount पर जाएगा, carrying amount मतलब क्या, जितने भी quote बचे तो उसमें से आपने 42 quote भार किया, तो 82 में से 42 भार किया, तो carrying amount आप निकालोगे proportionately, यह carrying amount पर भार जाएगा, ठीक है, लेकिन जब inventory को debit करोगे न, तो यही carrying amount यहां की FVL CTS नहीं बनेगी, ना, 15 September की FVL CTS है वो inventory के लिए आप record करोगे, वो यह है, 48300-420, तुम समझें क्या, 48300-420, यह mismatch क्यों आ रहा है, because एक carrying amount पिछले साल के हिसाप से है, year end के हिसाप से, और यह आज की FVL CTS है, और balance जाएगा profit and loss में, आचा, what about slaughter cost सर, यह अलग से आप profit and loss में, इसके transfer के entry मार सकते हो, ज्यान ल में, slaughter cost में अलग से किया हुए, इसे ने दुनों comment क्या कि, आप combine भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, उसके बाद, बस year end पर वापस आपको remeasure करना है, तो बचा हुआ, 100 गोड थे, 18 बेस दिये, 42 slaughter कर दिये, बचे 40, इसकी यह carrying amount, revised fair value का information question में दिया हुए, compare कर increase हुआ, increase के entry मार दे, simple, और कुछ नहीं है, clear, yes, चलो, आगे बढ़ो, अगर मैं कभी fast fast बोलने में कोई एका, number उपर नहीं चेकर, तो समझ चाना तुम लोगा, समझ गये sir, उसके बाद, ये question है, illustration number 8, भाई, कर ले न इसको, अच्छा question है, ठीक कर ले न इसको, मतलब ये मै अलिडी करवा चुका, जब मैं आपको, example number 7 करवाया है, हिंडिया, selling cost रहेगा, तो F.E.L.C.S. में मैड करना, ये उसके ओपर है, तो mistake ना करो, इसलिए कर के आ जाने, इसको, उसके बाद, illustration number 9, ये भी रिफर कर ले, इसमें क्या है, scope में है की नहीं बताता है, तो ध्यान र अच्छा, एक और question है, दिखने दो मुझे, आईये वाला, अच्छा question है, मैं एक बाद discuss करना चाहूंगा, ये question, सुनलो, असमा तुम लोग, ठीक है, तुम लोग के कम जानवार लग रहा हो क्या, तुम कैसे कैसी कैसी बाते कर रहा है, तुम लोग है, इदर ध्यान दे दो, फटावट से, क्या बोलता है, Unlimited is an entity engaged in plantation, ठीक है, plantation में engaged है वो, very good, इसकी भी engagement होगी, बता तुम्हारी कब होगी, सोचो तुम, उसके अलावा बोलता है, अपनो grant मिला 20 lakhs का, ठीक है, subject to a condition that will continue to engage in plantation for ecliptus tree for coming period of 5 years, अब ये tree के बारे में बात किया हुआ है, ठीक है, अपनो grant 20 lakhs का, but planting करना पड़ेगा 5 years के लिए, अब इन्होंने क्या किया है, ideally अगर index 41 का asset होता, तो हम क्या बोलते है, कि index 41 का asset है भाई, और तुम उसको F.E.L.C.T.S. पर रखे हो, तो भाई, conditional grant है, पूरा का पूरा 5 years के बाद book करना चाहिए, ये ही बोलते है आप, yes, ठीक है, तो इन्होंने हर साल थोड़ा थोड़ा book किया, ठीक है, क्या ये सही किया है, वो भी index 20 अपलाई किया है, तो क्या ये सही किया है, तो आप बोलोगे गलत किया है, लेकिन आपको 3 case से answer करना पड़ेगा इसको, आप 1 case में 3 case से answer करोगे, सुनलो मेरी बातो 3 cases क्या है, सबसे प FVLCTS पर रख रहे हो, अगर ये FVLCTS वाला biological asset है, तो फिर accountant ने company ने गलत किया है, उस case में 20 lakhs after 5S book होना चाहिए, क्योंकि फिर 41 ही apply होता है, पहला चीज़, second चीज़, अगर ये biological asset है, जिसको आप cost पर रख रहे हो, तब तो फिर company ने सही किया है, भाई, क्योंकि उस case में आ अगर ये plant को आप bearer plant मानते हो, तो bearer plant कहा covered है, index 16 में covered है, देखो बूला निए कुनसा plant है ये, तो bearer भी तो हो सकते है, अगर आपने bearer वाला माना है इसको, bearer वाला अगर माना है, तो bearer plant का accounting वापस से index 20 के साब से होता है, उस पर जो grant मिला उसका accounting 20 के साब से होता है, फिर कर सकते है छेरा भिलावक्या, इसको फटा फट से चल खतम कर इसको शेरा, डन हो गया थाया तो इसको भी आपने क्या कर दिया, सरसे सर का दिया, सरम जो, और एकदम फील आ रही है सर, चलो तो इसको भी आपने फील से ले लिया, साइट में कर दिया, चलो मेरे ख्याल से, now I feel you 2 days of a good break, मैं अभी और stretch ने करूँगा आपको, क्योंकि आपन अच्छा stretch कर लिया, ठीक है, चन्मत दो बोलता हो तो अभी तो आप एक तो कर लेते हो न, इसलिए, तो मेरे ख्याल से अभी आपने छुटा चा ब्रेक ले सकते, ज्यादा बड़ा ब्रेक मतलब हो सके तो, लंच इंकम टैक्से सर, क्या बात कर रहे हैं, इंकम टैक्से कर रहा हूंगा, फिर जो भी इंडेस टू अगयरा हो बीच में उठा लूँगा, चिंता मत करना आप, ठीक है, तो दो बजे मिलते है, थैंक्यू सो मच, आपको अच्छा लग रहा है, आपको मजा रहा है, प्लीज अ मिलते है, ब्रेक के बाद, उसके लावा, अगर पसंदा है, लाइक कर देना, चैनल सब्सक्काइब कर देना, और नोट्स वगेरा में, टेलिग्राम पर डालता चलूँगा, टेलिग्राम जोइन कर लेना, ठीक है, शुक्रे एवर्यवन, थैंक्यू सो मच, बबबबबबब टेकर से ओल, खगए, टेए फंटर बेकर, बबबबबॉर्यवन, श्वक्रेश, बाद, इँज गर्श, बाद, सॉक्त्र झाल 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 सबसे पहले discussion करेंट करेंट क्या बोलता है उसके बाद अगर करेंट आपको पते हैं अगले साल भड़ता है आपको पते अगले साल अगले साल ये बड़ा देंगे तो ये तो नेक्स्ट ये से बड़ेगा तो current year के profit पर जब आप current tax निकालोगे तो current tax रिडले लेना ठीक है उसके बाद current tax expense कहा जाएगा जिदर का income है वहाँ current tax expense जाएगा current tax के दो effect होते है एक तो expense और अगर pay नहीं किया तो to liability pay किया तो expense to cash bank तो पहला effect जो expense वह कहा जा रहा है अगर जिस income पे tax भरा वह income P&L की तो current tax भी P&L में जिस item पे अगर आपने tax भरा वह item OCI का तो current tax भी OCI में उसके लवा जो आपका current tax asset or current tax liability है उसको offset हम कर सकते है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है they should belong to the same taxation authority मतलब अगर GST का input पड़ा है और income tax का कुछ payable है तो वह set off नहीं हो सकता या नटना फिर आपन आते चुपके हैं जब मारके differ tax के ओपन अब differ tax केंदर आपन कौन सा अप्रोच यूज़ करते we use the balance sheet approach बराबर अब balance sheet approach में क्या करते हैं यहाँ देख लो books of accounts के carrying amount फिर tax base अगर इसी का accounting आप tax के साब से करोगे तो वह asset का value taxation books में क्या देखेगा tax base बराबर अब example दो sir for example एक PPE है जिसका life 4 years है accounts के अंदर tax में life 5 years है day 1 पे तो दोनों का आप 10 CR पे रिकॉर्ड करोगे day 1 पे तो कोई दिक्कत ही नहीं difference नहीं आता है जब accounts में life 4 years है तो आपका per annum debt आएगा 2.5 carrying amount बचेगा 7.5 लेकिन जब tax में life 5 years है तो per annum debt आएगा 2 tax base में tax base बचेगा 8 CR difference है जैसे difference है different tax अब इसका tricks कैसे है DTA की DTL एक्टम simple है hint याद है always try to bring carrying amount towards tax base तो समल लो देखो 1 एक करकर दिखा रहा हूँ चैसे carrying amount अभी नीचे 7.5 यह remote वाला हाथ carrying amount ओंपर टा tax base में है अब मुझे carrying amount को tax base के पास carrying amount increase करना का है किसका increase करना का carrying amount Purn P Praud or asset yield clicks 마んだ drop dta टो यात्या भी difference है उस फिर 29 वस पर 30 सन लगा dta быстр निकल जाएगा एक अबाद ध्यान रखना, अगर यह DTA है, तो इसके difference का क्या नाम दो, इस PR को में क्या नाम दो, करना है, असर का कैरिंग अवन कम करना है, तो लाइबरी क्रेट करोगे, DTL करोगे, कर देड़ेट, अब यह DTL कहा जाएगा, नॉर्मली अच्छा एंट्री कहा रहती है, एक इफ जाता है, एक इफ जाता है, बैलने शीट के अंदर, लाइबरी करना है, तो डेबिट कहा करो जो काम के वो ले रहा हूं, मैं इसके अंदर, ठीक है, अब दो आइटम ऐसे है, सुन लो, अब समझाना कैसे निकालोगे आप, तो हर केस में एक जांपल देख लेना, इसको रिफर कल लेना, क्यूंकि आपने एक जांपल में टाइम खोटी नहीं कर रहा हूं, सुन लो, इसमें आप कोई DTA, DTA क्रेट नहीं कर होगे, ज्यान रटना यह वाला बात, क्लियर, ठीक है सर, उसके बाद, DTA का मतलब क्या होता है, future में tax कम भर होगे, क्योंकि asset है, future इकनाम की benefit, तो future में tax कम भर होगे, तो इसलिए उसके difference को बलते है, deductible temporary difference, और detail में, future में tax आप जादा अब मैंने बोला, differ tax निकालो, all years के लिए, तो जब आप पहले साल में differ tax निकालोगे, तो detail आया 7.5 का, entry मारोगे, differ tax expense to detail, क्योंकि इसका difference का reason है, depreciation, depreciation खूद एक panel का item है, तो differ tax भी कहाँ जाएगा, panel का अंदर जाएगा, very good, अब जब secondary में आपने differ tax निकाला, तो आपको ए पहले आप 7.5 के entry मार चुके हो, तो अभी आप सिफ incremental 7.5 के entry मारोगे, समझा तुमको यह वाला part, ठीक है सर, उसके बाद similarly हर साल आप incremental entry पास करना सिर्फ, अच्छा last year में, जब accounts में भी life खतम हो जाएगी, सब कुछ हो जाएगा 0, detail भी हो जाएगा 0, तो 0 हो गया, इसका मत entry मत बोलता न, क्यूँ, भाई जित्ता detail create के हो सब reverse करने की बार ही आ चुकी है, तो reversal के entry पास करनी पड़ेगी, detail reverse करने के डेबिट करोगे, और to differ tax expense, very good answer everyone, बहुत शांदार answer, तुम लगा जवाब देरो, देखो एक अच्छा चीज़ पता है क्या है, जब तुम chat box में doing, अगर आप कर रहे हो, ने कर पा रहे हो, कोई बात नियों, सुनने पर ध्यान दो, को tension वाली बात नियों, सब को समझ आ है इतना, ठीक है सर, तो अब मैंने क्या-क्या पड़ा आ जा, सुन लो आपको इदर, सबसे पहले आपन differ tax expense निकालते है, tax base निकालते है, difference निकालते ह एक step number 5 है, step number 5 क्या सुनना, वो बलता है assess, re-assess, deductible temporary difference, tax losses या unused tax credits, अब इसका मतलब क्या है, deductible temporary difference में क्या बनता है, DTA बनता है, tax loss पे भी DTA बनता है, क्यों, आज अगर loss आया है, तो future में इस loss का benefit मिलेगा, क्या दिफरोड कर सकते हो न loss, तो future में उतना tax का कम भर होगे, तो बराबर तो इस पे भी DTA बनता है, अब एक बात ध्यान लगना, deductible temporary difference पे DTA कैसे बनता है, difference का amount into tax rate, tax loss पे DTA कैसे बनता है, tax loss का amount into tax rate, लेकिन mat credit पे DTA कितना बनता है, जितना mat का amount है, वही DTA है, mat वाले case में into tax rate मत कर देना येडे की तरह, ये चमशता तुम लोगों, ठीक ह तो अब standard एक और चीज़ बोलता है, जहाँ जहाँ DTA create होने वाला है, create करने के पहले वो पूछता है, देख लेना, use कर पाओगे ने कर पाओगे, because DTA asset है, asset को तभी book करते जब उससे आपको benefit मिल सकता है, बराबर तो DTA को use कर पाओगे, तो ही book करना, अब use कैसे कर सकते है, तो वो तीन criteria देता है, अपने को किते criteria, तीन criteria, वो बोलता है, जिस सल DTA का reversal है, उस सल DTA का reversal है क्या ये चेक करना है, जिस सल DTA का reversal है, उस सल DTA का reversal है क्या ये चेक करना है, अगर है, तो आज DTA book कर सकते हो, अच्छा, जिस सल DTA का reversal है, उस सल profit expected है क्या है, तो आज DTA book कर सकते जिस साल DTA का रिवर्सल है, उस साल कोई tax planning करके profit general कर पाऊगे क्या है, तो आज DTA book कर सकते है, example देता हूँ, इदर, suppose अपने पास है difference था 2700 का, taxable temporary difference, इस पर DTA बनता है, sorry, DTA बनता है, अब वो बोला गया, ये DTL 3 साल में reverse होगा, तो आज create करना है, 3 साल में reverse करना है, DTL creation प difference amount 4000 है, इस पर DTA बनता है 1200 का, वो बोलता है, चार साल में reverse होने वाला है, एक, दो, तीन, चार, अब, question में ऐसा माल लो, कोई future profits expected नहीं है, कोई tax planning मगेरा करके profit generate नहीं कर सकते है, तो DTA कितना create करेंगे, जितना use कर पाऊगे, अब कैसे use, जिस साल DTA reverse हो रहा है, उस साल चेक fourth year में कोई DTA reversal ही नहीं, नहीं DTA reversal, नहीं tax planning, नहीं future profits, बराबर तो इस case में ये वाला DTA आप use ही नहीं कर पाऊगे, बराबर तो बोलता है, आज create ही मत करो, तो आप कितना DTA use कर पाऊगे, एक, दो, तीन, 900 आप create कर पाऊगे, यूज कर पाऊगे, इतना create करना, बाकी 300 आप disclose करोगे, कब तर disclose करोगे, चार साल तक, अगर बीच में लगता ही कि इसको भी use कर पाऊगे, फ्यूचर में तो वापस book कर देना है, नहीं कर पाऊगे, तो disclosure में डातके लखना, बात में निकाल देना है, सब को समझा मैंने क्या बोला, ये illustration number 15 ने करके जाना बहुत, बहुत simple सा पाट रही है, बहुत से basic बुद्धी लगाना, अच्या, इसमें mistake का करते लोग, ये मत बोलना, सब day 1 पे detail मेरे इतना है, DTA इतना है, इनफ detail है, जिस साल DTA create कर रहे हो, उस साल DTA कितना है, वो मत देखो, DTA के reversal के समय, DTA reversal है कि नहीं वो देखो, समझ गए सर, ठीक है, त इसी साल में मोदी जी आए, और 14 FEP को आके बोल दिया, 14 FEP 2013 को, कि रेट 35% अगले साल से हो जाएगी, next year से हो जाएगी, क्या ये rate के बारे में आपको आज पता है, पता है सर, करेंटर में पता है ना, तो DTA का मतलब क्यों होता है, future में less tax, DTA का मतलब क्यों होता है, future में less tax, तो जब बात ही future की हो रही है, तो rate भी future का लेने का, provided it is available in the current year, अगर rate available नहीं होता, तो बुद्धी लगा के निकाल मत लेला, खुद से कोई rate, नहीं है, तो 30% पर create करेंगे, जान रखना, उसके अलावा एक और चीज, एक last चीज बोलूँगा, इसमें difference क्या हो गया फिर, current tax आप 30% पर create करते हो, और यही साल में differ tax होगा तो rate पर create करोगे, चलो आगे, clear वाला पार्ट, very good answer everyone, I am very, मतलब क्या बोलते हो, I am very happy that you are answering very quickly, चलो आगे बढ़ जाते है, उसके बात, कभी-कभी क्या होता है, कोई non depreciable asset है, यहना, example land, मैं आपको चलो example लेकर दिखा देता हो, इदर, suppose मेरे पास कोई land है, अब इस पर difference आया मेरेको, और question में दो tax rate दे दिया, एक capital gain का rate और normal tax rate, अब land पर difference है, इसका reversal कैसे possible है, इसका reversal बेच कही possible होता है, जब land बिके का तो ही reversal possible होता है, और land के बेचने पर normal rate पर tax नहीं लगता है, capital gain पर tax लगता है, बराबर, तो land के पर जब differ tax rate भी करोगे, तो capital gain के rate कर लेना, समझ मैंना तुम को यह वाला part, यस सर, आगे बट रहा हो, फिर आता है example number 3, PPE के लिए, अगर यह depreciable PPE होता, तो फिर, तो उस case में अगर आपको difference आता है, और question में दो tax rate दिया हुआ है, अब इसका जो difference है, इसका reversal कैसे possible है, इसक केस में intention check करना पड़ेगा, अगर company का intention use करने का है, तो उस case में deferred tax 30% पर create करना, बराबर, लेकिन company का intention अगर बेचने का है, तो deferred tax 20% पर create करना, simple, अब यह कब rise होएगा, जब question में 2 rate दिया हुआ रहेगा, अगर question में rate ही एक दिया हुआ है, तो खुद का taxation का बुद्धी ल उसके अलाबा, एक और pointed tax rate को लेकर वो क्या सुन लो, कभी कभी क्या होता है, किसी country में ऐसा बोलता है, कि आप अगर profit बाटोगे नहीं, if the profit remain undistributed, आपको tax भरना है 40% पर, बराबर लेकिन अगर profit आपने बाट दिया, तो आपको tax भरना है 30% पर, अगर ऐसा बोल दिया, तो उस case में, current या deferred tax, कोन से rate पर create करोगे, initially आप 40% पर create करना, है न, जब company dividend बाटेगा, तो company को 30% वापस से नहीं भरना है, company क्या बोलेगा, मैं ये बाटेवे profit पर 40% अल्यडी भर चुका हूँ, तो 10% का company refund के लिए eligible हो जाता है, बराबर, तो जब company dividend बाटेगा, तो उस case में तबी, एक refund का asset book कर लेना, एक refund का asset book कर लेना, जब बाटोगे, तब, आज नहीं, clear है वाला पाट, ये वैसे हिंडिया में अपले के बनी, हिंडिया में इतना भला देश नहीं है अपना, जो अपने को refund वगे लाते थे, anyways, चलो, आगे बढ़ू मैं, ये अपनी थीट, कौन साल पर review करना, book करे की नहीं करे, ठीक है, उसके अलावा, accounting for deferred tax, अब deferred tax अगर asset है, तो एक effect हो गया, balance sheet में, second effect का जाएगा, similarly DTL है, तो एक effect हो गया, balance sheet library side में, second effect का जाएगा, तो बोलता है, देखना पड़ेगा, जो difference है, उसका reason क्या है, अगर difference का reason, depreciation है, मतलब कोई PNL का इटम है, तो second effect भी PNL में, अगर difference का reason, revaluation है, मतलब कोई OCI का इटम का difference है, जैसे land में, आपने देखना, land वाले case में, difference आयाता, because of revaluation gain, तो उसका deferred tax का second effect भी OCI में जाएगा, अच्छा, difference का reason, कोई equity का इटम है, कभी-कभी होता है, आपन कोई error वगर, rectify करते, कोई policy change कर तो effect आपन देते, other equity के अंदर, तो उसकी वैसे कोई difference आ रहे, carrying out tax base के अंदर, तो उसका deferred tax का second effect भी equity में जाएगा, इसका बगी question है, नहीं, उसके लावा आता है आखरी बात, अगर deferred tax business combination में arise होता है, तो फिर क्या होगा, तो आपन भी करेंगे, इस विस्तार में बात, ब जो उसी का part बना लिया करो उसको, ठीक है, बड़ इसकी बात में विस्तार में नीचे करूँगा, anyways, अब एक और case है, जहां वो बोलता है, क्या मेरा carrying amount, suppose year 100 था, tax base 80 था, difference 20 था, तो deferred tax कितना है, 6 रूपे का आ गया, 30 पसंगी rate थी, अब मैं बोलता हूँ, यही same item के लिए year सकता है, सर, क्यों, जब मेरी tax rate चेंज हो जाए, तब, जब मेरी tax rate क्या हो जाए, चेंज हो जाए, तब, very good answer, तो tax rate चेंज हो सकता है, इसके अपने बाद से question है, illustration number 18, अब फिर क्या बोलता है, offsetting, DTA, DTL को आप net करके balance sheet में दिखाते हो, non current वाले section में, अगर DTA है जादा, तो non current asset में दिखते है, DTA net, अगर DTL है जादा, तो non current liability में दिखेगा DTL net, त्यान रखना, अच्छा, अब आता है practical application and exception, अब ये कैसे करेंगे, सुन लो फटा-फट से, बहुत simple सी बात है, होता क्या है, जब आप कोई भी business combination में asset take over करते हो, तो हम तो fair value पे take over करते है, सर, ठीक है, तो fair value बन जाती है हमारी new carrying amount in accounts, लेकिन tax base क्या रहता है, जो selling company का पुराना वाला carrying amount है, वो बन जाता है tax base, बराबर तो इसकी वज़े से कुछ difference arise हो जाता है, आपको चेतों मैं दिखा देता हूँ, बस देखो जैसे for example मेंने take over क्या fair value पे, तो ये fair value मेरे लिए बन इसका, अब वो बोलता है इसको penalize adjustment करना, DTL create करोगे लेकिन debit goodwill कर देना, इसका मतलब मेरा goodwill बढ़ना चाहिए न, तो अब ये अलग से entry मानने के बजाए एक और तरीका है, इसको चूपचाप अपने net asset का part बना लिया करो, जैसे आपने net asset करता take over किया, आपने net asset ये goodwill आएगा, ये automatically DTL के बाद वाल आएगा, automatically goodwill मिलेगा after deferred tax arising on business combination, simple, तुमको समझा गया, तो जो भी deferred tax है, उसको अपने net asset का part बना लिया करो, simple है, clear, logic वगरा मैंने दे रखाएगा, उसके अलाबा, तो simple से बात है, उसके अलाबा, goodwill पर कोई difference arise हो, जैसे goodwill आपका arise वो other than temporary difference होता है, उस पर कोई deferred tax rate मत करना, उसके अलाबा, asset acquisition के लिएक point बोलता है, क्या बोलता है, सुनलो, बोलता है initial recognition पर कोई deferred tax नहीं आता है, example, suppose अपने PP खरीता 10 करोड रुपे का, मैं बोलू, day one पर तो भली life अलग हो, but day one पर carrying amount भी 10CR होगी, tax base भी 10CR होगी, भली life पलग होगी, तो भी day one पर तो value same होते, दोनों books के अंदर, तो day one पर कोई difference नहीं आता, day one पर difference कब आता है, हाँ, अगर बिजनस combination होता, तो आ जाता difference, क्यों, क्योंकि day one पर, हम carrying amount तो fair value मानते, tax base तो old carrying amount मानते, तो difference आता है, इसलिए बोलता है, अगर कोई asset acquire किया है, which is not a business combination है न, and at the time of transaction, neither affects accounting profit, not taxable profit, मतलब दोनों के अंदर value same है, है न, तो कोई detail, detail book करनेगा आपको जरुवत नहीं है, simple, उसके बाद tax share based payment, यह तो भाई, इतना शानदार है न, पूछो मत, इसमें आपको बता रहो, normal जो index tool का logic है, वो apply मत करना, इसका specific logic है, इसको याद करके जाने इसको tax based मान लेने का, मतलब है उल्टा मानने का, normal लगता आपने को tax based zero रेका, accounts carrying amount कुछ और रेका, but carrying amount zero मानने का, जो आप accounts में खर्चा book करें, उसको tax based मान लेने का, उसके लावा, इस case में हमेशा DTA ही create होएगा, sir DTA क्यू, क्यूंकि taxation में आपको expense का claim बाद में मिलता है, जब आप real में employee को shares दे दोगे free में, तब आपको expense का claim मिलेगा, मतलब बाद में आपको expense claim करने को मिलेगा, बाद में expense करोगे, तो future में tax कम भरोगे न, तो future में less tax का मतलब होता है DTA, तो in short, इस में मेंशा DTA create होएगा, और last year, suppose share based payment 3 साल का है, तो last year में जित्ता भी DTA book किया year 1, year 2 में, सब हो जाता है reverse, सब क्या हो जाता है इसका, हो जाता है reverse, अब यह समझाने के लिए मैं फटा फट से एक बार, आई से एक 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 question ले लेता हूँ इसके अंदर, ठीक है, क्योंकि मैं ले लूँगा, तो 7 में हो जाएगा, वह आपके लिए, CVC part के लिए, ठीक है, यह रहा, illustration number, इंडेस 12, इधर आजाओ, illustration number 3 पे आजाओ, ठीक है, बड़ा, 3 नहीं, 4 पे आजाओ, 4 पे, 4 पे, 4 पे, 4 पे आजाओ, अब क्या बोलता है सुन लो, बोलता है 2 साल का wasting period है, ठीक है सर, अब बोलता है कि यह जो, first year के end पे मेरी total share based payment की value हो 1.6, अब यह 2 साल की value दी आपको, first year की नहीं, पूरे 2 साल की मिला के 1.6 है, तो first year में आपका खर्चा कितना होता, accounts में, divide by 2, 0.8 होता, तो देखो कैसे करना है, day 1 पे खर्चा आएगा, day 1 पे आपन share based payment करना है, बुक की नहीं करते कुछ, जो भी बुक करते है, आपन year end पे बुक करते, तो carrying about always 0, tax next based, जो accounts में खर्चा होता, वो 0.8, difference है, 0.8 का, differ tax है, 0.24, मैंने का करता, always DTA, DTA create कर देना, अब उसने क्या बोला, एक साल के बाद इसकी fair value बढ़ गई, fair value हो गई 4.6, लेकिन भाई, wasting period है ही 2 साल का, तो जो बड़ी भी fair value मिले, काम की नहीं है, industrial के हिसाब से क्यों, क्योंक तो, अगर 3 साल का होता, तो उस case में, आपका secondary में tax base पता है कितना होता, अगर by chance 3 साल का wasting period होता, तो secondary में आपका tax base होता, 4.6, into 2 years, divided by 3 years, यह आपका secondary का tax base बन जाता, मतलब revised fair value के यह साब से, हो जाता, और फिर आप incremental DTA create करते, बड़ बात की बात है ऐसा कुछ है नहीं, मु ता मज़ा आगे है सर, आगे बढ़ रहा हूं मैं भी, आगे, फिर आता है point number 4, temporarily difference associated with investment in subsidiary branches associated joint venture, simple सी बात बुलता हूँ, अगर आपके पास कोई investment in subsidiary branches associated joint venture है, उसके carrying amount of tax base में difference आया, SFS कहना है, investment आपन SFS में दिखाते, CFS में तो आपन subsidiary का सब को दिखाते हैं, तो मैं SFS की बात कर रहा हूँ, तो होता क्या year end पे, ऐसा possible है कि आपके SFS में carrying amount जादा है, लेकिन tax base में आप cost पर रखके रखा है, तो difference arise हो जाएगा, तो normally ऐसे difference पर different tax create कर देना, normally create कर देना, ठीक है, normally create कर दिया, लेकिन वो बोलता है, create क्यों किया, क्योंकि difference दो तरीके से reverse हो सकता है, जब मुझे वो subsidiary, dividend बाटेगी, तो ये reversal possible है, या जब मैं वो subsidiary में investment based दूँगा, तो मेरा difference का reversal possible है, तो reversal possible है, तो मैं DTI create कर दिया, अब अगर मैंने difference के दोनों दरवाजे ही बंद कर दिया, मैंने बोला dividend कैसे बाटेगी, subsidiary मैं देखता हूँ, क्योंकि मैं ही policy control करता हूँ मैं ही parent हूँ, किसी भी company को dividend बाटने के पहले, parent को पुछना पड़ता है न, मैं ही parent हूँ, मैं dividend बाटने दूँगा ही नहीं, तो parent अगर decide कर लिया, कि parent will not let the subsidy distribute dividend, और second, अगर parent खुद भी बोल देता है, कि मैं अपना investment बेचूँगा ही नहीं, तो मैं बोलू, मैंने वो दरव दरवाजे बंद कर दिया दोनों का दोनों, तो जब reversal का दोनों दरवाजे बंद हो गया, तो फिर difference becomes other than temporary, तो मत create करना भाई, तुम समझे क्या यह वाला बाट, वापस repeat कर रहा हूं मैं, क्योंकि important आई है, question नहीं, लेकिन conceptual अच्छा बाट आई है, investment in subsidiary पे, year one के end पे, अग दरवाजे दोनों बंद कर दिये, तो उस case में reversal नहीं होएगा, तब बोल देना, difference is other than temporary, same case associate में है, same के joint venture में, बस फरक इतना है, associate में parent अकेला dividend policy control नहीं करता है, तो इस case में dividend वाला दरवाजा बंद करने के लिए, agreement लगेगा between us and between the other shareholders of the associate, कि हम सब मिलके dividend बाटने नहीं दे इसके उपर कोई बड़ा question नहीं है, तो इतना सा पाट है, ध्यान लटना, इसी के साथ conceptual हो जाता है, खतम, अब फटा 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 के, कहां जम्मा रहेंगे question के उपर, इंडेस 12 के main questions ही है, करके जाना है, किसी भी हालत में करके जाना है भाई, तो questions की तरह मेरे है, आजाओ, मैं फटा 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 question करवा रहा हूँ आपको, सबसे पहला, illustration number 2 है, कॉम्मर पूर्मा करा था, लेकिन सुन लो क्या है इसके अंदर, बहुत simple सा question है, ये ना lease क बुक करते हो, बराबर, लेकिन taxation में ऐसा कुछ बुक नहीं होता है, तो taxation में आपका ROU asset का tax base 20-0 है, LL का tax base 20-0 है, तो कुछ नहीं करना है, year 1 के end पे, ROU का value निकालना, क्या रहेगा इसका value, जो भी आपका amount है, divide by the life, तो एक साल से depreciation का क्या आल जाना, ROU का value, है न, tax base 0 रह बस एक closing आपको मिलेगा, तो वैसे आप डूनों अकांट्स कांदा value, tax base 0 है, बस दोनों का difference आएगा, उस पर different tax निकाल देना, basically आप LAT बनाओगे, lease liability के लिए, तो उनको समझ में आता है क्या, यह करना है, difference निकालना, आ जाएगा है, बस, खतम कहानी, चलो, आगे बढ़ र करना होता है, क्या follow करना होता है, 103 वाला पार्ट, 80% का PC कितना है, 25 CR, उसमें add करोगे, NCI का value, बराबर NCI का value कितना रहेगा, 12 करोर शेर्स, 80% revision करते हैं, तो बाकी का 20% share, 20% कितना होएगा, बराबर तो करोगेगा, फटापट से, तो मैं बूलू का 12 into 20 divided by 80, तो मिरको का value कितना 2 रूपिया है, तो 2 रूपिया, तो NCI का 20% के लिए 6 रूपिया, तोटल आ गया 31, इसमें साब INA करोगे, माइनस, अब INA का पते कैसा दिया हुए, INA का आपको दिया हुए book value के इसाब से 23, मेरको book नहीं fair value चाहिए, तो book value में, अगर आप fair value के increment add कर दोगे, तो म रूपिय का जाद है, second वाले में 2 रूपिय का जाद है, third वाले में 0.5 का जाद है, तो वैसे में 3 रूपिया, 2 रूपिया और 0.5 भी add कर दूँगा, ये मिलको मिलगा INA का fair value, अब क्यूंकि नीचे tax rate भी दिया हुए, तो differ tax भी आएगा, किस पे आएगा differ tax, इनी तीन आइ tax based 15, carrying amount tax based, मुझे carrying amount reduce करने का, asset क carrying amount reduce करने का, तो liability create करना पड़ेगा, तीनों के asset तीनों में reduce ही करना, तो liability 1.1 का आएगा, अब मैंने क्या बोला, business combination में arise हो रहा है, business combination में arise हो रहा है, differ tax liability, कहां से adjust करना इसको मुनना, इसको अगर INA का पार्ट बना लेंगे, अपना बना ल से कम कर देने कर आजा, तो आपको INA मिलेगा, 27.4 का मेरिकाल सा INA मिलेगा, 31 का आपका ये था, 27.4 का INA है, difference आएगा, good do, कितने का 3.6 का कहानी हो गई, खतम, तुमको समझ पड़ा मैंने कैसा किया, ये, बड़ा simple सा adjustment कर के आ आ जाना भाया है, तो, वो तो आपन कर चुके क A Limiteds Profit Before Tax, According to Indies, is 1000, तो Accounts Cut Profit दिया हो है, ठीक है, Taxable Profit 104,000 दिया हो है, अब मेरे को शान्ती से थंडा पानी पी के थंडे दिमाग से बता हो, थंडा पानी पिया, और थंडे दिमाग से बता हो, अब अपने को बता है, पूछा क्या है, Current Tax कितना, Deferred Tax कितना पहले ये बता हो तो Current Tax किस पर निकलता है, Current Tax में Accounts के Profit पर निकालूँगा, या Tax के Profit पर निकालूँगा, Sir Tax के Profit पर निकालेंगे न हम तो, तो 104,000 पर निकाल देंगे, निकाल दिया, Sir, कितना 25 पसंगा rate दिया हो, मैं निकाल चे, 26 रुपया आ गया, कहानी खतम, तो मैंने किदर किया, ये अतलब Feb में खरीता है, तो Feb और March कायगा Depreciation, अब Tax क्या बोलता है, Tax बोलता है, ना, हम तो Depreciate करेंगे 6 महिने के लिए, तो भाई ने बोला करने का, तो करने का, तो Tax में आप करोगे Depreciate for 6 months, Accounts में करोगे Depreciate for 2 months, दुनों में Life Same है, बट Life Same है, उनने से फरक नहीं पड़ तो Detail क्यों, Carring Avon जादा है, Tax Base का में, Carring Avon कम करना है, असर का Carring Avon कम करना है, तो Library Decreate रगर आजा, तो Library Decreate किया, बढ़ाई 1 रुपी गा, ठीक है, उसके बाद एक और आइटमें, Donation, बोलता है, Donation are not Tax Deductable, बोलता है, Permanently Disallowed है, तो कई Benefit मिलेगा, नहीं मिलेगा, तो इ रीको क्यों बनेगा, रीको दो चीज़का बनेगा, एक Numbers में, और एक Rate में, पहले क्यों बनेगा, वो समझ लो, ठीक है, Normally आपका होता कि, P&L Extract में, आप दिखाते हो Current Tax, आप दिखाते हो Different Tax, दोनों का दोने Expense है, दोने Expense आएड का 27 आया, लेकिन Real में, आपका Outer Column में 27 25 आना चीज़ था, ऐसा क्यों? क्योंकि Outer Column में आता है, जो Tax Accrued हुआ है, Accounts के एसाब से, तो Accounts Profit 100 रुपया, 25% Tax Rate, तो Tax Expense आया 25 रुपय का, तो Outer Column में 25 आना चीज़ था, ऐडेली, 27 क्यों आया, एक Item की वज़से, एक मच्छर, वो एक मच्छर कौन सा है, Donation, डोनेश पे 25 रुपय का Tax Benefit नहीं दिया, तो 2 रुपय का Benefit नहीं दिया, तो 27 रिको दे दिया, ये Numbers में रिको है, Similarly आप Rate में रिको दोगे, Rate में कैसे रिको दोगे, Rate applicable कितना है, 25%, आपको लगा कितना है, 27% लगा है, सर पसंड कैसे आया, औरे 100 रुपय का Accounting Profit है, जब बेस 100 खतम कहानी है, क्लियर है वाला पाट, करके आजाना मजा आ गया सर, 6-7 तो Simple है, 8 आपन similar question है, 9 पे आजाओ, 9 पे आजाओ, क्या बोलता है सुन लो, Purchase and Equity Investment, 2 रुपय का, वो बलता है, FVT OCI पे Carry करते है, ये ना Value कितनी है, 2,40 अब FVT OCI मतलब क्या है, सीखा है ना Financial Instrument के अ Gain Lodge जाता है OCI के अंदर, तो Accounts में जाता है, Taxation में ऐसा कुछ नहीं होता है, Tax Map का वो 2 लाग पे रह जाता है, तो मैं ऐसा बोलता हूँ, Tax Base हो गया 2 लाग, लेकिन Accounts में आपने बुक क्या 2,40 अब ये FVT OCI है, उससे मुझे क्या फरक पड़ेगा, फरक पड़ेगा, और Differed Tax Expense to DTL, और ये Expense जाएगा OCI के अंदर, बिकॉस इट डिफरेंस का रीजन है OCI, ज्यान दर ना, पहला चीज, अब इस Question में सिर्फ Current Tax नहीं पूछा है, Current और Differ दोनों पूछा है, Differ तो आपने निकाल लिया, Current Tax कैसे निकालोगे, तो अगर आपके Tax Books में कोई Profit है अपने Taxation में कोई Profit Book किया है, उस पर निकलता है Current Tax, अब Investment तो आपने बेचा ही नहीं, तो इसके Respect में Taxation में कोई Profit Book हुआ ही नहीं, तो No Current Tax, तीक है, अच्छा, अब Second Case, ये भहुत शांदर Case है, बोलता है, के ने Goods बेचा A को, मतलब Parent ने बेचा Subsidory को, कितने में बेचा, 64 का Goods बेचा, 80 में, तो ये तो Inter Company Transition हो गया, याद है इस Case में जो Unrealized Profit है, वो होता है, Eliminate, बट कितने Goods पर Eliminate करोगे, जो Goods Year के End पर Outstanding है, उसी पर Eliminate करोगे, बराबर, तो वो बोलता है, 40% of these Goods, ये तो अपने 3rd Party को बेच दिया, वो तो मैं ता गया ले, तो 40% करके रखेंगे, लेकिन ये Elimination सिव अकाउंट में होता है, एक सेशन में ऐसा कोई Elimination नहीं होता है, तो इसका Shortcut कैसा है सुन लो, सपोज मैंने 64 अपने Goods 80 में बेचा, अब इसमें से 40% Goods भी गया, तो 40-40% माइनस कर दो, 60% निकला मुझे ये, है न, 60% Goods की Original Cost इतनी है, और After Inter Company, इसकी Selling Price इतनी है, तो Accounts पर आपन क्या करेंगे, Accounts पर आपन Selling Price पर नहीं रखते है, Accounts में बोलते है, Goods Unsold है, इसमें से URP निकाल, अलग से निकालने का जरुवत नहीं है, Original Cost पढ़ा है आपके पास, क्यूंकि मैंने जो Table बना है, उससे डिरेक्ली यही निकला है तो यह जो Original Cost है, यह आपकी Accounts के अंदर बुक होएगा, This is the cost after Elimination of URP, बराबर लेकिन Tax Session के अंदर, आप ऐसा कुछ Elimination नहीं करते हो, तो Tax Session के अंदर आप 48,000 पे ही रख देते हो, बचेवे को, ठीक है, तो अब Caring Amount में रख्या हो गया, 38,400, Tax Base में रख्या हो गया, 48,000 तो Difference आ गया, बराबर अब Caring Amount का में Tax Base जादा है, तो मुझे अशक का Caring Amount Increase करना है, इंक्रीज करने के लिए DTA क्रेट करना पड़ेगा, समझा, अब यह Differed Tax था, अब Current Tax कैसे निकाल लेंगे, किसके Point अवे से निकाल लें, पैरेंट ने सेल किया था, तो पैरेंट के Point विसे बात कर रहा हूँ, तो Taxation के अंदर ना तू Parent ना में Subsidy, ना को इंटर Company, Taxation के अंदर बोलता है, तुने पहली बार में सेल किया, 64 का माल 80 में बेचा, चल टैक्स भर, बराबर तो Taxation के अंदर पूरे 16 पर टैक्स वसुल लेगा, ठीक है, Sir, what about the 40,000, तो 3rd party, अरे वो तो Subsidy ने बेचा, 3rd party को, Subsidy के पंटर विशे बात नी कर रहे है, Parent के पंटर विशे बात कर रहा हूँ, तो Parent ने किता profit कम है, 16, उस पर निकालता ना, कहां नहीं करता, Clear ये वाला पार्ट, इसमें एक और केसे है, बोलता है, 2 लाग का गुजबिता कस्टमर को, पैसा आ गया, बाकी क्या मिलेगा, बाकी आपकी advance income है, advance income इसलेगा liability, समझता ये चीज कितना, 80,000, बराबर तो ये accounts में आपके liability book हो गया, लेकिन taxation में, taxation में, taxation में, ऐसा कोई advance income नहीं होता, taxation क्या बोलता है, पैसा आज मिला, income आज की, आज पैसा मिला, income आज की, 2 लाग आज मिला, आज प बेगो कुफो के तरह tax base 2 लाग मत बोलता ना भाई, यही गलती करता हो, entry माना सीखो, cash bank to revenue, पूरा गया, profit and loss में को liability asset बना ही नहीं, बराबर, तो उस case में हम बोलेंगे, मेरा account में, liability 80,000, tax base है 0, अब carrying amount tax base कम, carrying amount कम करना है, लेकिन, यहाँ liability का carrying amount कम करना है, liability कम करने के लिए क्या create करूँगा मैं, asset create करूँगा, तो asset create किया, यह मेरा deferred tax हो गया, अब current tax कैसे लगेगा, मैंने क्या बोला, current tax कैसे लगता है taxable profit पे, taxation ने पूरा 2 लाग के अपका profit मान लिए, taxation ने क्या बोला, पूरे 2 लाग को इंक्रूड के के profit मान लो, तो भाई, taxation में current tax तो पूरा 2 लग जाएगा, तो लगा देना 2 लाग के उपर 25%, मजादार question है, भाई, कभी 6 माक का आ गया, 2 माक, each case का जेब का bonus का माक से छोड़के मत आना, भाई, ठीक है, आजाओ, अब आगे बढ़ो राजा, 15 में already करा चुका, यादे क्या, DTA उतना ही create करो, जितना use कर पाओगे, already कर आ चुका में concept के साथ में, ठीक है, फिर आएगा, मजा आ गया सा, 16 वाला illustration, आ जाओ, पढ़ेंगे, बताएंगे, कैसे तरीके से solve करना है, इसको सर, बोलता है, मिर पात loss है, कितने का loss है, 30,000 का loss है, मैंने क्या बताया था, loss हैगा, तो DTA create कर देना, ठीक है, लेकिन, DTA तब करना है, उसको use कर पाओगे, नीचे last line में बोला है, हमको लगता है, हम profit कमाएंगे ही नहीं, जब profit कमाओगे ही नहीं, तो DTA use ही नहीं कर पाओगे, तो आज create ही नहीं करने का, तो DTA है, फिर भी create नहीं करोगे, क्योंकि use नहीं कर पाओगे, ध्यान अतना, पहला, second, बोलता करेंगा, carrying out 20 lakhs, tax base 0, बराबर, तो भाई क्या करेंगे, carrying out tax base कम, carrying out कम करना है, liability कम करना है, liability कम करना है, तो asset create करेगा भाई, कर देना, asset create, खतम कहानी, उसके बाद 30 रह, एक intangible है, development cost, ready कब हुआ, first jan को, तो accounts में आप depreciate करोगे for 3 months, jan, feb, march, ठीके, value 16 lakhs, life 5 years है, मेरे साब से life की दर, life 5 years है, तो 3 महिने के लिए depreciate करते है, jan, feb, march, ठीके, accounts में किया, tax हो पता है, क्या बोला है, बोलता है, fully deductible against taxable profit, तो tax में आपको आज ही इसका पूरा deduction दे दिया, मतलब, tax में आपने entry का हमारी expense to cash bank 16 lakhs, सीधा सीधा, आज ही, तुम समझे, tax base में बचा ही नहीं करना है, असर का carrying amount करना तो library rate करता है, कहान ही करता है, उसके बाद, चौता, यह भी चुम्मा question है, जहाँ-जहाँ financial instrument आ जाए, मेरा favorite होता है, तो यहाँ financial instrument के साथ, index 12 भी लग गया भाई साब, अब कैसे लगेगा सुन लो, बोलता है, boring क्या 1 lakh rupees, 1 CR rupees का, एक बात याद देख तो taxation में वो face value पर रे जाता है, कोई भी साल में पूछो, first year, second year, third year, fourth year, कोई भी साल पूछो, वो face value पर रेगा, तो tax base 1 CR हो गया, accounts में हम face value पर रखते ही नहीं, हम accounts पर रखते है, fair value पर, अब कैसे निगा लेंगे, तो अगर कोई compound financial instrument है, या कोई relationship है, या कोई level 1 input है, तो हम compute करते है, fair value, formula लगा के, fair value is equal to present value of future cash flows, लेकिन अगर ऐसा कुछ भी नहीं है, तो हम fair value assume कर सकते, that fair value is equal to my transaction price, हाँ, अगर इसी, इसी loan के अंदर, आपने कोई transaction cost भी incur किया है, तो in case of financial liability, आप transaction cost minus करते हो, और in case of financial asset आप add करते हो, ठीक है, बढ़ यह financial liability, loan लिया है, आपने, तो transaction cost 2 lakhs, तो यह 98 lakhs मेरा हो गया, fair value accounts में, बटे, day 1 का value हुआ न, मेरको day 1 का value नहीं चाहिए, मैं जो बे differ tax है, year end पर compute कर रहा हूँ, तो इस loan का year end का value कैसे मिलेगा मुझे, बताओ, क्या बनाओंगा, तो year end की value मिल जाएगी, अरे क्या शांदार तुमने answer के, sir, LAT बना दो न तो एक साल का LAT बनाओगे, तो बताओ, बना के दिखाओ, अपको यह देखो, opening 98 lakhs, interest, repayment कुछ है नहीं, closing, यह रहा, repayment क्यों कुछ नहीं, question पड़ो, बोलता है, repayment interest coupon 0 है, यह carrying amount हो गया, आपका, बस, तो यह मिल गया, account का carrying amount, यह मिल आपका, face value difference निकाला, अभी carrying amount जादा, tax base कम, लेकर liability है, liability कम करने के लिए, liability कम करने के लिए, asset create करोगे, भाई साब, कहानी इसकी भी हो गई, खत्म, मजार है, sir, feel आ रही है, sir, feel आ रही है, 17 है, 16, करके चले जाना, मतलब हो same है, illustration no 18, अब क्या बोलता है, सुनना, इदम simple सा पाट है, मैंना को बते कंसा पताया था, DTA का amount can change, even if there is no change in the difference का amount, why, जब tax rate बदल जाए तब, बराबर तो बोलता है, DTA था 80,000 का, as per 40%, एक DTA था 60,000 का, as per 40%, अच्छा, DTA का bifurcation दिया हुआ है, इसमें से इतना DTA, OCA वाला था, इतना DTA, PNL वाला था, बराबर तो कैसे करेंगे, देख लो, एकदम simple सा पाट है, पहले बाड़ तो ऐसे, 80,000 का DTA, इसमें से इतना OCA वाला है, इतना PNL वाला है, अब ये 40 के बदले, 45 का होता, तो क्या होता, cross multiply करना, ये DTA है 40 के हिसाब से, तो 45 पसंग का कितना, cross multiply, 31,500, मतलब increase करना है, decrease करना है, increase करना है, कितने से increase करना है, 3500, अब increase का effect क्या जाएग DTA बढ़ रहा है, तो DTA debit किया, अब ये increase कहाँ जाएगा, PNL की OCA है, क्योंकि ये OCA वाला DTA बढ़ा है, तो second effect भी OCA में जाएगा, से मिला लिए PNL, PNL वाला DTA, 52 था, हो गया, 58,500 क्यों, 40 से डिट होगे, 45%, increase हो गया, entry मारो, फरक कितना ही increase का FI जागा, PNL में, DTL ज जाएगा, PNL के अंदर, कहाने का तम, कुछ थाई नीच के अंदर, मज़ा आगे है, सर, आगे बढ़ू, आगे बढ़ू, सर, आगे बढ़ू, अब आता है मेरा, हाँ, illustration number 90 is very simple, बढ़ इसमे एक बात ध्यान रटना सिर्फ, आपको जब दो tax rate दे दे, एक purchasing company का, एक selling company का, तो normally आपन यहां mistake पता है क्या करेंगे, आपन purchasing company का rate पर differ tax निकालेंगे, ऐसा मत करना, originally asset किसके होते है, originally asset selling company के होते है, तो rate भी selling company की लगती है, ध्यान रटना, तो 40% पर create करना, ठीक है, और जब 3 column दिया, book value, tax base, fair value, जब tax base directly given है, तो इसी को tax base मानना, इसको आप ignore करना, ठ उसके बाद, question number one simple है, question number two है, question number two है, question number two है, दो हिससे, अब इसमें जो second part है, उसका मैं concept बताया है, यह बताऊंगा, concept के साथी link करूँगा, पहले इदर आ जाओ भाई, वो बोलता है, हमने mat pay क्या create होता है, पहले यह बता, आपको सिखाते हैं, मैंने mat pay क्या बनता है, क्या करूँगा, कर मत देना, यह डी के तरह, जो mat है, वो ही DTA, गंगा दरी शक्ती माने भाई, बराबर, तो बोलता है, पहले मेरा mat था 8.5, तो मैंने entry क्या मारी रहेगी, मैंने entry कुछ ऐसी मारी रहेगी, DTA है तो different tax expense, 8.5, 8.5, अब पहले मैं बड़ा मोटा था, 8.5 था, entry मारना, 8.5 से 9.75 हो गया, तो कितने से बड़ा 1.25 से हम 1.25 के entry मारेंगे, simple, खड़ दिया, यह mat वाला खतम हो गया, अब आता है यह वाला part, अब यह कराने के पहले इसका relevant concept लेकर जाओंगा आपको, सुन लो, आपको मैंने example करवाया है किताब के अंदर, नहीं याद तो य अब क्या बोला है सुन लो, तो डेप्रिशेशन मगेरा अलग आएगा दोनों में, अब फरारी को आपने किया रिवैल्यू, 120 लेक्स पे, तो रिवैल्यूशन आपसे अपको, टेक्स में नहीं करते हो, तो अब यहां जब लाइफ भी अलग है, और रिवैल्यू भी किया है तो यहां दो नहीं तीन कॉलम बनेगे, तीन कॉलम कुन से है, केररिंग अबंट इफ नो रिवैल्यूशन, केरिंग अवंट आफ्टर रिवैल्यूशन है ना, और tax-based, अब क्यसे करने हैं सुनो, अगर आप रिवैल्यू नहीं करते हैं, तो केरिंग अबंट क्या होती है, चुपचाप कॉपी कर तो 120 और टैक्स बेस, टैक्स में तो आप रवालू करते हैं हो और टैक्स में लाइफ भी अलग है, 4 years तो टैक्स में होगा depreciation 25 रुपीज का 100 रुपीज का वैलू है, चार सल डप है तो 25 का depreciation होगा आप वैलू बचेगे 75 की अब difference कितने का आया difference 45 का आया, कैसे मिला इस difference के लिए आप क्या compare करोगे compare the actual carrying amount and compare the tax base real में आपके books में carrying amount यह है न, तो यह carrying amount tax base compare करो 45 का difference अब 45 का difference carrying amount जादा है tax base का में, तो carrying amount कम करूँगा asset का, तो detail बनेगा लेकिन यह detail कहाँ जाएगा क्या यह detail पूरा का पूरा जाएगा P&L में, नहीं, पूरा का पूरा जाएगा OCI में, नहीं, क्यों, इस difference के दो reason होते है यह difference क्यों आया, एक तो आया because life अलग थी, that means because of depreciation, दूसरा because of revaluation, बराबर एक आया because of depreciation, दूसरा because of revaluation, तो अब मुझे bifurcation देना पड़ेगा जितना difference है because of depreciation उतना difference जाएगा P&L में जितना difference है because of revaluation उतना difference कहाँ जाएगा OCI में अब कैसे निकालेंगे सर, सुनो अगर आपको यह देखना है because of depreciation कितना है, तो भूल जाओ revaluation हुआ था, भूल जाओ भूला दो इसकी आदे, भूल जाओ revaluation हुआ था, तो देख लो, मिलेगा सिर्फ debt की वाई से कितना difference है अगर revalue नहीं करता तो carrying amount 80 tax base 75 carrying amount tax base निकालना ही है carrying amount 80 tax base 75 निकालना यह नहीं कि पुरा detail था तो यह भी detail आएगा, इसा नहीं आएगा अलग भी आ सकता ही है, तो निकालना 1.5 का detail है, create कर दिया यह जाएगा PNL के अंदर बाकी balancing figure ले ले सर, मत लेना balancing figure निकालना अलग से कैसे अब मुझे चीए difference because of revaluation तो भूल जो tax base को भूल जो tax base को, भूल जो tax base को देखो, after revaluation, before reval का difference है, तो after revaluation is 120, before revaluation is 80, अब मैंने क्या बला था, यह after reval जो वाली value है ना, यह आपकी real carrying amount है, ठीक है तो अभी एक बार differ tax निकालने के लिए, यह before reval वाली value को fake carrying amount fake tax base मानलिया करो क्यों, ताकि मुझे मालूम पड़े ना, यह hint के लिए DTA की DTL है, सिर्व मानलो यह है नहीं tax base, बट मानलो जो without reval वाली amount उसको tax base मानलिया करो, ठीक है, ओके carrying amount after revaluation is the carrying amount, और यह before reval उसको tax base मानलिया, सिर्व इसके purpose के लिए 120 carrying amount tax base 80 तो कम करना है carrying amount asset का तो DTL आएगा, तो इसमें tool का DTL आया, create किया मैंने, simple सबको समझा, और यह DTL कहाँ जाएगा second effect OCI में जाएगा यहां तक clear है, subsequent year में जब करोगे subsequent year में भी difference निकालना पर कितना है, जैसे example देता हूँ, subsequent एक सार आगे जाओगे न, year 2 के end पे difference because of depreciation आया सबकोस 3 रूपया, DTL उसपर 3 रूपया बना तो पूरा 3 का end पाना EAD की तरह, पहले देखना आप because of depreciation कितना मार चुके हो, आप 1.5 का entry मार चुके हो, तो अब इसी incremental 1.5 के end पाना, तुम समझे क्या यह ध्यान रटना बस, clear? अब काफी बच्चे बोलते हैं, exam में ऐसे ऐसे करें के arrow करके present देखो मर्जी आपकी है, अगर आपको वैसे safe रहना है न, तो arrow के बद देना एक की निचे present कर दिया करो, जैसे आपन arrow बनाते न, तो ऐसे, depreciation and because of evaluation, ऐसे एक की निचे कर दिया करो, तो बच जाओगे, tension नहीं फिर, है न, चलो, anyways अब एक question करा दू, आपको मैं एक question करा दू, इसका यह वाला यह रहा, आजाओ property है, reval किया पहले 31st मा 16 का data दिया हुए शान्ति से करो, अच्छा question है यह, ठीक है अपने को दिया हुए carrying amount after evaluation अच्छा, एक column दे दिया फिर tax base दिया हुए 22 ठीक है, फिर सीधा 31st मा 17 का बात करना शुरू कर दिया 16 के लिए लिए लोग 2 figure ही देके छूड़ गए एक reval का figure और एक tax base का figure तो अब मैं कैसे करूँगा सुनना तो मिर पास tax base है, after reval का value है मिर पास यह missing गए तो उसमें क्या करनेगा, फिर जब नहीं है तो assume करना पड़ेगा, अब क्या assume करें 40 को नहीं assume कर सकते है क्यूंकि 40 तो after revaluation है before revaluation कुस तो value कम जादा होगी तो इसलिए tax base को लोग assume कर लेते है कि यही carrying amount before reval होगा अब option नहीं तो assume करना पड़ेगा because of depreciation difference कितना है तो आप करके देखो न रिवाल निकाल देते picture से अब क्यूंकि आपने tax base को carrying amount माना है तो because of depreciation difference आएगा शुननेगा अपने assume क्या नहीं है तो difference 0 आएगा तो because of depreciation कुछ भी detail नहीं है बाकि जो बचा because of revaluation detail credit कर देते है simple है अब आते है एक साल के बाद मज़ा एक साल के बाद में ही है पहले तो कुछ थाई निसके अंदर ठीक है तो 35 माज 17 में क्या हो गया वो बोलता है कि company charge depreciation of 2CR in accounts accounts में 2CR का depreciation charge किया है tax में 1.25 का charge किया है और नया वाला fair value है 45 अब कैसे करेंगे वापे से 3 कॉलम सबसे पहले carrying amount before revaluation अब लोग गल्ती का करते है इधर लोग बोलते 40-2 करना चाहिए 40-2 क्यों करेंगे बबा 40 तो आपकी revalue फिगरती न यहां क्या लेते जिंदगी में नहीं करते तो value क्या होती अगर अब नहीं करते है 45 दिया हुआ है माइनस 2 कर देते अरे बबा जब यहरन का fair value दिया हुआ है तो मैं directly लिखना न fair value जैसे उपर वाले case में directly 40 लिखा न इसमें से debt minus किया अब नहीं न डिरेक्ली लिखा न 40 directly 45 लिखा करो कुछ minus वगरा मत करना इसके अंदर 1.25 का incremental detail है net लेकिन बताना पढ़ेगा न difference का reason अब इस difference का 2 reason है एक because of depreciation एक because of revaluation इस case में because of depreciation difference आयगा कैसे भूल जाओ रिवाल किया आपने भूल जाओ भूल जाओ रिवाल किया है तो देखो carrying around before revaluation और tax base compare करोगे तो देखो difference आया अब यहां smart काम क्या सुनना भले आपका detail में increase हो रहा है लेकिन depreciation के वैसे DTA आ जाता है carrying around tax base आदा carrying around increase करना है carrying around increase करना है 0.15 से increase करना है इसलिए मैंने कहा था अंधा दुन मत लिग देना किदर भी चेक करना पड़ेगा और इस case में detail आता है 45 और 20 और मैंने compare किया tax base भूल जाने का यह compare करने का तो मेरे को detail आया 5 रुपे का अगर आप देखोगे तो net map cancer match करेगा कैसे 0.15 का DTA है 5 रुपे का detail है मैं बूलो total में 4.85 का detail आ रहा है total में तो यही match करता था और रही बात increment की तो यह तो because of depreciation last year कुछ भी नहीं था जो भी है current year ही है तो पूरा entry मारोगे because of reval last year 3.6 था current year में 5 का आ रहा है तो आपसी 1.4 के entry मारोगे है न क्योंकि incremental entry मारते है न तो देखो 0.15 का DTA है और 1.4 का detail है current year net net में देखो 1.25 का detail है net में इतना detail net में देखो के तो match करता है कि नहीं करता है करता है तो मैंने ओफू वगेरा दे रखा इदा proof के हिसाब से एक बाद ध्यान रहना जब आप मेंसाफ question revise कर रहे हो ना मैं जिस pace पे जारों में यह नहीं मूल रहा हूं कि आपको यह pace पे आना चाहिए there will be things that you will feel अरे sir मेरे को एक बाद करके देखना पड़ेगा करके देखना ही पड़ेगा तभी तो marathon सिफ मतलब दोनों दिन आधाधे दिन ले रहा हूं क्योंकि आपको self practice करनी ही है बट होएगा कि आप मेरे बताने से यह आपको चीज़ा याद रहेगी तुम समझे रहो आपको adjustment याद रहेंगे थोड़ा बहुत धुनला धुनला याद आएगा यह खूद recall करने बेट होगे ना पहले double time जाएगा पहले पन्ना मीट यादधास आने में लगेगा फिर एक घंटा सॉल करने में लगेगा मेरे साथ में तुम दो चार मिनिट पांच मिन में यादधास ले आओगे और आदे घंटे में इसको सॉल भी कर लोगे तुम समझे रहो का तो इसलिए फाइदा हो चलो आगे बढ़ो आगे बढ़ो सर यह होगे आपना इसमें सिर एक चीज़ बोला हुए इसमें इसमें इसमाइ लेशीत नमटर सिक्टे ना आएटे सेमें इसमें इसमाइन इसमाइं इसमें सिफक फरक है कहीं वह बोलते हैं हमने झो ए आएर दिया है पूरूस करो कि वह सई है तो यह मैं कसे पूरूफ करूँगा, कुछ नहीं LAT एक साल का नहीं, पूरे तीन साल का बनाओ, यहां तीन साल का टेनियॉर है लोन का तो जब आप पूरा टेनियॉर का LAT बना दोगे, और LAT का क्लोसिंग जीरो आ जाएगा, तो आपका EIR सही है जब आप पूरा LAT बना दोगे, और LAT का क्लोसिंग लास्ट में जीरो आ जाएगा, तो आपका EIR सही है, तो एक extra working देदेना इस case में, ठीक है, ध्यान दखना, उसके अलावा, question number 4, ठीक है, it is simple, question number 5 और एक बाद देख लेना, मैंने इसको है, नवेंबर 22 में आ चुका है, मैं मैं specially sold example number 1 करना चाता हूँ एक बार, समाती ही गोष्णा करने के पहले, मैं करा दूगा एक बार, काफी लोग ने किया नहीं होगा, तो मैं इसको करना चाता हो, क्यूंकि पता नहीं मेरे को ऐसा feel आता है, इसको लेकर, एक बार देख लोगे, मेरे साथ में इधर के इधर ही, पटाफर देख लोगे, सुन लो कैसा है, शॉर्टकट में करा रहो, सुन लो, कॉस्ट 100 की है, क्यारिंग अमट 80 है, तो कॉस्ट क्या है, अरे यह day 1 की कॉस्ट है, जब जिन्दगी में खरिदा रहेगा तब की कॉस्ट है, क्यारिंग अमट 80 है, ठीक है, रिवालू किया 150 प टैक्स में आप जिन्दगी बर में 30 का डेप्रिशन चार्ज कर चको, टैक्स में, तो टैक्स बेस कितना रहेगा, 30 मत लिखना येडी की तरह, कॉस्ट 100 रुपया थी, उसमें से टैक्स में 30 डेप्रिशेट किया है, तो कितना बचा, 70 बचा, ठीक है, डिफरेंस आएगा, कि 24 लाक्स पे, जो भी है, रुपीज 24 पे डीटेल आपका आजाएगा, ये समझता है, अच्छा, आप बूलोगे, सर, आपने बाइफर्केशन क्यों नहीं दिया, क्यारिंग अब जब पढ़ोगा, मालू पढ़ेगा, पूछा नहीं है, तो इसलिए मैंने PNL OCIE का बाइफर् रिवाल 80 के वैल्यू, आफ्टर रिवाल 150 के वैल्यू है, चाहो तो खेला कुदी कर सबतो, लेकिन करनी के जर्वत नहीं है, सर, simple तो है, क्या सिखार हो इसके अंदर, इसमें एक बाद ध्यान रटने वाले, सुननो क्या बोलता है, नॉर्मल याब 24 का डीटेल करेट कर रिवालता है, if the asset is sold for more than cost, मैं relevant part पड़ा रहा हो ध्यान रतना, if the asset is sold for more than cost, the cumulative tax depreciation of 30 will be included in the taxable income, ठीक है, but the sale proceeds in excess of cost will not be taxable, क्या मतलब इसका, अब जो highlight करा उतना पड़ना, if the asset is sold for more than cost, the sale proceeds in excess of cost will not be taxable, इसका मतलब क्या है, देखो, अगर आप asset use करने का सोच रहे हो न, तब तो यह सही है, तब तो यह line relevant ही नहीं आपके लिए है, अगर आप asset को use करने का सोच रहे हो, because सारा difference reverse हो जाएगा, ठीक है, लेकिन अगर आप asset को sell करने का सोच रहे हो, case B में यही है, entity expects to recover the carrying amount by selling immediately for 150, अ अगर आपने asset को cost के उपर बेचा, तो जितना भी आपने cost के उपर कमाया, वो tax free है, suppose 100 का cost था, डेव उनका cost देखना, 100 का cost था, suppose आपने 150 में बेचा, बराबर, तो कितना कमाया आपने cost के उपर, 50, यह 50 का amount exempt है, मतलब इतना amount आपके लिए other than temporary difference हो जाएगा, ध्यान रहे है यह वाला बात, ठीक है, अब अगर मेरे को asset को sale करने का motive है, अब समझ गया ने यह वाला बात, ठीक है, अब sale करने का motive है, सुनना, मेरा carrying amount 150 है, मेरा tax base 70 है, ठीक है, मेरा difference आया 80 का, अब जब sale करने का motive है, तो आप पूरे 80 पर difference create करोगे ही नहीं, आप कितने पर create करोगे, exempt है, मतलब मैं कहे दू, इसमें से 50 रुपया तो exempt है, उस पर tax लगा नहीं मत, सिर्फ 30 पर लगेगा differ tax, पताओ कितना आता differ tax इस case में, 9 रुपीस का detail आएगा, very good, तुम समझे गया, बट यह कब होएगा, detail 30 मत बोलना, यह डीकी तरह, detail 9 रहेगा, 30 पर 30 पर तुम समझे क्य मतलब, अब अगर मैं को summarize करना हुआ, सुन लो, अगर asset को use करने का motive है, तो आप यह सब मत देखना, क्योंकि जब use करने का motive है, तो कोई other than temporary difference हुआ ही नहीं, यह माफीत, यह exemption का बैजब आ बेचोगे, तो use करने का motive है, तो पूरा detail बनेगा, बेचने का motive है, तो सिर्फ और सि 30 रुपीज पर detail बनेगा, जितना amount exempt है, उस पर detail नहीं बनेगा, simple, अब मेरे ही बुलनेगा, एक बार रिफर जरू कर लेना, square प्लीज, इस example number two simple है, that is on undistributed profit, या देगा, वो दो tax rate लग रहा है, distribute किया तो कम tax है, distribute नहीं किया जादा tax है, तो current or deferred tax हापन, undistributed लगाएंगे, और चब बाटेंगे, तो excess tax refund मिल जाएगा, तब refund asset book कर लेना, यह उसके उपर, एकदम simple है, पढ़ लेना चाहिए तो, बराबर, बट ये वाला करके आजाना, ठीक है, देखो मैं जान मुझ के, even it being a marathon, मैं आपके लिए फिर भी, अच्छे से time invest करके पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, तो उसकी please कदर करके अच्छे से पढ़ लेना, यार, I am not doing कि, भाई भगाना है, for the purpose of आया, थोड़ा बत बताया, चला गया, मज जित्ता करा सकता, मैं पूरा करा दूँगा, बराबर बट आपको भी effort मारना पड़ेगा, मेरे effort माने से कुछ नहीं होगा, तो मतलब ऐसे रखना कि अपन अच्छे से करेंगे, ठीक है, दोनों मिलके, आप उनमें मिलके, आतंग मचा देंगे, ठीक है, और इसी के साथ, इस अब मैं कुछा करा हूँगा, अब क्यूकि आपने बड़ा index किया है, तो दो चार छुट्टे छुट्टे index ऐसे फटाफर से निटा लेते, और छुट्टे छुट्टे छोड़ना मत, पिछले टेम के experience है कि नहीं, 108.16 माक, बराबर तो छोड़ना मत करा रहा हो, कर लो मेरे स तो मैं क्या बोला, सुनलो, अभी क्या करेंगे, हम इंडेस टू कर लेते हैं, ठीक है, जल्दी से index टू पर आ जाओ ना, मजा आ जाएगा, index टू, index टू, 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 चलो, एक सेकेंड, इस, index टू, मजा आ गया, सर, आओ, सर, आओ, आओ, सर, जल्दी आओ, चलो, एक बात है, एक्जाम के वेले, को चूचा नहीं करता, जो पढ़ लेते, सर, जो दो, मातर आने का प्रशाद है, अभी ग्रेंड कर लेंगे, सर, आओ, चलो, टैंशन मत लिया, हूँ ना, टैंशन मत लिया करो क्या बोलता है, सुन लो, इंडेस, टू, इंवेंटरी, अच्छा ही, पढ़ने के पहले, फटा-फट से बता हो, क्या का गवर कर चुक है, आपन, क्या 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 का गवर किया, 16, पी, 38, इंटैंजिबल, 40, आईपी, 36, इंपेर्मेंट, 105, नॉन करंट असेट, हेल्द फॉर कई भी आईटम बेचना धंदा है, when anything is held for sale in ordinary course of business, finished goods, finished goods, inventory है, तो उसी का WIP भी inventory होगा, और इस finished goods बनाने में, जो RM लगा, raw material, वो भी inventory होगा, कैसे measure करोगे, cost of nrv, whichever is lower, simple, उसके बाद, cost of inventory में क्या क्या आएगा, जो काम की बाते बता रहो, आपने जो भी purchase किया रहेगा, स expenses are non-refundable taxes, वो same like PPE है, वराबर, लेकिन अगर आपका manufacturing वाला धंदा है, तो आप RM खरीदते हो, conversion करते हो, फिर बेचते हो, तो उस case में cost of inventory में क्या क्या आएगा, cost of purchase तो आएगा, जो RM खरीदा, उसके लावा cost of conversion भी आएगा, RM से FG में convert करने का जो खर्चा है वो आता है, उ तो कभी suppose per unit निकालना हुआ variable का, तो जितना भी variable overheads है, divide by actual number of units कर देना, बराबर, लेकिन, fixed वाले case में, normally हम बोलते, it is dependent on normal capacity, है न, क्योंकि fixed overhead तो vary नहीं करते, actual के base पे, आप production करो ना करो, उतना खर्चा इंकर हो नहीं है, तो इसको आपन normally per unit निकालने के लिए, fixed overhead को divide करते by normal level of capacity, लेकिन, एक और चीज़ थी, इसके अंदर, तो अभी सिधा hint याद करवाता हू, directly normal से divide मत करना, very good answer, शिधात, वेष्णवी, शिवं, मुस्कान, पिंकी, हम divide करेंगे normal, या actual, whichever is higher से, बराबर, अब इसको समनने के लिए, फटा-फट से example दे रहा हू, आ जाना इदर, आ जाओ मेरे पास, इदर, ठीक है सुनलो, सपोज मेरा normal capacity है, कितना, 1 lakh units, मेरा actual capacity है 75,000, बताओ किस, जादा कुन से, 1 lakh, तो आप fixed cost को divide करोगे, 1.5 lakh divided by 1 lakh units, पर unit कितना आएगा मेरा, 1.5 रुपीस पर unit, अब सपोज आपने कितना units बनाया, आपने 75,000 बनाया, तो मैं ये पर बनाया ही नहीं, तो जितना भी आपने बनाया, उस पर आप करना multiply by 1.5, इतना ही amount आप inventory के cost मैड कर सकते हो, बाकी जो है, उसको हम बोलेंगे, unabsorbed variance, या abnormal loss, जो भी बोलना बोलो, unabsorbed cost बोलते, ये जाता है आपका profit and loss के अंदर, ठीक है, अचा, example number 2, suppose normal capacity 1 lakh है, actual capacity 1.1 lakh, किस से divide करू, actual से divide करना, based on normal actual whichever is higher, तो actual से divide करना, sir actual से क्यों divide किया, अगर आप normal से divide करके बैठोगे, अगर आप normal से divide करोगे, तो आप सोचो, suppose आप normal से divide कर दिये, तो आप कहां से 1.5 आता, अब आपने कितना units बनाया है, 1.10 बनाया है, अगर आप 1.10 को 1.5 से multiply करते हैं, तो absorption हो जाता, इसलिए हम बोलते है, fix cost को इस case में divide करेंगे by normal या actual whichever is higher, जब आप higher से divide करते हो, तो आपको आएगा 1.36, और जितना manufacture किया, उससे multiply करोगे, तो exactly 1.50 ही allocate होगा, बराबर, तो without going into detailed logics now, just remember, fixed overhead के लिए, per unit निकालने के लिए, divide by actual capacity, and normal या actual whichever is higher करना, और जब ये नाया है आपने, उसको उस per unit से multiply कर देना, सबको समझा ये वाला part, yes sir, समझ गया, तो इस inventory में ये वाला part important है, इसको आप star mark कर सकते हो, ठीक है, उसके बाद कुछ कुछ खर्चे जो capitalize नहीं होएंगे, हमको पता है, जो भी, देखो, simple सा logic बताता हूँ, जो खर्चे inventory को बनान में relevant है, वो capitalize करना, जो खर्चे inventory के बनाने के बाद incur होते है, capitalize मत करना, जैसे waste हो गया, storage cost, नहीं capitalize है, admin, selling, interest, कभी capitalize मत करना, storage cost कुछ case में capitalize करोगे, कभी-कभी किस inventory में, store करना is a part of manufacturing, example, जो अभी लेने के जरूवत है, है न, अरे अचार बोल ला हो बे, ये क्या करो अचार म जितना रखो के उतना अच्छा बनता है, खटा-खटा, खटा-खाने का मन कर रहे है, पैर भारी हो रहे है, मुबारक हो, तो उस case में आप क्या करोगे, उस case में आप capitalize कर सकते, हो, चला, ठीक है, आगे बढ़, आगे बढ़ते, allocation of cost to joint products and buy products, ठीक है, तू समझा, तू नहीं स जादा inventory बन जाती है, है ना, एक से जादा inventory बन जाती है, उसको बलते है joint products, अब होता क्या है, हमको individually दोनों बनाने में खर्चा किता लगा, पता नहीं होता है, जैसे हम अमुल company का बात करते है, तो अमुल company ने क्या production, बनाया cheese or butter, साथ में बनता है, same production process है, अब इसको बनान उसके अलावा, अब एक और कंसर्ट है by product, what is the meaning of by product, कभी-कभी ये joint product बनाते-बनाते, कुछ crap generate हो जाता है, उसको बोलते है by product, बराबर उसको क्या बोलते है, by product, तो अगर ऐसा by product आपको बन रहा है, तो उसका जो NRV है, वो निकालने का पहले, तो suppose ऐसे cheese butter के चार्ज बन र पहले, टनलक बन रहा है, इसके अपर एक शांदर कॉश्छन भी है, अपको छे ही तो आपको देख भी लेंगे, इलुस्रेशन नम्ड एके बात मैं देखते है, सारह कंशर्ट होने के बार, बड तुमको समझ आया क्या, यस, उसके आप, पॉइंट नबर 5 है, बड़ा इंडेस्टू में आऊगे तो 41 के F.P.L.C.T.S. इंडेस्टू की बन जाएगी उसके लाबा कॉस्ट फॉर्मुला वह सिंपल यार वह फीफो वेड़ आवरेज पैसिविक अगर कॉस्ट नहीं मिलती रहेगी तो दो और मेथड है इतना क्रेटिकल नी एक बर रिड़ करके आके नीकल जाना उसके बाद ये आप स्मझो आपने उपर सारी कॉस्ट की बात है की कॉस्ट क्या होगी कॉस्ट कैसे निकाल लेंगे होती है तो यहां selling price आपन FG की लेते है बटी FG तो है नहीं तो FG के selling price में से cost to sale और cost of completion दोनों minus करना पड़ता है ठीक है तो आपको मिलेगे NRV किसका WIP का उसके बाद अगर raw material के NRV की बात करोगे तो कैसे निकालोगे अब आप बताओ raw material बेचना आपका business है क्या नहीं आपका FG को बेचना तो इस case में RM का accounting is dependent on FG if the FG is sold above cost मतलब FG आपका proper profit में भी करा है तो RM में कोई दिक्कती नहीं है RM को आप measure कर लो at cost लेकिन if the FG is sold below cost अगर FG loss में भी करा है तो there is a high possibility आपके RM की value भी गिर गई होगे market में तो RM को measure करना है replacement cost question में दियावा रहता है दोनों cost यह मतलब खतम यह आपकी किसकी discussion था NRV का discussion फिर था writing down of inventory to NRV आपन किस में measure करते cost या NRV suppose cost 100 है NRV 85 है हम किस में measure करेंगे 85 है इसको बोलते write down करना बराबर तो आपन write down का loss book करते है वो बोलते future में write down का reversal भी हो सकता है अब इसमें inventory depreciate नहीं होता है यह पता ना तुमको तो इस 25 है लेकिन आप कितना reverse कर पाओगे जितना पहले loss book किया होता नहीं तो 15 का reverse कर पाओगे simple clear उसके बाद D recognition of inventory इसका मतलब होता है inventory को बाहर कर देना अब inventory को बाहर कैसे करोगे सबोज आपने 100 की inventory बेची 120 में तो entry ऐसे मत मारना to inventory 100 cash bank 120 difference 20 ऐसा नहीं होता है जब inventory बेचते हो त उसका आप revenue book करते हो cash bank to revenue तो PNL में आपने एक तरफ COGS book के एक तरफ revenue book किया gross profit के फ़र में वो net 20 रुबिस का profit दिखता है clear वाला part क्या ठीक है उसके बाद inventory is used in the देखो मैं आ गया अरे अरे देखो मैं आ गया अरे मैं आ गया गया गाईस हां आगया आगया पढ़ओ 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 सर अरे मैं आ गया सुन लो तुम क्या यह लाइक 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 क्या रुख जाओ न अ बबाद इंसान है टेक्नलोजी है थोड़ी वह थोड़ाती उप पर नीज जा जान ले लग है बच्चे की आगे हो वापस में जान दो इधर हाँ सुन लो बिया कर देना बह भाल तो बोलेंगे द्ट्री और डबिट कर देना पीपी को बराबर और जब पी पी में आपने एडis तो by way of depreciation, वो amount profit loss में चला जाएगा, ठीक है, yes, clear, तो यतना हमारा हो चुका है, यह हमारा किसका बात था, inventory के concept का बात था, यह लाइन पढ़ने का, एक्जाम तक याद रखने का इसको, समझ रहे हो, आदे लोग एक्जाम में नहीं, आदे लोग यहां से फेल होते, doubt मत करना अपने आप पर, anyway, चलो, इसी बात पर फटा फट से आजा है, question के उपर, आओ sir, question के उपर, आओ sir, आगया, आगया, पहला आएगा illustration number 8, 8 पर आजाना sir, ठीक है, अब सुन लो, सुन लो, अगर आपके पास था, अभी, in a manufacturing process, Mars Limited has one by product, two main products, apart from scrap, अब normally आप है न, यह जहां पढोगे, तो आपको बता है कि लगेगा, कि एक by product और दो main product है, यहां एक नहीं, दो main product है, कैसे, एक by product है, और एक scrap है, और यह दोनो, scrap भी तो byproduct होते है når भाई, और दो main product है, ध्यान ना, तो 2 byproduct, 2 main product, यहां भूलना मत, ठीक है, उसका value दिया क्या क्या खर्चा किया आपने, अब fixed overheads के लिए अपने को normal actual दो capacity ने दिया है, एक यी capacity दिया है, तो आपन जो भी यह सब capitalise कर देना, अगर बोलता कि normal इतना है, actual इतना बनाया, तो मज़ा आता, यहां तो वो मज़ा दिया ही नहीं, ठीक है, तो जितना भी खर्चा का सब capitalise क कर देना, उसके अंदर, फिर क्या बोलता है, हमने manufacture इतना इतना units किया, और closing stock में इतना बचा है, ठीक है, उसके बाद, buy products 2000 units बनाया है, ठीक है, तो हम क्या करते है, total cost निकालते है, उसमें से buy product का energy minus करते है, अब बोलता है, buy product के बेचने में profit हुआ, buy product बेचा कितने में 20 rupees मे per minute, 2000 into 20 rupees, कितना आया, 40,000 rupees आ गया, ठीक है, profit हुआ 5000 का, buy product का मुझे profit नहीं चाहिए, buy product का मुझे buy product का NRV चाहिए होता है, तो ये irrelevant app के लिए, ठीक है, आगे, वो बोलते है, buy product sale करने में खर्चा आया, 8,000, 2,000 का, तो ये दोनों खर्चे minus करो, तो net NRV कितना हो गया, 30,000 का, ये एक buy product का NRV हो गया, उसके लाबा, कॉमा मार के बोलता है, रुपीज 5,000 वर रिलास फम स्क्रैब, तो दूसरे buy product से आपको 5,000 रुपीज आया, तो एक buy product से आया, 30, एक buy product से आया, 5, total buy product का NRV होगा 35, total cost में से आप 35,000 माइनस कर देना, बराबर तो मैं किया हुए मैंने, आपन, देख लेते हैं न, इधर ही भाई, देख लो इधर, total खर्चे में से, जित्ता भी खर्चा था, पहले consider किया, उसमें से 30 और 5 माइनस किया, net cost मिला, अब ये net cost बटेका 2 के अंदर, MP1, MP2, किस ratio में, sales के ratio में, जित्ता unit बनाया, into sales, जित्ता unit बनाया, into sales price, बराबर, कै इसे मालूम पड़ा सरी, कहां से आपको ये सब, अरे question में, दिया हुए, बबा, देख इदर, कितना unit बनाया, ये हां दिया हुए, selling price, कितना ये हां दिया हुए, बस इसी ratio में, मैंने बाट दिया 3,20 को, तो मुझे total खर्चा, MP1, MP2, MP2, इतना ये मिल गया, अब मुझे पह closing stock का value निकालो, closing stock का कितना value है, अपने पास 250 units है, और 100 units है, तो जो भी respective per unit है, उसको भी respective per unit cost है, उसको stock से multiply करो, तो मिल जाएगा closing stock का rupees, ठीक है, करके आजाना भाई, आये तो exam के अंदर, उसके बाद, इसमें और धंका question कौन सा है, मुझे देखने दो जा रहा, आचा है, illustration number 12 है, please पढ़के जाना है, चलो, पढ़के तुम कहता हो कि इधरी सुन लो, बोलता है, whether the falling cost should be considered while determining NRV, वो बलता है, cost of completion, of working progress, क्या NRV निकालता है समय, consider करते हैं, करते हैं, सर बताया तो था आपको, उसके अलावा, trade discount, expected to be allowed on sale, consider करोगे, हाँ, trade discount है, मतलब, normal cost of business में discount दे रह 20 में ही हो, तो consider करोगे, cash discount है, cash discount अब को नहीं देते हो, तो ये NRV के समय consider नहीं होगा, इसको आप अलग से book करने का profit and loss के अंदर, ज्यान रखना, आगे बढ़ रहा, हाँ, औरे भाई, शानदार question, मतलब, एकदम ही, मुझा आगया सरी, question देखकर, सुनो, क्या बोलता है, इ फिर हमने purchase किया है, अच्छा, अगर आप manufacturing करते हो, तो आप FG कभी purchase नहीं करोगे, आप purchase करोगे, तो RM purchase करोगे, raw materials, फिर labor, overheads दिया हुए, ठीक है, sales किया हुए, अच्छा, आप sales करोगे, तो किसका sale करोगे, आप RM का sale नहीं करोगे, आप FG का sale करोगे, ध्यान रखना, फि तो, आपन क्या करते है, अब RM consumption कैसे निकलता है, तुमको बता, RM consumption कैसे निखलता है, एक formula तुमको पता है का basic सा opening plus purchase minus closing is equal to COGS यहां consumption का formula भी same है opening plus purchase minus closing will give you the consumption बराबर तो opening RM किता था इतना था, purchase आपने इतना किया closing इतना है, तो आपको मिला जितना आपने RM consume किया हर एक RM का amount है 10 रुपया पर रुणिट, कैसे मिल आपको? purchase किया देखो न तो मिलेगा 10 रुपया पर रुणिट एक लाग भरके 10,000 रुपया पर रुणिट तो इतना आपका cost मैड होना चाहिए फिर आपका labor consider कर लिया फिर आपका fixed overheads अपने को expected या normal production दिया हुआ है लेकिन actual production ही नी सर आमारे पास normal production है लेकिन actual production नी है सर तो अब मैं actual production कैसे निकालूंगा? वो compute करना पड़ेगा FG का production आप RM का नी production आप FG का करते हो तो formula क्या रहेगा सर इसका सुन लो आपको basic formula वापस से आते है क्या opening plus purchase minus closing is equal to COGS या दिखता है formula है यह वाला opening plus purchase minus closing is equal to COGS ठीक है? बस FG को purchase के बदले production कर देना opening है, closing है और sales है, है ना production आपको मिलेगा balancing figure तो इसमें production भी अभी इत्तफाक की बात है कि RM का amount भी इतना ही था और FG का amount भी इतना ही इतना है it is a matter of coincidence बराबर यह वो है जो आपने currentर में FG produce किया है अब आप खुद बताओ, आपने produce किया है 10,200 लेकिन आपका expected था 15,000 तो fixed overheads को किस से divide करोगे 15,000 से divide करूँगा इससे मुझे मिलेगा per unit कितना मिलेगा? 5 per unit अब मैं cost में कितना allocate करूँगा जितना units बनाया into the per unit तो मैं cost में safe or safe 51,000 rupees allocate करूँगा देखो ना, पहले मैंने निकला per unit, इसको multiply के actual से तो मैं इसे इतना allocate करूँगा cost के अंदर बाकि जाएगा profit and loss में इससे मिला total cost, अब question हो गया मतलब question में दो चीज़े important है निकालना एक RM consumed और एक FG produced ठीक है वो ही तो important है बाकि जाएगा simple है अब आपको मिला total FG का खर्चा divide by production करो तो मिलेगा per unit का खर्चा यह आपका cost per unit यह आपका NRV per unit whichever is lower तो मैं 20 पे value करूँगा ठीक है तो जितना भी goods बचा है मेरा units बचा है into 20 रुपी अब क्योंकि FG को आपने lower पे measure किया है FG का NRV lower है तो मैं बोलू लफडा हो गया for ROM drill also because अगर FG is sold below cost then RM is measured at replacement cost तो RM को भी आप replacement cost पे measure करोगे simple मज़ा आगया sir आगे बढ़ो आगे बढ़ो sir चीक है अब illustration number 21 यह एक और मज़दार question simple सा question है सुन लो क्या बोलता है closing inventory का value chain है इन लोको कैसे निकालेंगे बोलता है full capacity 3,000 है normal capacity 7,500 है actual capacity 6,500 है तो जब full capacity दिया रहे ignore करनेगा क्यों? normal और actually consider होता है अपने लिए fixed order कितना किया है 15,000 रुपया तो मैं किस से divide करू? actual या normal whichever is higher तो मैं normal से divide करेगा divide by 7,500 मुझे फटा फट से amount बताओ कि कितना आता है 1500 divided by 7,500 gives me rupees 0.2 ठीक है total variable production is 2600 तो इसको तो आपन किस से divide करू? variable है तो actual से divide करना तो divide by 6,500 2600 divided by 6,500 मिला मुझे 0.4 अब आपकी opening inventory इतनी दी produce इतना किया इतना है closing stock आपको units पे निकालना पड़ेगा तो आपनिंग प्लस purchase माइनस closing तो 2500 प्लस 6,500 माइनस 6,700 closing मिला 2300 चीए closing stock का value 2300 इंटू 0.6 कितना आता है? 1380 simple अच्छा इसमें एक और चीज़ पूछा है यह न? देख लोगो simple वैसे COGS पूछा है अब normally COGS क्या होता है? opening प्लस purchase माइनस closing result COGS यह इन्होंने थोड़ा सा जोड कर रखा है इन्होंने क्या बोलाव है? इन्होंने एक assumption ले रखा है कि opening भूल जाओ बोलते goods goods sold को अपन कैसे निकालेंगे? इतना sales किया minus the closing stock इन्होंने ऐसे निकाला है तुम भाव समझे रहोगा थोड़ा सा दिक्का देख तो वो वैसे करके निकालना पड़ेगा अगर आप देखो कि आपको समझेगा भी मेरे ख्याल से कि इधर दिया हुए वो? इधर देख लो COGS निकालते समय इधर दिया है यह ना 6500 प्रेडियूस किया है और क्लोजिं स्टॉक कित्ता बचा है 2300 इन्होंने वो ओपनिंग को निकांशेडर किया आपन ऐसे करता है ओपनिंग प्रचेस माइनस क्लोजिंग इन्होंने ओपनिंग बोला भूल जाओ प्रचेस माइन स्लोजिंग करो अब लॉजिक में मत कुछो पता नहीं क्यों किया है इसा जितना बचा उसका इन्टू.6 किया तो इनको मिला यह यह क्या है यह यह अपका COGS का वैलू है ठीक है जो भी है ध्यान रखना यह कभी पूछ ले तो जैसे इन्हों ने किया है वैसे का वैसे करके आ जाना ज्यादा इनसे लफडा मत करना पेपर के अंदर अपने को मार्क्षी है सिंपल एक्जाम में अगर सेम क्रेशन आया तो जैसे इन्हों ने किया है वैसे करके आ जाना कहानी खतम आईशिया ने बोला टू प्लस टू फाई तो टू प्लस टू फाई सिंपल और इसके एक लॉजिक यह सकते है कि फीफो पे तो उनलोग ऐसा मानते है कि भाई जो ओपनिंग रहेगा हो सब बिग चुका है बट फीफो पे हो कि वेर्ड आवरेज पे हो भाई बिग चुका है कितना भिका हो नीचे दिया हो है ना तो फीफो की वैसा अपने ऐसा क्यों मानेंगे कि उपनिंग में नहीं है मैं लॉजिक समझता नहीं छोड़ जाने बैनिवेस बुलाओ के शेरक और को धंका है गया अच्छा यह भी धंका है एक इसमा बात ध्यान लटना सिर्फ इलस्टेशन 23 में कभी कभी क्यों होता है सपोज मैंने इन्वेंटरी बनाने के लिए कोई पीपी यूज किया अब सुनो मैं उल्टा बोल रहा हूँ हूं पीपी के अंदर इन्वेंटरी उस नहीं किया इन्वेंटरी बनाने के लिए पीपी यूज किया तो जो इस पीपी का डेप्रिशेशन होता है न वो प्रॉफिट अलॉस में नहीं जाएगा वो क्या होएगा फिर इन्वेंटरी के कॉस्ट में एड होएगा ध्यान रखना त आपको थोड़ा बात उपर से दिखा देता हूं सुनो क्या बोलता है पहले तो मैंने खरीदने का खर्चा किया 5,50,000 का उसमें 50,000 refundable taxes है तो नेट खर्चा किता है 5,000,000 लग का लोन रेजिंग फिस कैपिलाइस करेगा फिर यह 10 दर का खर्चा किया 7 और 3 तो एड करेगा उसके बाद क्या खर्चा किया material net of recovered from sale of scrap output तो यह 21,000 अलड़ी net है इसमें से एड के तरह वापस 3,000 माइनस मत करना इस नेट अलड़ी बराबर तो 21,000 कंसेड़ करेंगे 11 कंसेड़ करेंगे 5 कंसेड़ करेंगे उसके लावा additional cost भी इंकर गिए यह भी कंसेड़ करेंगे और depreciation भी कंसेड़ करेंगे भाई अरे यह भी एक question फटाफट सा देखलो मेरे साथ में क्या बोलता है सुनलो a retailer company imported goods at a cost of 130,000 इंक्लूडिंग 20,000 non-refundable taxes and 10,000 refundable purchase taxes इस 130 में 20 non-refundable है कोई दिक्कत नी अच्छा है और 10 refundable है तो 10 minus करना पड़ेगा तो minus करोंगा 10,000 बच्चा कितना 1,20,000 समझ गया समझ गया सर आगे बोलता है the retailer company was required to pay for the goods upon collection the retailer company incurred 5000 to transport the goods to its retail outlet इसका मतलब किया है यह 5000 जो इसने incurred किया है यह transportation cost ने purchase करते समय incurred किया है यह purchasing के समय जो खर्चा है वो है बराबर तो यह जो खर्चा है क्या मैं इसको add करूंगा आशर करोंगा आप 5000 रुपीस अब आगे क्या बोलता है and a further 2000 in delivering the goods to customer यह जब आप deliver करोंगे तब करोंगे यह आपका cost to sell है तो the question is क्या cost to sell को मैं डेव उनकी cost mad करूंगा क्या नहीं cost to sell तो जब मैं NR भी निकालूंगा तो वहां से मैनस करूंगा आज नहीं करूंगा कुछ भीस का उसके अलावा further selling cost 3000 अरे यह भी selling के डंक पर खर्चाज का खर्चा नहीं है तो cost में आप सीव यह लोगे अब पूछा किया है state whether delivery charge and selling expense will form part of cost of inventory no समझे note भाई बता अधना selling का खर्चा है भाई cost of inventory का है बता दिया वालने 25,000 आगे अब यह एक और चीज यह case भी 20,000 restoring वाला खर्चा है याद है आपन वो dismantling decommissioning वाला खर्चा करते है decommissioning PPE में present value पैड करते है लेकिन कहानी में twist है बोलता है PPE भी थी this item was used for manufacturing of goods and the requirement for restoring will arise due to manufacturing of goods मतलब यह decommissioning PPE की वह से arise नहीं हो रहा है आप जो inventory बना रहे हो उसकी वह से arise हो रहा है भाई यह inventory बनाने पर आइस हो रहा है यह तो जिसकी वह से arise हो उसमेड करेंगे न भाई inventory मैड करेंगे तो ज्यान देखर आजाने का उसको पुषता है treatment बता तो बुलने का inventory मैड कर क्या लेकिन PP के question मत आड़ करना पहले बता रहा हूं मैं ठीक है अब ओ ओ जूत तेरा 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 सुरूर जाए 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 एक बार जजाए जवानी फिर ना हो गया सर सरक सरक इसको भी कर दिया थग्याओ सरक करके यार सरक थग्याओ तो इसी बात पर दो गुठ मुझे भी पिला दे पिलू पिलो असर पिलो ए चिल महोल रखो यार तुम टैंचन के लेतो यार मैं हूं ना तुम टैंचन मत लिया आगरो ठीक है तुम्हारे से क्यूट से चेहरे पे टैंचन सूट नहीं करती है कि आए कि आए पानी का स्वाद ही कुछ अलगा रहा है भाई बोलते क्यूट नहीं मलने का सर तुम लोग हो क्यूट ही हो दो चार इंडे सो निप्टा दे गया अरे निप्टाओ ना सर किसने रोगा आपको निप्टाओ ठीक है यह बाकी स्पीड बगारे सही है क्या पहले बर बता दोगे एक मिन जास लेढलो स्पीड बगरा सही है समझ आ रहा है जो नहीं समझ आ रहा है उसको माक कर रहे हो न Ha ऐसा पॉसीबल नहीं है कि आपको सब कुछ समझ आएगा अपर टेंशन वाली बात नहीं है, 60, 70, 30, 40% पर रिकॉल हुआ तू भी चलेगा, मार्क करना कहा का रिकॉल नहीं हो रहा है, सही है, एक नंबर, बराबर, ठीक है, वैसे पूछने के लिए पूछ रहा हूँ, स्पीड इससे स्लो करूँगा तो फिर अपना दो दिन बात खतमेगा, फिर अपना फर पड़के वेगा, दो नवेंबर को, और एक तारीको पेपर है तुम्हारा, ठीक है, तो इस उनले अटक कटशी विचा है, मास्किंग यू, देखो, सब कटी सक लिए पूछते, तुम भी 30 seconds का भीदर लो, तब तक मैं नोट्स कोलता हूँ, ठीक है, खोल दो सर, अभी मैं करा रहा हूँ आपको, मैं सोच रहा हूँ, मैं करा दू आपको, इंडेस 8, 10, 37 और फिर 1 करा देता हूँ, ठीक है, फटा फट से हो जाएगा हूँ, छोटे छोटे इंडेस, छोटे छोटे आते हैं, मस्ता माक्स देखे जाते, चाचा पाच पाच छे चार्ण रट माक, ठीक है, यह दे, बड़े आगे, चलो, लेट्स स्टार्ट, दो रिविजन, ओफ इंडेस 8, इन, 3, 2, 1, एंड, गो, सबसे पहले, इंडेस 8 का नाम क्या है, अच्छा, इंडेस 8, का नाम अगर आप देखोगे तो, अकाउंटिंग पॉलिसीज, चेंजन अन अकाउंटिंग एस्टिमेट्स, तो तीन पार्ट में पूरे इंडेस को बाट देना, पहला पार्ट अकाउंटिंग पॉलिसी, दूसरा पार्ट चेंजन अकाउंटिंग एस्टिमेट, तीसरा पार्ट एर्र, अब जो काम की बाद उतनी करते हैं, ठीक है, पहले डेफिनिशन वगरा दिया, वो ठीक है, इसम इससा, बहुत सारे policy होती है, बराबर, अब policy हर केस में, सिलेक करके अपलाई एसे करेंगे, अब जज्मेंट अपलाई करने के लिए, आपन क्या-क्या यूज करेंगे, तो बोलता है, ओडर दीयावाई, पहले इंडेस था तो इंडेस यूजकर, नहीं है, तो तुमारे इं तो बागी किसी स्टेंडर्टिंग बोड़ी के प्रणाउंच्मेंट चेक करो, उसमें भी कुछ नहीं लिखा है, तो बाग कि जो फॉलो कर रहे हैं, वो फॉलो कर लेका, एक्सेप्टेंट इंटूश्टि अपले करने के लिए, ऐसे किसी ट्राइच्टिंग के लिए जिसके कोई index available नहीं है आगे अब जो भी आप policy चूज करोगे उसको आप consistently apply करना ठीक है लेकिन consistently apply करने से मेरा मतलब क्या है same nature के items पर same policy लगाने का सब अब का बहुत सारा asset है तो अगर एक अचर पर cost तो सब पर cost लेकिन मैं बूलू index 16 आपको category wise permit कर रखा है कि same nature के सब पर same model लगाने का तो यह भी यही बोलता है कि जब हम कहते है कि consistently लगाना policies को तो जो भी same nature के item है उस पर same policy inventory में भी जो same nature की inventory है उस पर same method है ना जैसे बहुत सारी आपके बस petrol का inventory पड़ा है petrols का तो उसको आप FIFO बे लग सकते हो बाकिया का inventory बढ़ा mobile phones का तो उसके कभी change आ सकता है किया आ सकता है सर कैसे दो case में change possible है if it is required by index or if you feel it will result in more relevant library information है ना इसका मतलब किया suppose आपने गल्फेंड ढूंडी है ना उसको बोला मैं शादी करेगा तेरे से सब कुछ करेगा बराबर अब क्या वो मुकर सकते हो तुम अपनी बात से क्या ऐसा गल्फेंड ब तो when you feel it will result in more relevant library information that means you are changing it voluntarily आप समझ में आया सर तो वैसे change तो हो सकता है ठीक है अच्छा आगे अब है ना दो item के बार में बात की गई है कि भाई कभी भी ये दो item को change in policy मत बोलना है ना कभी भी इन दो item को change in policy मत बोलना अब वो कौन से दो cases ध्यान से सुनना सबसे पहले example आपने index 40 खरीदा और IP पर आपने लगाए cost model ठीक है अब ये जिन्दगी में पहली बार खरीदे रो IP तो इस पर आप first time की policy लगाते हो तो वो change in policy नहीं है वो first time adoption of policy है उसके लिए वो दूसरा सपोज आप पहले index 16 में थे तो आप rival model follow कर रहे थे अब 16 से 40 में है 40 में तो ही एक model cost model तो आपने ऐसे model change किया लेकिन मैं बताँ model change क्यों किया same index में रहते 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 change नहीं किया index का change हुआ इसकी वैसे model भी change हो गया तो इस case में मैं कहे दूँ आप index 40 में तो पहली बारी आए न तो इसको change in policy मत बोलना इसको बोलना first time adoption of policy बराबर तो जब आप किसी एक इंडेस दूसरे इंडेस में आते हो और इसकी वैसे policy change हो रही है तो उसको भी change in policy नहीं बोलेंगे तो अगर कोई index जिंदगी में पहली बार arise हो या फिर कोई asset का अपने classifier चेंज किया change in policy मत बोलना उसको clear ठीक है अब अगर आपने कोई भी accounting policy change करी है उसका impact कैसे लेंगे simple है तो अगर accounting policy change करी है पहले यह देखो किसके कहने पे change करी है अगर policy change किया इंडेस के कहने पे और इंडेस ने change का effect देना सिखाया है जैसे कभी-कभी इंडेस खुद देता है तुमको transitional provisions तो अगर इंडेस ने तुमको change करने का बोला और उसी ने effect देना सिखाया तो follow the index अरे कोई दूसरी लड़की ढूंडी ने तुम्हारे लिए फिर तो मतलब इंडेस ने बोला change कर बट इंडेस दस नौट प्रोवाइट एनी specific टांशल प्रोविशन उसके समें क्या करेंगे apply the change retrospectively उसके लावा अगर आपने change किया policy में voluntary लिए तो फिर भी क्या करोगा apply the change retrospectively अब को क्या बोलते किसे को याद है किया very good answer Ritish opening balance sheet on day one of previous year बराबर आप बनाओगे opening balance sheet मतलब क्या करेंगे आपन जब retrospective effect देते तो अपन current year के comparatives में change करते है तो मैं current year change करूँगा previous year change करूँगा और previous year के पहले का जो भी effect है मैं वो दूँगा opening balance sheet में अब ये कौन से day का बनेगा सुन लो अगर मेरा current year 17-18 का है तो मेरा previous year 16-17 का होगा बराबर previous year का first day 1st April 16 इस दिन पर बनता है opening balance sheet simple इसको पर question करूँगा चिंता मत करो आगे अच्छा कभी कभी कोई standard बोलेगा कोई company बोलेगा कि मेरे retrospective apply करना practically possible ही नहीं है उसको बलते है impracticable है retrospective application तो कोई बात नहीं disclosure मांगता है तुमसे क्या disclosure है जब भी change करोगे तो यह सब disclosure कर देना भाई simple सी बात है तो policy में याद क्या रखोगे policy में जो भी follow करोगे select कैसे करोगे index के कहने पर apply करना consistently change किया कर सकते हो effect कैसे देंगे index ने effect देना सिखाया तो index follow करना effect देना नहीं सिखाया तो retrospective effect देना उसक provision हो गया या जो भी इस दुने के provision हो गए आपकी useful life हो गई पीपी की रिश्रोडल वाल्यू वगेरा हो गया है ना bad debts वगेरा हो गया यह सब amount calculate करने में estimate लग रहा है जहां judgment लगा amount calculate करने में वह होता accounting estimate बराबर अब accounting estimate आप करते तो हो लेकिन यह आपके year on year change हो सकते है because आप perspective effect देना मतलब पुराना कुछ भी change नहीं करने का जिस दिन आपका estimate change हुआ है उस दिन और उसके बात क्या amount change करेंगे इसका effect भूल से भी prior years में मत दे देना ठीक है ध्यान रखना आगे अब कुछ other important points सबसे पहले क्या बोलता है can change in estimate be related to prior periods क्या में पुराना estimate change कर सकता हो क्या follow करूं यह choose करना policy की estimate अब यह policy है policy में पहला example यह लिया था मैं तुमाने साथ उसके लावा कभी कभी किसी transition को लेकर समझ नहीं रहा है कि यह policy था की estimate था तो जब ना समझे तो बोलते है estimate था अगर disclosure देते ना यह साथ उसके लावा ठीक है फिर आता error का मतलब क्या होता है अ अगर करेंटर की गलतियाद मालूं पड़ी तो आरे बाबा जब गलती करेंटर के थी और करेंटर में मालूं पड़ गई तो काई का error तुम समझ रहो कि अगर तुमने question paper देखा पहला गलत कर दिया पूरा question फिर खुदी सही भी कर दिया तो काई का error अगर तब होगा ना है sorry खेला तो वो करती थी ठीक है एनिवे चोड़ो तो अरे ठीक ना नहीं बोलूंगा अटेम के बारे में चॉली तिम भुरा मन जटे या बोले का सर डिसलाइक कर देगा वीडियो सुनलो तो तो इसा कोई भी omission misstatement किया अपके पुराने financial मालूम आच पड़ा है उसको बल बराबर अच्छा कोई information उस समय अवेलेबल ही नहीं थी और आपको बाद में मालूम पड़ी तो वो error नहीं होता ठीक है आपको information वो समय थी आपने यूजी नहीं करी अब आगे मालूम पड़ा मैं तो बूल गया चॉली चॉली नहीं चलेगा error हो गया अब error कितने पगा के ह अब अगर error हुआ तो क्या करेंगे तो इसका भी retrospective effect जाता है कैसा एफ जाता है retrospective अब कैसा देंगे retrospective है मेरी बात ध्यान से सुनना सबसे पहले अगर आप आपका error प्रीवे सरका था अब मेरी कान खुले के बाद सुनना ठीक है अगर error प्रीवे सरका था तो प्रीवे सरके comparative में rectify कर देना यहां opening balance का जरूवत नहीं है क्योंकि जब error प्रीवे सरका था तो opening balance में कुछ change नहीं होगा जरूवत नहीं हो बनाने का अच्छा अगर error प्रीवे सरके पहले का था सपोस मेरा current year 1230 ने error 1011 का था तो error प्रीवे सरके पहले का था तो यहां opening balance बनाना पड़ेगा आपको ठीक है ओके अब एक बात important वाली error को लेकर यह मैं प्रीवे सरके पहले का अगर क्लासिफिकेशन का है what is the meaning of classification error क्लासिफिकेशन error से मेरा मतलब है error किसी P&L का item का है जिसको आपने classify गलत किया है मतलब आपने किसी other expense को finance expense में दिखा दिया या vice versa ऐसा कुछ उसको वलते classification error है अगर यह classification error आपने P&L वाला item में किया है तो आप previous हर में rectify कर देना opening balance बनाने का जरूवत नहीं है क्योंकि हां amount गलत है नहीं classification गलत है और भी P&L item का है तो अब previous का कलती है तो ratify करते हैं na previous हर में opening balance का जरूवत नहीं है लेकिन इसमें एक बात ध्यान रखना अगर classification error balance sheet में किया है previous हर के आपने classification error balance sheet में किया prevent प्रिवेसर के, भले ही classification का error है, भले ही previous दर का है, balance sheet का है न, आपको opening balance sheet देना पड़ेगा, इसका मतलब कोई current asset को non current में दिखा दिया या वाइस वर्सा, भले ही previous दर का है, फिर भी opening balance sheet दोगे, तो अगर समराइस करो, समराइस करता हो, प्रिवेसर के, एरर में, नॉर्मली opening balance sheet नहीं देते हैं, सिवेक case में देंगे, जब error हो classification का, और हो balance sheet के अंदर हो, तब देंगे, बाकि किसी case में, प्रिवेसर में आपन, नहीं देंगे opening balance sheet, एरर प्रिवेसर के पहले का होगा तो, तब तो देना ही है न, खतम गानी, हो गया, हा, index sheet, खतम हो गया, सर, आओ, अब आएंगे, अपन questions के उपद हो रहे से, अरे concept करने से काम नहीं बनता, राजा, question करने पड़ते है, आओ, तो इसमें भी थोड़े मीठे-मीठे question करने देगा, मजा आ जाएगा, काम के question है, वो करा रहा हूँ, देखो, इसमें एक illustration 13-14 है, म वो बोलता है, finance cost को आपने अधर इसमें classify कर दिया है, previous है का गलती है, तो मैं बोलू है, पी एनल के classification का error है, बोलता है, opening balance sheet बनाओ क्या, तो error तो है, लेकिन opening balance sheet नहीं बनेगा, clear, अच्छा, आगे, उसके लाभा, ने 14 नहीं, 15 है, sorry, 13-15 है, 15 देखो, बोलता है, मैंने 15 भी क्या होगे असरत आपको, किदर गया रहे वो राचा, कितना अच्छा था हो एक और अच्छा था, अच्छा, एक और मैं दिखा दूगा, लेकिन पेनल का यादर रहा न, पेनल का यादर का यादर लेकर रहा हूंगा, मैं आएगा, वह आगे, balance sheet बाला, इधर नहीं आ रहा ह अब नया method होगा, weighted average, तो यह क्या change है, policy का change है, error है, estimate है, तो मैं बूलिए, policy का change है, आप क्या कर रहे हो, आप फीफो से जारो weighted average के ओपर, अब आपको, जब policy change करोगे, तो effect ऐसा देना है, retrospective, क्योंकि voluntary change किया हुआ है, है न, तो retrospective effect दोगे, अब retrospective का मतलब क्या होता है, current year करके comparative change करोगे, current year में effect, previous year में effect, और opening balance sheet में impact, अब opening balance sheet पूछा ही नहीं है, पूछा ही profit and loss है, और SOCE, statement changes in equity, जब balance sheet पूछा ही नहीं है, तो काई का opening balance sheet, profit and loss में कुछ opening opening नहीं बनता है, त्यान रखता, ठीक है, अब तो कैसे करेंगे सर, आपको भूला हुआ है, कि अगर trading account बना के आराने का, कैसे बनाओ के trading account देख लो, मैं आपको याद दिला था, अपने कैसे गया था, कितर गया रहे है, देखो, आपको क्या-क्या impact दिया हुए, एक तो सबसे पहले आपको 2 साल पहले का impact दिया हुए, तो यहां लिखो, closing stock, बोलते है, अगर आप नया method पहले 10 से जादा होता, पराबर, ठीक है, और वो बोला हुए उसके बाद, कि उस साल का closing 15 से जादा होता, तो लिख दिया, तो GP में impact आता नेट का 5 रुपे का, अब एक closing stock अगर 15 से जादा होता, तो next year का opening होता जादा 15 से, और closing दिया हुए किता, closing में increase दिया हुए 20 का, current year में, त COGS पे impact आएगा इसका, बराबर, अब COGS का formula आता है आपको, formula क्या बोलता है, opening plus purchase minus closing, अब COGS निकालने अपने को सबसे पेले previous अरका, ठीक है, तो previous है का COGS दिया हुए कितना है, 164 COGS दिया हुए previous अरका, अब जाओ previous है का trading account खोलो, क्या बोलता है, opening बढ़ रहा है, closing बढ़ अब formula याद रखो, formula क्या, opening plus purchase minus closing, मतलब COGS निकालते समय, opening और purchase add होते है, और closing minus होता है, यह समझेगा, ठीक है, अब वो बोलता है, opening stock बढ़ रहा है, तो जो मेरा चीज add होता है, वो बढ़ रहा है, तो मैं उसको add करूँगा, opening बढ़ रहा तो मैं add करूँगा, अब बोलता बढ़ रहा है, तो मैं add करूँगा, closing बढ़ रहा है, तो मैं add करूँगा, closing बढ़ रहा है, माइनस करूँगा, इससे मुझे मिलेगा Prev車 me, same applies to current year, current year में कैसा है, opening बढ़ रहा है, 15 अश्या है, closing बढ़ रहा है, closing बढ़ तो 20 से में 20 less करूँगा, logic दिया ऐसार मजा आ गया, ठीक है, एक बार COGS निकल जाए, GP निकल जाए, expense minus करो profit मिलेगा current और previous year का, अब जब SOCE बनाओगे, SOCE में आपको previous year से data नहीं दिया हुए, आपको previous year के पहले वाले साल से दिया हुए data, 423, तो अब जो गलती आथी, previous year, current year और previous year की, जो change हुआ current year previous year में, उसका एंपड़ा के profit म आ जाएगा, लेकिन previous year के पहले वाले साल में, अगर stock 10 से यादा होता, तो GP 10 से बढ़ता ना, GP 10 से बढ़ता, तो profit 10 से बढ़ता ना, तो पहले return earnings में, यह 10 का impact लो, कि previous year के पहले के effect क्या है, 10 से मेरा profit बढ़ जाता वो impact लेने का, उसके बाद, आपको मेलेगा proper वाला profit, previous year क पहले का, फिर आप previous year का profit add करो, फिर आप current का profit add करो, जब previous year का profit add करो 63, तो इसमें वापस से आपको 5 का GP लेने का जरूवत नहीं है, extra, क्यूं? आपने already current profit add किया हुआ है, तो extra वापस से 5 रुबीज आड करने का जरूवत नहीं है, आपको ध्यान लगतना, same applies to current year, इस तरीक पहल रहा है बीच में, इसकी आत्मा भटक रही है भाई, यह सिर्व एक्जाम में आना बाग किया ही है, तो कर लेना है, क्या बोलता है सुनलो, illustration number 18, बोलता है cherry limited, 14-15 में, discover किया कि कुछ products faulty है, ठीक है, faulty नी, sorry, incorrectly include किया आपने inventory के अंदर, ठीक है, तो inventory में include किया हुआ है, sale कर दिया, उसको sale book हो गया, बस inventory में आपन निकालना मुल गया है, तो मैं बूलू, मेरा closing stock is inflated, मेरा previous अगा closing is inflated, और अगर previous अगा closing is inflated, तो मेरा current year का opening भी होगा inflated, अब मैं कैसे solve करूँगा, अब data दिया हुए, हर साल का revenue, COGS, दिया हुए, income tax भी दिया हुए, revenue, COGS, यह current का data दिया हुए, और यह previous year का data दिया हुए, अब यह जो आपने opening में घुटाला किया है, स्टॉक में घुटाला किया है, stock के घुटाले का effect किदर आता है, COGS में आता है, तो आपका previous year का COGS, और current year का COGS, यह दो COGS आपके change होएंगे, ज्यान रखना, ठीक है, आप कैसे change करोग माइनस करते हैं, अगर negative वाली चीज़ कम हो रही है, तो minus minus becomes plus, तो previous year में plus करो, और opening कम हो रहा है, opening तो आपने add करते हैं COGS में, तो कई positive item अगर less हो रहा है, तो उसको less करना पड़ेगा, समझा, तो ऐसे आपको मिले correct COGS, इस correct COGS का correct profit मिलेगा, tax निकाल लेना भाई, मिल जाए में number of shares भी दिया हुआ है, अगर आप ध्यान से पड़ो के number of shares दिया हुआ है, तो आपका EPS of current and previous year भी अल्चो चेंज भो निकाल सकते हुआ, profit divided by the number of shares, ठीक है, हो गया सर, अब इसमें वापस से अपने return earnings दिया हुआ था, इसमें जो भी error है वो सी previous year का है, तो return earnings आपको 20,000 दिया हुआ है, उसमें बस credit वाला previous year का profit add करो, current का profit add करो, आपको मिल जाएगा, यहाँ जब SOCE बनाओगे, तो एक column equity share capital का ही बना देना भाई, क्योंकि वो दिया हुआ है, इसमें, तो equity capital, other equity, इसमें previous year का add करोगे पहले, मिलेगा previous year का end का balance, फिर current year का add करोगे, मिलेगा current year का balance, ठीक है, अब इना इसमें एक part और important है, जब आप solution देखोगे ना, तो इन्होंने एक extra working दे रखी है, अब अगर question का weightage 8 या 10 mark है, तो यह करके आने का working, अब इसमें क्या है, सुन लो, यह previous year का comparison है, comparison of what, comparison of wrong amounts and correct amounts, अब यह कैसे करोगे, मैं आपको एक निकालने सकाए, तो बाकियाब कर लोगे कुछ से, सुन लो कैसे, जैसे previous year का question में COGS कितना दिया हुए, सिफ previous year का, तो previous year का COGS दिया हुए 53500, previous year का, ठीक है, मेरे को कितना correct वाला COGS आया, यह देखो, previous year में, तो मेरे को previous year में COGS आया, 60 का, मतलब मैं बूलू, मेरे को COGS ज़्यादा आया, मेरे को COGS ज़्यादा आया ना, मेरे को, increase हो गया ना, बस increase होता COGS में, increase in COGS, ऐसे हर एक item को आपको compare करके दिखाना है, हर एक item के लिए, समझा मैंने क्या बोला, yes, ठीक है, तो यह करके आजाना, अच्छा एक और बात, RTP November 23 के अंदर, इसका advanced version है, मतलब इसके extension of question, इससे भी लेना भाई, ठीक है, चला, उसके अलावा, let me see, और कोई धंका question दिख रहा है गया, अच्छा है, इसमें question number 2 है, प्टाफट से डेवलो क्या बोलता है, वो बोलता है हमको एना, depreciation change करना है, SLM से कोई दूसरा method चूज करना है, क्योंकि new method में, depreciation expense ज्यादा आएगा, ठीक है sorry, कम आएगा, कम आएगा, पहले हम charge करें 25, नया method follow करेंगे, तो अच्छा रहेगा, expense कम आएगा, expense कम आएगा, आपका income बढ़ेगा, उनका यह motive था है, इस case में, फिर आपको पूछता है, बताओ क्या आप ऐसे case में, depreciation change कर सकते हो, क्या, तो उनको ग्यान देने का कब change कर स कब आप change करने का, तो बोलते हैं, method shall be change to reflect the pattern, नॉर्मल इसे change नहीं करने का, और यह change हुआ तो accounting estimate का change है, पुराना change नहीं कर सकते है, future से change करोगे, उसके लाबा एक और बात, जब आप ऐसे कम-कम depreciate करोगे न, तो आपको asset को जादा सालों तर depreciate करना पड़ेगा, क्योंके आ अब यह मैं क्यों बता रहा हूँ आपको अभी, क्योंकि मुझे पता है, यह indication of impairment वगरा आपको exam में directly click नहीं होएगा, अब बता के भेज रहा हूँ न, अब सेम चीज़ दीखी तो कुछ ना कुछ आणसर करी लोगे इसके अंदर, समझा, यह सर, ठीक है, वो question मुझे दिख अरे 8 है मिल गया, हम जीत गया, मिल गया देखो, बोलता है, liabilities में, non current का classification गलत कर दिया इन्होंने, भली profit and loss, भली balance sheet का प्रीवे सरक है, पर रखने पड़ता, balance sheet का है थर्ड balance sheet बना के देना पड़ेगा, मिल गया, मिली गया, सर, मिली गया, तो India state क्या होगे अपना, खतम हो इन्डेस 10 करें, 10 करेंगे सर, यह तो और छोटा, मजा आ जाएगा, पटापट से करो, इन्डेस 10, let's start, बोल तो दिया सर, यही तो बात है, let's start the revision, in 3, 2, 1 and go, सबसे पहले इन्डेस 10, नाम के, events after the reporting period, ठीक है, अब events after the reporting period में होते है, दो तरके events, एक होता है favorable events, एक होता है unfavor बराबर, जो कब ओकर होते है, that occur between end of reporting period and the date when FSR approved, बराबर, जो reporting, मतलब, जिस साल, साल खतम हुआ, जब और तब से लेकर, जब तक आपका FS approved ना होता है, वो events होते है, events are the reporting period, अब उस events को, आपन दो पर्प में डिवाइड करते है, एक आपन बोलते है, एक आपन बोलते है, non-adjusting event, अब adjusting कब होगा, जब इस event का already condition exist कर रहा था, तो adjusting है, adjusting है, तो क्या करने का, adjust करने का, अच्छा, non-adjusting कब होगा, जब इसका कोई भी condition exist नहीं कर रहा था, अलचानक सा rise हो गया, जैसे fire, बोलके थो ना आएगा, कि मैं लगने वाला हूँ, लग गया, साल खतम होने क के बाद, तो non-adjusting event, बराबर non-adjusting event का मैं क्या करेगा, अगर वो material नहीं है, तो कुछ मत करना, material है, तो disclose कर देना, max to max, ठीक है, अच्छा, उसके लाबा, special cases दिया हुआ है, तोडल 3 special case है, लेकिन मेरे लिए 4 special case है, बताऊंगा मैं कौन सा है, सुन लो, बोलता है, अगर आ काल खतम हुने के बात में बाटा है, ध्यान रखना, तो कभी-कभी आपन AS में उसको proposed dividend बोलते थे, इंडेस में नहीं बोल सकते, इंडेस में, it is a non-adjusting event, ये बात का ध्यान रखना, clear, कहा गया मेरा वो, हाँ, वो तुम समझ गया ना, मैं क्या बोल रहो, ठीक है, मुझे मि adjusting मान ले ना, बराबर, adjusting मानने से मेरा मतलब किया है, adjusting मानने से मेरा मतलब है, कि आपके फिर उस previous दर के financials, accrual basis पे नहीं, liquidation basis पे, या relation basis बनेंगे, बराबर, ठीक है, तो going concern, assumption effect हो गया, तो adjusting मानन के, आपके previous दर के financials के सारे figures, accrual से हटके, liquidation र relation basis बन जाएंगे, ध्यान क्या बोलता है, मैं आपको example से समझाता हो, सुन लो, suppose, क्या बोलता है, अधर देखो, suppose मैंने loan लिया, ठीक है, loan कितने साल का लिया, मैंने 10 साल का loan लिया, तो non current loan है ये, non current loan है सर, ठीक है, अब मैंने 14 FEP को breach कर दिया, तो पता ने, index 1 मा अपन बढ़ते है, breach किया तो loan current बन ज है या अभी, year end तक कुछ नहीं किया, अब क्या हुआ, year end के बाद, but approval of FS के पहले है, मैंने या तो condition remove करवा दी, या gray spread मांगा more than 12 months का, बराबर, तो इस event को हम adjusting माने के non adjusting, standard बोलता है, in days में इसको adjusting माना जाएगा, IFRS में इसको non adjusting मानते हैं, बढ़ फरक नहीं परता छोड़ इसको, index में क्या मानेंगे, इसको adjusting मानेंगे, अगर condition remove हो जाती है, breach की, मतलब बोला कि breach माफ किया आपको, या फिक gray spread मिला more than 12 months का, तो लोन दुबारा से इस दिन पर non current बन जाता है, इसको आप adjusting मानो के मतलब previous year में भी जाकर, current से अटाकर वापस non current दिखा दोगे इसको, in short वापस से repeat कर दूँ, अगर आपने कोई breach किया, breach की वैसे, लोन current बन गया, अब अगर आपने साल खतम होने के बाद, इस breach को rectify कर दिया, maaf कर दिया, जो भी किया, condition remove कर दिया, जिसको वज़े से, लोन बन गया non current, तो इसको adjusting मान के, previous year में भी effect दे देना, तो previous year में वापस से grace period मांग लेते है, साल खतम होने के पहले grace मांग लेते है, चाब और यहाँ breach किया, तो साल खतम होने के पहले, यहाँ किदर grace मांग लेते है, 1 में, 10 में क्या करते है, 10 में हम grace period की बाते है, साल खतम होने के बात करते है, मतलब साल खतम हो 31 March को grace period निकालने की बाते है, यह सब ह को special case है नहीं लेकिन जितने भी example module में exist करते हैं मैं उसको summary बना रखी है अगर आपने और जितने भी important question inventory में इंडेस 10 में वो inventory को लेकर ही है तो ये adjustment आपको याद करना है ध्यान रटना मैंने logic बता आता है लेकिन आभी याद कर लेना अगर inventory की value inventory के nrv की value गिर जाती है साल खतम होने के बाद nrv falls after the reporting period तो अगर इसकी condition exist कर रहे थी year end पे तो तो adjusting ही है अगर nrv की value गिरती है बट इसके गिरने की कोई भी condition exist नहीं करी दिए balance date पे फिर भी गिर जाती है तो भी adjusting event अगर nrv की value गिरती है साल खतम होने के बाद लेकिन साल खतम उने के बाद क्यूँ गिरी क्योंकि साल खतम होने के बाद में कोई water leakage हुआ या कोई fire rocker हुआ उसकी वज़े से nrv की value साल खतम होने के बाद गिरी उस case में सिवे उसको क्या मानेंगे non adjusting event वापस repeat कर दू NRV साल खतमने के बाद गिरती है condition थी, adjusting event condition नहीं भी थी, तो भी adjusting event हाँ, अगर NRV की value गिरी, क्यों? क्योंकि साल खतमने के बाद में कुछ fire या water leakage हुआ, तो उस case में not adjusting event, ठीक है? बस इतना अब ध्यान दखना एक और case में बताता हो आपको कभी-कभी क्या होता है अभी inventory normal case है यह है कभी-कभी कहता आपको बताया जाता है ऐसा कि कोछ चोरी हुई थी पहले, आपको मालूम बात में पढ़ा है ना? तो यह adjusting और non adjusting? तो यह डिक के तरह हलके-हलके jam हो जाएगा question के आजाओ sir, फटा-फट से आजाओ सुन लो क्या बोलता है इसके कुछ काम के question हुई कराऊंगा, टाइम पस नहीं कराऊंगा अच्छा यह illustration no.15 यह ध्यान देना भाई साब यह ध्यान देना बाकी बहुत simple simple question है अब इंटर में करते थे वैसे question है, अब सुन लो बोलता है हम है ना काम कर रहे थे 11.12 में 29 में हमको मालूम पड़ा कि हमारे foundation work में एक rocky surface मिल गया जिसके वैसे contract की cost बढ़ने वाली 50 CR से अब यह मुझे मालूम, यह मुझे मिला कब, May 29 को लेकिन यह जो rocky surface है यह कि आचाने से भगवा ना के पत्थर रखे चले गया यह था तो पहले से ही न, था पहले से तुमको मिला बाद में, यह था foundation work के समय से मिला तुमको बाद में बराबर तो इसको non adjusting मत बोलना है, मत बोलना मुझे तो पता ही नहीं था rocky surface है तुमको नहीं पता वो तुम्हारी गलती न, वो था तो पहले से न तो यह adjusting event होगा ध्यान दखना ठीक है उसके बाद इसमें MTB RTB वाले question अच्छी है एक toy वाला question है भाई घर पर बढ़ लेना है इसको ठीक है एक बार read कर लेना इसको question number 1 MTB RTB का बोलता है पहले मेरी cost 10 million थी बराबर selling price 12 million थी तो तब तो cost कमी है तो दिक्कत ही नहीं थी 15th April को मैं बोलू साल खतम होने के बाद मेरी price गिर गई और वो गई 8 million और cost to sell कितना है 0.5 million अब साल खतम होने के बाद गिरी न ना कोई water leakage है ना कोई fire rocker हुआ है ऐसे नर्वी गिर गई साल खतम होने के बाद बताओ adjusting की non-adjusting फटाफट से बता दो बताओ adjusting की non-adjusting adjusting ना NRV गिर रही है साल खतम होने के बाद तो adjusting मानेंगे सर बराबर तो cost या NRV whichever is lower तो मैं तो NRV पर रखेगा 7.5 million की very good sir मज़ा आगया आगे बढ़ जाते हैं तो we will keep at NRV अब एक साल बाद क्या हुआ इसकी NRV बढ़ गई अचा तो हमने 7.5 पर रखा मतलब 2.5 का loss book किया हमने 10 से 7.5 पर लेकर 2.5 का loss book किया अब एक साल के बाद क्या हुआ एक साल के बाद वो रिवर्सल हो गया इसके अंदर मतलब इसकी NRV बाद में 10.5 हो गई तो मैं रिवर्सल करूँगा अब रिवर्सल दिख भली 3 का रहा है लेकिन आपने जित्ता पहले loss book के अब उत्ते यह रहोगा न यार 18.90 चल रहा था अब जीत बाद में अब कंपनी बोलता हम अब कंशेटर नी करेंगे इसको क्यों कंशेटर नी करेंगे क्युकि फेवरेबल इवेंट है अरे भाई इवेंट्स आटर रिपोर्टिंग पिरेड में favorable, unfavorable दोनों आते तो consider होगा adjusting event है उसके बाद वो inventory वाला inventory की फेर वाल NRV बाद में गिर जाती है कोई water leakage निये, कोई fire damage निये, ऐसी गिर जाती है मैंने क्या कहा था, inventory वाले case में adjusting event है, उसके बाद एक debtor case चल रहा था, bankrupt हो गया साल खत्मने के बाद, case चल रहा था बाद में bankrupt हो गया, भाई साब adjusting event है, उसके बाद fourth वाला point, बोलते है subsequent to the year end subsequent मतला समझता है, year end के बाद हमने सोचा कि हम करेंगे restructure, अरे जब तु सोची रहा है year end के बाद, तब तो हो गए non adjusting खत्म, आठ मा का question आ चुका है बोलो, लोग इसमें भी struggle करते है बताव आया तुम, बताव मोजी जी अब आया मेरा प्यारा, ओ-ओ-ओ-ओ-ओ, क्या question है इसको तो LDR square mark करने का भाई अभी भी exam प्रकट हो सकता है और इस question का तो सची बोलो क्या याद को के चले जाना मतला मैं करा रहा हो भी revise बट याद ही कर लेड़ा, अगर समझे नहीं तो समझे तो very good बोलता है, हमने asset construct किया 15 में available for user 16 से तो जब available for user तब से हम करेंगे depreciate फिर अभी इसका year end December है यह बाद ध्यान लखना आप ठीक है December year end है on 29 Jan 2020 Edge discovered that the warehouse was damaged during early February 20th and investigation revealed the damage was due to a structural fault damage क्यों था? structural fault की वज़े से था structural fault समझते है क्या होता है मतला जब आप structure बना रहे थे तब का fault है हो तो यह जो event होगा यह adjusting event होगा ठीक है अब आपको क्या बोला है? हमको मालूम कैसे पढ़ा बोला है हमको मालूम पढ़ा क्योंकि rainfall होई बारिश होई, बाड आई यह ग्यान दिया होगा ठीक है तो discovery of fault is an indication of impairment अब मेरी बात चुनो आपको fault भले ही मालूम पढ़ा Feb में Feb 2020 में तो यह indication of impairment हो गया यह indication of क्या हो गया? indication of impairment हो गया लेकिन क्योंकि यह fault मिलना adjusting event है तो आप impairment testing Feb में नहीं करोगे पिछले साल के end पे कर दोगे तो आपको impairment testing जाका December 2019 पे करनी पड़ेगी ध्यान रखना यह पहले इसका मतलब है यह तुमको समझ में आता है किया? समझ गे इसलिए मैं थोड़ा slow जा रहो ध्यान रखना तो भले आपको fault मिला fault की वज़े से क्या हो गया? impairment test करना है impairment test क्योंकि adjusting event है तो आपन impairment test जाके इस साल के end पे करेंगे December 2019 पे करेंगे impairment test करने के लिए मुझे फटाफट से बताओ के क्या क्या चाहिए एक चाहिए carrying amount दूसरा क्या चाहिए recoverable amount very good recoverable amount इतने अच्छे लोगे दिया हुआ है 6 लाग रुपिया और उसी दिन का दिया हुआ 35 December 2019 का कितने अच्छे लोगे बताओ hand भी दे रहे तुमको तो मेरको recoverable amount दे लिया अब मुझे क्या निकालना पड़ेगा मुझे carrying amount निकालना पड़ेगा तो अब मैं carrying amount कैसे निकाल लूँगा 2016 में खरीदा 10 lakhs में इसकी life 30 years दी हुए नीची जाके दी हुए बहुत लाश्च में जाके 30 years बताया है इनोंने तो life 30 years है तो 2016, 2017, 2018, 2019 चार सल करूंगा depreciate बराबर लेकिन इन smart लोगों ने क्या किया है 2019 में इसकी life reassess कर दी है तो क्या बुलावा है वो बुलता है H limited reassess the useful life of its warehouse at 20 years from the date it was ready for use अब life कैसे दिया पता है 20 years from the date it was ready for use तो 20 years 2019 की remaining life नहीं है वो बुलता है 20 years भी जो दिया है वो first 2016 के हिसाब से दिया हुआ है 20 years from the date it was ready for use मतलब 20 years की life 2016 के हिसाब से है तो हमको आज के हिसाब से life चाहिए वो कैसे मिलेगी बराबर तो आप बोलोगे 2016 से नहीं को 2019 से चाहिए तो 16 निकालो 17 निकालो 18 निकालो अब the question is मैं life revise कपसे करू 1st Jan 19 से करू या 31 December ending से करू अगर आप 1st Jan 19 से करोगे तो आपकी remaining life 17 बचेगी अगर आप 31 December ending से करोगे तो remaining life आपकी 16 बचेगी as per the revised life बराबर तो आप कपसे करें तो मैं debate नहीं करूँगा ICI ने 1st Jan से लगाया हुआ है तो आपकी remaining life कित्ती बचेगी 17 years अब यह मत पूछना 20 years थी तो आप 30 क्यों लिया नीचे बोलाए कि original life थो 30 years ही थी वो बाद में जाके हमारा estimate change हुआ और वो 20 हो गई तो 20 हमको 2019 के साब से निकालोगे तो 17 साल मिलेगा आपको बराबर ठीक है अब आप कैसे करोगे सुन लो day 1 की cost है तो पहले 16, 17, 18 you will depreciate as per 30 years फिर 2019 में don't depreciate as per 30 years depreciate as per remaining 17 years बराबर बस carrying amount मिल गया आपको recoverable amount पहले से था अपने पास impairment loss मिल जाएगा बुक कर लेना अब इन्होंने दो entry मारी है एक impairment loss के entry मारी है दूसरा 2019 में 63 3333 के बदले 52 941 का debt book करना है तो incremental debt book करने के entry मारी है वो बोलते है कि शायद 19 में company ने इतना दुबुक करी लिया होगा तो हम सिभ incremental entry मारेंगे बराबर तो incremental entry इधर कहा मारी हुई है मेरे एकाल चाहिए तुमको मिलेगा solution के अंदर इधर मारी हुई है दो entry मार नहीं है ठीक है पहले चीज़ उसके इसमें एक और चीज़ है यह पहला paragraph है मैंने पहला paragraph सॉल गया तो अगर मुझे रिवाइस कराना वहाँ सिंपल है impairment testing के लिए मुझे carrying amount चीए carrying amount के लिए जहमेला life का है life वाला पार्ट याद हो गया तो question solve होगे आपसे फिर second part बोलता है अब यह जो damage यह जो leakage हुआ ना यह leakage वगरा हुआ कि leakage की वज़े से मेरी inventory भी damage हो गई अब थोड़ी बुद्धी लगा के बताना inventory damage structural fault की वज़े से नहीं हुआ inventory damage हुआ है water leakage की वज़े से और water leakage साल खत्म होने के बाद हुआ है तो inventory damage होना is a which event it is a non-adjusting event बराबर PPE का impairment test was a adjusting event inventory का damage is a non-adjusting event तो क्या करूंगा कुछ मत कर material है तो dispose करता ना बाकी कुछ करने का जरूवत नहीं है यादेना inventory की value अगर गिरती है because of water leakage या fire तो non-adjusting है वो ज्यान दिया हो है फिर और कड़ा वो non-adjusting है inventory का ज्यान दिकरा आ जना हमको अब एक C part भी पुछा है इसके अंदर वो बोलता है will your answer be different if there was no structural fault and damage to warehouse warehouse मतलब PPE damage to PPE had occurred because of event that occurred after 31 December वो बोलता है अगर आपका ऐसा बोल देते कि यह पहले paragraph में जो PPE damage हुआ है वो भी structural fault की वाज़े से नहीं water leakage कैसे हुआ रहता तो अरे तब तो फिर वो impairment testing non-adjusting event हो जाता तब तो वो impairment testing भी non-adjusting event हो जाता भाई साब क्या बात कई है feel आगई आगे बढ़ो आगे बढ़ो question number 5 क्या बोलता है सुनलो बोलता है 5 तारिक को fire हुआ fire की वज़े से मेरी inventory होगे damage मैं आगे पढ़े भी ना बोल दूँगा fire हुआ है fire की वज़े से inventory damage होगी है कौनसा event है और fire भी साल खतमने के बाद हुआ है तो जब fire की वज़े से inventory damage होगी तो non-adjusting event अब accountant है इसने रहता फेला आ रहेगा इसने अर्जेस्टिंग मानके रखाए गलत किया देव से ना बोल देना उसको बोलना non-adjusting event है तुम यह जो भी इसका effect है next tell लेना current year में तो आप सको cost पे रखना that is 8 पे देखो current year में cost पे रहेगा 8 पे मैंने कहा था ना भाई वो inventory वाला part important है यह तुमको summary चाहिए न inventory वाली board notes में डाल रखा है मैंने देख लेना तुमको index 10 के देखो मैंने board notes पे index बनाके दे रखा है कौन से page पे कौन सा index है index 10 में जाना यह summary देख लेना अगर तुमारे पास नहीं है तो है तो very good well and good तो दिक्कत ही नहीं है यह लो देखो magic send कर दिया ठीक है चलो आगे बढ़ू सर इसको तो सरक ही नहीं कि आपने आरे इसको क्या सरक करना मतलब यार इसको क्या ही सरक करना चाहिए सरसे मुरीद चुनवी जाए सरक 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 बताओ यार खतम हो गया भाई साब यह है ठीक है तो तो ब्रेक चे तुम लोको नहीं दे रहा मैं ब्रेक दो इंडेस और करो फिर दूंगा ब्रेक थर्टी सेवन और इंडेस वन करना है तुमको चे दो मिट का बीदर लेलो कोई दिक्कत नहीं है जब तक मैं वो नोट्स खुले तो तब तक तुम सांस ले लिया करो ठीक है अरे दूंगा ना मैं तुमको बडिया ब्रेक दूंगा मैं टेंशन मत तुमको चाय पीने का मस्त ब्रेक दूंगा मैं मस्त नहा दोके चाय बीके बैटने का फिर 37 यह निकाल लो तुम ले लो ब्रेक तक मैं नोट्स खुल रहो आँ जैसे एकजाम तो मेरा यह महनत में करूंगा तुम ब्रेक मनाओगे , तर्वे टॉंट क्यू मारते हो आप , यह मैने श्री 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 शादी के बाद इंसां सीखी जाते है यह सब , वाइफ से , नहीं यार ऐसे नहीं बोलना चाए मुझे , सच तो नहीं बोलना चाहिए गरमा घरम ऐसी उतरी है न जले से पील आ गए भाईसा रिकॉर्ड कर लिया मेरा रिकॉर्डिंग किसने भेजा कि सर ऐसा ऐसा बोल रहे थे अटेम लगेगा देखो एक्जाम के पहले पनुती लो मत मेरे तुम ठीके आ जाओ चलो स्टार्ट करें सर शुरू बात कर दो सर चलो so let's start in day 37 in 3,2,1 and go सबसे पहले 37 के भी तीन हिस्से है कवनो तीन हिस्से सर प्रोविजिएंस, कंटिंजेंट लिबिलिटी इस तीन हिस्से बना दिये ठीक है इस सब डिसकस करने के पहले आप लइड डिसकस करना लइड डिसकस करना लइड का मतलब क्या होता है तीन डेफिनेशन है present obligation arising out of past event which will result in outflow of resources what is the meaning of present obligation obligation का मतलब है there is no realistic alternative rather than settling it obligation होते है दो तरह के एक होता है legal एक होता है constructive legal arise होता है from contractual law constructive arise होता है आपके past practice policy यह specific statement से जिसके वज़े सामने वाले के mind में create हो गया valid expectation तो फिलाल इतना समद लो obligation है past event है और उसकी वैसे outflow करना बढ़ेगा तो liability हो जाता है ठीक है class में याद रहेगा तो secretary वाल example लिया था भाई साब कि तुम secretary को चार साल तक bonus दिया बिन बोले तो पाचवे साल उसके मन में expectation आएगा ना कि यह आदमी मेरे को फिर देगा bonus constructive obligation बराबर क्योंकि तुम्हारी past practice से क्या generate हुआ expectation generate हुआ तुमको example भी आद है मतलब क्या बात है भाई साब ठीक है आगे बढ़ जाते है आगे बोलता है कि अब liability तो आपने discuss कर लिया provision क्या होता है बोलता है liability के साथ अगर uncertainty involved हो जाए liability with uncertain timing और amount उसको बलते है बराबर मतलब liability कब पेकर निया कित्ती पेकर निया exactly पता तो liability कब पेकर निया कित्ती पेकर निया इसमें तो कुछ भी अंसटन है provision ठीक है अब provision को recognize कब करोगे चार condition है कैसे याद रखनी है condition सुन लो present obligation past event which will result in outflow of resources और क्योंकि है provision है तो यहाँ लगता है estimate amount can be estimate reliably estimate है अगर estimate नहीं चीता तो liability होता ही तो provision का recognition में चार है present obligation past event outflow of resources जितर क्या चीए अपने को साथ में estimate चाहिए बराबर वो बलता है यहाँ भी होना चीए past event उसके लावा अगर कोई ऐसा खर्चा है जो आप avoid कर सकते हो तो उसका provision आज बना के मत रखना जैसे inspection वाला खर्चा होता है है ना government न बला every 5 साल में inspection करके आ बराबर तो जो future के inspection है वो avoid कर सकते है असेट को बेच कर तो उसका आपन आज provision नहीं बनाएंगे आप बोलोगे सर इंडेस 16 में तो आपने create किया provision आप यह provision क्रेट नहीं क्या इंडेस 16 में हमने इंडेस 16 में क्या बोला कि day 1 की cost में day 1 का inspection अल्री इंक्लूडड होगा क्या हमने future के inspection को आज बुक किया था प्रजेंट वालू पे कते ही नहीं बुक किया था तो merge मत करके mix up मत कर देना वह अलग है यह अलग है पहले बता रहा हूं मैं उसके लावा बोलता है government अगर कोई नया law लाने वाला है जिसकी वज़य से आपके ओपर obligation अलाईज होएगा तो वह obligation तब बुक करना जब वह law real में आ चुका है तो यह था अपना provision का definition recognition अब आता है provision का measurement मतलब यह इती सारी बाती की provision की तो इसको कुण से amount पर record करेंगे तो सबसे पहले बोलता है it should be a best estimate now what is the meaning of best estimate मतलब अगर जिस आइटम पर provision निकाल रहे हो अगर वह भूँत सार आइटम है जैसा आपने भूँत सार आइटम सेल कर दिये उस पर warranty निकालनी है तो क्या करे The most likely outcome ठीक है उसके लावा क्या कोई provision कभी present value हो सकते है क्या? तुम बताओ कभी जिन्दगी में तुमने देखा है कोई provision present value होता है नई इस दर्ण में नहीं देखा है अरे ऐसा बोल मत दिना नहीं देखा है प्रोविजन फॉर डी कमिश्णिंग होता है ना प्रेजेंट वैलू पे तो हो सकता है भाई साब तो प्रेजेंट वैलू पे कब लाने का जब time value of money is material जब कोई खर्चा बहुत सालों के बाद इंकर करना है तो प्रेजेंट वैलू पे लाओगे और प्रेजेंट वैलू पे लाओगे तो क्या करने का उसका हर साल अन्वाइंडिंग करने का उसका उसके लावा रिस्क and uncertainties वो बोलता है प्रोविजन बनाते समय क्या रिस्क को कंचेडर करेंगे क्या एक्जामपल दो सर अरे एक्जामपल लेते अपना ताजा ताजा आइफोन 15 pro max का titanium body ये रंग निकल रहा है तूड भी रहा है पीछे से तो बताओ इसके इस रिस्क की वज़े से वारे प्रोविजन के फोन में ब्लास्ट हो गया तो फोन असा धमाका हो गया तो samsung के फोन में ज्यादा क्लेम आएंगे ना प्रोविजन बढ़ा हो सर्जी आगे future event what is the meaning of future event suppose ऐसा आपने tv देखा टीव पर ऐसा बोल रहे थे कि जपान ऐसे अविश्कार करेगा कि technology की वज़े से आपका future खर्चा कम हो जाएगा तो क्या उसको कंशड़क करके अपना प्रोविजन कम कर दो future का मत करना भाई क्योंकि यह सिर्भाबाजी वाली बाते है future के event जिसका कोई evidence नहीं है उसको कंशड़क करके कभी provision मत चेंज करना evidence होता तो तो change कर देने का कोई दिक्कत वाली बा बनाओगे तो सिफ कॉस्ट का प्रोविजन बनाना जो प्रॉपर्टी वगेरा बेच के income expected है उसको कंशड़र नहीं करेंगे आपन तो अपने को लगता है कि अपन धंदा बंद करेंगे को अपने को दो लाग का इंकम यह अभी कंशड़र नहीं करोगे provision के समय प्रोविजन बनाओगे दस लाग के ऊपर यह रियल में जब इंकम हो जाएगी तब बुक कर लेना को दिकत वाली बात नहीं है बराबर तो यह था आपका मेजरमेंट प्रोविजन प्रोविजन को किस अमोंट पर रिकॉर्ड करोगे और मेजरमेंट करते समय क्या बाते ध्यान में आपक इसका नहीं चयंज हो सकता है किन यापका इस्टीमेट निकल जाता है और पत्या उसक लाबा जहा ने आपने discounting use किया रहेगा उतर क्या करने का unwinding भी कर दाने का हासो मत तुम लोग ध्यान दोई रहे ठीक है unwinding भी कर दाने का देखो कुछ आये नहीं तुमको एक्जाम में एक्जाम्पल तो याद आएंगे भाई साब future operating losses अगर आपको लगता है धंदे में future में loss होने वाला है तो उस loss का आज ही provision book कर दू करमत देना येडे की तरह क्यों भाई उसमें कोई past event ही नहीं बराबर तो नहीं करोगे आगे ये था आपका provision के बारे में अब मैं contingent liability और contingent asset discuss करू उसके पहले मेरे पास है और भी कोई पॉइंच है डिसकस करने के लिए उस सबसे पहले है ओन्रेस contract ओन्रेस contract का मतलब क्यों था loss making contract एक ऐसा contract जहां आपके loss exceed करने वाले आपके revenue को for example मैंने बोला कि मैं marathon लूँगा मुझे लगा मैं आपसे पैसा लूँगा फिर आपका शकल लेखके लगा नहीं यार फ्री में पढ़ा देता हूँ तो आपको तो marathon free है लेकिन मेरे को थे expense incur करना पढ़ रहा है न तो यह हो गया मेले loss making contract तो इसका जो provision है मैं पहली book करके लखेगा खर्चे का सर देखवा आप ऐसे टॉंड मत मारो हमको वापस से तो suppose आपको ऐसा लगता है कि आपका revenue से 50,000 है और cost रहेगा 75,000 बराबर तो आपको हो गया loss तो अगर यह loss देखो avoidable तो दिक्कत ही नहीं है unavoidable तो बात करना भाई अगर unavoidable है तो इस loss का क्या मारोगे आप provision मारोगे अब कभी-कभी क्या होता है यह avoidable होता है लेकिन penalty भर गे तो provision का amount क्या रहेगा या तो loss का amount 25,000 या फिर penalty 45,000 whichever is lower अगर loss lower है तो मैं फुल्फिल करना प्रिफर करेगा अगर penalty lower है तो मैं cancel करके penalty भरना प्रिफर करेगा समझेगा तुम यह सेम चीज कंस्ट्रक्शन कांट्रक्ट के अंदर भी होती है कभी-कभी क्या होता है हमको लगता है cost 1CR होगा revenue 1.2CR हैगा 2-3 मेना काम करने के बाद मालूम पड़ता है cost बढ़ने वाले 30,000 से तो मेरा cost हो जाएगा 1.3CR बढ़ revenue जाएगा 1.2CR के उपर तो जो भी excess loss है उसका मुझे क्या बनाना पड़ेगा provision बनाना पड़ेगा भाई साब सबको समझता है अब एक amendment है इतना critical है लेकिन सुन लो जब आप construction contract में cost निकालोगे तो यह cost निकालते समय जो भी construction में असेट यूज कर रहे हो उसका depreciation और impairment loss मतलब उस cost में depreciation और asset का impairment loss है वह भी आइड करना cost के अंदर कोई question इसके ओपर है नी सिर्फ और सिर्फ इसके ओपर वह क्या बोलते अपना concept है आगे बढ़ जाते restructuring what is the meaning of restructuring restructuring का मतलब होता है या तो scope of business change करना या जिस तरीके से business कर रहे हो वो change कर देना example मैंने बोला teaching छोड़के गाना गाऊंगा आज के बाद है ना तनिनाची के मेरा teaching में कोई रखा ने गाना गाऊंगा उसको बलते scope of business change करना second manner in which business is conducted पहले मैं पढ़ाता था offline अब बोला offline बन आज से पढ़ाएंगे online manner in which business is conducted उसको बलते restructuring तो restructuring जब करोगे तो खर्चा आएगा भाई साब तो जब खर्चा आएगा तो मैं क्या करू उसका provision बनाऊ की नहीं बनाऊ तो बलता है provision बनेगा तभी जब आपके ओपर obligation arise हो जाए obligation कब arise होगा obligation arises only when you have a detailed formal plan and आपके obligation की वज़े से एक valid expectation create हो गया है कैसे create होता है या तो आपने plan को implement करना शुरू कर दिया या फिर plan को चिला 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 के बोल दिया आज के बाद गाना काऊंगा आज कर गाना काऊंगा ऐसा अनौन्स कर दिया आपके ओपर आगया constructive obligation obligation आज है तो provision कर देना अब provision कितने amount का बुक करेंगे मेरी बाद ध्यान सा सुनना भाई साब यह जो मैं बताने दार हो critical है अब एना दो तरह के चीज होती है सुनना suppose मैं teaching बंद करके अगर consultancy में जाओंगा तो एक खर्चा होएगा जो मुझे teaching बंद करने के लिए इंकर करना पड़ेगा म मैंने वो मुझे निकालनी पड़ेगी उस पर जो भी penalty का वो सब भरना पड़ेगा मुझे है ना उसको वोलते teaching धंदा बंद करने वाले खर्चा प्रोविजन धंदा बंद करने वाले खर्चे पर बंता है सपोस आप teaching छोड़के consultancy चालू करोगे तो consultancy में आप नया system प्राज बंद करूंगा उसका खर्चे का प्रोविजन बनेगा लेकिन जो ऑनलाइन में नया PC नया iPad मार्केटिंग करूंगा उसका प्रोविजन नहीं बनेगा ध्यान रखना बराबर यस क्योंकि ऐसा क्यू सर क्योंकि जो amount future conduct of business को लेकर रिलिर करता है उसका प्रोविजन आप पढ़ना देखना आपको मालिम बड़ेगा रिष्ट चरिंग के ओपर था वो चलो अब दो तीन concept बाकी है बीच में तो अपना क्या-क्या सब हो गया सब वो बाकी है contingent liability और contingent asset के बारे में अब सुन लो contingent liability के एक नहीं दो नहीं है तीन definition है कुणसे definition है बताओ सर्फटापट से इतर देख लो जल्दी से बताता हूँ इधर गया रहे contingent liability राजा और भाई लिखा ही नहीं है चलो मैं आपको लिख के बताता हूँ सुन लो अगर contingent liability के definition कौछ सुन लो अगर आपके ओपर possible obligation है बात खतम contingent liability what is the meaning of possible obligation present का मतलब होता है it is more than 50% chance की pay करना पड़ेगा तो obligation possible है बात खतम contingent liability दूसरा अगर present obligation है past event है but outflow is not probable but amount आप estimate कर सकते हो present obligation है past event है outflow is not probable amount can be contingent liability उसके लावा present obligation है past event है outflow भी प्रावेबल है but amount नहीं ढून पारे amount नहीं ढून पारे तभी तो contingent है ना amount ढूनते तो बात ही क्या थी फिर तो तीन केस में होगा contingent liability ज्यान रखना उसके अलावा contingent तो क्या करूँ disclose कर अगर contingency बहुत ज्यादा remote है मतला बहुत ही मतला very low chance है 1-2% chance है तो disclose करने का जरूद भी नहीं है उसके अलावा अगर किसी obligation के लिए आप jointly and several libel हो तो जीतना खुद का share है उसके अंदर उसका liability बनाना सामने वाले का share का continue liability बनाओगे इसका मतलब क्या हुआ suppose सागर और लोकेश ने मिलके साथ में loan लिया joint loan लिया bank से hundred crores का joint loan क्यों लिया अब इसमें कैसा होगा hundred crores में से 75 crore सागर घर पे ले जाएगा और 25 crore लोकेश घर पे ले जाएगा है अब joint loan के अंदर होता क्या है यह दोनों एक दूसरे के हिससे के लिए guarantor बन जाते है तो सागर जो हिससा खुद घर पे ले गया वह लिया उसके लिये लेकिन जो लोकेश का हिससा है वह सागर के लिए contingent liability के लिया जो खुद घर ले गया liability जो सामने वाले का हिससा है वह contingent liability अब यह पड़ों समझ जाएगा simple है उसके लाबागा contingent liability के लिए every year end पे review कर लेने का पॉसिबल असेट होता है, उपर जित्ती बात है कि हर जागे हमको पे करना है, पे करना है, यहाँ सपोज मैंने किसी पे केस किया, मुझे पैसा आने वाला है, उसको बलते है पॉसिबल असेट, बराबर तो अगर कंटिंजेट असेट तो क्या करूंगा, चुनलो, सबसे पहले अगर इनफ्लो इस प्राबर देखना, इनफ्लो वर्चुली सर्टे ने गिया, वोट इस पे केस किया, मैं केस जीत गया, कोर्टे ने बोला, उस तामने वाले पार्टी को, क्या का शकंदों को एक कर्ड रुपया दे देना, सिफ पैसा आना बाकि है, उसको बलते है इसका मतलब किया है, 50 से 95 बजन चांस से इनफ्लो आएगा, मतलब यहां सर्टेंटी नहीं होती है, बट पॉबेबल हम आज आएगा करके, तो फिर वो कंटिंजेंटी है, उसको आप दिस्लोस करोगे, उसके लाबा, अगर इनफ्लो इस नोट प्रॉबल, बराबर तो लेस इतना समझ पढ़ता है, पल्ले पढ़ता है, इतना तुम्हारे बेजे में जाता है क्या, अब फटा फट से रफादाफा करें, इसके questions भी आपन जल्दी से, आजाओ, इसके questions कर देते हैं, अरे जिया, बिहार के लाला, आओ, इसमें तो धंका question है, वो illustration number 18 है, ठीके, क्या ब G Limited is a wholly owned subsidiary of U Limited, फिर बोलता है, इसके अलावा जो थोड़े बहुत employees है, उसको आप relocate करोगे नए business के अंदर, है ना, तो यह जो relocation वाला खर्चा है, यह consider आप नहीं करोगे, उसके अलावा, बोलता है, जो फटा इसके अलावा, जो थोड़े बहुत employees है, उसको आप relocate करोग 540 है, रियल में आपने इसका कित्ता payment क्या पता है, 520 payment क्या 15th में को, मैं बूलू, this is well within the limits of date when FSO approved, बराबर, तो यह adjusting event भी बन जाता है, तो आप 540 नहीं, आप 520 consider करोगे, तो कि adjusting event बन गया, तो आप इसको adjust करोगे previous year में ही, तो आप बनाओगे 520 का provision, second चीज, आप जब ध गंदा कर रहे थे, उस जगे को आपको cancel off करना पड़ेगा उसका lease, है ना, तो early termination payment करोगे आप कुछ, 4 लग, कितने का 430 का payment है, लेकिन, real में, it turned out to be 410, यह भी adjusting event है, because date of approval of FSO तक हो गया ता ही है, तो इसमें भी आप 410 consider करोगे, तो provision कितने का बनेगा, 520 का बनेगा, और यह 410 का बनेगा, that is 930 का provision बनेगा, exam ऐसे भी इतना मत लिख कराना, 37 का provision, जो भी definition अगेरा है, index 10 का events after reporting period, और यह adjusting क्यों है, थोड़ा बहुत ग्यान देख रहा है, अपने one words में, रट्टा मनेगा जरुवत नहीं, one words में दिया, फिर बोल देना, as per 37 restructuring है, तो जितने भी direct को लेकर उसका provision बनेगा, उसमें 2 है, 520 और 410 बना के आजाना भाई, ऐसे मीठे मीठे शब्दों में अपना answer, अपने one words में लिख करा होगे, with relevant reference काम बन जाएगा, ठीक है, और चिंता मत को एक्जाम में सब frame करने को होता है, ठीक है, तुमने इतने सारे exam दिये, पहले से ल आजा, फिर, ओहो, यह तो बड़ी है, बड़ी है, question number one, सुलो क्या बोलता है, फटाफट से, देखो, इसमें आपको example समझातो, एकदम आसान भाशा में, एक QA है, ठीक है, यह बीच की company है, customer ने इस पे case किया, इसने अपने supplier पे case किया, ठीक है, तो एक तरफ जहाँ customer ने इ प्रॉबेबल है, वर्चुली सर्टन नहीं है, तो जो supplier से पैसा आएगा, उसको बले है contingent asset, यह बात समझती है तुमको, तो एक तरफ QA बुक करेगा provision, और एक तरफ QA बुक करेगा contingent asset, am I clear with this, am I clear with this, yes sir, ठीक है, अब वो क्या बोलता है, सुन लेना मेरी बात ध्यान से, अब वो बोलता है, दो पार्ट में बात करना, सबसे पहले, जो इसको pay off करना है, 1st October को QA had estimated, damages it would have to pay 2K, would be 5 crores, तो पहले इसको लगा 5 crores पे करना है, ठीक है, फिर year end पे मालूम पड़ा, 5 नहीं, 5.2 पे करना, year end पे मालूम पड़ा, ठीक है, फिर बोलता है, estimate change हुआ 5.25 प अरे पहले ये तो देख ले, अप्रूव कब हुआ, financials, तो financials अप्रूव हुआ है, 26 अप्रेल को, है ना, तो ये जो 15 मे को हुआ, वो भी इसके बाद है, 1st June को हुआ, वो भी इसके बाद है, ठीक है, तो ये कौनसा event हो गया, जल्दी से बताओ, तो आप सब चिला के बोलो होगे, sir, non-adjusting event हो गया, आरे ना ही ये adjusting है, ना ही ये non-adjusting है, ये डे की तरह non-adjusting बोल के मत आ जा ना, क्यूँ, आरे जब वो event ही, year end, suppose 31st March है, 26 April को आपका वो अप्रूव हुआ है, और event इधर उसके बाद में हुआ है, ये तो out of scope of industry हो गया ना, adjusting, non-adjusting के बाद तो तब होती, जब वो event इसके बीच में होता, year end और approval के बीच में, ये event हुआ ही बाद में है, जो 15th May और इसको हुआ है, 1st June को, तो ना ही ये adjusting है, ना ही ये non-adjusting है, लिख है, non-adjusting तो wrong मिलेगा फिर answer, ये है, फिर बोलते, sir, expect 90, आया 30, क्यूँ आते है ये IC आते हैं, वो तुम ये सब गलती करते हो, non-adjusting लिख के मत आना, फिर बोलते, ICN marks नहीं दिया मेरे को, non-adjusting का बोलता, जब वो event होता, ये उसके बात का event है, तो out of scope है, ध्यान लगना, तो आपन कौन सा amount लेंगे, जो latest year end तक था वो ले लेंगे, इसका बनेगा, क्या बनेगा, ये मुझे pay करना है, तो इसका provision बनेगा, उसके लावाद, जो मैंना supplier पर case किया था, supplier में भी इसी वेरेंट तक का value लेना, 3.7 है, इसका मैं क्या बनाऊँगा, नहीं 3.6 है, sorry, इसका मैं बनाऊँगा contingent asset, बस, अब वो 3-4 case पूछा वे, पहले बताओ, कितना, इसका बनाएगा, इसका बनाएगा, उसके बाद बोलता है, जो आपको पैसा आने वाला supplier, उसका क्या करेंगे, बोलने का contingent asset है, और क्या करेंगे, ठीक है, अच्छा, उसके अलावा, अच्छा, मैं एक concept चाहत पढ़ाना भूल गया आपको, मैं एक बार रिवाइस करा दू मुझे ध्यान आए भी जस्ट, कि वो concept का अपने बात कैसे नहीं किया, इट वाज रिवाइमबस्मेंट, केदर गया, वो रिवाइमबस्मेंट, वो छूड़ का लाइन के वज़ा से, रिवाइमबस्मेंट क्या होता है, सुन लो फटापट से, किसी खर्चे का, अगर मुझ इंकम बुक करते हो, यह कब बुक करने का, जब रिवाइमबस्मेंट पका-पका मिलने वाला है, तब, अब कुछ बाते ध्यान लगने वाली, एंट्री कैसे होती है, expense to provision, बराबर, रिवाइमबस्मेंट के एंट्री के है, asset to income, ठीक है, तो, expense, provision का गया, profit and loss में, income, का amount, cannot exceed the amount of provision, अगर excess reimbursement के से प्रॉमिस किया है, तो excess जब मिलेगा, तब बुक करना, आज नहीं बुक कर सकते है, ठीक है, ध्यान रखना, बस इतना ही दौर कुछ नहीं है, clear, अब ये question आ गया, जो आखरी question आपके लिए, आजाओ मजद दिला तो, इसके question के अंदर, यह हमने क्या किया है, हमने इसमें गलती क्या किया है, हमने जो वारंटी क्रेट किया है, ग्रॉस मार्जिन पर क्रेट किया है, ठीक है, 30,000, हमने 1% वारंटी क्रेट किया है, ग्रॉस प्रॉफिट के ऊपर, ठीक है, और यह 1% किता है, 30,000 है, समझता है इतना, ठीक है, ideally वारंट जब claim करता है ना customer तो वो sales के base पर claim करता है है ना इदर लिखा वे दिखाता हूँ मैं आपको Based on past experience it is expected that 1% of equipment sold have been returned as faulty, मतलब ideally warranty sales पर बननी चीए, GP के उपर नहीं, तो अब सबसे पहले क्या करोगे आपने गल्ती कर दी है, तो पहले आपको GP निकालना पड़ेगा, फिर इस आपको sales निकालना पड़ेगा, तो कुछ information दिया हूँ, ताभी क्या information उसके base पर देखलो कैसे तरीके से करना है मैं आपको चलो दिखा देता हो कैसे करेंगे इदर इदर देखो इदर, तो पहले आपको दिया हूँ है 30,000 का, ठीक है, that is 1% of gross margin, तो gross margin किता, gross margin आएगा, 30 lakhs, अब जो gross margin है, that is 30% of sales, ये question में बोला हूँ है, sorry 40% of sales, ये question में बोला हूँ है, तो मैं बोलू, इसके तुरू आप sales निकाल पाओगे, sales जाए 75 lakhs की, इस पर अगर आप 1% निकालोगे warranty, उतने का बनना ची ये provision, लेकि जो sales आपने आखरी 6 मेने में की है, उस पर बनता है provision, बराबर तो उस पर provision बनाओगे, less कर देना, जो आप already create कर चुके हो, इतना एकसे आपको create करना है, simple, अब इसमें case 2 भी है, case 2 में क्या बोलता है, अगर warranty period 2 साल होता तो, अगर 2 साल होता, तो मैं पूरे साल के sales पर warranty create करत अरे बबा, उन्नर सिफ ये पूछ है कि current year के sales पर कितना warranty बनाओ, तो warranty 2 साल होता, तो current year के sales पर पूरा provision बनता, बराबर अपने को थुड़ी ना पता है, पिछले के sales किती थी, आने वली sales कितनी है, अपने को सिफ current year के sales पता है, तो current year के sales पर पूरा provision बना के आज़ना, that's it, ये था आपका illustration number कुण सा, illustration number 30, sorry, illustration number 6 of index 37, अरे नीचे भी था इसका solution, वा, अच्छा, एक और है, question number 7, एक बार read कर ले ना, read का करके, मैं कराता है तो तुमको इदर पटाबट से देखो, सुनलो क्या बोलता है, जब contract owners होता है, तो आपन provision बनाते है, तो इन्होंने पते है क आपर काम किया, indirect खर्चे का अपन consider करते भी नहीं है, हम क्या करते है, हम सिर्फ direct खर्चे consider करते, material, labor, overhead, इसको खर्चा किया है, तो जिन्दगी में पहली बार, accountant ने जो किया है, वो सही किया है, normal accountant राइता फिला के आता है, यहां सही किया है उसने, तो बस बूशता है, बता इसे के साथ, oh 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 oh, मजा आ गया सर, क्या खतम हो जाता अपना, इंडेस 37, भी, गो, गोआ, गौन, अब सुनलो फटाफट से, मेरे एक इंडेस बेर कर लो, कि में साथ एक इंडेस, इंडेस 1, भाई वो हो जाएगा, मजा आ जाएगा, बता दो क्यों, सुनो क्या-क्या हो आपना, 16, 38, 40, 36, 105, 41, 12, 2, 8, 10, 37, अब 1 कर लेंगे तो एक और हो जाएगा, भाई, मजा आ जाएगा, क्या कहते हो, हो जाए सर, हो जाए, चलो आ जाओ, इतने टाइम में 12 इंडेस आपन जिंदगी में कभी ने कर सकते थे, इतने टाइम में आपन ने कर लिया है, है ना, च पील आ जाएगी, भाई, चाय की चुसकी लेने का, तुमको मजा ही अलग आ जाएगा, तुमको छे एक मिट का बीदा लो, मैं तब तक खोलता हूं, इंडेस, यह तो cold coffee बन गई वे, इंडेस में में तो कुछ है भी नहीं, आइम पस जाओ, मैं एक्चुली पता है, चाय कॉफी कोई पीता नहीं हूं, तो आज क्यू पी रहे हो, मैराथोन इस ले, पुड़ी एनरजी आती है, मैंने सुना है, तो मैं पी लेता हूं, मैं कभी नहीं पीता चाय कॉफी, बढ़ ठीक है, ऐसा कुछ कुछ चीज़े करनी पड़ती है, त तो भाई उस चेकर में कभी जिन्दगी में चाय नहीं पी, उसके आप फिर भी हो गए, सुन लो, अब इंडेस वन में न, इनलों पते क्या करते है, चुपके से पाच मंगव क्वेशन पूछ लिया करते है, अब इनलों पाच मंगव क्वेशन कहां से आता है, इनले लिगा इंडेस वन, इसका नहीं सबसे डिरेकली मार हो, ठीक है, करंट अच्छ को डेफिनेशन में, किते पॉइंट अपने बाद, चार पॉइंट है, सबसे पहले, if it is expected to be realized, within normal operating cycle, current, second, if it is expected to be realized, within 12 months, from the end of reporting period, current, if it is held for trading, current, if it is cash and cash equivalent, यादे न, इसमें क्या क्या आते है, cash, bank balance, और अगर कोई भी FD है, जिसका 10 और 3 महिने से कम का है, वो आजाता है, cash and cash equivalent में, तो इस सारी चीज़े current के अंदर आती है, अच्छा, इसका मतलब savings account वगेरा, आपके current में आ जाएगा, लेकिन, एक line लिखिए आगे, unless वगेरा, अब इसका मतलब संजाता हूं में आपको, सब हो savings account है, current में आ जाएगा, लेकिन मैं बूलू, यह अपने श्री, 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 विजे मालयाजी का account है, विजे मालयाजी का account है, जो bank ने तीन साल के लिए freeze कर रखा है, अब अगर यह तीन साल के लिए freeze है, तो मालयाजी का पैसा निकाल पाएंगे इसमें से, नहीं, तो यह बन जाएगा non-current, तो वो बोलता है, अगर cash and cash equivalent है, तो current होगा, unless, unless if it is restricted from being used, for at least 12 months from the end of reporting period, मतलब अगर आप इसको 12 महिने तक use नहीं कर पाऊगे, 12 महिने या उससे जादा के लिए use नहीं कर पाऊगे, तो यह savings account होते वे भी क्या बन जाएगा non-current बन जाएगा वैसा, यह example it to be settled in normal operating cycle, second बोलता है, it is due to be settled in 12 months after the reporting period, मैंने क्या कहा था, यहा बली पहले point में expected लिखा है, second point में due लिखा है, लेकिन exam point बीसे दोनों के लिए आप due ही consider करना, अब due का मतलब क्या होता है, suppose कोई payment है, जो मुझे आपको करना है 7 months के अंदर, due है 7 months के अंदर, लेकिन आपको पता है, आकाश कंदो ही है, payment 7 महीने के आप 2 साल में भी नहीं देगा, तो expectation यह है, कि मैं payment करूँगा 2 साल के बाद, लेकिन due है 7 महीने के अंदर, अब बताओ current की non current, तो liability के point बीसे आपन due देखते है, तो due काब है, 7 months में तो current होगा, asset होता है, तो asset में आपर expectation देखते है, तो liability में कोई भी है, पहला condition, दूसरा condition, question point बीसे due देखना है, तीसरा बोलते है, it is health for trading, health for trading मतलब derivatives में trade करोगे, derivative में trade करना business आपको, और वहां loss incur कर रहे हो, तो derivative financial liability होता है, तो वो हो सकता है, उसके लावा, अब यह fourth point के लिए मैं आपको एन example समझाता हूँ, उनको example suppose, एके ने loan लिया, मेगराज से, repayable है within 11 months, okay, from the end of reporting period, अब, मेगराज बड़ा अच्छा आदमी है, मेगराज ने मुझे क्या बोला, कि सर, आप तो आका सर हो, आप चाहो तो पैसा देना दो साल के बाद, मतलब, मेगराज ने मुझे क्या दिया, मेगराज ने मुझे दिया, unconditional right, to defer the settlement for a period of two years, बराबर, मेगराज ने मुझे ऐसा right दिया, कि सर, आप चाहो तो पैसा दो साल के बाद देना, सर, अगर ऐसा right मेरे पास है, जिसने loan लिया, जिसके liability है, उसके पास ऐसा unconditional right हुआ, तो फिर, तो loan will become non-current, लेकिन अगर ऐसा कोई unconditional right नहीं है, differ करने का, तो loan current ही नहीं दिया होता, सुनना ध्यान से, अगर मेगराज ने मुझे ऐसा right नहीं दिया होता, मतलब मैं के दू, if I don't have such unconditional right, तो loan current होता, if I do not have the right, तो loan current होता, अपड़ू, it does not have unconditional right, to defer the settlement, for at least 12 months from the end of reporting period, अगर आपका ऐसा right नहीं है, तो current के अंदर आ जाओगे, इसलिए बोला does not have, लेकिन अगर मेगराज ने मुझे ऐसा right दिया होता, तो फिर non-current होता न, इसलिए बोलता, अगर नहीं है ऐसा right, तो current, समझ गया, समझ गया सर, आगे बढ़ू, इतना प्यारा क्वेशन है न, इतना प्यारा कंसर्ट सुन लो, तुमने यहना क्या क्या लोन लिया, अब कभी-कभी लोन लेने पर क्या बोलता है, condition रखता है उन लोग, यहना, इस दिन तक, प्रमोटर को भी पैसा लाना पड़ेगा, ठीक है, और अगर प्रमोटर पैसा न अब प्रमोटर ने पैसा नहीं लाया, ठीक है, प्रमोटर ने पैसा नहीं लाया, ठीक है, प्रमोटर ने पैसा नहीं लाया, ठीक है, अब आप क्या गए, अगले ही दिन, अगले ही दिन आप गए, बैंक के पास, और बोला भाई, थोड़ा ग्रेस पिरेट दे दो, तो ब्र ब्रीच करने के बाद grace मंगा grace है more than 12 months का या तो exact 12 months का है या more than 12 months का है ब्रीच करा, ब्रीच करने के बाद grace और वो more than 12 months का है या exact 12 months का है तो loan will become non-current क्यों? ऐसा क्यों सर? क्योंकि मैं बोलू फिर सामने वाली party आप से 12 महने तक पैसा नहीं मंग सकती अब हुआ क्या? कभी-कभी क्या होता है? देखो हमको पता है कि हम 15th मार्च तर पैसा नहीं लाएंगे तो हमने ब्रीच होने दिया ही नहीं हम एक महने पहले ही चले गए है हम 14th feb को ही चले गए है कि अरे बैंक थोड़ा grace दे दे बराबर तो हमने before breach only compliance date extend करवा ली है कितना भी कर आओ before breach extend करवाई न तो loan will retain its original classification that will loan is state non-current only बदाबर तो इसका summarization क्या है अगर breach करते हो, breach करने के बाद मंगा grace तो grace check करना कितने महिने का है less than 12 months का तो current रहेगा exact two months more than 12 months का तो non-current रहेगा लेकिन अगर breach होने के पहले ही bank के पास गए कट्वरा लेकर कि भाई बख्ष दो तो breach होने के पहले ही गए न और date change करवा ली तो breach हुआ ही नहीं जब breach हुआ ही नहीं तो loan will retain its original classification that will it will state non-current only खत्म का नहीं यह याद रहेगा तो इसे के बेस पर दो चारे question कर लेते हैं मज़ा आ जाएगा सर आ जाओ फटाफ़र से खतम कर दो सर इसको मज़ा आ जाए सर आओ एक यह question करके एक बार read करके चले जाना भाई इसमें basically बोलता है यह जब deposit के पैसे आप दोगे वह current की non-current है तो इसमें बहुत obvious है तो current बता देना है और non-current बता देना जहां obvious नहीं यह बार दोगला बंदी answer किया है तो एक बढ़ पढ़ लेना बस ठीक है 13 is good आपन एक बार फटा फट से देख लेते है क्या बोलता है सुन लो बोलता है एक entity है has taken a loan facility from a bank that is to be repaid within 9 months तो loan 9 months के अंदर repay करना है from the end of reporting period ठीक है तो 9 मेने में repay करना है तो current liability है लेकिन prior to the year end year end के पहले ही the entity and the bank enter into a arrangement whereby the existing outstanding loan will unconditionally roll into a new facility which expires after 5 years बोलता है यही loan को extend करके path work कर देते है वाईस अब unconditionally तो अब बताव loan क्या रेगा तो loan हो गया non-current simple आगे will the answer be different if the new facility is agreed upon after the end of reporting period मतलब यह जो roll over किया 5 साल के लिए यह आपने अग्रे साल किया current रे में नहीं किया तो current रे में तो loan रे जाएगा तो current रे में loan रे गया current आगे will the answer to a be different if the existing facility is from one bank and the new facility is from another bank existing bank सब उसे loan देना बैंक से लिया तो यह loan 9 मिने में देना है और यह जो पाथ साल के extension offer कर रहा है तो देना बैंक का लोंगा में क्या बोलूँगा यह तो current रेगा ना भाई जो नया बैंक ने नया offer किया वो रेगा non-current जो current बैंक का है वो तो current रेगा ज्यान लखना उसके लावा उसके लावा चौता विल दा classification to A be different if the new facility is not yet tied up with the existing bank but entity has the potential to refinance the obligation वो बोलता है ऐसा कुछ मिला नहीं हमको potential है मेरे अंदर कलको सब वो जूटके Shreyas बोलता है के न मैं अभी single हू potential है मेरे अंदर girlfriend पटा लूँगा मैं बताओ Shreyas को क्या बोले आज single की committed आज तो single है ना भाई तू तो आज तो करंटी है तेरा potential है वो बाद में देखेंगे ना क्या potential है कर तो ले पहले अब अब अबाजी Shreyas बोलेगा मुझे कुछ तोड़ा ठीक है यही समझ में आएगा तुमको आगे बढ़ो सुन लो पटाबट से बोलता है अब loan लिया लंबा loan लिया promoter को बोला पैसा लेकर आओ promoter नहीं लाए है ठीक है हम गए grace pilot मांगने breach किया breach के बाद मांगा grace pilot सिर तीन महिने का breach करके grace मांगा तीन महिने का लोन बताओ क्या रहेगा current रहेगा very good ठीक है अब अब वह second case में का बोलता है breach हो नहीं नहीं दिया breach के एक मेने पहले ही कटोरा लेकर चले गए बोलाए extension तो breach हो नहीं नहीं दिया तो loan will retain its original classification तो वह non-current ही रह जाएगा बजा आगया उसके बाद एक question है illustration number 20 इसमें यह सिखाता है कि कौनसा item P&L में कौनसा item OCI में मैं उम्मीद रखता हो आपको थोड़ा बहुत घ्यान है FR का तो मैं फटाफास एक पर discuss कर लेता हो सुन लो re-measurement of defined benefit plan इसका मतलब क्या है जो आप actual gain loss वगेरा book करता है न OCI में the monetary assets index 21 दो चीज़ होती है एक होता है translating the transactions और एक होता है translating the financial statements जब आप कोई transaction को translate करते हो न तो उसका difference जाएगा P&L में बट जब आप कोई financial statement को translate करते हो तो उसका difference जाएगा OCI के आता है नई याद तो रट लेना आ सकता है पार्चमार के लिए है उसके अलावा वो बोलता है अगर आपने कोई gain loss वगेरा equity investment book किया है और वो equity investment कौन सा है OCI वाला है अब जब वो बोल रहा है OCI वाला तो OCI में जाएगा income tax expense P&L share based payment का जो खर्चा है 102 का हो P&L में कर लेना वाई उसके बाद question number one है सुन लो क्या बोलता है वो बलता है yes sir items है बताओ current है की non current है जैसे recevables है trade recevables तो उसके normally क्या होता है trade recevables आपके operating cycle का party होता है तो वो normally current होता है advance to suppliers आपने supplier को दिया advance ठीक है अब supplier को advance दिया मतलब just for example आपने जो class की fees भरी में आप advance में भरते हो तो आपके लिए advance ठीक होता है अब वो current की non current अगर तुमको लगता है की ये इसका benefit 12 मिने मिल जागा तो current बना non current बट इन्होंने बोला है की हमको लगता है की ये operating cycle का party है तो current ठीक है बोल देना income tax receivable other than deferred tax तो normally अभी income tax receivable है तो अपने को ये नहीं पता न कपका भर रहे आपन income tax वगेरा कपका मिलने वाल है तो देखो दोगलापन दे दिखा रहेगा इन्होंने भी कि expected to be realized within 12 months तो current or else non current जब ना समझे तो ऐसा दिखा देना भाई उसके लावा spares मैं पूरा question सिर्फ इसी पार्क लिए discuss कर रहा हूँ क्या बोलता है सुन लो insurance pairs अब pairs आपके पास तो इसके बार में मैंने index 16 में बात किया था अगर PPE का definition मिट होता है तो 16 में जाएगा वरना inventory बनेगा अब अगर 16 में transfer किया है तो 16 का PPE तो हमेशा non current में दिखता है और अगर inventory बोला है तो inventory तो हमेशा current में दिखता है तो spares का classification depends करते है आपने इसको कैसे classify किया है आगे बढ़ू आगे बढ़ू सब question number 2 शांदर question है फटाफजा सुन लो क्या बोलता है बोलता है कि यह loan ली आता bank से debt equity ratio is 65 to 35 यह अपने को condition maintain करनी है ठीक है breach किया तो very good मतलब breach किया तो फिर कोई current बन जाएगा पहले case में क्या बोलता है not in any breach कोई breach ही नहीं भाई जब कोई breach ही नहीं तो दिक्कत ही क्या है तो तो non-currency रह जाएगा अगे अब बोलता है यहाँ breach कर दिया सुन यहाँ breach कर दिया second वाले case में breach कर दिया और waiver मांगा और waiver exact 2 months का मांगा है तो जब grace period exact 2 months का होता है तो loan फिर भी non-currency रहता है grace period exact 2 months यह more than 2 months इस टेजन non-current only अभी case 3 same facts as in case 2 except obtaining the waiver clause मतलब सब कुछ सेम है लेकिन सिफ वो grace नहीं मांगा breach कर दिया सिफ grace नहीं मांगा तो अगर breach करके grace नहीं मांग रहे हो ब्रीज तो हो गया तो current रह जाएगा खतम कहा नहीं question number 3 शांदार question सुन लो operating cycle 15 मीन अब क्या बोलता है सुन लो company has received a contract of 10 CR the terms of the contract requires the company to make a deposit जब आप किसी को deposit देते हो मतलब एक तरीके सपोज मैंने कोई जगा रेंट पे लिया तो मैं deposit जमा करवाता हूँ जब रेंट agreement खतम होगा deposit मुझे वापस मिल जाता है तो day one पे deposit देना asset की तरह के liability की तरह है it is like a asset यह पहले समझ लो it is like a asset आज day one पे जमा करवाया बाद में कभी ने कभी refund मिलेगा है ना तो आज जमा करवा दिया यह asset है अब पुछेगा current है की non current है सुन लो क्या बोलता है वो बोलता है इसमें से 70% deposit immediately refund हो जाएगा contract का period 14 महिन है ठीक है तो बोलता है जैसे contract खतम होगा 70% deposit 14 महिन में में मिल जाएगा 30% deposit will be refunded after 3 months from the completion of contract मतलब बागी 30% contract का period plus 3 months मतलब 17 months में मिलेगा तो जो 70% अभी operating cycle 15 महिने का है भले 12 महिने में नहीं मिला है cycle 15 महिने किया ना मेरी तो cycle में मिला तो भी current हो जाता है 70% will be current 30% will be non current समझा तुमको 70% will be current 30% will be non current समझ गया सर आगे बढ़ जाता हो फिर बोलता है हमारे पास कुछ trade recevables है due after 14 months but expect to receive within the period of operating cycle cycle में मिल जाएगा भली 14 मेने के उपर है क्या फरक पड़ता है operating cycle में अंदर मिलने वाल है ना तो current बता देना उसको current रहेगा अच्छा एक और चीज़ जब भी भी में को पताने आप को schedule 3 कितना आता है but schedule 3 में जब भी भी आप trade recevables दिखाते हो न notes to accounts के अंदर जो भी हो current non current आपको एक और bifurcation देना होता है recevables जो आपको less than 12 months के अंदर मिलने वाले है और जो आपको more than 12 months में मिलने वाले है तुम समझ रहे हो क्या यह bifurcation यह बताने का उनको कि यह bifurcation देंगे देखो जैसे मेरे recevables है मुझे 14 months में मिलेंगे तो पूरे के पूरे है तो current लेकिन इस current कंदर भी classification दोगे कि less than 12 वाले कितने है आगे अब यहां आता है खेल यह बात ध्यान रटना इधर आपका जो normal logic है आपको बोलेगा कि answer कुछ और है बोलता है यहां आपने deposit लिया ने deposit दिया है ठीक है deposit दिया है तो liability हो गई sorry deposit दिया ने deposit लिया है किसी से sorry दिया ने लिया है किसी से जब लोग है किसी से deposit तो future में return करना पड़ेगा ना तो liability हो गई अब बोलता है कि return कप करना तो ज्यान दिया हुआ है 3 crore x से लिया है 1 crore y से लिया है these are repayable and completion of contract contract time 18 महिन है तो हम तो क्या बोलेंगा 18 महिन के बाद pay करना है तब तो non current है लेकिन एक line लिखिए if the contract is cancelled within the term of 18 months then the deposit becomes payable immediately अब नीचे आप पड़ोगे तो बोलाए कि हमारा expectation है कि cancel नहीं होएगा एक के किस में cancel होगा एक के किस में cancel नहीं होएगा यह ना बट वो बोलता है cancel हुआ बाद तो आपको पूरा repay करना पड़ीगा तो आयसे ने क्या किया है क्योंकि यह line लिखी है तो पूरे को current मान लिए अब होना क्या चाहिए उस पर debate मैं करूँगा तो time जाएगा तो समल्लो current ही मान लेना मिरको ऐसा लगता है कि पूरा current नहीं होना चाहिए उस हिसाब से तो जो breach वाले question है वो सारे current ही होने चाहिए मतलब breach होगा तब current बनेगा न इन्होंने बोला कि भाई है ना ऐसा condition तो current मान लेना तो तुम भी current लेकर आ जाना भाई तो अगर liability है ऐसा कोई deposit को लेकर भले वो कभी भी repay करने फरक नहीं पड़ता देखने ना यह line है क्या अगर यह line है कि cancellation पहले हो गया तो पहले पे करना पड़ेगा तो current मान लेना पूरा क्यापिटल एडवांस अल्वेस नॉन करेंट मशीन खरीद ने दे रहे हो ना तो capital एडवांस नॉन करेंट अल्वेस त्यान रखना उसके अलावा एक और केस है इसमें एक तरफ आपने machine बेची भी है अब बेच के जो पैसा है वो दस महने के अंदर आ जाएगा देखो बेचे वे machine पर जो पैसा है वो होता है receivable की तरह वो अगर बारा मेन से कम में आएगा तो वो current है लेकिन जो खरीदने पर पे कर रहे हो वो होता है capital advance वो non current होगा तो यह वा तो शांदा तरीक से आपने इसको भी क्या कर दिया है सर से सर से हमारे इतने सारी इंडेश जाए इतनी सारी इंडेश जाए सरक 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 बाइसा तो लगभग लगभग अगर break time निकालोगे 6 hours 20 minutes के range में आपने बहुत कुछ कर लिया है मित्रो भाई ओ बैनो यहां रुकेंगे नहीं मतलब break दूंग आपको अभी फिर रिजूम करेंगे फिर आतंग मचाएंगे आपन मज़ा आगे ठीके अच्छा एक और बात आपन टाइम लिमिट लेके चलेंगे यह नहीं कि कर रहे है मैरासन तो आपको 12 बैठे अपने एक टाइम लिमिट है जितना होता रहेगा उतना डाइम में होएगा क्यूं आपको शाम के टाइम में उसके बाद टार्गेट दे रख तुम समझ रहे हो तो मैं कोशिश करूंगा जितना खीच पहूंगा तक खीचूंगा मैंने सोचा था मैं साथ बेतक लोंगा लेकिन मुझे रता साथ नहीं मुझे एटलीस 730-740 दंग में खीच लोंगा ठीके तो तुम्हारा जो सेल स्टडी में ब्रेक टाइम हो तुम कर तुम मुझे थोड़ा आदा पॉना घंट एक्ष्ट्रा दोगे ना तो मैं उसमें 3-4 इंडेस खीच लोंगा अच्छे से क्या कहते हो चलेगा ना मतलब मैं अच्छे लेलूंगा यार मैं अच्छे लेना चाहता हूं मतलब मुझे पता है मुझे क्या करवाना है तुम अच कर लोगे कंप्रोमाइस तो मैं एक घंट एक्ष्टा पढ़ा पाऊंगा यारो कुछ नहीं मतलब इस ट्रश्ट तक तो चलेगा क्या गाईस येस मैं 19 लोगा 19 मैं लेने वालो देंशन महतं ना 19 मत चलना व्रोगा भाई तुम मेरे पर वरोसा रखो तुमको मेरे पर वरोसा है मरे भगवान पर भरोसा है वेरी गुट ठीक है तो ज्यादा लंबा ब्रेक नहीं लेते हुए कित्द टैम में आओगे मांदली से बोलो 15 मिट का ब्रेक सफिशेंट है, चलो 5.13 पीम को आ जाओ ही रो ठीक है, बीच बीच में आपन ब्रेक लेते रहते हैं न वैसे भी चलो, 5.13 तक आजाओ, 5.13 बोलके 5.15 तक आपन शुरू कर पहेंगे न गाईस, चलो, on this note, thank you so much, कोशिश करेंगे बहुत थारे झूमूगा जाजब पर मिटाहा है आपना शवासरा! झाल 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 प्रूल झाल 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 जाल तो कंटिनू करते येस अब मैं पता है किस से शुरुवात कर रहा हूँ आपका फेवरेट हैना कौन सा फेवरेट है सर हमारा अरे कब से चिलन चिलनी कर रहे थे यह वाला यह वह वाला करा रहा हूँ सुन लो तो अभी कैसे करेंगे इंडेस 19 ठीक है स्टाट कर रहा हूँ नोट वगरा खुलके बैठ जाओ अब मैं आपको एक चीज पहले बताते तो ये इंडेस कर लेना और उन्हें दो वजे पील देता है आएगा आएगा मिरुको असा लगता है अब मैं कोशिश करता हूँ सारे कंसेप्ट सारे questions जित्ते हो सके कराने का कोशिश करता हूँ आपके साथ ठीक है आजाओ तो लेट्स स्टाट रिविशन ओफ इंडेस 19 इन फ्री तू वन एंड गो सबसे पहले इंडेस 19 नाम कहा है इसका employee benefits बराबर अब employee benefits के अंदर जो काम की बात है वो कर रहा हूँ ठीक है चार्ट बराबर उसके लाब़ बराबर उसके लाब पस बराबब बराबर और उसके लाबhero है अपने बास अधर long term governance or termination benefits अब इसमें का अब शॉर्ट तर्म बेनेफिट में टूटल टीन ताप के बेनेफिट डिसकस्ट है, पहला salary wages, दूसरा bonus उसका leave compensation, अब salary wages में क्या सुनना, अगर आपने तुरंद पे कर दिया है, तो expense out कर दो, अगर accru हुआ है लेकिन पे नहीं किया है, तब आ आउस्टानी liability book करोगे, EBE to outstanding salary, यह अभी तब book करना, जब इसको 12 मेने के अंदर pay करने वाले हो, उसके लावा, कभी-कभी क्या होता है, advance नहीं देता आप employee को, तो advance दिया तो खर्चा मत book करना, it is like a prepared asset for company, तो prepared expense to cash bank, और जब अक्रू हेगा यह advance, तो बस prepared को करोगे reverse, और debit कर देना employee benefit expense, उसके लावा, last case, अगर कोई employee, किसी PPE या inventory के construction में involved था, तो उसको जो पगार दिया, वो expense आउट नहीं, वो PPE या inventory cost में capitalize कर देना, ठीके, उसके बाद, फिर आता है bonus, अब bonus में क्यों होता है, कभी-कभी बोलता है, company आपको बोलता है कि भाई साब, RK ले मिलेट है, उसके employee AK, RK ने बोल कि हम आपको एक profit target देते, AK को individually, अगर AK नो target achieve किया, तो अगले साल AK को मिलेगा 2% bonus, है न, अब, company के point of view से बात करना, company के point of view से, company ने bonus किस साल promise किया है, 11-12 में, तो company के लिए expenditure 11-12 का है, ठीक है, तो book करेगा 11-12 में expense to bonus payable, और जब next year pay करेगा, तो ये payable reverse करके cash bank कर देना, भ कभी-कभी क्या होता है, भली 2% लिखा है, लेकिन question में बोलता है कि company का expectation है, किसी 1.5% ही pay off करना पड़ेगा, तो company की expectation चांचेशन कर लेना, पहले चीज़, second चीज़, ये जो भी आप pay कर रहे हो, ये employee को दे रहे हो, for meeting a target, ये कोई dividend नहीं है, ध्यान रखना, कभी company पूछन of shareholder, ये तो imply है भाई, ध्यान रखना, उसके लावा, अगर short term में कुछ काम का है, तो वो है leave compensation, अब leave compensation के अंदर क्या है, ध्यान से सुनना मेरी बात, leave compensation के अंदर, दो तरह के होता है, एक होता है accumulating, एक होता है non accumulating, ठीक है, accumulating का मतलब क्या होता है, अगर आपने current year में leave earn कर करा current year में, तो अगले साल में आप उसको use कर सकते हो, या तो waste होता है, या non wasting होता है, waste मतलब in cash करा लो, non wasting मतलब आप उसको carry forward कर पाओगे, ठीक है, what is the meaning of non accumulating, non accumulating का मतलब होता है, अगर current term में use नहीं की, तो अगले साल हो जाएगी lapse, तो अगर non accumulating है, उसका कुछ भी करने क करना पड़ता है, अब कैसे treatment करेंगे, मैं आपको example लेकर समझारो, ध्यान सा सुनना, suppose current year में, example देख लो इदर, दो example लोगा, non wasting का, suppose चेतनिक employee था, 12 मेने के पगार किती है, 6 करोड पर आनम, 50 lakhs पर मन की पगार हो गे इसकी, अब इसको हर साल company 40 days की चुट्टी पे बेशता चेतन का दो option है, या तो company बोलेगा non-vesting है, मतलब next year यूज कर सकते हो, या फिर company बोलेगा vesting है, can cash करवा ले न, तो अब मुझे बताओ, चुट्टी बची इसके पास न, तो पगार इसको पुरी-पुरी मिलेगी न, 6 करोड की, उसके लावा ये चुट्टी का benefit, चेतन next year लेगा न, भले ही चेतन benefit next year लेगा, इसका खर्चा company को आज ही बुक करना पड़ेगा, जिस साल employee वो छुट्टी अर्न करता है, उसी साल company वो छुट्टी का expense to payable बुक कर लेता है, तो company के अब लेगा, leave compensation expense to payable, अब इस 30 days का पगार कितना है, इसका पर मन्त का पगार 50 लाग का खर्चा बुक करेगा, मतलब current year में company ने 6 CR नहीं, 6.5 CR बुक किया, 6 crore salary के नाम पे, और 30 days उसने extra काम किया, उसका, अब जब चेतन इसको अवेल करेगा, अब अवेल कैसे करेगा, चेतन एक्ट्रा छुट्टी ही मार सकता है, चेतन इसके अंदर कुछ भी payment निले सकता, त चेतन को पगार पूरा मिलेगा, चुट्टी जादा लेने पर पगार पूरा कैसे मिलेगा, क्योंकि चुट्टी का balance पड़ा था ने इसके पास, इसका मतलब पगार भली पूरा मिला, लेकिन पूरा पगार क्यों मिला, क्योंकि 30 दिन उसने last year में earn किये थे, तो इसका provision करना balancing figure आपका current year के salary के लिए मिला है आपको, it is logical also, कि 6 करोड भली पूरा मिला है, पूरा आपको salary के लिए नहीं मिला है, थोड़ा आपने पिछले साल जादा महिनत करी थी उसके लिए मिला है, तो उसका provision reverse करना, balancing figure आपके salary होगी, ठीक है, अच्छा, आप अलग-अलग interview मार सकत अगर यही वेस्टिंग होता, तो क्या फरक होता, वेस्टिंग के केस में, चेतन सबोज अगले साल से 40 days यूज करता है, 30 days जो बची थी, वो उसने uncash कर वाली next year, तो क्या होगा, उसकेस में चेतन को पूरी पगार भी मिलेगी, 6 करोड की, और extra 50 lakhs भी मिलेगा, जो उसने uncash करवाया, तो इस केस में, आपके एंट्री रेगी, salary account debit, provision account debit, to cash bank 6.5, मतलब वेस्टिंग, non-westing में फरक किया हुआ, non-westing में उसको पैसा जादा नहीं मिलता है, पैसा उतना ही मिलता है, सिर्स salary expense कम बुक करोगे, यहाँ उसको पैसा जादा ही मिलता है, क्योंकि उसने इसके उपर एक question कराऊंगा मैं आपको, वो question exam point रवी से बड़ा important है, ठीक कभी भी प्रकट हो जाएगा, anyways, यह था अपना short term employee benefits, खतम होगा short term employee benefits, अब मैं आ रहो किसके उपर, second one short term तो हो गया मेरा, ठीक है, अब मैं आ रहो इधर, post employment benefit plan के उपर, now what is the meaning of post employment benefit plan, एक बार आप defined contribution plan, और दूसरा था defined benefit plan, now what is the meaning of defined contribution plan, सुन लो, suppose PF का पैसा, सब पता है PF, company आपके भी आपपे PF का पैसा काट के जमा करवाती है, तो इस contribution में क्या होता है, company के ओपर contribution government fix होता है, कि इतना पैसा काटेगी, इतना जमा करवाएगी, उसको बलते है defined contribution plan, मतलब, company को कितना contribute करना ह पहले दिन पर defined रहते है, कि salary का 12%, 12.5%, 7.5% वैसा, उसको बलते है defined contribution plan, तो इस case में, company का जो obligation है, company जितना भी expense वगेरा है, वो current term book कर लेता है, ठीक है, और इसमें क्या होता है, जैसे PF का पैसा है, company ने PF का पैसा काटा, और PF fund के बाद जमा करवा दिया, एक बार company ने fund में ज draw करेगा, तो contribution plan में, company का liability कहां तक है, जमा करवाने तक का है, बराबर तो इसलिए बोलता है, इसमें actual risk और investment risk will fall on the employee, इसका मतलब क्या है, कल को PF fund डूब गया, तो company का जम्मेदारी नहीं है, वो risk employee को bear करना पड़ेगा, नुकसान का, तुम समझ रहे हो क्या, तो अब इसमें हर साल एक fixed amount pay करता है, तो अब ऐसा माल लो PF का contribution है, ठीक है, current rate का 80,000 था, अब यह accru होगा current year में, लिकिन pay up करना है, यह pay करना है, suppose एक साल के बाद, ऐसा माल लो, तो current year में accru हो गया, pay करना है एक साल के बाद, तो अब कैसे करेंगे, तो सबसे पहले जब accru हो जाता है, तो आज वो कौन से value पर उसको book करेगा, आज उसको पहले present value पर book करनेगा, suppose यह मुझे 80,000 का payment है, अकुरू आज हो है, pay करूँगा एक साल के बाद, तो पहले मैं इसको present value पर book करूँगा, फिर एक साल के बाद unwinding करूँगा, फिर pay off करूँगा, बराबर, तो एक बाद से ध इसमें खास बात क्या है, normally unwinding के entry के होती है, interest cost to PF payable, यह interest normally आपन जालते है, finance cost में, लेकिन अगर किसी भी employee benefit expense का unwinding करोगे न, उस interest को भी आप employee benefit expense में transfer करोगे, यह बाद ध्यान लगना, ठीक है, simple है, अब जो आपका सबसे important है पूरे chapter में, वो है defined benefit plan, इसमें क्या होता है, इ तो retirement में benefit देना है, वो company को देना है, यह नहीं कि PF में fund में पैसा जमा करवा दिया, company का obligation करता है, ऐसा नहीं होता है, यहाँ पैसा जमा करने के बावजूद, exact amount का मालू पड़ता है, जब employee retire होगा तभी, तो इस यहाँ employee को benefit पहुचाने का, जिम्मेदारी company के उपर है, defined benefit plan, बराबर, तो यहाँ अगर, जहाँ आपने fund में पैसा contribute के हो, fund ढूब गया, company के जिम्मेदारी पैसा दिलवाना, बराबर, defined benefit plan, तो obligation to provide the benefit is on the company, बराबर, ठीके, अब इसका accounting कैसे होता है, तो इसमें बहुत सारे terms दिया होए, ठीके, यह सारे terms, अब इतने सारे याद कैसे आ जाएगा, सुन लो, तो इसके लिए मैं एक बड़िया से example लेता हो, एक company XYZ, उसना hire किया Mr. Aakash को, पगार दिया दसलाग रुपया परानाम, गर यह बात भी, he is entitled to a gratuity, which will be 1% of final drawn salary परानाम, into number of completed years of service, अब मुझे बता हो, gratuity का पैसा कब मिलता है, employee को, first day पे मिलता है, first account पे employee 5 साल काम करेगा, यह ना 5 साल काम करेगा, तो 5 साल के बाद मिलेगा, 10 साल के बाद मिलेगा, तो इसमें कैसे करेंगे, पहले gratuity का खर्चा निकालो, formula खुदी दिया हुआ है, 1% into final drawn salary, salary मिले पास first year का है, मुझे salary आज करने चाहिए, 5 साल के बाद का चाहिए, कैसे निकालू तो आप बोले, sir, add करो increment, हर साल 10% increment होएगा, अब ऐसे में कितने साल ते increment करूंगा, 5 साल काम करेगा, तो 5 साल increment करना, 4 साल increment करना, very good answer, Ananya Mansi Vignesh, 4 साल increment करना, भई, 5 साल मत करना, इसमें क्यू, अगर आपकी stipend 3,000, 4,000, 5,000 आर्टिकल शिप में, तो increment 3 बार निवे, increment 2 बार ह Similarly, company के case में भी, जब employee का increment होगा, तो 4 बार होगा, 5 साल में, समझ के, sir, तो कैसे करेंगे, जा देखो, मैंने बढ़िया पूर एक्जांपल की अब, देख लो, तो आप final dawn साल निकालोगा, 4 बार increment मार के, उसके बाद number of completed service, यह निकाला आपने, अब यह जो खर्चा आया, यह ग्राचुटी का total expense है, ग्राचुटी का expense यह जो भी है, पात साल का खर्चा है company के लिए, यह आज का खर्चा नहीं है, यह पात साल का खर्चा है, क्योंकि employee पात साल काम करेगा, तब जाके वो इतना amount earn करेगा, है न, stipend आते ही समझ आ गया, very good, अब company को यह खर्चा आप बत मिलेगा हर साल कितना book करना है, तो मुझे year 1 के end, year 2 के end, year 3 के end, year 4 के end, year 5 के end इतना खर्चा book करना है, अब खास बात किया है, यह जो खर्चा अकुरू हुआ है, आज first year के इन पे, pay क्रों करना है, 5th year के end पे, अभी दिखाया था, जब कोई amount verkुरू आज होता है, लेकिन pay ब अब यह जो मेरा amount है यह accru हो रहा है first year के end पे, pay करना है fifth year के end पे, तो present value पे कैसे लेकर आओ, कित्त साल से discount करू, 5 साल या 4 साल, 5 मत बोल देना, first year के end पे खड़े हो न, end से लेकर fifth year का end गिनो, 4 साल ही आएगा, कैसे, first year के end से second year के end तक एक साल, third year के end तक 2 साल, fourth year के end तक 3 साल fifth year के end तक 4 साल, गिंती करो, ऐसे उंगली पा मालूम पड़ेगा, तो यह amount, book आज करना है, payment होईगा, आप से 4 साल के बाद, तो 4 साल का discounted factor लेके, इसको discount कर देने का, तो आज आप खर्चा कितना book करोगे, सिफ 10,000 book करोगे, मतलब जो भी amount है, जो अकुरू हो रहा है, उसका present value पर आपने खर्चा book किया, अब खर्चा कैसे book करते, आपने normal entry का मारते, expense to provision या payable, ऐसी खर्चा book करते, बस अब इसका प्यारा प्यारा नाम करन कर देते है, यह expense को प्यार से बोलते है, current service cost, यह provision payable को बोलते है, defined benefit obligation, obligation मतलब liability, defined benefit plan का नाम है, defined benefit obligation, current service cost to DBO, नाम करन गिया तो current service cost to DBO, यह पहले entry, 10,000, 10,000, मज़ा आगे बढ़ो, अब क्योंकि आपने present value पर book किया है, हर साल के end पर क्या करोगे, जल्दी से बताओ, first account पर book क्या present value पर, हर साल के end पर क्या करोगे, very good answer, unwinding करोगे, तो एक, जो first account पर book किया, उसकी unwinding सेकेंडर के end पर होईगी, तो प to DBO, यह समझता है, ठीक है, अब second year में unwinding तो किया, लेकिन second year में भी और खर्चा book करना है, क्योंकि graduate का खर्चा एक नहीं, 5 साल तक book करना है, तो graduate का कुछ amount आज वापिस से book करना है, लेकिन यह जो amount आज book करना है, this is payable after 3 years, बराबर, तो इसको 3 साल से discount करके book करना, amount आया 11, 10,000, तो secondary में आप एक नहीं, दो काम करोगे, जो पिछले दर्गा खर्चा है, उस पर unwinding और जो खर्चा book करना है, वो खर्चा book करोगे, ठीक है, ध्यान रखना पहले unwinding करोगे, फिर खर्चा book करोगे, अगर आपने भूल से पहले खर्चा book कर दिया ना, तो आप unwinding फिर पह ऐसे हर साल करना है, हर साल फिर unwinding करोगे, फिर खर्चा book करोगे, अब यह amount कैसे निकलेगा, टेबल है न, टेबल बनाने का बढ़िया सा, दे वन पे opening कुछ नहीं था, unwinding कुछ नहीं था, कितना खर्चा book किया, 10,000, 10,000 का closing बनेगा, यहां का opening, पहले unwinding कर, फिर बता और कित टेबल बना होगे, तो आपको आजाएगा, टेबल आपके notes में है, notes टेलिग्राम पो अलड़ी है, link उपर पिन किया हुआ है, clear, चलो, तो मैंने आपको कितने term समझा है, तीन term समझा है, पहला, current service cost, कहां जाता है, profit and loss में, ठीक है, दूसरा मैंने आपको समझा है, interest cost, इंट interest cost, interest सुनके finance, finance मत बोल देना, भाई, interest cost लेकिन employee benefit का है, तो ये भी जाएगा P&L employee benefit expense के अंदर, तो ये तीन term समझा, याद रहेगा, current service cost, DBO, unwinding का interest, खतम सर, ठीक है, अब, मैंने ये जो example दिया, इसमें कितने सारे आपके estimates involved है, employee 5 साल काम करेगा, estimate है, increment 10% ही होगा, estimate है, बर सफिर आपके liability कुछ और होती, तो बोलता है, what if there are changes in estimates, उसके outcome possible है, या तो liability बढ़ेगा, या liability गिरेगा, अगर liability बढ़ रहा है, तो entry कैसे मारेंगे, अरे बुद्धी लगा, liability बढ़ रहा है, liability बढ़ाने का है, तो क्या करू, debit करू, credit करू, credit करू, सर, तो 2 liability किया, अब debit क् करेंगे, जब भी estimate की वैसे change होता है, तो उसको हम बोलते है, actuarial loss on DBO, या actuarial gain on DBO, जो बोलना है बोल देना, यह जाएगा, अपका OCI NR के अंदर, जब भी estimate की वैसे change हो, उसको बोलता है, actuarial gain loss on DBO, बराबर जाता है, OCI NR के अंदर, तो अगर मेरा DBO बढ़ता है, तो 2 DBO, DBO गिरता है, तो debit DBO, credit, actual gain and losses, कहां जाएगा OCI NR के अंदर, ठीक है, यह कब जब estimate change हो, तब, सुर यह amount कैसे निकालेंगे हम लोग amount, दिया हुआ रहेगा, वो बोला रहेगा, मेरा estimate की वैसे इतना इतना change हुआ, तुमको से वे entry मारना आना चाहिए, simple, आगे बढ़ो सर, तो accurate चीज थी, जब company उसको change करता है, उसको estimate का change नहीं बोलते है, उसको बोलते है, plan में amendment करना, देखो, एक होता है कि अपने हाथ में नहीं है, employee कित असल काम करेगा, अपने हाथ में नहीं है, वो estimate होता है, यह company के हाथ में था, 1% promise किया था, आप 3% बोलता है, तो यह बोलत का past service cost, amendment की वेशे change हुआ तो past service cost, estimate की वेशे change हुआ तो actual gain loss, past service cost कहाँ जाएगा, profit and loss, employee benefit expense के अंदर, तो इसके दो outcome possible है, DBO बढ़ता है, तो 2 DBO, debit, past service cost, DBO गिरता है, तो debit, DBO, credit, past service cost, बराबर, तो इसका मतलब अब आपके कित्तर terms होगे, past terms होगे, सुन लो फटा-फट से current service cost, profit and loss, DBO, balance sheet, interest, profit and loss, उसके लाबा, actual gain loss, OCI, NR, उसके लाबा, past service cost, profit and loss, ये लो past terms होगे, मज़ा आगया, सिर्क खतम कहानी, क्लियरे वाला part क्या, आगे बढ़ो सर, अब ये जो इतना सारा पैसा pay करना, employee को 5 साल के बाद, company के पास का, कोई, वो खजाना है गया, अचाना से pay कर देगा, नहीं, आज से जमा करना शुरू करना पड़ेगा, उसको बलते plan assets, आज से जमा पुंजी करते हो आप, कहीना कही invest करोगे plan assets, बराबर तो these are investment done exclusively for the purpose of DBO, तो ये asset की तरह होता है company के लिए, है न, तो जब पैसा जमा करोगे, तो entry का हमारोगे plan assets to cash bank, पैसा जमा करवाया, ठीक है, अच्छा, एक और बात, it is not necessary कि जितना DBO है, उतना ही plan assets हो, आप जिस साल आपके ज्यादा पैसा, ज्यादा करो, कम पैसा है, कम जमा करो, तो अलग-अलग हो सकता है, ठीक है, अब जब आप plan assets में पैसा जमा करोगे, तो कुछ expectations आप जमा करोगे, कि मैं कुछ तो कमा लूँ से return, उसको बलते expected return, है न, अब आप बताओ, आपके expectation कितनी होनी चाहिए, जितना market में inflation है, उतनी तो expectation होनी मेरे example में discounted was 10%, तो मेरे expectation है, कि जितना मेरा plan asset है, उसमें 10% कमा लू, expected return, और return कमाओगे, तो income की तरह है आपके लिए, है न, तो return कमाके, आपन withdraw नहीं करते, आपन उसको reinvest करते, तो जब reinvest करोगे, तो entry simple है, plan asset बढ़ेगा, और interest income करोगे credit, ये interest income कहा जाएगा, आपका, employee benefit expense, profit and loss के अंदर, plan asset बढ़ जाएगा, और interest income जाएगा, employee benefit expense, profit and loss के अंदर, बढ़ क्योंकि income है, तो ये expense admin negative करके देखेगा, समझता है, ठीक है, तो और दो term सिखाए, plan asset और उस पे कमाई हुए expected return, समझगे है, सर, आगे बढ़ो, अब मुझे बताओ, expected तो हमने बढ़े 10%, real म में आपने जादा कमाया है, उसको बलते, actuarial gains on plan asset, अगर reality में आपने जादा कमाया है, expectation से, उसको बलते, actuarial gain on plan asset, और reality में आपने अगर कम कमाया है, तो उसको बलते, actuarial loss on plan asset, ध्यान नतना, अब दो-दो actuarial हो गए, एक DBO पे निकलने वाला actuarial, वो अलग है, वो estimate change ये का बात है, ये तब आता है, जब आपने plan asset पे, अपनी उमीद से जादा पैसा कमाया, या उमीद से कम पैसा कमाया, तो अब निकालते कैसे, इसके table बनाने का, बड़िया चार्ट बनाने का, सुननो कैसे करेंगे, आपको opening दिया हो रहेगा, पहले opening पे आप क्या करोगे, जित्ता भी current है, expected return है, वो एक साल के लाड़ कर देना, अब मैं मानता हूँ, आपने कुछ और contribution किया, वो साल के end पे किया, तो साल के end पे का तो इस पे दो interest मिले का नी, ठीक है, और उसके लाबा आपने कुछ pay off करने का तो withdraw भी किया पैसा, तो वो minus कर देने, बचा इतना, अब expected return के इसाब से मेरे plan asset में इतने पैसे होने चाहिए, लेकिन जादा थे asset plan asset में पैसे मेरे, तो बताओ, मेरे जादा कम है, कम कम है, जादा कम है न, actuarial gain on plan asset, बराबर क्या, simple, ठीक है, तो मैं बोले, actual का logic यहां दिया हुआ है, ठीक है, तो actual gain होता क्या, difference between actual return and expected return, यह question तुमको बोलता है, कि हमको computation में एक और चीज निकालके दो, actual return, देखो, actuarial return और actual return में फरक है, बराबर, actuarial में और actual में फरक है, actual क्या है, actual is a combination of expected plus actuarial, बराबर, actual return क्या है, expected plus actuarial, उसको बलते expected return, sorry, उसको बलते actual return, बराबर, अब actual return कभी-कभी सिफ मांगता है आपसे amount निकालने के लिए इसको आप दुबारा रिकॉर्ड नहीं करते हो इसको आप दुबारा रिकॉर्ड महीं करते हो क्यों नहीं करते सर क्योंकि हम expected को record कर चुके PNL के अंदर हम actuarial को record कर चुके औस या NR के अंदर तो वापस क्यो record करेंगे इसको तो this is only done for disclosure purpose निकालने बोले तो निकाल के दे देना भाई सा ठीक है तो अब तो सब्सक्राइब बहुत सारी नहीं हुए plan asset के मैंना आपको तीन तर्म और सिखाए plan asset expected return और actuarial gains and losses ठीक है और हाँ expected plus actuarial मिला के बनता actual return समझा ठीक है अब अगला point है curtailment and settlement कभी कभी क्या होता है इतना शान से announce किया था plan cancel off कर दिया तो जो plan cancel किया उसका liability खत्म तो liability कर देने का debit खत्म हो रहा है आपने 90 में settle कर दिया तो यहां 2 entry मारना पहला 90 में settle करने के 90 का पैसा निकालना पड़ेगा मार्केट से तो पहले पैसा withdraw करने का entry पैसा withdraw करेगा तो plan asset कम होएगा और debit होगा cash bank तो जितना चाहिए उतना withdraw करना लेकिन इतना withdraw करके हम कितने के liability कम कर सकते है 1 lakh की liability कम कर सकते है तो जब settlement करोगे तो DBO 1 lakh से कम करना पैसा से 90 देना और यह settlement पर आपको देगा gain क्योंकि liability कम में हो गई settle तो gain on settlement या फिर इसको भी आप कैसा तो pass service cost तो 9th point क्या था curtailment and settlement बराबर simple ICI दोनों को interchangeably term use करता है तो अगर कम में settle किया तो पहला पैसा withdraw करना फिर pay off करना सा समझगे आगे बड़ो सर अब आता है net defined benefit asset liability अब तो कुछ बचाई नहीं अब तो simple है बोलता है DBO और plan asset DBO देखे का balance sheet liability side में plan asset दिखता है balance sheet asset side में दोनों को net करके दिखाने का अगर net में DBO जादा तो net defined benefit liability अगर asset जाता तो net defined benefit asset simple आगे फिर आता है net interest expense देखो दो तो तरह के interest हो गये एक आपका DBO के ओपर निकलने वाला unwinding का interest और एक plan asset पर निकलने वाला expected return on plan asset दोनों interest net off करके दिखाने का profit and loss के अंदर उसके बाद आता है point asset ceiling what is the meaning of asset ceiling सबसे पहली बात ये कब applicable है जब आपका net में asset है ठीक है तो net में plan asset 120 ए DBO 90 तो net में 30 का asset हो गया अब 30 से गिरा के 20 पे ले आना 10 से reduce कर देना इसको आप OCI में transfer कर दोगे इस loss को इतना याद रखलो asset ceiling में वापस से net में asset है बोला capping है 20 तक ही दिखा सकते हो तो 10 से गिरा और वो loss का जाएगा OCI NR में जाएगा मतलब OCI NR में 3 loss हो गया एक actual gain loss DBO का एक actual gain loss plan asset का और एक तुमारा asset ceiling का loss ठीक है आगे तो बोलता भी है 13th point है remeasurement gain loss का मतलब क्या हो गया जो भी आपके OCI में दिख रहे item उसका net करके दिखाने का अभी जो तीन बात क्या उसकी बारे में simple ठीक है इसका मतलब अब जो इतने सारे terms तुमको दिख रहते है अब मैं बता रहा तुम मुह जाबान याद रख पाऊगे कैसे सब देख लो current service cost P&L DBO liability interest cost P&L बराबर फिर अगर आपके estimate में change हुआ तो क्या बोलेंगे actual gain loss on DBO ठीक है plan में amendment हुआ तो क्या बोलेंगे past service cost ठीक है यह हो गया आपके DBO को लेकर उसके बाद यह सब के लिए पैसे जमा करोगे जमा करोगे जमा अब उमीचे ज्यादा कमाया तो actual gain उमीचे कम कमाया तो actual loss on plan asset यह हो गया 8 terms उसके बाद इतना सब जमा किया कभी ना कभी pay off करोगे settlement ज्यादा को कम में settle किया तो पहले पैसा withdraw करना फिर pay off कर देना ठीक है उसके बाद asset liability का netting off, interest expense का netting off, asset ceiling में capping asset के ओपर और remeasurement gain loss में OCI म सब्सक्राइब करने जितना इतना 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 सुनने के लाइक नहीं किया है ना शरम आनीचे तुम लोगो त्रीका काम भी तुमसे नहीं हो रहे है कर लेंगे सर कर लेंगे भड़को मत सर आप चलो इधर ध्यान दर होगी अरे नहीं किया तो कोई बात ने रहे मत करो चलो सुन लो अधर long term benefits अब दो और बाकी है एक अधर long term benefits और termination benefits दोनो के दोनो काम की नहीं लिगिन सुन लो फटापट से other long term benefits में क्या होता है retirement को छोड़के बाकी कोई benefit है sabbatical leave हो गया disability benefit हो गया वो आएगा other long term benefits के अंदर long term है तो बारा मेने के उपर का होगा इसका accounting कैसे करेंगे बोलता है same accounting like defined benefit plan benefit मतलब वो current service cost past service cost सब कुछ same है बस फरक इतने है अगर other long term में कोई actual गिनलोस आता है तो वो OCI नहीं बजाता है PNL के अंदर लेकिन ये इसके ओपर को question नहीं है बस इतना पढ़के चले जाना आगे फिर आता termination benefit अब इसमें क्या है आप अपने बिचारे employee को मज़ूर उसको बलते termination benefit यहां देख लो मैंने सिधा सिधा बोला हुगा है तो जब आप employee को निकालने वाले हो तो दो तरके benefit possible एक VRS या फिरेटरेंश्मेंट स्कीम उस case में जो भी मेरेको जैस होता है ना कभी-कभी निकाल दिया employee को कुछ पैसा देके निकालते है ना बोला ले keep the change है ना तो उस case में यह termination benefits का company expense or provision का book करेगा जब company के उपर obligation आ जाए पढ़ते है 37 के अंदर आपन constructive obligation तो आ जाए तब book करना ठीक है अब इसका accounting कैसे करेगा अगर निकालते हैं समय तुरन तुरन पे कर रहे हो तो expense to cash bank directly अच्छा अगर बोला निकाल रहे हो लेकिन अगले 12 म पेने के अंदर ही पे गर दोगे तो पहले expense to provision पे करो और जब पे करो तो payable to cash bank कर देना लेकिन अगर आज निकाल रहे हो और बोला पैसा दूंगा एक साल के बाद तो फिर क्या करेंगा आपको पताओ अगर आज निकाल रहे हो अकुरू आज हो गया पैसा दूंगा एक साल फिर उसका करना unwinding फिर उसका करना payment इसे के साथ 90 के हो गया concept खताम अब यहां रुकेंगे निसर क्या गरेंगे question करेंगे मैं बता रहा हूं मेरेको पहुने दो वजे ना मेरेको आभास हो रहा है ऐसा आभास हो रहा है मेरेको दिख रहे है ये तुम समझ क्यों ने रहो समझ सर आप करा रहा हूं ना मेरेको दिख रहा है तुम बलोगे यार सर अच्छा एक बात तुमको बोलता हूं सुनना जब तुम अभी घर पे भी रिवाइस करोगे ना marathon देखने के बाद there is a possibility कि तुमको ना कोई कंस्टर सा लगता है मुझे वापस देखना है time stamp डाल दूंगा वहाँ जाना उतना पार्ट वापस देख लेना कोई question लगता है सर ने बोला था मुझे recall नहीं हो रहा है उतना पार्ट वापस देखो ना बराबर और तुमको है मैं बात बताता हूं मुझे brag नहीं करना लेकि बता देता हूं बिंदास खुलके देखना मेरे किसी भी वीडि टाइमस्टैम भी डाल दूगा मैं रात को याच तो टाइमस्टैम पे जाना उतना पार आपस देख लेना भाई तुमको चिंता कुछ करने के जरूरत नहीं है बराबर और यह मैं रखूंगा यूटूब पे नहीं जाने वाला किदर यह बराबर तो तुमको कभी लेकर ना ना में किसी के कहने पर कर रहा हूं और वह मतलब मैंना तुमको बात बताए उसले यह भी नहीं कि मैं को किसी का क्रेड़िट चे में कुछ क्याइट में चीए भाई इतना फॉर एक इंसान पचास दर कमाएगा तो सौ लोग मिलके पचास लाग कमाएंगे भाई वो बेटर ह चलो question करो सर इसी बात प्याओ आओ आपने motivate कर दिया सर हमको सुन लो अभी हाँ चलो सुन लो illustration no.2 यह question मेरे को ऐसा पता नहीं यह नहीं यह वारा दिप्ता नहीं है मेरे को बट सुन लो क्या है नहीं यह भी दिख सकता है भाई दिख सकता है यह भी क्या बूलता है हमने current year में 10 शुट्टी दी employee ने साथ ही चुट्टी मारी तीन दिन नहीं मारी मैं बूलू current year में चुट्टी earn किये current year में earn किये की नहीं किये current year में earn किये न तो बताओ company को provision वगरा कब book करना चाहिए तो company पहले तो जितना उसका salary है वो पूरा book करेगा उसके लावा तीन दिन की एक चुट्टी जो earn किय उसका भी खर्चा आज ही book करेगा भले जबी भी पहोगा वो छोड़ दो book तो आज ही करेगा तो company दो चीज बूक करेगा एक तो current year में salary और current year का तीन दिन का लिए 30 रुप उसका पैसा होता है तो इतना book करेगा 30 लाक्स तो आज ही पहले कर देगा बाकि provision बनेगा और जब future में employee avail करेगा तो यह provision reverse होएगा और future कब है अगले साल next year चुट्टी दसी दिन के उसके पास avail कितनी कर ली 13 days की कर ली एक रुपाय कटेगा उसका एक रुपाय भी नहीं कटेगा क्यूँ अवेल करने चुट्टी एक्स्टा कमाई थी उसने कमाई थी उसने चुट्टी तो प अब फड़ वाला illustration is same as two पर कितना company का expectation है कि company को लगता है वो दो ही दिन अवेल करेगा भली तीन दिन कमाई हो इसने बट company को लगता है दो ही दिन अवेल करेगा तो अगर आपका expectation दो दिन का है तो आप provision भी दो दिन का ही बनाओगे है अब हुआ क्या पता है reality में अगले सा वो employee ने तीनो दिन अवेल कर लिया अब क्या करें सर कुछ नहीं कर सकते चेंज इन accounting estimate कुछ नहीं करने का दो दिन का प्रोविजन रिवास कर भाई ज्यदा दिमाग नहीं लगाने का उसके अंदर ठीक है simple तो मैंने ये 2 और 3 क्यू कर वाया मेरेको लगता है वो दोनों आगे आजाओ अब मैं illustration 6 ओ हो इतना अच्छा question है समझ रहो तुम में को 19 समझ रहे ना तुम है आजाओ क्या बोलता है नहीं आया तो मेरेको बोलना मतना कराने का काम है मेरा तुम बाद में मैं बोले भाई सर आपने इतना हीप किया दम करके का आया है नहीं ऐसा मैं यह नह इंप्लोई छोड़के चले जाते है यह ना छोड़के चले गए ठीक है अब इसमें एक assumption है कि छोड़के जाएगा उसको replace भी करेगा कोई नया employee ठीक है अब बोलता है सारे employees की पिछले साल में तीन दिन चुट्टी पड़ी थी और current year में employee ने 9 दिन के चुट्टी अविल कर हर साल तुमको 10 दिन मिलती है ना बबा बराबर तो current year में तुम्हारे पास last year की 3 दिन है current year की 10 दिन भी है अब उसमें से तुमने 13 में से कितनी अविल की 9 अविल की ऐसा बोलना चाता है ठीक है अब देखते आगे तो बोलता है during the 11-12 employee took only 9 days यही मैं कह रहा हूँ total में से 9 ही यह मैं old employees के लिए बोल रहा जो employees छोड़के नहीं गया उनके लिए salary increase 10% है last year तुम्हारे salary 15,000 थी 10% चा बढ़के कितनी हो जाएगी 16,500 हो जाएगी very good वो बोलता है how would Acer limited recognize liability and expense for these benefits अब कैसे करेंगे सुनलो यहाँ दो तरक employee की बात है एक जो पुराने employees है वो बराबर किदर एक जो पुराने employee हो जो 94% employees है इनकी 3 दिन के छुटी बच्ची थी तो opening 3 दिन है current train में 10 दिन और कमाई 9 दिन अवेल कर लिए बच्ची 4 दिन है ऐसे कितने employees है ऐसे 350 के 94% employees है तो कितने हो गया 329 employees हो गया ऐसे हर एक employee की 4 दिन बच्ची तो कितनी lease हो गई इतनी lease हो गई अब इनकी क्या कोई पुराने चुट्टी बच्ची होगी क्या अब जब तु आया ही आज है तो तुरे को चुट्टी था ही नहीं पुरा ना तुने सिफ current train में किया और इतना अविल किया तो तिरी इक चुट्टी बच्ची है से तो 6% employees का एक दिन का चुट्टी बच्चै ऐसे तो हर एक इंपलगी पगार है 16500 तो बस इतना अमांट आया इसका expense provision करेंटर में कर दे तो इन्होंने इसके साथ एक और entry मा रही है कुछ provision का amount question में पहले से दे रखा है इन्होंने by default माने कि वह provision हो गया settled तो वह provision को cash bank करके pay off कर देना बस इतना को करके आना है कर लेना यान स ठीक है मज़ा आगया सर फील आगई आगे बढ़ो आगे बढ़ो सर लेट मी सी और कुन सा question अच्छा अच्छा एक illustration number 15 है यह देख लेना पता है क्यों यह कुन सा question है पता है मैंने पता एक base example लिया था x y z में मैं employee 10 लाग पगार है मेरी बस उसी का यह वो है तुम समझ रहे उसी का better version है यह तो देखके जाना better version मतलब same है amount अलगे बस और कुछ नी चार साल increment करेंगे ग्राच्यूटी वाला उसके बाद यह रहा illustration number 24 तो बहुत simple है क्या बोलता सुनलो अपने को DBO और plan asset दोनों का opening और closing value दिया हुए ठीक है और the financial service cost दिया हुए 55 और बोलता है contribution क्या triple one का to the plan ठीक है तो service cost का effect का जाता है मुझे बताओ DBO में आएगा यह plan asset के अंदर आएगा तो service cost के entry का होती है current service cost to DBO तो इससे मेरा DBO बढ़ जाता है ठीक है उसके लावा जबाब contribution करते हो तो contribution कहां करते हो DBO में की plan asset में plan asset में करते हो तो उससे मेरा plan asset बढ़ जाता है तो कैसे लिखाएंगे देख लो पहले तो मैंने पहले opening DBO opening PA लिखा है एक और चीज़ interest दिया हुए 8% तो सबसे पहले DBO पे unwinding किया करो opening के और plan asset के ओपर भी interest expected return book किया करो इतने आमों से दोनों बढ़ जाता है उसके बाद current service cost DBO इंपक्ट देगा plan asset में के अंदर contribution का impact आएगा ध्यान अनना बढ़ रहा की गिर रहा हो देख लेना उसके लावा अब यह आपन balance क्या है actual gain loss अब gain की loss है वो ध्यान रखना सुन लो तो यहां मेरे को positive balance रहा liability में मतलब liability जादा आनी चाहिए इतने से liability बढ़ना is a loss ठीक है इधर मेरे को negative balance आ रहा है मतलब मुझे asset को कम करना है कम करना है मतलब loss ध्यान रखना यह ध्यान रखना और उसके लावा मैंने asset liability होके दिखता है net interest होके दिखता है net और यह actual जितने भी है वो होके दिखता है net ठीक है ध्यान रखना अब इन्होंने पूछा के extract पूछा था balance sheet में क्या दिखेगा net defined benefit asset जादे की liability जादा है यह liability यह asset liability जादा है तो liability दिखा देना भाई P&L extract में एक interest दिखेगा और एक current service cost दिखेगा OCI के अंदर जितने भी OCI थे actual gain loss वो सब मिलाके बोलते री measurement वो दिखेगा net में करके है यासा ठीक है इसमें entry भी पूछिए IECA ने combined entry मारी है मतलब जितने भी आपने खर्चा book किया liability book किया current service cost book किया contribution किया उसका entry मारा होगा है मैंने अलग-अलग मारके दिखाया है आपको जमता वैसा कर सकते हो IECA करोगे तो better है लेकिन ये समझने के लिए अलग-अलग देखना होता है वो देख लेना बस और कुछ नहीं इसके अंतर उसके बाद औरे रे रे क्या प्यारा question दिख गया मेरे को shit इतना simple इतना प्यारा question देखो 29 इसमें ना तीन चीज़ का बात किया हुआ है एक leave compensation एक bonus और डिफाइंड contribution benefit डिफाइंड contribution simple वाला PF आ रहे है सुनलो क्या है वो हजार employee अपने पास ठीक है 10-11 में company का policy क्या है कि हम employees वगरा देते employee को इतना सारे है ठीक है सब ज्यान दिया हुए ज्यान के बाद काम की बाद बता रहा हूँ 200 employee की पास दिन की PL बचिये 2 दिन की PL मतलब privilege leave SL मतलब sick leave और 800 employee की 10 दिन की PL बचिये 5 दिन की SL बचिये तो मैंने कुछ नहीं निकालाया 200 employee का इतना बच्चा 800 employee का इतना इतना बच्चा है बस इतनी डूडल साली का मोंन्ट तो multiply कर दा साली से बच्चा बच्चा बच जाते है फिर बोलता है ओल्सो दब यह हो गया आपका लीज वाला पार्ट यह लाइन ध्यान अटना इसमें आंसर है कुछ नहीं आगे फिर बोलता है company has been incurring profits since कुछ तो अमोंट बोला हुए it is decided that in the year 10 level, I decided कि हम employee को 4% profit बाटेंगे ठीक है however due to employee turnover सिर्फ 3.5% ही हमारा expectation की बाटना पड़ेगा expectation consider करें की नहीं करें बताओ expectation consider करें की नहीं करें करेंगे सर तो आप जो भी bonus का provision बनाओगे वो 2000 के उपर 3.5% पे बनाओगे अगर pay किया है तो cash bank expense to cash bank pay नहीं किया तो expense to pay बल simple देख लो इदर bonus का expense and liability बनेगा 70 अगर आपने करेंटर में pay नहीं किया है तो ठीक है उसके बाद फिर एक और simple का बोलता है हमारा contribution का खर्चा है 100 करोड which is falling due within 12 months अब 100 में से मैंने 20 करेंटर में pay कर दिया है अब आप बताओ जमा करना था 100 करोड contribution के नाम पर PF के नाम पर 100 करोड जमा करना था 20 आपने जमा कर दिया है बचा कितना 80 तो entry क्या मारूंगा जितना जमा करना था आपका expense बराबर जितना जमा कर चु मज़ा आ गया मज़ा आ गया भाई साब मज़ा आ गया सर फिल आ गई अब दो एक question और बच्चे वो देख लोगे ना एकदम मोक्ष कितनको प्राप्ति हो जाएगी ठीक है सुनो 32 अगर defined benefit plan पे कोई question करना है तो यह question करके जाना एक्जाम के पेले मुझे नहीं पता आएगा नहीं आएगा बट यह question ऐसा है जो आपके A to Z सारे concept कवर करेगा ठीक है करोगे फटा फट से आ जाओ सुन लो 32 32 ठीक है क्या बोला हुए देख लो बोलता है सबसे बहले ओपनिंग बैलेंस दिया हुआ है कि DBO का ओपनिंग शे करोड है Assets का Defense का Awpning 5.2 है मैंने बोला ऑग। शांती से लिखना शुरू करने का ठीक है तो मैंने लिखा 6 करोड defense के उपनिंग में 5.2 प्लान का उपनिंग में jos जोप फट टेने इ है उसके बाद क्या बोलता है बोलता है अन्वल मारकेट venaken कर दो सर ठीक है उसके बाद क्या बोलता है बोलता है हमने फिर contribution क्या 70 lakhs का contribution से क्या होता है किल्दी से बताओ contribution से क्या होता है सर बढ़ेगा की गिरेगा contribute कर तो बढ़ेगा बढ़ाया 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 इसे common sense का आंचर है भाई साब फिर क्या बोलता है फिर बोलता है मैंने benefits pay off कर दिये 42 lakhs के अरे pay off करने के लिए पहले पैसा withdraw करेंगे फिर pay off करेंगे तो जब पैसा withdraw करेंगे तो प्लैना सट कम हो जाएगा और जब इसको आपन liability को pay off कर देंगे तो liability भी कम हो जाएगी बराबर तो दोनों कम हो जाएगा मेरा 42 lakhs से मजा आगे है सर ठीक है आगे कम ज्यादा मैं settle किया ऐसा कुछ बोला नहीं त अरण सर्विसकों से सिफ db o और बढ़ता है तो लगाए db o add किया सब्स आगे बारो सा फिर बूलता है फिर ब्लान में अमेंड मेंट हुआ ओंड मेंड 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 हूआ अमेंड मेंड मेंड हुआ बताओं अमेंड मेंड मतलब क्या होता है बताओं यह estimate का चेंज नहीं पास सर्वेस कपस्ट 19,051,058 प्रॉपीर, कुट बणक्षय छलो unbelievable सब्सक्स अधिल्ट का फाइदा भएपृ समझे रो तुम मझा आगया यह पूलते है यह प्लत है यह ईट्लिंट का डीबिो 75 में शेटल किया, ओह ओओ यह तो उके सैटल्मेंट हो गया 80 का DBO 75 में सटल किया मुझे बताओ पैसा किता विड्रो करूंगा वेरी गुड़ आंसर पैसा 75 विड्रो करेंगे सर तो विड्रो किया 75 यह देखो मैं विड्रो किया 75 और पे किता करूंगा 80 लैक्स तो 80 लैक्स से मेरा DBO कम हो जाएगा ठीक है मतलब पे in the sense DBO कम किता होएगा क्लाइन बुले लाश में जाके finance cost is to be computed on opening balances तो बीच में जाओ उसको मत करना नहीं बुलता तो कर लेते शायद anyways आगे बढ़ जाते है बस अब क्लोजिंग दिया हुए है अफकॉस जो आपने calculation किया उसके बात का closing कुछ और है और इनका दियावा closing कुछ और है क्यों? Actual gain and loss ठीक है आपको आया 5.85 इन्हों ने दिया 6.8 यह DBO वाला कॉलम है तो मेरा DBO मुझे बढ़ाने का है na liability बढ़ाने का तो loss ही है उसके बाद events would be reported in the financial statements जब FS में reporting का बात करें तो चुप चा प्यारा मीठा मीठा एस्ट्रैक बना के देखराने का इनको PNL एस्ट्रैक बराबर और इन्होंने solution में net column भी दे रखा है तो आप भी दे देना वो चाहिए तो ठीक है तो PNL में क्या क्या आएगा net interest cost, current service cost, past service cost उपर देख जान मुझके प्यार मॉबल चकरा है, wholesome question है, शांदार question है आगे बढ़ो sir, ये उसका चोटा भाई है, 32 का 32 चोटा भाई है, ये तो simple equity कर लेना भाई, 32 करने के बाद चिंदी है question, ओ आजाओ, question number 2 पे आजाओ, एक और question जो मुझे बहुत शांदार लगता है, इसमें maximum लोग घर से करके नहीं गए, तो mistake करेंगे, सुनलो क्या है इसके अंदर, बोलता है, fair value of plan asset is 10 lakhs, इसमें अपने को क्या मांगा है, एक तो actual return मांगा है, मैंने बुलाता है, कभी कोई मांग लेता है, actual का मतलब क्या होता है, expected और actuarial का combo, ठीक है, also compute amount to be recognized in OCI, OCI में क्या जाता है, DBO DBO का actual gain loss, और PA का actual gain loss, बराबर, ठीक है, अब DBO का actual gain loss अलजी दिया हो है, question में, तो DBO का जो amount दिया हो है, तो इस question में अब अगर DBO बाला column नहीं बना को तो भी चल जाएगा, because और कुछ पुछा है ने DBO को लेकर, DBO का सिर्फ gain loss पुछा है, वो खुद ही दिया है, तो दिय तो सिर्फ PA का बनेगा column, अब PA का कैसे बनेगा, opening दिया हो है 10 lakhs, आपने benefits pay किया 190 का, contribution किया 490 का, एक तरफ पैसा withdraw किया 190 और एक तरफ पैसा जमा करवाया 490, तो net में कितना जमा करवाया, 4,90 डाल के 1,90 निकाल भी लिया, तो net में आपने 3 lakhs जमा करवाया, कब जमा करवाय चया 50 सप्टेमबर को, पहली बार question में हो रहा है कि साल के बीच में आपने जमा करवाया है, तो साल के बीच में जमा करवाने से फरक क्या पड़ा, पी तो 6 मेने का इंटर्ष मिलना चाहिए, अगर आपने FD की Après 300 सप्टेमबर को, तो 6 मैने का इंटर्ष मिलना चाहिए, बा पर कोई मिलने वाला इंट्रेस्ट तो उसके लिए रेट 10% पराना मैं है मतलब अगर मुझे यह 3 लाग पर इंट्रेस्ट निकालना है तो मैं निकालूँगा 3 लाग इंटु 10% इंटु 6 by 12 पराना मैं 10% लेकिन उसने बोला है कि अगर आपको किसी पर भी 12 मेने का इंट्रेस्ट चाहिए तो 12 मेने का इंट्रेस्ट आपको 10.25 पर निकालना है वो होता है कभी-कभी हाफ के लिए इंट्रेस्ट मिलता है तो मैं बूलू ओपनिंग पर आपको पुरे साल का इंट्रेस्ट निकालना है बस और कुछ नहीं इसकेंदा, तो solution दिखा उतर फटाबट से देख लो, opening लिखा, जो net contribution किया वो लिखा, expected return का मैंने अलग से नीचे calculation किया, opening पे पूरा 12 मेने का 10.25%, net पे 10% के साब से 6.12, बस, closing मुझे इतना question में available है, जो difference है, actual gain है, बढ़ाने का value तो gain है, बराबर तो दो पूछी थी, एक पूछा था actual return, actual क्या होता है, expected, और actual aerial का addition कर लिया, सर, मिल गया actual, second पूछा था, remeasurement gain loss, मतलब, oci में जाने वाला item, एक तो ये जाएगा gain के नाम पे oci, और डीबियो के ओपर भी loss था, तो वो भी जाएगा, तो net करके इतना oci में जाएगा, मैं तुम से क्या कहूओ, कह दो क्या, कह दो क्या, अरे कह दो ना, यू आर मैं सुनिया, मेरे को लगता है मैने मजा दिला दा दो तुमको यार, मेरे को तो feel आगे, तुमको आई नी आई, मेरे को नी पता मेरे को तो feel, तो indes 90 को आपने eker natश अ फुक्रावाय के फिशे एक इंडेस को क्या कर दिया आपने सरका दिया मजनु चल गाड़ी निकाल गाड़ी निकाल और ने इंडेस कर चल मजनु टाइम वेश नहीं आओ ने इंडेस पे तुमको मजा आ रहे हैं एक रिक्वेस्ट करू अगर इंड अच्छा लगा ना जब मैराफन खतम हो जाएगा तो उसके बाद आके कमेंट जरू करते ना दस सेकेंड निकाल कर मैं बताता उसका रीजन क्या है जब आप ज्यादा लोग कमेंट करोगे तो अपना जो मोटिव है पूरा होगा हम चाहते कि ये मैराफन जो है वो ज्यादा लोग तक पुछे तो लाइक और कमेंट कर दिया अच जल्दी से आजओ 20 के उपर इंडेस 20 accounting for government grant and disclosure of government assistance इसमें जो काम की बात है वो कर रहा हूँ ठीक है सिधा accounting के उपर आज़ा accounting में क्या बोलता है grant दो तरह के होता है एक होता है monetary एक होता है non-monetary मतलब क्या होता है आपको grant मिलेगा cash में non-monetary का मतलब होता है grant मिलेगा kind में ठ तो it can be a depreciable asset it can be a non depreciable asset अगर depreciable asset के लिए मिला है दो तरीका रिकॉर्ड करने का example माल लो machine मिला 10 crores का free में लाइफ 5 एस है तो दो तरीका रिकॉर्ड करने का पहला किस पर रिकॉर्ड करने का nominal value पे very good वंजुला second किस पर रिकॉर्ड करेंगे fair value पे अगर आपन पर रिकॉर्ड करेंगे मतलब एक रुपए 10 रुपए 100 रुपए तो machine to gg book कर लेना एक रुपए 10 रुपए 100 रुपए अब जब recording normal value पे किया है तो subsequently कुछ करने का जरुवती नहीं है अच्छा second option के recorded fair value machine और DGG दोनों को आपने अलग-अलग record किया fair value पे 10 लाग और 10 लाग क अगर यही एक non depreciable asset होता जो free में मिला होता तो क्या होता अगें दो method करने अच्छा एक और चीज़ आगे बढ़ उसके पहले जब आप second method follow करने और fair value पे record करने वाला तो आपके year one के end पे BGG में balance कितना बचा रहेगा 8CR, machine में balance कितना बचा रहेगा 8CR, balance sheet में net off नहीं करने का, net off ही करना था तो पहला method ही follow कर ले थे, ठीक है, profit and loss में net off कर सकते हो, profit and loss में एक तरफ depreciation expense एक तरफ income है, अलग भी दिखा सक अच्छा एक और चीज जब balance sheet में दिखाओगे ना, तो current and non current भी दिखा दिया करो, जैसे इस 8 में से, मैं बोलू, अगले साल 2CR write-off और हो जाएगा, तो इसमें साब ऐसा बोलना, कि जो next write-off होने वाला 2CR, वो current, और जो बाकी है 6CR, वो non current, यह basic चीज आएगा ना तुमको कर non, sorry, non monetary मिला होता, for a non depreciable asset, तो क्या करते, लाफस अब लैंड मिल गया, तो 2 method है, nominal value पर record कर, या fair value पर record कर, अगर nominal value पर record करेगा, तो मुनना, लैंड टु जी जी, जी, एक रुपया, दस रुपया, 100 रुपया, fair value पर record किया, तो कर, land to DGG, land book किया, और deferred income book किया, अब मजिक बात किया है, land to depreciate हो नहीं रहे, तो इसको आप किस ratio में transfer करके profit and loss में, तो in case of non depreciable asset, you will have to check, whether the grant is conditional, और unconditional, अगर grant conditional है, अगर grant conditional है, तो उस case में, जितने साल की condition है, उतने साल में grant को आप transfer करके profit and loss में, example, land दिया और बोला 5 साल तक बेचना मत, तो 5 साल में जितना भी land का value है, वो जाएगा profit and loss में है, बराबर, लेकिन, अगर grant unconditional है, land दिया बोला जो करने कर, उस पर खेला कुदी कर, नराद दि कर, घरबा केल उसके उपर, तो उस case में, जितना भी land का value है, सब का सब जाएगा day one पर profit and loss के अंदर, मतलब ये conditional, unconditional में कहां चेक कर रहा हूँ, in case of non depreciable, why, अगला monetary grant, monetary grant मतलब क्या है, मीठा मीठा प्यारा प्यारा cash में आपको दे दिया grant, ठीक है, उस case में, पहले देखना किस चीज के लिए grant दिया है, for depreciable asset, for non depreciable asset, या फिर कोई revenue निचा का grant है, है अगर आगको grant दिया है, तो दो method करने के, कौन सा, आभी normal value मत बोलना, example लेता हू machine 10 CR की थी, आपको उसमें से पूरा 10 CR नहीं दिया, सिर्फ 3 CR दिया cash में, तो क्या करोगे, एक तरीका है, ये grant को machine की cost से less कर दो, तो आप machine को recording net net 7 पे करोगे, एक तरीका है, कि asset को अलग book करने का, grant को अलग book करने का, तो देखो पहले तरीके में क्या होता है, आपने पहले machine को record किया, और जो grant मिला, उसको machine की cost से adjust कर दिया, इसका मतलब machine को day 1 पे आपने net में 7 CR पे दिखा दिया, अब depreciate आप 7 CR पे करोगे हर सल, ये पहला method, second method, आप asset को दिखाओगे अलग, grant को दिखाओगे अलग, तो asset को दिखाओगे 10 CR पे, grant को दिखाओगे 3 CR पे, ठीके, अब asset को करोगे 5 सल में depreciate, इसी ratio में grant को भी transfer करना profit and loss में, बराबर तो DGG को हर सल transfer करेंगे 5 सल में, तो आपने depreciate year 1 के end पे कित्ता करोगे 10 divided by 5, 2222 every year, और DGG को कैसे transfer करोगे, 3 CR divided by 5, that is 0.6 every year, समझा, अब इसके अंदर second case में, balance sheet में year 1 के end पे दो चीज़े दिखेगी, एक दिखेगा depreciation, एक दिखेगा जी-जी, government grant जो अपने income book किया है, net of 4, समझा तुम को यह वाला part, ठीक है, इसमें bifurcation देने को आएगा न, points इसा आफ हट सल transfer करोगे, तो इसमें से 0.6 current हो जाएगा, बाकी 1.8 non current हो जाएगा, संभाल होगे न, संभाल लेंगे, आगे बढ़ उसके बाद, अगला क्या बोला हुए, ये तो था अगर monetary grant मिला है for depreciable asset, अब बोलता अगर कोई monetary grant मिला है for a non depreciable asset, तब क्या होगा, या तब क्या होगा असल, तो उस case में 2 में 3 वापिस से, या सबो land 10 करोड की, grant दिया 3 करोड, दो तरीका है, या तो land को net पे book कर, 7 पे, यहा रेशो में transfer करेंगे profit and loss में, मुझे तुम बताओगे grant को किस ratio में transfer करेंगे profit and loss में, भाई, very good, देखना पड़ेगा grant conditional है या unconditional है, अगर grant unconditional है, तो सारे का सरडेवन में, अगर grant conditional है, तो जितने साल में condition है, उतने साल में transfer करना profit and loss में, मजा आ गया सर, ये होता था, अगर monetary grant म मिला है for any expense incurred, मतलब अब यहां grant कैसे दे रहते, किसी asset के against, यहां आपको grant दिया, कोई खर्चे को reimburse करने के लिए, कल को मुझे बोल दिया, कि आकाश कंदो आप अच्छा marathon ले तो, freemium employees hire करो, उसकी पगार government देगा, बराबर उसको बोलते expense को reimburse करना, तो उस grant को मैं कब बुक कर तो grant भी एक साल में जाएगा profit and loss में, government ने मुझे बोला, हम तुम्हारे तीन साल का खर्चारियम बच करेंगे, तो जो grant मिला है, वो भी जाएगा तीन साल में profit and loss में, अच्छा, government ने बोला, तुमने पहले बहुत अच्छा काम की है, तो यह लो grant, मतलब तुम्हारे पास के करम के लिए तुमको आज grant दे दिया, तो अब करम तो कर चुके, तो जो grant मिला, सिधा प्रशाद मानगे, day one पे profit and loss में डाल देना, बस, वा, मज़ा आगया सर, बोलो, जैश्री कृष्णा, आगे बढ़ो, चलो, यह हो गया अपना, monetary grant, clear, yes, अब, रिफंड की बात कर लेते है वाइसा, अब यह जो grant मिला, यह जो प्रशाद दिया, बोला वापस दे, तो रिफंड में क्या करेंगे सर, रिफंड का accounting depend करेगा, जब grant मिला था, तब क्या किया था, अब मैं तुम से कहता हूँ, जब grant मिला था, तब तुमने सारा grant profit and loss में डाल दिया था, तो रिफंड तो डिजी जी में book किया था, और उससे से हॉले हॉले ट्रांसो कर रहे थे profit and loss में, अब जब refund करेंगे तो क्या करने का, जित्ता भी amount refund कर रहे हो, पहले करने का 2 cash bank, अब debit क्या करूँ, जित्ता अगर कोई डिजी जी के अंदर balance पड़ा है, तो वो debit कर, balancing figure जाएगा profit and loss में, yes, ठीक है, उसके लावा, जब grant मिला था, तो asset की cost कम की थी, तो refund के time cost बढ़ा दे, तो जब refund करेगा, तो two cash bank, डेविट क्या गर PB, तो पहले क्या क्या वो देख लेना, उसके against, उसके accordingly entry pass कर देना, ठीक है, अब इसमें एक आखरी concept है, कभी कभी क्या होता है, government आपको loan दिल cover करूँगा, तो अगर ये देखो, तो उस हिसाब से, सब कुछ, conceptually तो अपना हो गया, लेकिन सर, आप तो conceptually नहीं पढ़ाते, आप तो question भी करवाते हो, करवाएंगे न, आओ, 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 राजा, आओ, conceptually पढ़ाता हो, मतलब question भी कराता हो, ऐसा, सुननो, illustration number 4, ये वो ही है, जहाँ, financial instrument और index 20, दोनों आ जाता है, अब सुनलो क्या बोलता है वो, इसके अंदर क्या होता है, आपन ऐसा मानते कि, एक relationship exist करती है, government grant के relationship exist करती है, ठीक है, तो अपने को government ने loan दिलवाया है, 50 lakhs का, 5% पर दिलवाया, जबकि market में rate चल रही है, 12%, बराबर ठी अब accounting कैसे करेंगे, और grant की accounting कैसे करेंगे, सुनलो मेरी बात ध्यान से, इसके लिए financial instrument आना चाहिए, क्या आना चाहिए, financial instrument आना चाहिए, sir, उसके steps बताओ मुझे, याद आने चाहिए by steps, financial instrument का step number one क्या था, पहले आपन cash flows लिखते है, बराबर कि कितना cash flow मुझे आ रहे है, तो में ज़र day one पर तो cash inflow हुआ रहेगा, बराबर क्या हुआ रहेगा cash inflow, मैं चलो दिखातो आपको इदर से, day one पर मुझे cash inflow हो गया, उसके बात government ने मुझे 5% पे loan दिया है, तो 5% में हर साल coupon पे करेगा, और last year में जाके principal repay कर दूँगा, यह मेरे cash flows हो गया, step number two क्या है fair value निकालते है, अब fair value कैसे निकालेगे, मैंने सिखाया था, जब भी relationship हो, तो fair value compute करना, यहां relationship काई की है, government grant के relationship है, जब government company को help करता है, तो हम बोलते है, आपके relationship government grant वाली है, तो अगर आपकी relationship है, तो fair value compute करेंगे, कैसे compute करेंगे, कुछ नहीं, जितने भी future cash flows है, उसको discount कर 37.38, 328, अब बुधी लगाओ, 50 लग का loan लिया है, लेकिन, मतलब पैसा आया 50 लग, तो cash bank debit किया 50 लग, लेकिन loan तो आपने कितना record किया, 37.38 record किया, बाकी क्या रहेगा, बाकी आपका government grant है भाईसा, जो balancing figure है, वो ही step number 38, difference between TP and fair value, यह अपना government grant हो जाते है, step 4 E है, step 5 LAT, ठीक अब यह grant का मैं accounting कैसे करूँगा, ठीक है, तो normal बुधिमान वक्ती पता है, क्या बोलता है, सर लोन 5 सल का था न, तो grant को आप 5 सल में transfer करो, ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं गया, ऐसे करमत देना येडिकी तरह, ना उनना ऐसे नहीं होता है, तो फि इतने साल के उससे फरक नहीं पड़ता, लोन का पैसा किस परपस के लिए उसके उससे फरक पड़ता है, अब सुनो क्या बोलता है, बोलता है, लोन क्यू दिलाया, इमिजेट रिलीव देने के लिए, इमिजेट रिलीव देने के लिए, तो उस case में जितना भी grant है, बेवन 61, 672, इसको आप चार साल में ट्रांसो करेंगे, प्रॉफिट अन लॉस में, अच्छा, उसके लावा, अगर बोले कि लोन आपने लिया है, तो फिर, तो दो treatment है, जो भी grant का amount है, या तो उसको asset की cost से less कर देना, या asset को अलग book, grant को अलग book कर, और जिस ratio में asset हो रहा है, depreciate, उसी ratio में grant को आपन transfer करेंगे profit and loss के अंदर, तो कभी भी यह मत बोलना कि loan के ratio में डाल दो, आदे लोग यहीं mistake करके आएंगे, loan का ratio नहीं होएगा, समझा, समझ के सर, आगे बढ़ू, आगे बढ़ू सर, ठीक है, फिर मेरा अगला question बताओ सर, बताओ सर, बताओ, बताओ, य इलस्टरिशन नमबर 15, पटाफट से देख लो क्या बोलता है, सुन लोग, पहला grant दिया है, clean गंगा river project के लिए, लेकिन बोलता है, काम शुरू बात नहीं किया है, तो हम क्या करें, तो directly मत बोलना कि काम शुरू नहीं किया, तो grant booking मत करना, depends, अगर government ने तुमको बोला, कि कि ऐसे grant दिया है, कोई काम करने बोला था ही नहीं, तो इसका मतलब पहले case में grant unconditional के nature में दिया वा था, तो सारा income भले ही काम शुरू नहीं किया, फिर भी जाएगा profit and loss में, लेकिन अगर government ने बोला होता, नहीं नहीं, clean करोगे, फिर ही book करना, तो उस case में बोलता conditional, तो उस case grant मिला equipment के लिए, अरे बबा, asset के लिए grant मिला है, दो में थड़े, या तो net of PPE करो, या grant को अलग, PPE के वालू को अलग, जिस ratio में हो रहा है, PPE, depreciate, उस ratio में grant जागा profit and loss में, ठीक है, अगला, बोलता है, हम तुमको grant देंगे, मतलब क्या हो गया अदर, बाड आ गया, flood आ गया, तो बोलता है grant देंगे, लेकिन उसके लिए application जमा करवाना पड़ेगा, अब बोलता है, जिस साल flood आया, उस साल तो तुमने application जमा करवाया नहीं, अगले साल शायद तुम करवा दोगे application जमा, जो भी है, अब मुझे बता, इस साल तो जमा नहीं करवाया है, तो इस साल क्या तो अगर आयसे हैं, तुमको अलाव किया बेटने को, मुख कर ले ना फिर, सर अटेम्ट समद खिलो, आवा देख लो, जस्बात ही हो रहो सर, ठीक है, चलो, उसके बाद illustration number 16 है, इसमें आपको अच्छा question है, for presentation purpose, वो current, non-current आपको मैंने सिखाया न, concept पड़ा दे समें, वो अब ही सिखाया, तो एक बार देख लेना, बस आपको देखना है, अब ही आता है, illustration number 17, simple है, grant मिला है 30,000 का, और वो training के लिए दिया हो है, training कितने समय चलेगी, 18 महिने चलेगी, तो grant को भी आपन 18 महिने के अंदर book करेंगे, अब इना grant को book करनें के दो तरीके होते हैं, या त खर्चे के ratio में bifurcate करो, इस case में दोनों से same answer आ रहा है, जो grant मिला है, अगर आप 18 मेने में करोगे bifurcate, तो पहले साल में 12 मेने fall करते, तो आप 20,000 book करोगे, सेकेंडर में 6 मेने fall करते, तो आप 10,000 book करोगे, अगर आप खर्चे के ratio में bifurcate करते हैं, तो भी same answer आता है, तो exam में क्या करना है, मुझे ऐसा लगता है exam में पहले आपको खर्चे के ratio देखना चाहिए, अगर खर्चा दिया हुआ है तो, है ना, अगर खर्चा दिया हुआ है तो खर्चे के ratio में करो, वो नहीं है तो फिर tenure के ratio में करो, ज्यान रखना, इसके बेटर वर्जन है, illustration number 18, यह बड़ा शांदर कोईशन है, क्या बोलता है सुन लो, बोलता है 60,000 का grant है, लेकिन सारा पैसा आज नहीं मिलेगा, पैसा मिलेगा 40,000 year 1 में, 10,000 year 2 और 3 में, ठीक है, लेकिन grant कितना है, 60,000, पूरा आज नहीं दिया, बट हमको कब पैसा दियो से फरक ही नहीं पड़ता है, ह अब खर्चा कितना आएगा, एक तो यह recruitment cost, recruitment cost, one time expense होता है, recruitment cost, 30,000 का अब year 1 में incur करोगे, उसके लावा हर साल आप employee को पगार दोगे, 1 lakh की पगार हर साल दोगे और 10,000 से खर्चा बढ़ेगा, अब इसको solve कैसे करेंगे सर, चलो यहाँ देख लो ध्यान से, तो मैंने क्या का बोला, year 1 में एक तो recruitment cost है, वो one time खर्चा, वो year 2, 3 में incur नहीं होएगा, और salary दोगे, waste दोगे उसका खर्चा, 1 lakh year 1 में, 1 lakh 10 year 2 में, 1 lakh 20 year 3 में, total cost मिलेगा आपको year wise, ठीक है, अब, जो भी grant है 60,000, इसको मैं हर साल कितना कितना book करू, बाट दे इस ratio के अंदर, मैंने बना बाटू, भली grant इतना है, लेकिन मिला तो इतना ही है, मेर को first year में, आरे मिला उससे फरक ही नहीं पड़ता, promise किया है न, लगता है न, मिल जाएगा, तो इसको बाटोगे इस ratio में, तो अगर आप से पूछा जाए, मैं हर साल profit and loss में कितना book करू, तो हर साल profit and loss में book करने के ल इसा मिला उसके entry माना, cash bank to DGG, लेकिन जब DGG से profit and loss में डालोगे, तो जितना मिला वह मत देखना, जितना promise किया था वह देखना, तो 60,000 into खर्चे का ratio, उस ratio में बाट देखना, समझ पड़ता है, मैंने क्या बोला, तो एक table पूछाते है, इनोंने basically, कि आप ये बताओ, हर सा जितना पैसा मिलता है, उसे DGG बढ़ता है, PNL में आप transfer, किस ratio में करोगे, वो ratio आपने निकाल लिया, 60,000 को इस ratio में करेंगे, तो PNL में इतना चला गया, closing इतना बचा, ये बनेगा यहां का opening, अब secondaire में वापस 10,000 पैसा मिला, तो add करो, PNL में इतना गया, वो तो आपन करोगे तो हो जाएगा, तुमसे इतना कुछ है नहीं, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो सर, उसके बाद, एक question number 1 है, बड़ा simple सा question है, इसमें बोलता है, कुण सा खर्चा कब जाएगा profit है, मतलब government का accounting कैसा है, बहुत basic question है, बाद अच्छा question है, एक बाद देख लेना, ठीक है, करोगे साथ में, करेंगे सर, सुनलो इसमें क्या हुआ है, इसमें बोलता है, कि भाई साब हमको मिला है, government ने promise किया, interest free loan, equal to 50% of plant, ठीक है, मतलब जितना भी plant का cost है, उसके लापको interest free loan देंगे, लोन को आपको 5 सल में repay करना है, ठीक है सर, आगे, फिर बोलता है, अगर condition violate किय तो loan तो repay करोगे, साथ में 10 लाग की penalty भी दे देना, ठीक है सर, बटे condition breach किया, अब हुआ क्या, आपने plan install किया, खर्चा किया 50 लाग का, loan कितने का मिलेगा, पूरे 50 का नहीं मिलेगा, इसका 50% का loan मिलेगा, मतलब आपको loan मिलेगा 25 लक्स का, उनीचे बोला भी है, 25 लक्स का 12%, ध्यान रहेगे ये बात, इदर ही किसा ध्यान, आगे, अब वो बोलता है, कि हमने जो plan खरीदा है, हम plan को करते है, depreciate पात साल में, है न, ठीक है, तो आपन, और इसमें बोला भी है, company का policy किया है, कि जो भी grant मिला है, उसको हम depreciation के proportion में transfer करेंगे, मतलब हम grant को दो तरीके हो depreciate, उसी ratio में, sorry, जिस ratio में, asset record depreciate, उस ratio में grant को transfer करना profit and loss के अंदर, ये बोला गया है, ठीक है sir, कर लेंगे, अब last में जाके, दो साल के बात है, क्या हो गया, company ने राइता फैला दिया, और breach कर दिया, तो loan भी हो गया, repayable with penalty, अब पहले जो breach हुआ है, या जो पहले आपने condition wallet के उसकी बाद बात में करते है, पहले loan का basic accounting सेखने का, हम basic accounting कैसे करेंगे, देख लो मेरी बात, सबसे पहले अपना financial instrument से step बनाओ, cash flow, step number one, इतना loan है, coupon कुछ भी नहीं है, इतना outflow है, ठीक है, फिर आएका step number two, fair value, मैं पहले day one की accounting करो, सुन लो, ठीक है, तो मैं day one की accounting कर रह fair value, relationship है, government grant की, तो निकालनी पड़ेगी fair value, निकाली सार इतनी value आ गई, loan लिया 25 का, loan की value इतनी है, बाकी बचावा क्या रहेगा, grant रहेगा, तो difference, difference between transition price and fair value, यह आपका grant आ गया, grant को क्या करो, अब इतफाक की बात यह है, कि loan का tenner भी 5 साल है, बद loan का tenner हम दिखते ही नहीं grant किसके लिया, PPE के लिया, तो दो तरीका था, यह तो net off कर, यह जितना, जिस ratio में जा रहे है, PPE profit and loss में, उस ratio में transfer करना profit and loss में, तो हम second बाल अडॉप करते है, ठीक है, तो इसको right off करेंगे, 5 साल में profit and loss में, okay, EAR दिया हुए, LAT दिया हुए, अब LAT आप पूरा मत बनाओ, 2 साल का बनाओ, क्यों, क्योंकि अपने को अंदर से पता है, दो साल के बाद refund करने वाले है, ठीक है, और DGG, आप Deven पर book करोगे, और हमने क्या choose क्या है, हर साल transfer करेंगे profit and loss में, अंदर से पता है, दो साल ही होएगा, क्योंकि उसके बाद आपन breach कर रहे है, तो 2 साल का amount transfer कर यह 2 साल, उसके लवा, यह write-off करोगे, लाइबरी से निकाल कर, profit loss में transfer करोगे, उसकी एक entry, इसकी भी दूसरी entry, तो ऐसे यह सब मैं entry मार दी, interest, transfer, interest, transfer, ऐसे 4 entry मार दी, अब जिस दिन मैं breach कर रहा हूँ, कब breach कर रहा हूँ मैं, मैं breach कर रहा हूँ, 31st March 13 को, अब 31st March 13 पर कर रहे हो, simple से काम करना है, अलग-अलग entry मारने का, जो penalty भर होगो उसको बात में देखते है, पर लोन का पैसा कितना है, 25 लेक्स, तो बोल दो 2 cash bank, अब debit क्या करो, अब क्यूंकि आप सब कुछ repay कर रहे हो, तो जो भी loan का value बच्छा है, वो भी खतम हो जाएगा, तो उसको क refund दिया है, का जाएगा difference, profit and loss के अंदर, simple, इसका मतलब जब refund करोगे, तो 2 cash bank कर देना, और जो भी इस grant के respect में था, loan, DGG, सब write-off कर देना, बचावा बैलंस भीगा profit and loss के अंदर, जो penalty पे किया है, उसको आप अलग से profit and loss में डाल देना, कम मैन करते है, तो भी चलता, same effect आता 12 mark, anyways, बड़ अच्छा question है, ठीक है, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, सर, उसके अलावा, question number 4, ठीक है, यह भी मैं समझा देता, आदे लोगों समझता ही नहीं, question, सुनलो क्या है, इसके अंदर, बोलते है, पी-पी ही था, उसके लिए अपने को क्या मिला है, grant वगेरा मिला है मैंने बोला, very good, ठीक है, अब हापन क्या करते है, दो तरीका grant को record करने का, या तो पी-पी इसे net कर, या फिर जीस रेशो में हो रहा है, पी-पी depreciate, उस रेशो में transfer करना profit and loss में है, है न, तो सपोज मैं ऐसा बोलू, कि मेरा depreciation हर साल पते कितना है, मेरा हर साल depreciation 2 lakhs, 2 lakhs, 2 lakh 2 lakhs, 2 lakhs, 2 lakhs, 2 lakhs, 2 lakhs, तो मैं बोलू, हर साल में इसी ratio में grant को transfer करूँगा profit and loss में, इसी ratio में equal, equal, अब बोलता है, अगर किसी साल impairment हो जाए तो, suppose third year में, depreciation तो है, उस साल impairment loss भी है, तीन लाक रुपे का, फिर, फिर क्या होएगा, तो क्या मुझे मेरा DGG, जो मैं transfer कर रहा है profit and loss में, वो ratio भी change होएगा, the answer is yes, the answer is yes, वो यही बोलता है, जब आप impair करते हो, तो impairment loss आ सकता है किसी साल में, जिस साल impairment loss आया न, इस loss की वज़े से, आपका DGG से transfer होने वाला amount भी change होएगा, तो your ratio will change, यह amount दियावा ही नहीं है, तो आपको सिर ज्ञान दे कर आना है इसके अ similar to what I have discussed about, वो ही सस्ते में लोन दिलवाया, government ने वो वाला, तो एक बार देख लेना है इसको भी, तो इसकी भी क्या कर दिया, आपनने, समाप्ती की घुशना कर दी सर, अरे समाप्त कर दिया सर, इसको भी समाप्त कर दिया, तो इसका भी क्या हो गया भाई, और इसका भी सरक अगले इंडेस करो सर, अगले इंडेस कुन सा करे, 23 पर आजाओ, जैसे मुझे इंडेस 19 फील देता है, वो ही मेरको सेम फील है, 23 देता है, ऐसे मैं आख बंद करता हू ना, तो मुझे ऐसे दिख रहा है, एक तारिको पहुने दो बजे 23 से क्वेशन, ओहो, क्वेशन नंब जो भी है, तो यह मुझे दिख रहा है, कर लो जुचाब, फटाबट से आजाओ, इंडेस 23 बोरिंग कोस्ट, बोरिंग कोस्ट से सिंपल कोछ है ही नहीं, क्वेशन नहीं करना है अपने को, ठीक है मैं जरा एक गुट पानी पीलू, यह टाइम है अपने परस, खीच सकते हैं, आजाओ, इंडेस 23 बोरिंग कोस्ट, ठीक है, अब अपने पास क्या क्या सकन्दर सुनना, जो काम की बात है, वो फटा-फट से कर लेते क्या सकन्दर, सुनलो, बोरिंग कोस्ट का मतलब क्या होता है, जब आपको यह लोन लेते है और उसको आपको इंटरस भरना उसको बोलते हैं, अब इंटरस मतलब कुन सा वाले इंटरस्ट, जो कूपन वाले इंटरस्ट हो, या जो य यघए वाले इंटरस्ट हो, क्यूंकि आअध़ परीपि भी होता है, प्रिम्मियम भी होता है, इसके अंदर जब बॉरिंग कोस्te की बात करेंगे तो E, I, R वाले इंटरस्ट कंसर्डर करना समझता है ठीक है उसके बाद अब बोरिंग कॉस्ट आपन क्या करते है नॉर्मल हम ट्रांसवर करते हैं इंटरस्ट वगर बनने में लगता है समय, asset which takes substantial period of time to get ready for its intended use, उसको बलते है qualifying asset, अब substantial period कितना है, इंडेस ने कोई 12 महिना, 6 महिने का period नहीं दिया हुआ है, it is a matter of judgment, किसे के लिए 4 महिना भी होएगा substantial, किसे के लिए 8 महिना भी होएगा substantial, किसे के लिए 12 महिना भी होएगा substantial, तो मिरको लगता है exam point of view से अगर कोई भी asset को बनने में 4, 5, 6, 7 मिना लग रहे, तो note लिखकर आ जाना और निकाल देना boring cost, ठीक है, चलो, अब इसमें होती है 2 परकार की boring, एक होती है specific boring, specific boring का मतलब क्या होता है, जो boring आपने ली है, specifically for that loan, उसको बलते है specific boring, बराबर और एक होती है आपकी general boring, general boring क बचे थे, अब उसमें से आप क्या करो, उसमें से आप पैसा यूज करो, मैं निकाल देता है, जा देखो, एक होती है specific boring, boring ही लिया है आपने उस loan के लिए, मतलब उस qualifying asset के लिए, एक होता general boring, pool of funds पड़े थे, उसमें से थोड़ा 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 पैसा आप यूज करते जा रहे हो construction के लिए, ठीक है, तो specific boring में क्या करते है, जब boring लोगे, जिस दिन काम शुरू कर दिया, suppose आपने boring लिया 1st April को, मैं मानता हूँ काम भी आपने 1st April को ही शुरू कर दिया, तो आपका जितना भी loan लिया है, पूरे loan पे पूरा interest कर देना capitalize, इर respective आपने कब कितना ख से जितना भी पूरा interest है, वो capitalize करोगे, ठीक है, यहाँ specific boring में कब कितना खर्चा के उस समयर को फरक नहीं पड़ता है, वो general boring में देखता हूँ मैं, त्यान रतना, अच्छा उसके इलावा, specific boring में एक काम करना होता है, जब आप interest capitalize करते हो, तो कभी कभी क्या होता है, कुछ funds जो idle पड़े है, उसको आप invest करके, थोड़ी सी income कमा लेते हो, तो वो interest capitalize में से, जो temporary invest करके income कमाई, वो minus कर देना, बराबर, तो देखो मैंने आँ दिखा रखे आपको, suppose आपने loan लिया, इस दिन पर काम भी इसी दिन पर शुरू कर दिया, तो पूरे 12 मेने का निकाल ले interest, अब बोलता है, जो थोड़े बहुत idle funds उस पर आपने इतना कमा लिया, तो इतना minus कर देना, net borrowing cost आप capitalize करोगे, ये minus करना सिर्फ specific borrowing में होता है, खर्चा कब कितना किया, वो ना देखना, सिर्फ specific borrowing में होता है, general के अंदर मैं कब कितना खर्चा के वो देखता हो, ये आपका specific borrowing complete हो गया, अब आते है, general borrowing के अंदर, example देख लो, suppose तीन loan पड़ाया है मेरे पास, ठीक है, और मैंने कब कितना पैसा यूज किया, 1st April को इतना पैसा यूज किया, जुलाई में इतना पैसा यूज किया, जैन में इतना पैसा यूज किया, अब मुझे निकालना है, मैं कितना borrowing कोश करूंगा, दो स्टेप याद रखो, पहला स्टेप, अपने को निकालना है, कैपलायाईशन रेट, आसान भाषे में बोलू तो, weighted average cost of capital, कैसे, तीन loan पे total interest निकालना, निकाल दिया सर, divide by total loan का amount, कर देना सर, बराबर, तो आपको आएगा, 10.83, ये है मेरा कैपलायाईश किया, into the rate which you got, and into the number of months, जैसे पहला खर्चा, first day पे किया, 12 by 12, यहां करोगे 10.83 का rate, into July में किया, 9 by 12, Jan में किया, 3 by 12, that's it, that is step number 2, boring cost to be capitalized, अब इस पर नोड़ा, variation लाया था मैंने, सुनलो, variation किया है, suppose, suppose, अच्छा, यहां कोई idle funds का बात मत करना, जनरल मार, idle funds का बात नहीं जनरल बॉरेंग के अंदर, अच्छा, अब सुनलो, suppose, मेरे पास एना, एक specific बॉरेंग दा, और तीन जनरल बॉरेंग दा, फिर मैं कैसे करूँगा, बराबर, तो, जनरल बॉरेंग के लिदा, आपने निकालते, capitalization rate, अब एक बार ध्यान रटना है, सुनलो, जब capitalization rate निकाल लेना, similarly, जब denominator में total borrowings लोगे, तो third loan की सारी बॉरेंग मत लेना, इसका भी सिर्फ, weighted average बॉरेंग लेना, जब interest भी 9 मेने का लिया है, तो बॉरेंग भी 9 मेने की ही लेना, बाकी 2 loan first जिसे थे उसको आपन पूरा-पूरा ले लेंगे, तो आपको मिले capitalization rate, capitalization rate सिर्फ जनरल का निकलता है, specific borrowing का नहीं निकलता है, ध्यान रख नहीं बात, clear about, ठीक है सर, आगे बढ़ जाते है, अब आपने ये सार, तो पहला step क्या था, निकालना है capitalization rate, दूसरा step, अब आपने ये सारे खर्चे किये है, अब हमको कैसे मालू पड़ेगा, कौन सा खर्चा specific से किया है, ये मान लिया जाएगा by default, बराबर, तो जब borrowing cost भी capitalization निकालोगे, पहले 30 CR पे, अंधा धूंद 10% जित्ता specific borrowing है, वो interest capitalization कर देना, जो बचा हुआ, first day पे 20 CR है, उस पे capitalization rate into number of months, उसके बाद 75 CR incur किया है, इस पे भी rate into number of months, इस पे भी rate into number of months, simple, सब को समझा मैंने क्या बोला तो ये मेरा concept हो गया, specific को general का लेकर मैं question कराऊंगा चिंता मत करें, तो मैंने सिब idea दिया आपको, उसके अलावा, एक है period of capitalization, capitalization कब शुरू करेंगे, कब खतम करेंगे, चालू करेंगे जब तीनो condition meet हो जाए, पहला expenditure इंकरोना शुरू हो गया, second, काम भी उसके उपर शुर चाहिए, खर्चा भी इंकरो जाना शुरू ना चाहिए, काम भी शुरू जाना चाहिए, और interest भी लगना शुरू जाना चाहिए, तीनो हुआ, तब उस दिन साब capitalization कर देना, start, suspend, suspend का मतलब क्यों होता है, कभी-कभी, बीच में कुछ कारण वर्ष, capitalization suspend करना पढ़ सकता है, है, है न, for example, suppose, काम चले लाता, दो महिने वरकलोग strike पे चले गए, तो काम दो महिना नहीं हुआ न, तो उतने दो महिने का आप interest capitalization नहीं करोगे, अच्छा, अगर काम रुकना, is a part of the process, for example, bridge बना रहो, गिल्ला ब्रीज है, तो सूखने में एक महिना लग गया बीच में, त सुखाने का, सुखाते हैं आप ब्रीज को, वो गिल्ला मत्ती है, सूखने दोसको, तो सूखने is a part of construction, तब मच stop करना, ठीक है, ध्यान रतना, उसके लाबा, सैसेट, सैसेट मतलब, finally, आपन capitalization का बंद कर देंगे, जब asset ready हो जाए, बराबर, अच्छा, कभी-कभी क्या होता सेपरेटली, C is capitalization of each part completed, बराब ध्यान रतना, उसके अलावा, six point है, इसके अंदर क्या है, यह आपन question से discuss करेंगे, लेकिन सुल लो, कभी-कभी क्या होता है, मैं जो boring लेता हूँ, तो foreign की boring पेक्तों में को interest भी भरना है, उसके अलावा कभी-कभी उसके ओपर में को exchange loss भी आ यहां, year one में loss आता है, लेकिन year two, year three में gain आता है, फिर क्या करेंगे, उसके बात मैं करूंगा question के अंदर, बट अभी first year में loss आया, कैसे निकालेंगे, capitalized करने का देखेंगे, first year में gain आ गया, तो कुछ करने का जरूवत नहींगे, ठीक है, आजाओ, बस इतना आपको conceptual धिया अब मैं question पर जम मार रहा हूँ, ठीक है, मेरे question किदर है, रुको, Boring cost, index 23, सुन लो फटाफट से मेरी बाद ध्यान से, जो काम की question रहा हूँगा, ओ हो, मिल गया, illustration number 13, क्या बोलता है सुन लो, मेरे एक specific loan है, दोलाग रुपे का, उसके लावा, 9% पर लिया है मैंने, ठीक है, और एक मेरा general loan है दो दो, ठीक है, तो मैं कैसे करूँगा, सबसे पहले आप निकालो, capitalization rate, ठीक है, तो इसके लाव निकालो, capitalization rate, दोनों का जित्ता total interest है, divided by total borrowings, आपको मेरा capitalization rate, ठीक है, उसके बाद आप कैसे करोगे, उसके बाद आप अपने खर्चा कैसे की है, 1st April पे आपने 1.5 लका खर्चा किया है, specific borrowing उसके लिए बहुत enough है, more than enough है, तो ये खर्चा आपने specific borrowing से की है, और August का भी थोड़ा 50,000 जित्ता, आज specific borrowing से कर पाऊगे, तो जब आप specific borrowing से खर्चा करते हो ना, तो कब खर्चा किया उससे फरक नहीं पड़ता है, मैंने बताया मत लगाना, specific है तो पूरे 12 मेरे का capitalization करना, पर कहाँ पड़ेगा, क्यूंकि आपने ये खर्चा और इसका 50,000 specific से कर लिया, तो बाकी खर्चा आप जनरल बारिंग से इंकर करोगे, तो जनरल बारिंग से इंकर किया है, उस पे आप capitalization rate लगाओगे, और months का वेट लगाओग अच्छा एक और बात, इसमें एक और खास बात क्या है, construction 31st March तक चला है नहीं, 31st Jan तक ही चला, तो येडी की तरह पूरे 12 मेरे का capitalization नहीं होएगा, क्यूं, 12 मेरे का तब होता, जब मार्च तक चलता, तो यहां कितने मेरे काईगा specific boring में, 10 महिने का, बराबर और general भी निका समझाया, कर लेना भाई, अच्छा question है, उसके बाद, ये भी मस्त question है, ये दिखने में danger है, लेकिन है बहुत simple, danger क्यों है दिखने में, जैसे ही थोड़ा theory दिखती है न अपने को, अपना दिल देख जाता है, लेकिन शांदार question है देख लेना क्या बोलता है, वो बोलता है, अपने construction शुरू किया building का, ठीक है, अब अपने ये अपने सब लिया है, लोन अगेरा, ठीक है, अब अपने पास देख लो, कुन सी boring है, तो बोलता है, पहले तो आपने 10% पे लिया, 4 साल का लोन, simple interest पे, specifically लिया इसके लिए, तो ये specific boring है, बराबर, अब इतने अच्छे लो सिंबल, बराबर, अच्छा, और specific boring में कुछ temporary income भी हो गई, तो माइनस कर देना, तो specific boring का कितना interest capitalise करोगे, सेफ और से 45,000 capitalise करोगे, अब, आपके पास कितना amount था loan का, आपके पास 7 lakhs का loan का amount था मेरे इसाब से, तो 7 lakhs में, मैं बूलू, पहला 2 lakh तो निपड जाएगा, ख पचेगा, 1200 और ये तो खर्चा ही last day पे किये, तो last day पे किये तो कुछ करने का जरूवती नहीं है, तो general boring का दो data यहां दिया हुए, एक loan था 10 lakh का 12.5% पे, एक loan था 15 lakh का 10% पे, तो बस इसका capitalisation निकाल देना, सर कैसे करेंगा, जड़ा solution दिखाता हूँ मैं, आपको इधर आ इलस्ट्रेशन कौन सा इरो लोग है, 14 है, साववी, साववी हो, किदर गया, अरे ये रहा, ये रहा, मिल गया, मिल गया, सुन लो, capitalisation निकलेगा से general boring का 11% आया, बराबर specific boring का कितना capitalise करेंगे, जितना interest दे capitalise कर देना, general में, पहला April का जो खर्चा था, वो तो specific से use कर लिया आपन ने, 30 ये जून पर 5 लग तक भी specific से काम चल गया, अब बचा सिर्फ 1 लाग, तो 1 लाग पर rate into months, ये 12 लाग पर rate into months, 31 मार लाज दे भी गया है, तो no months, इतना general, इतना specific, इतना general, इतना specific, total मिला कर ये आता है, इतना capitalise कर दोगे, बहुत simple question है, लेकिन लोग को theory देखके दर जाएंगे लोग, तो आप कर ले ना भाइस को, ठीक है, आगे बढ़ो sir, illustration no.15, किता प्यारा question है, सुन लो क्या मूलता है, बोलता है न, group company, parent, company P, बोलता है, एक parent है, उसकी 3 subsidiary है, इसका concept सुन लो क्या है, जब subsidiary को evaluate करोगे, तो अलग-अलग देखना, जब parent के point आप व A, B, C, अब individually देखो, A ने क्या किया है, यह real estate A company है, borrowing लिया 10 लाग का, खर्चा किया 15 लाग 40 का, ठीक है, और यह खर्चा, आपस की company में किसी से किया है, तो इसमें margin में included है, लेकिन individual point of view से मुझा फरक की नहीं पढ़ता है, individual point of view से अगर किसी मेरे दूसरे company ने margin earn किया है, IF SFS point of view से, SFS point of view से फरक ही नहीं पढ़ता है, ठीक है, लेकिन पूरे खर्चे के लिए, लोन से 10 लाग का लिया है, अब बताओ, मैं capitalized किस amount पे करू, boring के amount पे करू, या खर्चे के amount पे करू, जब खर्चा boring से exceed कर जाए, तो सिफ boring का amount देखना, बराबर, तो मैं कितना capitalized मेरा किदर गया, 15th question, मैं safe or safe, यह देखो, 10 lakhs पे capitalized करेगा, expense incurred was 15 lakh 40, but since the loan was taken only for 10 lakhs, interest on 10 lakhs will be capitalized, तीक है, आगे, अब construction company ने सुनो क्या किया, boring लिया ही नहीं, खुद के जेप से ही, खर्चा किया, qualifying asset के लिए, बताओ कुछ capitalized करे क्या, आरे जब तुमने boring ही नहीं लिया है तो नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या, जब boring ही नहीं तो boring cash भी नहीं होगा ना भाई, तो no boring cash capitalized, तीसरा company, इसने boring तो लिया है, लेकिन qualifying asset पे इंकर नहीं किया है, अरे जब boring लेके qualifying asset पे इंकर नहीं किया है, तब भी भी कुछ capitalized नहीं करोगे, तो B और C कु 20 लाग का loan है, ऐसा मानने का 2 loan है, 10 lakhs का 7% पे और 20 lakhs का 7% पे ऐसा 2 loan है मेरे पास, तीक है, उसके अलाबा, पूरे group में qualifying asset पे किते खर्चे की है, एक तो यह 50 lakh 40 है, लेकिन group point of view से 10% का margin include करके रखता है, तो मुझे margin भार निकालना पड़ेगा, तो divide by 110% कर दो, तो आपको जाएगा, क्योंकि 10% का margin है, तो divide by 110% करेगा, तो excluding margin value मिल जाएगी, तो यह मेरा खर्चा है, एक तो 14 lakhs वाला खर्चा, और एक है 10 lakh का खर्चा, group point of view से 13 मेरा नहीं होता, company में इतना qualifying asset पे खर्चा किया, इतने loan पड़े है, तो इससे पहले आप निकालोगे, capitalization rate, अब बु 7% into 12 by 12, 10 lakhs पे 7% into 12 by 12, बराबर देख लो, 14 lakhs पे 7% into 12 by 12, 10 lakhs पे 7% into 12 by 12, simple, is this clear to everyone, मजा आगे, तो यह मेरा illustration number 15 था, अब आता है, illustration number 16, again, शांदर question, again, financial instrument ऐसा आगे अंदर, ऐसा घुसकिया आजाता है, financial instrument, क्या बोलता है, सुनलो, बोलता है, हमने qualifying asset के लिए loan लिया है, है न, अब year one के, ओ, 4 साल का loan है मेरे ख्याल सा, ठीक है, bonds issue किया, discount pay, to financial qualifying asset, और ready कब होएगा, दो साल के बाद, जब 2 साल के बाद qualifying asset ready होएगा, तो मैं कितने साल का interest capitalist करूँगा, एक नहीं, 2 साल करूँगा, अब interest कैसे निकालोगे, कूपन अलग है, ER अलग है, तो आपको financial instrument का LAT बनाना पड़ेगा, जो LAT का पहले 2 साल का coupon है, वो आप capitalized कर पाऊगे, जो उसके पहले 2 साल का coupon है, वो आप capitalized कर पाऊगे, तो वो capitalized कर देना, simple, तो कैसे करेंगे सार, आज ओ, फटा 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 देता हूँ, मैं आपको, illustration number 16 है नो, 16, 17 बता नहीं किया है, उस तो है, यही है मेरी ख्याल से, नहीं 16 है, सॉरी, यह रहा, देख लो, तो सबसे पहला step है cash flows, इतना loan लिया वो बताना, तो day 1 पर तो आपको net info इतना आया है, फिर year 1 से लेकर 4 तक coupon भरोगे, 4th year पर loan repay करोगे, उसके बाद fair value, देखो ज relation नहीं है, कोई CFI नहीं है, कोई level input नहीं है, तो अपन fair value आजूम कर सकते है, और liability है, तो TCB minus कर देना है, जो भी discount minus कर देना, ठीक है, जो भी है, तो अपना कितना आएगा 1,80, जिसने किसी और से पठक है, कोई बात नहीं, आप अगर compute भी करोगे, तो भी same answer आएगा, ठीक ह कर सकते है, कोई relationship नहीं है, कोई CFI नहीं, कोई level input नहीं है, ठीक है, ER दिया हुए, LAT, अब LAT बनाओ, क्योंकि 2 साल लगा है, बनने में, तो 2 साल का ER का interest आएगा, वो capitalist करना है, और कुछ नहीं करना है, तो आपको financial instrument आना चाहिए, इसलिए मैं कहता हूँ, financial instrument छोड़ना मत, कल कराऊंगा revision उसका, चिंदा क्यों करते हैं तुम लोग, आजो, यह हो गया, illustration number 17, again a very simple question, देख लो क्या बोलता है, बोलता है, 6-20 का loan लिया, अब loan का जो interest है, वो कितना है, जो भी आएगा अपने को निकाल लेंगे, खर्चा कैसे कैसे किया, तो बोलता है, इस 6-20 में से, 5 installation बाद में होने वाला है, मतलब, समय लगेगा इसको, इसको इंस्टाल होने में, तो यह qualifying asset है, उसके लावा, मैंने कोई supplier को advance भी दिया, 54 lakhs का, है न, for additional assets acquired on April 11, which were installed on 30th April 12, अब यह बी capital advance हो गया, machine के लिए दिया है, जो machine को again बनने में समय लगेगा, तो इस पे भी जो advance वग working capital purpose, working capital purpose के लिए use करना, is not a qualifying asset, तो इस पे जित्ता अभी आपने loan का पैसा spend किया है, वो आपके लिए कभी भी qualifying asset नहीं होगा, ठीक है, तो अभी क्या करेंगे सर, अच्छा, उसके अलावा क्या बोलता है, management के लिए वो बोलता है, 12 महिना is a substantial period, यह clearly लिखा गया है, 12 महिना is a substantial period for the management, आप ध्यान से देखोगे, तो पहले दोनों जो advance दिया है, यह plant को और यह advance वाला, यह दोनों 12 मेने से जादा लग रहे है, तो यह qualifying asset है, ध्यान लगना, ठीक है, तो उसका proportionate interest निकाला हुआ है, वो बड़ा simple है, तो जो interest आएगा for first, एक plant और एक advance के लिए, वो आप से भी different, if the whole process gets completed by 20th February, तो उस case में सिर्फ 11 महिने में काम हो जाता, अगर company का policy है कि 12 महिने कोई substantial मानते है, और इस second वाले case में काम 11 महिने में हो रहा है, तो उस case में कोई भी qualifying asset होता ही नहीं, उस case में सारका सारका चाज़ा था profit and loss के अंदर, ध्यान रखने है वाला part, बड़ यह similar question ICI के book में भी है और यह RTP पासक्जम में भी आया हुआ है, अब एक जगे इन्होंने rate अलग तरीके से निकाला हुआ है, एक जगे अलग तरीके से निकाला हुआ है, ठीके, बता दो क्या दिक्रेस के अंदर, अब तो लोग ऐसे करना है, suppose मैंने 1st September को काम शोरू किया, खतम कब हुआ काम, December में, कितना महिना चला September, October, November, December, चार महिना करेंटर में चला है, अब वो बोलता है, it is expected to go beyond 1 year, करेंटर में से चार महिना काम चला है, और भी चलेगा आगे, बट करेंटर में चार महिना ही चला है, ठीके, यहां माल लो December year end है, बोला नहीं है, लेकिन exam मे लिखावारेगा December year end है, ठीक है, माल लेना, अब, यह जो खर्चा किया, उसके लिए, लोन कैसे लिया, अच्छा एक बात ध्यान रखना, कितना बोरिंग कोश करेंगे, यह पूछा ही नहीं है, इसके अंदर, इसमें सिव एक ही चीज़ पूछिए, कि हमको capitalization rate निकाल के दो तो यहाँ सिर्फ step 1 में question खतम हो जाएगा, तुम समझ रहोगा, यहाँ step 2 तो जाएगा ही नहीं, step 1 में क्या है, निकालता न, capitalization rate, उतना ही करना है अपने को, ठीक है, तो खर्चा मेने कब कितना के और समेर को फरक ही नहीं बढ़ता है, क्योंकि मैं को capitalization rate निकालना है, अब क्या-क्या loan लिया यह देखो, बोलता है, during the year, entity had 9% dementia with a face value 30 lakhs, and had an overdraft of 4 lakhs, which increased to 8 lakhs in December, interest was paid on the overdraft at 12%, till 1st October, and then rate was increased to 15%, अब जो भी लफडा है, यह overdraft में दिक्कत आती है, लोगों समझने में, मैं सम्झा देख प्यारा चार्ट बनाने का, overdraft में क्या बोलावा है, overdraft में बोलाव का loan था, December तक, और December में 8 lakhs हो गया, तो मैं बोलू, यह OD के लिए, पहले 11 महिने के लिए, आपका loan 4 lakh है, और फिर एक महिने के लिए आपका loan 8 lakh है, यह कह दू, कह दो सर, अब interest rate दिया हो है, बोलता है, पहले October तक interest किता था 12%, फिर हो गया 15%, October मतलब, पहले 9 महिने के लिए interest 12% तो मैं बोलू, इस 11 में से, पहले 9 महिने, interest था 12%, फिर इस 11 के बाकी 2 महिने, interest चलेगा 15%, और यह last का एक महिना भी interest किता चला 15%, अब जैसे आप यह निकाल लोगे ना, question में कुछ बचा ही नहीं है, ऐसे कैसे सर, इदर दिखाता हो मैं आपको, सुलो, यह देखो मैंना सेम च रिखाता है, interest, वेटई एवरेच, तो डिवेंचर, टो पुरे साल के बाकार प्राऊस्चरने ता, 60,000,00 in to 9%, मैं हम्योंक धो बपना दिया, interest का और बारिक का, तो interest 30,000,00 in to 9% धो 12 by 12, फिर और डिखाव, पहला, interest कृटलों कि अलो आग का, मैं बोलू, 4 lakhs का लोन, फॉर 9 म तो मैंने लिखा 4 lakhs का लोन for remaining 2 months 15% उसके बाद मैंने लिखा 8 lakhs का लोन for 1 month 15% 8 lakhs का लोन for 1 month 15% तो मैंने overdraft का लग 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 interest निकाल लिया सबका ये मुझे total interest मिल गया अब boring कैसे निकालोंगा exactly ये हैं चाप दो और rate निकाल दो rate खटा दो तो 30 lakhs into 12 by 12 4 lakhs into 9 by 12 4 lakhs into 2 by 12 8 lakhs into 1 by 12 ये आपकी total boring मिल गया आपको weighted average interest divided by boring मिल गया आपको rate और आनम के यह साब से सबको समझा मैंने कैसे किया है अब ये जो ये एक तरीका आई से करने का जाए उनने 12 मेने के यह साब से निकाला हुआ है किसके साथ से निकाला बारा मेने के साब से अब एक और तरीका इंका करने का जाए बारा मेने के साब से निकालते तो फिर कैसे निकालते सर इन लोग क्या करते है इन लोग बोलते current year में काम चला सब्टेमबर से तो इन लोग 4 महिने ही मानके चलते हैं, ठीक है, 4 महिना मानके चलते हैं, बोलते हैं, यह 12 by 12 मत करो, इसको आप 9 by 12 मत करो, आप ऐसा बोलो, September तक चलिते न, तो 1 by 12 यहां रहेगा, 2 by 4 यहां रहेगा, 2 by 4 यहां रहेगा, 1 by 4, मतलब सब कुछ 4 महिने के टर्मस में निकालो, ठीक है, तो दोनों correct है, मुझे लगता है, कोई भी एक पढ़के जाओ, और exam में वही करके आना, तो मुझे लगता है, जब suggested में पहले यह दिया वा था, 12 के इसाब से, तो आप यह भी हमको नहीं पता है, क्या लाएगा suggestion में नई वाले में, तो यह कर सकते हो, अगर आपको question number 2, suppose मेरे पास एक qualifying asset है, ठीक है, जिसका loan मेरे लिया September के अंदर, ठीक है, अब क्या बोलता है, इसका cost of capital 11% है, ठीक है, और total borrowing cost 0.5CR है, अब एक बात ध्यान रखना, इन्होंने क्या दिया हुए, खर्चे incur करने के दो तरीके होते है, एक तो जितना खर्चा accru हुआ वो दि किया हुआ है, ठीक है, तो अगर आप, अब आपन क्या बोलते है, cost of construction बता होड़ साल कितना खर्चा incur किया है, अकुरू इतना हुआ है, लेकिन पे अलग तरीके से आपने किया है, अब मैं कोन से खर्चे पर borrowing cost capitalist करो, क्या मैं advance को consider कर सकता हो गया, तो आपको याद रेका मैं कर बाया था भी, illustration number 17, इसमें देखो, advance to supplier दिया था, क्या मैंने advance to supplier पर borrowing cost निकाला था, मतलब advance के बेसे आप निकाल सकते हो, because हमको ये देखना है, खर्चा कितना हुआ और कब हुआ है, खर्चा कितना और कब हुआ है, वो देखना होता है, तो अब जब इसको solve करोगे, तो question में अपने को दोनों तरीके से पूछा हुआ है, बोलता है, पहले, accrual के इससाब से borrowing cost निकालोगे, तो कितना आएगा, advance के साथ है, तो कितना आएगा, दोनों देने का पहले, फिर बताने का appropriate ज्यादा कुन सा है, तो फिर ये बोलनेगा कि advance वाला ज्यादा appropriate है, because हमको payment basis प और चला है 31st March तक ऐसा माल लेते हैं, तो September, October, November, December, Jan, February, March, 7 महीने, तो बोलनेगा into 7 by 12, बराबर October में खर्चा किया, तो इस पर लगाओगे 11% into 6 by 12, November में किया, तो लगाओगे into 11% into 5 by 12, उस तरीके से करना है आपको, तुमकर समझ पढ़ते है किस तरीके से करना है, बड़ा कौन चा है, तो देखो, आपको solution देखना है, यहां दिखाता हूं, यहां देखो, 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 आँ खुला रखके देखो, कहा गया, ओले मिला बाबू कहा गया, यह रहा, यह रहा, देखो, accrual के base पर भी निकाला है, payment के base भी निकाला है, कुछ नहीं, खर्च option number 3, एक बार आप रिफर कर लेना, simple सा है, वो phase wise काम complete हो रहा है, तो यादे मैंने बताया था, जिस phase का काम complete हुआ, उतने phase का boring cost बंद कर देना, तो पहले phase 1, phase 2 का 6 मिना काम चला, तो उसका 6 मिने का interest काप्लाइस करना, phase 3 phase 1 का 12 मिना काम चला, तो उसका 12 मिना काप्लाइस करे क्या बोलता है, exchange loss on foreign loan, अब हुआ क्या, आपने foreign का loan लिया, ठीक है, आपने क्या लिया, foreign का loan लिया, ठीक है, AK Limited ने loan लिया, और qualifying asset 10 lakhs रुपीस का, US bank से लिया 5% के इसा आप से, फर्स तारिक को लिया, similar loan अगर इंडिया में लेते तो 12% का पढ़ता, बाहर से लिया तभी सस foreign loan लेते हो, मैं मानता हो कि you have taken for a qualifying asset, तो जो interest पे किया, वो तो capitalise होएगा, interest कैसे निकालोगे, foreign loan पे, $10,000 into 5%, अब जब interest पे करते हो, तो first day पे करते हो, last day पे करते हो, last day पे करते हो, बराबर तो last year के year end की rate से multiply करना, बराबर तो इतना interest आप capitalise कर सकते हो, जहाँ कोई दिक् loss कितने का हुआ, $10,000 पे, $5,000 का loss हो गया, मतलब मेरा loss हो गया, $50,000 का, ठीक है, अब इस में से, standard company बोलता है, मुझे इसको भी capitalise करना है, अब यह allowed है की नहीं है, to sum extend it is allowed, अब कितने extent, वो बोलता है, यह बताओ, अगर भारत से loan लेते, इंडिया से, तो कितना interest भरते है, तो मैंने बोला, अगर मैं इंडिया से loan लेता, $10,000 का, तो मैं first day पे लेता, तो 70 के साब से लेता, मतलब इंडिया से मैं 7,000,000 रुपी का loan लेता, इस में से, मुझे 12% का rate लगता, तो मुझे कितना loan interest लगता, 7,000,000 into 12%, that is 84,000 का मेरे को interest लगता, बराबर, अब इतना पुर कर दिया, तो मैं बोलूँगा, इस में से हमको, 84,000 minus 37,500, that is, बचा हुआ कितना है, 46,500, से इतना ही exchange loss, आप capitalized कर सकते हो, इतना ही exchange loss, आप क्या कर सकते हो, capitalized कर सकते हो, तो बोला अब देखो इदर, अब कैसे निकालने का सुन लो, loss इतना आता, तो पहले बताओ, maximum loss लोगत इतना ही capitalized, तो मैंने बोला, भाई, भारत से loan लेते, तो इतना interest भड़ते, बड़ इस में से इतना तो अल्वडिया लाओ कर दिया ना मुझे, तो या तो मैं इतना ही capitalized कर सकता हो, बाकी बचावा जो loss हो, profit and loss में जाएगा, सब को समझा, ठीक है, अब एक ऐसा question, जो मैं कर हो आपको, अच्छे जा करके जाना भाई, sold example के format में कभी भी पूछ सकता है, ठीक है, अब इसमें क्या है, first time में gain नहीं आता, first time में loss ही आता है, बाद में जाके gain आता है, तो यह मज़ेदार question है सुनना, तो सब्सक्राइब के बास loan था, 1000 का, 4% पर rate चल लिए foreign में, आज की rate conversion की 40 है, year end पर 50 है, ठीक है, अब कैसे करेंगे, सबसे पहले, यह निकालने का, foreign loan पर कितना interest लग रहा है, loan लिया, rate और year end की rate, यह interest, capitalize करने पर कोई दिक्कत है अपने को, नहीं, तो यह तो capitalize करेंगे सर, add to the cost of asset, ठीक है, उसके बाद, जो exchange loss है, उसका किया, यह exchange loss जो 10,000 का है, 10,000 का loss आया कैसे, 40 से rate 50 होगी, बढ़ की loss हो गया मेरको, तो रुपीश 10,000 का loss आ गया, अब इसमें से में कितना capitalize करूँ, simple, भारत में loan लेते तो कितना interest लगता, तो भारत में loan लेते, तो 40,000 का loan लेते, और भारत में rate चल रहेती 12%, तो भारत में loan लेते, तो 4,800 का interest के अंदर, का जागा बाकि एक्षेंज लॉस, प्रॉफिट लॉस के अंदर, अरे यस और नो, पर्फेक्ट है सर, आगे बढ़ो, अब इसी के अंदर, एक साल के बाद, ये सीक्वेल बन गया, भाई, कटप पने भावले, क्यों मारा, आओ इदर, एक साल के बाद बोलता है, अब एक्षेंज रेट, 50 थी, 50 से होगे, 48, अब अगले साल, मेरी रेट कम हो गई, तो मुझे गेन हो गया, अब कैसे करेंगे, पहले तो जो उस लोन पे, एक साल का इंटरस्ट है, वो तो कैपिलास करना ही है, 1000 इंटू 4 परसंट इंटू उस ताइम का रेट, ये तो कैपि अब जो गेन हो गया, मैं उसका क्या करूंगा, गेन हुआ 2000 का, नॉर्मली गेन जाता है प्रॉफिट इंटरस्ट के अंदर, लेकिन स्टैनर्ड क्या बोलता है, इसी लोन पे, पिछले साल ही, तुमने लोस का गाना गाकर, क्या किया था, कैपिलास किया था, तो अब गेन हो अब गेन होईगा, तो अपने को एसर की कॉस्ट से माइनस करना पड़ेगा, क्यूंकि ये गेन, पिछले लोस से कम ही है, तो आप पूरा का पूरा गेन, असर की कॉस्ट से क्या कर दोगे, माइनस कर दोगे, अगला बढ़ जाते है, अगर सपोस एक्शेंज रेट, 44 होती तो, ये 3rd year में नहीं जा रहा है, ये case A का alternative है, मतलब समझ लो, loss हो गया, इतने का, अब भूल जाओ, case A नहीं होता, case B होता तो, तो आपको गेन 6 रुपे का होता पर लोन पे, तो इस case में क्या होता, जो लोन पे interest है, वो तो capitalize करोगे, वहाँ कोई दिक्कत ही नहीं है लेकिन जो gain हो रहा है, अब gain 6000 का हो रहा है, अब मैं पूरा 6000 cost suggest नहीं करूँगा asset के, इसमें से मैं से 2800, asset की cost से minus करूँगा, बाकी जो gain है, वो मेरा profit and loss में मीठा मीठा चला जाएगा, clear, ठीक है, उसके बाद case C, अब case C में क्या है, अगर exchange rate 44 हो जाती, क्या हो जाती, 44 हो और ये भी बोला है कि पिछले साल ही आपने 600 की borrowing भी repay कर दी, 1000 डॉलर की borrowing थी, उसमें से आपकी outstanding सी 400 डॉलर की borrowing बचिये, 600 डॉलर की borrowing आपने repay कर दी, अब इसमें interest कितना capitalise करोगे, येडे के तरह 1000 डॉलर मत लेना ना, यहां आएगा सिफ 400 डॉलर, उसमें 4% और आजकी rate, इतना capitalise करोगे, अब इस पर जो gain आएगा, ये जो gain आएगा, ये सिफ 400 डॉलर पर आएगा, बराबर, अब इसमें से मैं कितना asset की cost से adjust करूंगा, तो don't compare this 2400 with 2800 of loss, नई, 2800 का loss, 1000 डॉलर पर आया था, वो जो gain आया है अपने को 2400 का, वो सिफ 400 डॉलर पर आया, तो मैं क्य करूंगा, comparable ही नहीं है, तो पहले आपको निकालना पड़ेगा, equivalent portion of exchange loss, अगर मुझे 2800 का loss, 1000 डॉलर पर आया है, तो equivalent loss, 400 डॉलर पर कितना है, इतना है, बस इतना ही maximum gain, आप asset की cost से less करोगे, बाकी gain आपका जाएगा profit and loss में, मैंने revise कराने का कोशिश किये, लेकिन ये question प् अगर तुमारे पास नहीं है, ठीक है, ध्यान रखना, चलो, तो ये इसी के साथ अपना क्या खतम हो जाता है, index 23, प्यारा प्यारा हो, मीठा मीठा, मैं बोल रहा हूं, मिरको पाउने दो बज़े दिख रहा है, तो मानो ना मानो, मिरको दिख रहा है, अच्छा, एक और एक अधर, तो वह पाट देख लेना, प्रीज, क्लियरे वाला पाट, index 23 का, वह आटीप वाला question, मैं mark करा रहा हूं, आप भी लिखो उधर ही किदर, ताकि आ भूलो नहीं, मतलब जब सेल्फ करोगे तो एक बार देखना है, उस question को आपको बहुत शांदार question हो भी, और ICI के आपने क्या भूल गया सर अरे, ङरे और इसार से, इसको भी क्या कर दिया आपने, सरक सरक कर दिया, तो कुझे से, इन्डेस हो गया है सर, 16, 38, 40, 36, 105, 41, 12, 28, 10, 37, फिर आपने वन किया था, उसके बाद ब्रेक के बाद आपने 19 किया, फिर आपने 20 किया और firm時候 23 किया, रुक न नहीं है चलते जाना है लेकिन आपन जितना कर पाएंगे करेंगे तुमने प्रॉमिस कहता ना आपन जितना कर पाएंगे करेंगे भाई तो बैठो मैं साथ फटा-फट से आजाओ अब मैं अगला इंडेस जो इंडेस तुम छोड़ोगे मुझे करवाना दो भाई उसको ठीक है तुम तुम्हारा सुनो तो तुम तो रोज सब सब चैट बॉक्स में अलग अलग चल रहे आप सर यह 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 करवालू मैं करवादा सर ठीक है तुम किता भी चला लो मैं अब दो चा छोटे इंडेस लेनों तो फिर बड़ा इंडेस लेनों ठीक है चलो बड़ा फट से आजाओ अपन घुम फिर के जम मार के आ रहा हूं मैं सुनलो अरे कराने दो ना मेरे को तुम रूकी नहीं रहे हो तुम बोल बाद में कराता हो हो गया तुम्हारा देना मेरे चलो वेरी गुड गंजा बुक पर आओ अब स्टार्टिंग से मुझे आत करने दो एक आपका यह आजाओ फटाफट से अभी इदर आजाओ फटाफट से अभी इदर आजाओ फटाफट से अब बहुत सिंपल सा इंडेस है जो भी रेलिवेंट पाटे करा रहा हो करके थको नई करोगे तो चलेगा जिन्नासनो ओसलो फैर फैर वालू का मतलब क्या हता है इंडर प्राइस इन्टिंट पार्केट पार्डिश्मेंट एट मेशरमेंट डेट ठीक ऐसा समझ गी आमको अब पेर वैलू एट इनिशल लिकेशन क्या होती है यह भी ध्यान लखना तो फेर वैलू डे वन पे फेर वैलू और कॉस सेमी होता है देखो फेर वैलू होते है एक्जिट प्राइस दो तरगी इसके अदर कि यह वन पे तो फेर वैलू टीपी सेम होता है वह राबर हां कुछ कुछ केस में फरक हो सकता है फेर वैलो टीपी के अंदर जब रिलेशनशिप हो जब सीएफाई हो उस केस में टीटमेंट डिसकषा आपन ने वंजरन एन के अंदर की हुआ है बराबर बडो करता है कि normally वो day one पे same ही होता है ठीक है उसके बाद तो इसमें काम की बात है वो इदर आ जाना principal market most advantageous market principal market most advantageous market अब इसकंदर क्या होता है सुन लो suppose में बाद reliance के shares है ठीक है अब reliance के shares NSE और BSE दोनों पे होते हैं trade NSE और BSE दोनों पे होते हैं trade तो अब मैं कौन से वाली price को मानूंगा मेरी reliance के share की fair value अब आप लोगे same value तो होता है minor पैसे का फरक होता है तो उस case में पहला preference देंगे principal market को जीदर वो जादा volume में trade होता है very good answer Ritesh Muskan Avani very good यार very good प्राची very good everyone तो principal market मतलब जीदर वो जादा volume में होता है trade उसका बलता है principal market बराबर तो अगर मेरे को लगता है मेरा NSE में जादा trade हो रहा है तो NSE के जो value है वो होगी मेरी fair value अगर मुझे लगत तब BSE में जादा trade तो BSE की जादा value होगी अगर आपको नहीं समझता कि principal market क्या है दोनों market में equal value में trade हो रहा फिर तो आपन लेंगे most advantageous market अब इसको आपन निकालेंगे कैसे तो इसको करने के लिए मेरे पास वो है रुको मैंने बढ़िया बढ़िया चार्ट मना रखे तुम्हारे लिए मुझा मुझा कोलना बढ़ेगा क्या अरे चल ले भाई चलो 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 नए खाब बुले बं बं बो ले सुनो इना देखो if principal market is not available तो वी विल उस most advantageous market अब इसको कैसे करेंगे सब वो दो market है market है market भी selling price दिया हुए transportation cost दिया हुए transaction cost दिया हुए most advantageous मतलब जहां बेच के ज़्यादा पैसा मिलेगा ठीक है तो selling price में जित्ते भी cost दिये sum minus कर दो मैंना sum minus किये मुझे market A में बेच के ज़्यादा पैसा मिल रहे तो ये हो गई मेरी most advantageous market लेकिन अगर आपसे ये पूछ ले कि most advantageous market की fair value किया है तो fair value निकालते समय सिर्फ selling price में से transportation cost minus करना मतलब आप इसमें दो step है पहला most advantageous market ढूणने के लिए सारे cost minus करना और जो higher value है वो आपकी most advantageous market लेकिन अगर आपको ये पूछे कि most advantageous market की fair value किया है तो उसके लिए आप क्या करोगे selling price में से सिर्फ और सिर्फ transportation cost minus करना transition cost minus मत करना अगर मैं पूछू market एकी fair value किया है तो बोलोगे 103 minus 3 that is 100 रुपीज ये मैंने दो step procedure यहां लिखा रहा है ध्यान दगना ये वाला पाट ठीक है तो 100 रुपया मेरी fair value हो जाएगी उसकी ये हो गया principle market और most advantageous market मज़ा आगे बढ़ो उसके बाद fair value rules for non financial asset इसका मतलब बोता है PPE जैसा अगर आपको कोई PPE बगेरा है तो उसके लिए कुछ fair value बताएगा क्या rule बताया है सुरनो मेरी बाद ध्यान से वो बोलता है अगर आपके पस कोई PPE है तो उसकी fair value क्या होगी तो बोलता है इस case में आपको ये देखना पड़ता है कि उसका highest and best use क्या है सपोज मैं अपने PPE को studio की तरह भी use करताता हो बना सकता हो कलब बना सकता हो या आपी beauty parlor खोल सकता हो beauty parlor में सबसे दाधा पैसा है तो यही इसकी highest and best use मान के इसकी fair value मानी जाएगी हाँ अगर सपोज government बोलता है कि beauty parlor नहीं खोलने का है ना तो जो next मतलब ये बैं कर रखा है क्यूं बोलते है तुम्हारे जाली चेहरे किसको देखने नहीं है भाई फरजी चेहरे मत दिखाओ सचा ही दिखाओ तो जो next best use है उसको मानेंगे इसकी fair value त्यान रखना और अगर तुमको समझता ही नहीं है कि इतनी सारी possibility है तो जो तुम्हारा existing use है उसको मान लेना best use ठीक है वो clarification मगरा दिया हुए उसके बाद आखिर मात है fair value rules for equity instruments ठीक है अब क्या rules है इसकंदा सुन लो ये भी आपको चार्ट से हो जाएगा इतना सबसे पहले अगर आपको equity shares है investment है जो भी है आपने issue किया रहेगा या आपने किसी और में invest किया रहेगा जो भी है तो इसका fair value आप कैसे ढूंड़ोगे तो शायर trade नहीं हो रहेगा active market पे तो जब active market का खुद का प्राइज नहीं है तो you will use fair value hierarchy है ना fair value hierarchy अब hierarchy में क्या है खुद का प्राइज नहीं है तो आपन use करेंगे सबसे पहरा level 1 input इसके अंदर क्या करते है आइडेंटिकल company का price use करने का try करेंगे अगर वो भी नहीं है तो level 2 में जाना similar company का use करने का try करेंगे अगर वो भी नहीं है तो level 3 में जाना valuation technique जो आप SMMA सिखते हो ना discounted cash flow model, golden growth model dividend discount model उसके अपन through fair value निकालने का try करेंगे इसका मतलब fair value rules कब जाने का जब खुद का active market नहीं तब जाने का active market है तो जाना ही मत खुद का active market नहीं तो जाएगे fair value में पहला preference किसको देंगे it is but obvious level 1 input को देंगे ये नहीं है तो level 2 को देंगे फिर level 3 को देंगे, level 1 input माते identical, level 2 में आता है similar सबको समझ पढ़ता है ये वाला बात समझ आता है sir very good अब इसमें थोड़ा ओर detailing दिया गया है identical company को level 1 को बोलेंगे जब आपने उस company का data without any adjustment use किया है अगर उस company का data आपने छोटा मोटा adjustment use करके use किया है तो वो level 1 ने level 2 input बन जाएगा और अगर इसी company का data आपने बहुत सारे adjustment करके अपने हिसाब से consider किया है तो ये level 2 ने level 3 input बन जाएगा ध्यान रखना similar वाले case में वो शुरू होता level 2 से ही है तो similar में अगर as it is data use किया है तो level 2 input मानेंगे अगर छोटा मोटा adjustment गया है कैसा ब adjustment किया level 3 मानेंगे ध्यान रखना करने का जरूवत नहीं है अब आजाओ इसके questions के उपर अब इसके questions है ज्यादा तर ऐसे है जहां directly question करोगे तुभी समझ चाहता है concept नहीं आएगा तुभी चल जाएगा बट फिर भी आपने concept हो कर लिया सारे के सारे अब आजाओ question के उपर क्या बोलाओ illustration number 4 ठीक है चलो अच्छा एक बाद आपको बता दू मैं आप सब लोग index 21 की चिलन चिली कर रहो 21 मैं करा हूंगा तुमको 10 से लेने का जरूवत नहीं है उनको मेरे पर भरोसा है मेरे को भगवान पर भरोसा है ठीक है चांती होगे अब सुन लो illustration number 4 ठीक है suppose मैंने ABC के shares acquire किये 5% के ठीक है 5% acquire किये कितने में 10 CR में acquire किये very good तो मैंने किसी company में invest किया जब invest किया तब मैंने 5% invest किया था मुझे उसकी आज की fair value चाहिए किसकी fair value आज की fair value अब आपन कैसे करेंगे सुन लो तो बोलता है based on observable input the ABC identified a similar transaction हमने similar transaction के लिए कुछ देखा मतलब market में transition हुआ है जिसमें किसी company ने same company के shares इतने में खरीदे है अब वो fair value निकालने के लिए इन्होंने एक वो यूज किया था फैक्टर comparable company method के एक factor use किया कि enterprise value divided by EBITDA is equal to 8 कितना है वो मिलके आता है 8 rupees ठीक है अब और अपने को बोला हुआ है कि EBITDA कितना है EBITDA is 40 rupees यह 40 rupees है बराबर तो आप बुद्धी लगाओ अगर आपको इसका factor दिया हुआ है EBITDA दिया हुआ है तो क्या आप cross multiply करके enterprise value निकाल सकते हो enterprise value क्या होगी आपकी 8 in to 40 मतलब जिस company में आपने 5 टका invest किया उस पूरे company की value मिल गए अपने को 320 अब अपना investment इसमें पूरा फुड़ी न अपना 5% investment है तो बोलने का into 5% तो कितना आपने investment का value भाई 16 16 आगया की नहीं आगया आगया सा 16 16 करोडा जो भी बोलना है बोल दो अब वो बोलता है क्योंकि अपना stick छोटा है तो दो discount apply करने हैं एक apply करना liquidity discount और एक apply करना है NCI का discount तो भाई discount है तो discount मतलब less करना है तो दो बार 5% less कर दे मतलब 10% less कर दे इसमें से तो आप 1.6 इसमें से less कर दोगे तो कितना बच्चा 14.4 यह आपकी होगे investment की आज की value समझ गया यह वाला part खतम होगी इसकी कहानी आगे आ जाओ illustration number 5 यह तो उससे भी simple है सुनलो क्या बोलता है 5 सल के cash flows दे रखा है मैं बोलू cash flow देखा नहीं के 2.15 और present value निकाल देना है इसकी तो year 1, year 2, year 3, year 4 year 5 में cash flow भी दे रखा है और terminal value भी दे रखा है यह सब देखके SM याद आता है का तुम लोग को नहीं यादा आता है very good सुनलो अभी फिर cost or capital दे रखा है तो discount कर present value निकाल फिर क्या बोलता है इसमें से total debt का value है 1465 total company के value में से debt वालो का value जो भी है minus कर देना surplus cash balance पड़ा है add कर देना assert है add का liability है minus का simple है तो मैंने present value निकाला मेरे को इतना आ गया debt का value minus किया cash balance add किया ठीक है इससे मुझे सिभ equity का balance मिल गया अब divide by number of shares कर तुझे per share का value मिल जाएगा simple खतम कहाँ इसके विए उसके बाद 7 एक बार देखने ना 7 बड़ा simple है 8 ओ भाई 8 मतलब है मेरे को question field दे रहा है पता नहीं क्यूं ठीक है 113 से पूछता रहेगा तो पूछ लेगा ठीक है कब से टहल रहे किदर उदर कभी ना कभी आई जाएगा बढ़िया question है कराऊंगा ऐसा मज़ा आजएगा तुमको सुनलो अब इसमें पूछा के पहले वह समझने का ट्राय करना हम कभी कभी कहते ना कि हमको PPE में वह 10 साल के बाद decommissioning incur करना है 10 साल के बाद suppose मानलो decommissioning incur करना है 100 करोड रुपया अब यह question में तो मैं इसको present value पे ले आओंगा तुम समझ रहे हो क्या तो आपको सिखाएगा 10 साल के बाद सब कुछ value incur करनी है तो पहले यह निकालना सिखाएगा यह वह fair value है बराबर present value पे लाना तो बसाड़ सिंपल है इसको आपन 10 साल से discount कर लेंगे यहाँ भी ऐसा ही कुछ दिया हुए ठीक है अब सुन लो कैसा बोलता हूँ जो question में बोला हूँ चुपचप करते हुए जाना हूँ सबसे पहले बोलता है कि market participant वगरा ठीक है कुछ labor cost है खर्चा दिया हुए खर्चे का probability दिया हुए खर्चा into probability खर्चा into probability उसके बाद बोलता है labor के अलावा और कुछा खर्चा है overhead cost है जितना labor है उसका 80% बराबर तो labor जितना है उसके अलावा profit पर markup दिया हुए कितना markup दिया हुए profit के ओपर 20% तो बोलता है जितना भी खर्चा के उस पर markup 20% लगा देना तो total खर्चा निकाला उस पर 20% का markup लगा दिया जो बोल रहा है वो करते जाने का चुपचाब ठीक है आगे उसके बाद फिर क्या बोलता है वो हाँ बोलता है risk that the cash flow outflows might differ from those expected including inflation excluding inflation वगेरा कुछ दिया हुए तो बोलता है premium add करना 5% का जैसे discount minus करते है वैसे premium क्या करना पड़ेगा add करना पड़ेगा तो मैंने add कर दिया premium किदर गया total amount पे premium लगा दो चलो फटाबड add कर दिया उसके बाद क्या बोलता है अब बोलता है कि inflation भी तो लगेगा 4% का inflation 10 साल तक तो अब inflation को कैसे consider करते है inflation को आपन अगर 4% 10 साल तक है तो ऐसे निकलता उसका factor 1.04 raise to 10 करके तो यह कैसे करो एक LC पे आता रहेगा न 1.04 into equal to 9 बार दबाना क्यूंकि जब आप first time equal to दबा तो दो बार हो चुका रहता है तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तो आता है is equal to 1.4802 आया इतना 1.4802 जितना भी आपका premium के बाद का amount था उस पे यह inflation का factor लगा दो into 1.4802 समझा यह आपको value मिला है D commission का 10 साल के बाद का कब का value मिला है 10 साल के बाद का कैसे मिला सर अरे 10 ता के inflation आड़ गया आपने 10 साल के बाद का value मिला अब आपको नीचे ना दो factor और दे रखे एक बोला हुए risk free rate एक बोला हुए risk free rate और एक आपको दिया हुए credit risk का premium यह ना capital asset pricing model उसके क्या पते आपन कभी discounting factor निकालते है यह ना rm plus rf minus rm तो यह rf है और यह rm minus rf है तो यह तुमारा वह हो गया 8.5% का discounting factor है sir क्यों दिया हुए यह आरे वह 10 सल के बाद की value है ना उसको आज के time में लेकर आओ तो 10 सल से discount कर दो sir divide by 1.085 raise to 10 मैं तो बोलता पूछलो सौमाक का एक बार मैं तो ICI को request कर आओ मैं बना तो पूछता हो सौमाक का लेकिन तुमको question बनाने के लिए तुमको पहले से यह बनना पड़ेगा थोड़ो नहीं पूछूंगा सुन लो कर लोगे न वो question भाई exam में आ तो आरे कर लोगे न क्योंकि एक के हवाई साब के दर हो वह वाई साब इदर हो चलो बोलता है असेट दो different market में trade हो रहा है एक Mumbai market है, Kolkata market है दो case पूछा हुए है बोलता है what would be the fair value if Mumbai market is the principal market, बोलता है Mumbai की market principal market है, बताव fair value क्या है तो यह है मेरी fair value 290 रूपीज उसमें से transaction cost है, fair value निकालने के लिए कभी भी transaction cost consider मत करना, हम सिर्फ transportation cost consider करेंगे, तो 290-30 कितना आएगा 260, तो पहले वाले answer है 260, अच्छा उसके बाद बोलता है what should be the fair value if none of the market is principal market जब कोई principal market नहीं है तो मैं क्या लूँगा most advantageous market, most advantageous निकालने के लिए पहले sub minus कर तो Kolkata और Mumbai का उन्हों sub minus कर खुदी दिया हुए सब minus करने के बाद value आपकी बरस्ती है 230 यह खुदी दिया हुए मैंने निकाला नहीं है ठीक है अब most advantageous मिल गया अब Kolkata का fair value कैसे निकालेंगे 230 fair value नहीं है इसमें भी सिर्फ selling price और less transport वाला cost 250 इसकी fair value आ जाएगी तो मैंने 250 लिगदी इसकी fair value बराबर देको बोला हुए जब principal market लोगे तो 260 most advantages market लोगे तो Kolkata लोगे Kolkata क्या advantages लेकिन fair value क्या रहेगी only fair value minus transportation cost that is 250 आ जाएगी sir उसके बाद अब और क्या बोला हुए सुन लो if the net realization after expense is more in exports say 280 but the government allows only 15% of the production to be exported out of India discuss what would be the fair value in such a case उस case में fair value की क्या होगी तो उस case में मुझे बताओ export की market क्या आपकी principal market बन सकती है नहीं बन सकती क्यों principal market वो होती है जहां आप जादा higher volume में trade करते हो यहां आप सी 15% export कर सकते हो बाकी 85% domestic में खिलना पड़ेगा आपको तो indirectly hint दिया है कि export market cannot be the principal market तो export market की value अपने लिए काम की नहीं है तो फिर principal market कुन सा है अपने लिए domestic market अब domestic में दो है Mumbai को लगता उसमें से यह नहीं बोला है कुन सा use करेंगे बस यह बोला है कि export market तो principal market नहीं हो सकती है जान लखना तो यह अपना question कुन सा था यह अपना question था question number one mtb rtb पाश्रेजब का इसके भी कहानी होगे खत्म रफादफा हो गया अब है अब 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 सरक सरक करने का time नहीं है फटा बट से आओ ले इसके पूरा पे लेवाल इंडेस पे 108 पर आजा फटा फट से 108 तुमको धेला ता यह अंदर से पिछले बार आया था वह 16 माखका तो इस बार तो नहीं आएगा उसके पिछले बार भी आया था वह यह यह पॉलेशी जादा काम नहीं करती हा लेकिन मुझे पूछो करते है थोड़ा कम लगता है मुझे इसका आने का चांस बड़ ठीक है तो इसमें क्योंकि अपने को जादा एक फ़र्मेट वाला क्वेस्टन है वह तो आ चुका सुला माखका तो उसके थोड़े रीपीट होने के चांस कम है तो बी ऑनेस्ट बराबर लेकिन जो बाकी है वह आपन कवर कर लेते फिलाज से फटाफट से एक बर सुन लो क्या बोलता ऑपरेटिंग सेग्मेंट के अंदर ऑपरेटिंग सेग्मेंट का मतलब क्यों होता है जो भी आपका CODM एरियास रिव्यू करता है जैसे फर एकजांपल लाइंस कमपनी में CODM कौन है Chief Operating Decision Maker वह है मुके शम्मानी जी बराबर तो जो भी एरियास मुके शम्मानी जी रिव्यू करते है उसको बोलते है उपरेटिंग सेग्मेंट मुके शम्मानी जी बोलेंगे जीयो का मुंबए का DAYटा लाओ पुने का लाओ देनली का लाओ जीयो में सिर्फ और सिर्व मिल लौ इसाब होगी ऑपरेटिंग सेग्मेंट क्या है कोंपरेटिंट ऑट उप्तिटी डट सेग्मेन का अलक से इंकम और expense वगेरा रहता है regularly reviewed by CODM और उसके regarding अप्पस information available है तो ऐसे बहुत सार operating segment रहेंगे बराबर लेकिन अब इसमें बहुत सारी ज्यान की बात की हुई मैं काम की बात कर रहा हूँ इसके अंदर operating segment कौन से report करोगे तो इसमें 3 step है पहला operating segment निकालो बहुत चारे फिर यह देखो इसमें सा आप कुछ aggregate कर सकते हो किया जैसे for example अभी पारले जी कंपनी है इसमें cream biscuit को उनसा orange flavor, mango flavor, strawberry flavor, chocolate flavor, pineapple flavor अब है तो उसमें बिस्कित इनायर तो इसको आप एक single segment मान सकते हैं यह नहीं कि orange flavor का segment अलाग, mango flavor का segment अलाग, ऐसा नहीं करनेगा तो उसको बलते aggregation तो पहले segment उन्ड़ो फिर देखो को similar segments है तो aggregate कर दो अब यह इसके अंदर आप report कितने करोगे उसको बलते reportable segments जैसे for example आप इतने सारे बच्चे हो ICA ने बोला आ जाओ, CA में register करेंगे अब आप में से सबको थुना report करेगा, सबको थुना pass करेगा 10%, 15% उसको बलते reportable students, pass वाले students reportable segments, अब समझा आ गया सर तो जितने segment आपने identify किये उसमें से report कितने करेंगे तो यही सबसे important है अभी तो उसको reportable बनाने के लिए अपने को क्या करना होता है कुछ criteria दिया गया है जो भी segment दे criteria meet करेगा उसको बोलेंगे reportable segments अब हम कैसे report करेंगे ध्यान से सुनना तीन criteria दिया हुआ है तीनों नहीं meet करना है, तीनों में से कोई एक ही meet करना है कितना तीनों में से कोई भी एक ही meet करना है उसको बोलता है reportable segments सबसे पहले अगर कोई भी segment reportable है जिसका revenue sales, internal, external दोनों combine करना और किसी भी segment का 10% से जादा 10% या उससे जादा आता है sales for example, मैं एकदब मस्त आपके लिए वो लेकर आए उनको बना के रुको यह रहा यह आए पड़ बन दो जाएगा भाई reportable segment अब देखो जैसे quantitative thresholds है मेरे पास अभी मेरे को इतना सारा segment है मेरे पास अब मेरे को सब का internal revenue दिया हुए, internal मतलब यह आपस में sales करते रहेंगे और external revenue third party को sales करते रहेंगे तो पहले सारे revenue को total निकालो internal का total है 250, external का total है 2500, total कितना हो गया 2750 इसका निकालो 10% तो कितना है 275, अब जिस भी segment का internal external मिला के 275 या उससे ज्यादा है उसको report करना है क्या A का है, नहीं, report नहीं करेंगे B का, दोनों मिला के देखना 150, 200, 350 हो गया ज्यादा है, रिपोट करेंगे C करेंगे, D करेंगे, E नहीं करेंगे, F नहीं करेंगे समझा, यस यह पहला criteria है, यह पहला threshold है ठीक है, उसको बोलते है revenue का threshold दूसरा threshold क्या है profit and loss का threshold अब यह समझने के लिए आपको example देता हो, सुन लो इसमें कैसे करोगे तो इसमें क्या होता है, जच जितने भी segments है कुछ में होगा profit, कुछ में होगा loss सारे profit making segment का सिर्फ profit लिखो सारे loss making segment का सिर्फ loss लिखो अब सिर्फ profit, profit add करो और सिर्फ loss add करो मुझे पता, दूनों में से मेरा जादा कुंस है एक बार sign ignore करना तो मेरा सब profits वाले segment गिनके profit add 280, सब loss वाले segment गिनके loss is 35 है दोनों में से whichever is higher लो higher 280 है, higher का 10% लेना तो मैं 280 का 10% लोगा कितना है 28, अब जिस भी segment का profit या loss 28 से जादा है जिस भी segment का profit या loss 28 या उस से जादा है, उसको report इसका 28 से जादा है, report कम है, नहीं करेंगे report loss है, कम है, नहीं करेंगे report 200, जादा है report करेंगे 30, भले ही loss है, फरक नहीं पड़ता 28 से जादा है न, report करेंगे ये report नहीं करेंगे तो इसके अंदर आपन क्या करते हैं, basically profit making segments लेते, loss making सेग्मेंट लेते, दोनों में से, जो भी जादा है, उसका 10% लेने का, और फिर देखने का, जिस भी सेग्मेंट में 28 यह से जादा है, उसको अपन रिपोट करेंगे, इसको बलते है, प्रोफिट लॉस क्राइटेरिया, टेंशन मतलों कोईशन भी कराऊंगा, और आगे बाड ठीक है, यह सब करने के बाद, कुछ सेग्मेंट रिपोटेबल रहेंगे, जो रिपोटेबल नहीं होए, उनको अदर्स में दिखा देने का, अब कभी कभी क्या होता है, रिपोट करने के बाद भी, एक और क्राइटेरिया है, 75% external revenue क्राइटेरिया, बोलते हैं, जितने भी आप सेग्मेंट रिपोट करोगे, उसमें at least 75% external revenue रिपोट हो जाना चाहिए, अब यह कैसे मिलेगा सर, देखो, जैसे मैंने जो एक्जामपल लिया, example number one, example number two, example number three, company को तीनो मिट करने के तीनो में से कोई एक मिट करना है, कोई भी एक मिट करना है, तो जब मैं तीनो में से external revenue cover हो जाना चाहिए, अब मेरा external revenue कितना पहले वो निकालना पड़ेगा, तो यह रहा मेरा external revenue, 2500, इसका 75% कितना होता है, फटा पट से बताओ, तो इसका 75% निकालोगे, तो कितना आता है, 1850, कितना आता है, 1850, अब आपके जित्ते भी reportable segments है, उसमें 1850 का revenue report हो जाना तो मेरे जित्ते भी reportable है, उसमें external revenue 2300 का report हो रहा है, sufficient report हो रहा है कि नहीं हो रहा है, sufficient report हो रहा है, तो मुझे और segment add करने की जरूवत नहीं है, वराबर तो यह बात ध्यान अद्मा, तो एक तो threshold है reportable के लिए, और एक report करने के बात, एको check करना है, वो है 75% revenue criteria, ठीक है, बस, इतना ही इसके अंदर काम का है, बाकी आपको एक बार refer करना तो कर लेना, अब आजाओ question के ओपर फटाव रख से, ठीक है, इंडेस 108 के question के question दो ना, यह आजाओ इदर, इंडेस 108 operating segment, सुलो, अब इसमें कुण से question है, जो काम के अच्छे अच्छे आप कर लोगे तो cover काम बन जाएगा, देखो एक तो वो ही, एक तो simple है, एक तो यही वाला question है, illustration number 12, जो मतलब आ चुका आपके, में 23 में, बट एक बार देखना चाहो, देखके चले जाओ, रिपीट कले तो भरुसानी इनका, ठीक है, यह 16 मक्का पूछा था भई, देख लेना, एक बार format based question है, मैं फिर भी LDR ही बोलूँगा, मैं बो MTP, RTP वाले में आओ, MTP, RTP वाले section के question करोगे तो काम अच्छा बन जाएगा, आपका सुनलो क्या है, एक wholesome question है, एक question क्या पूरा cover हो जाएगा, क्या बोलता है सुनलो, segment है LMNOPQ, ठीक है, अब तीनों दिया हो है, sales, profit, assets, ठीक है, अब कैसे करेंगे, पहले check करेंगे, revenue वाला 4575, इसका 10% निकालो, तो मैं इसका 10% निकाला, 4575 आ जाते है अपने को, ठीक है, अब जिसका भी revenue, internal, external मिला के, 4575 से ज्यादा है, उसको report करना है, क्या इसका ज्यादा है, report करो, ज्यादा है, total मिला के report करो, इसका total मिला के सिफ 4500 हो रहा है, मेरे को 4575 चीए, तो इसको report नही करेंगे, ठीक है, simple, आगे, अब आता है, profit loss criteria, ये बड़ा simple है, सारे profit वाले को अलग, सारे loss वाले को अलग, बराबर, तो ये मेरे, एक, दो, तीन, चार है profit वाले, एल करो, फटाबट से, 3000 प्लस 1500 प्लस 900 प्लस 600, 6000 हो गया, 6000 है सारे profit making segments, सिर loss making देखो, 1500 प्लस 750, 2 to 5 0 हो गया whichever is higher, 6000 is higher, इसका 10% low, 600 आएगा, बराबर, अब जिसका भी profit या loss, 600 या उस से जादा है, वो 10% और मोर बोलता है, तो exact 600 हो का तो भी report करना, तो इसमें तो सभी fall कर जाएंगे, सभी report करना आपको देख लो, ठीक है, आगे, total assets, total assets में कैसा करेंगे, total assets उसका 10%, तो total assets खुदी द 5 है, लाश वाला meet नहीं करता है, simple, तो सारे segments को कोई भी एक ही meet करना था, बराबर तो मेरे क्याल से, एक तो सब नहीं meet कर लिया है, तो सब reportable हो जाते है, ठीक है, ध्यान रखना, अब जब सभी reportable कर रहे हो, तो मेरे को 75% credit check करने का जरूवत है गया, आरे जब सब के शादी कर दीगी, तो दुलन किसका ढूंडोगे फिर, बराबर, खत्म, अब इसमें न, एक और काम, मैंने जो presentation आपको दिखाया न, यह बड़ा simple सा है, मतलब 10% लिया और compare कर लिया, ICA हर case में percentage निकालता है, वो बोलता है, percentage कैसे निकालता है सर, यह आपका total revenue, उसमें से यह revenue कितना comprise करता है, वैसा percentage निकालता है, तो आपको दिखाया percentage form में दिखा सकते हो गाई, ठीक है, वैसा, तो percentage form में दिखाऊ के तो ही better है, बट समद ने कले ठीक है, ठीक है, आगे बड़ो सार अभी, question number 2, यह भी शांदर question है, फटा-फट से देख लो, क्या बोलता है, बोलता है, य A को report करोगे, B को report करोगे, C का नहीं है, D का भी नहीं है, E का भी नहीं है, F का भी नहीं है, G का भी नहीं है, H का भी नहीं है, तो revenue में सिफ A और B आया, ठीक है, profit loss वाले segment, इसमें मज़ा आएगा, सिफ profit वाले देखो, देखो, 1, 2, 3, 4, 5, मतलब 5, plus 15, 20, plus 8, 28, plus 5, 33, plus 7, 40, तो total profit वाले हो गया, 40, आपसे loss वाले देखो, 95, और 5, 100 हो गया, profit वाले 40 है, loss वाले 100 है, whichever is higher, 100 is higher ना, उसका 10% निकालो, तो 10 रूपीज, जिसका भी profit and loss 10 या उसे जादा है, reportable, पहला नहीं होगा, दूसरा होगा, तीसरा भी होगा, 4th नहीं होगा, 5th नहीं होगा, 6th नही दूसरा नहीं, 4th report होगा, बाक्यों कोई भी report नहीं होगा, अब आपने मतलब मोटा मोटी कॉन से report का अगर आप देखोगे, तो, कोई भी अगर 1 मीट का, तो A report हो रहा है, B में हो रिपोट हो रहा है, C भी एक मीट का रहा है, D भी report हो हो रहा है, E, F, G, H, कुछ भी मीट का तो वह रिपोर्ट नहीं हो रहा आप ध्यान से देगो क्रॉस को देखेगा आपको तो मैंने यही चार सिभ रिपोर्ट किये अब क्या करना है सुनना एक्स्टरनल रेवेन्यू निकालो पर टोटल टोटल एक्स्टरनल रेवेन्यू तो मैं बहुत लूँगा 0 मेरे सब से आता है 405 कशस पता देगा 405 उसका 75 पसट लो कितना आता है 30375 Debatte हो कितना रिपोर्ट होना चाहिए not met, ज्यादा report होना चाहता न, तो अपने को और segments include करना पड़ेगा, तो ideally किसको include करे, वो मरजी होती है management की, लेकिन मुझे ऐसा लगता है, जिसका external sales ज्यादा है, उसको report करना चाहिए पहले, बट इन्होंने जब solution दिया है, तो इन्होंने सिर्फ इतना बोल कर छोड़ दिया ह कि अपने को और लोग को include करने की जरुवत है, बराबर कौनसे को include करेंगा यह नहीं बताया है, include करने की जरुवत है, यह बताया है, उनको समझ मैं है, मैंने क्या बोला, यह सर तो include कर लेंगे, आपको चिंता वाली बात नहीं है, ठीक है, तो यह अपना 108 भी क्या हो गया, go तो goa gone हो गया, ठीक है, अब मेरे ख्याल से 2 मिट का breather ले लो, ठीक है, 2 मिट का breather ले लो, मैं थोड़ा पानी बनी मेरे खतम हो गया, पानी भर के आता हो भाई, और आपन फिर 21 से resume कर रहें, index 21, मुझे कराना है, मुझे लगता है, index 21 आ सकता है भाई, देखो मेरे पास समय है, अभी 20-25 मिट और है, मैं खीच लूँगा, चलेगा, खीच हो कहा है, चलेगा क्या, ले लू कहा है, मैं एक दो और index, ले लू क्या, लो ना सरा, हम थो ना मना करेंगा आप तो लो, तो 2 मिट का फटा वर ब्रेक, तो 2 मिट में resume करता हू, index 21 के साथ, ठीक है, yes. झाले उड़着ाता हू, List पुर से लू आप खो लो, तो 3 मिट बाली करतो है, लो क को का भीच को कैसा उना कर दो एक लुगत्ज़ा जासे व lessons. झाल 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 समाइट मिलें पालत्राइ में पाल्य वल्त》 प्रवरियत कि प्रवक्रीष जया प्रवक्राइथ में धएगा मैंद्ये लियुक्टिक, झाटिक बॉस्चुटक्पि से ऊच्कि पीजिद गॉस्ट्छ म blossारों मौ न्या संननि dość टू वन गो इंडेस 21 सुन लो बड़ा सिंपल सा इंडेस है यह भी इंडेस में थोड़ा फील देता है इसले मैं करवा रहा है इसको सिंपल सा रिजन है ठीक है एक transaction, translation of presentation currency और translation of foreign operation into presentation currency ठीक है अब कैसे करेंगे सुन लो मैं आपको overview सबका देता हूँ लेकिन आपन question वागेरा भी इसमें cover कर लेते हैं मैं बता भी दूँगा कॉन से question करके जाना अच्छी तरीके से objective and scope सबसे बले बोलता transaction in foreign currency, translation of FS into presentation currency फिर foreign operation क्या होता है और इसका भी translation आपन currency में करेंगे अपने लिए क्योंकि foreign operation मतलब क्या सबसे मैं parent हूँ मेरे कोई subsidiary foreign की है तो मुझा CFS purpose के लिए subsidiary को भूलना पड़ेगा आचल statement भेज रुपीज के अंदर तो उसको बहुत translation of FS into foreign operation अब सबसे पहले types of currency बो ठीक है तो functional currency किया है sir जो आपका primary economic environment का currency है उसको बलते functional currency एक्जामपल मैं इंडिया में काम करता हूँ कमाता इंडिया में हूँ खर्च इंडिया में करता हूँ तो रूपीज मेरी functional currency होगे primary economic environment बराबर तो मेरी रूपीज चोड़के सारी currency foreign currency ठीक है फिर आते तीसरा presentation currency जि लेकिन कभी-कभी क्या होता है, सपोज मुझे भारगाव से लोन चाहिए, तो मुझे अपने financial को उस country करन्सी में convert करना पड़ेगा न, तो कभी-कभी मेरी presentation करन्सी कुछ और भी हो सकती है, सपोज मेरा कोई parent है जो भार रहता है, तो उसको मुझे अपने financial भेजने पड़ेंग कभी-कभी आ जाता है, वो मैं तुम पर छोड़ रहता हूँ, ठीक है, यह theory वाला पाट, एक question करके चले जाना भाई, अब आता है foreign currency transaction, अब पूरे chapter को है न, मैं तीन partner बाट रहा हूँ, पहले मैं discuss करा हूँ transaction, what is the meaning of transaction, मैंने बाहर गाव से कोई machine खरीद ली, है न, मैंने है rate पर record करना, example लो, सर फटा-फट से इसका, मैं example लेता हूँ, आपके लिए आजा फटा-फट, यह हटाओ, यह राओ, इदर गया भाई है, बताओ iPad भी हैंगोना शुरू हो गया भी तुम्हारे लिया, यह देखो इदर, suppose मैंने है न, इदर, functional currency, रुपीज है मेरी, ठीक है, purchase a machinery worth dollar one lakh, on first September on credit, तो मैं entry क्या मरूँगा, machine to trade payables, अब जब first day record करूँगा, तो मैं जिस दिन enter किया है, transaction उस दिन के rate पर record करूँगा, कर लिया सर, क्योंकि मैं को तो रुपीज में record करना है, अब होता क्या है, अब year end पे क्या किया जाए, तो year end पे जब transaction होता है न, तो हर ए item को classify करना, यह item, यह item monetary है, या non-monetory है, बराबर हमको कैसे माल पेड़ेगा, monetary का non-monetory है sir, तो definition check करने का, अगर कोई भी item के against, पैसा मिलने वाला है, in fixed and determinable units of currency, जैसे trade receival है, पक्का पैसा मिलेगा, कितना मिलेगा, amount पता होता है, trade payable है, पक्का पैसा मिलेगा, कितना तो जब पता है, when you have a right to receive, your obligation to pay, fixed or determinable units of currency, तो होता है monetary item, example, लेफर करके जाना, बराबर, non-monetory में क्या होता है, item है, लेकिन पक्का पक्का पैसा नहीं आगा, जैसे machinery है, किसी value पे दिख रहे है, लेकिन किसना तुमको promise किया कि उतना पैसा तुमको देने वाला है, inventory है, पत ये non-monetory item है, तो इसको आप year end पे remeasure नहीं करते हो, day 1 पे 75X पर record हुआ, year end पे 75X पर रहे जाएगा, अब ये trade payable है, इसको pay करना है आपने कितना pay करना है, बस, ये हो गया monetary item, monetary item को remeasure करते हैं, आपने closing rate के ओपर, समझ पढ़ता है, closing rate मेरा कितना है 80 रूपीज, तो बढ़ने से नुकसान होता है मेरको, ठीक है, तो मैं loss बुक करेगा, मैं बोलेगा, भाई, एक लाग डॉलर था, पाँच रूपे से रिबढ़गा, तो पाँच लगका नुकसान हो गया, तो exchange loss to trade payable, monetary item पे जब भी भी loss होगा, वो जाएगा profit and loss में, सबको समझ पढ़ ये तो इससे में को क्या मलूम पड़ा, year end पे मेरा मशीन 75 पे रह गया, year end पे मेरा trade payable 80 पे आ गया, ये तो सब मैच ही नहीं करेगा, अरे करेगा ना, क्योंकि आपने exchange loss भी तो पांच लगका बुक किया है, वो आपके profit and loss से बुक होगे, वो जमा होता है, बाद में return earnings के अंद तो remeasure नहीं करोगे, अगर ये monetary है, तो remeasure कर लेना भाई साब, simple, आगे बढ़ जाओ sir, उसके बाद, अच्छा एक और चीज, अब कभी-कभी क्या होता है, ये तो मैंने उस non-monetory की बात की, जिसको मैंने machine को, सब्वोज मैं मानता हूँ कि मैंने cost पे रखा है, मैंने इसक machine को reval model पर रखते हो ना, तो जिस दिन आपने fair valuation perform किया है, उस दिन आपको, मतलब जिस दिन fair valuation perform किया है, उस date पर आपको exchange rate भी नया वाला लेना पड़ता है, तो suppose मैं example देता हूँ, मैंने ये machine को अगर year end पर, fair value पर रख लिया होता, किदर गया मेरा machine, हाँ, year end पर, अगर मै इसके लिए reval model यूज कर रहा होता, तो मैं machine को भी year end की rate पर remeasure करता, तो इसका मतलब, sir, आपने तो ऐसे हमको धोका दे दिया, धोका ने दिया, सुनलो, bifurcation दे दिया, subsequently, monetary item closing पर रहेगा, इसके लिए non monetary के लिए क्लोजिंग पर रहेगा, अगर non monetary item को आपने cost model पर रखा तो इसको आप remeasure नहीं करोगे exchange gain loss के लिए, लेकिन अगर monetary item को आपने reval model पर रखा है, तो इसका आप exchange rate भी नया वाला लोग है, अब इसका exchange difference कहां जाएगा, तो depend करता है fair value gain loss कहां गया है, जैसे PP वाले case में fair value gain आया, gain कहां गया OCI में, exchange difference भी जाएगा OCI में, समझा तु gain loss कहां कहा जाएगा, last month summary भी है मेरे पास, तो confusion आपको नहीं रहेगा, उसका tension मत लेना, ठीक है समझ गया, is this clear to everyone, तुम संभाल लोगे यह वाला part क्या, ठीक है, अब एन एक्सांपल लिया है, ठीक है, सुन लो, asset cost पे था, 1st September को, fair value में निकाली, year end पे 1.11x के हिसाब से, exchange rate September में 75 था, और March में हो गया, 80 ठीक है, पहले तो machine को आपने record किया, same on the rate, on the date of transaction, फिर year end पे क्या होगा, year end पे rate होगे 80, तो अब मुझे, क्या, trade payable को measure करना चाहिए, trade payable तो monetary उसको तो करो गई, gain loss कहाएगा, profit and loss में, और बात है, PPE, अब PPE पे, आप जब fair value निकालोगे, तो 1 1.1 lakh की लोगे fair value, और rate भी year end का लेना, बराबर तो आप PPE को remeasure किस पे करोगे, 1.1 into 80 के यसाब से, इस पे आप remeasure करोगे, बताव कितना value आता है, मेरे काल से, comes to 88 lakhs, बराबर 88 lakhs की value आती है, इसकी 88 lakhs, 88 lakhs की value आजाएगी, अब सोचना आप, आपकी जो PPE, आपने 75 में record की यह और end पे वो 88 हो गई, इतनी बढ़ी हो गई सर, तो gain कितना है गवा 13 lakhs का, अब आप बोलो कि इतना कैसे बढ़ गया, इस gain के दो reason है, एक तो आपकी fair value बढ़ी, 1 lakhs से 1.1 lakhs हो गया, और एक आपका rate बढ़ा, rate बढ़ना asset के लिए favorable होता है, तो आपको bifurcation भी देना होत है, यह total gain में से fair value का gain कितना है, और exchange gain कितना है, अब कैसे निकालेंगे, simple है, आपको अगर देखना है न सिफ fair value की वज़े से कितना gain बढ़ा है, तो 1 lakh और 1.1 lakh compare करो, और day 1 की rate से compare करो, वापस से, 1 lakh और 1.1 lakh compare करो, और day 1 की rate से compare करो, इससे आपको क्या मिलेगा, इससे आपक और rate में difference देखो, यही last day की value पकड़ो, और rate में difference देखो, उससे आपको मिलेगा, exchange gain loss, of course एक बाप practice करनी पड़ेगी, तो आ जाएगा, बट समझ जाना है यह वाला part, is this clear to everyone, yes, ठीक है, तो यह मैंने यहां consider किया, मैंने आपको bifurcation में लिखके दिया हुआ इदर, ठीक है, वह आप निकाल लोगे, उसका में को tension नहीं, वह आप निकाल लोगे, मुझे पता है, anyways, यह तुमको समझ माया, this was foreign currency transaction, ऐसा मालो, इंडेश 23 में आपन small small chapter, इंडेश 21 में, आपन small small chapter कर रहे है, यह chapter number 1 होबर, foreign currency transaction होबर, हटा देते इसको, लाश माके वापस गोथरू करवा अपर से loan लेना है, तो प्रेजंन करना पड़ता है किसी और currency में, सब्समीरा प्रैरेट क रहे है तो एफने finances भेजना है, अपने finances को selling इसको foreign currency में, तो कभी-कभी मुझे मेरे financials को translate करना पड़ता है किसी और currency में, to the presentation currency, मतलब किसी और currency में present करना है, इसको बते translation of financial statements, अब जब financial statement translate करते हो, तो monetary, non-monetary मत देखना, पहले बता रहा हो, क्या मत देखना, monetary, non-monetary मत देखना, translation का rule अलग है, कैसे करेंगे सर, सारे asset, सारे liability, closing rate पे translate करने का, सारे asset, irrespective monetary non-monetary में को फरक्ट नहीं पड़ता, monetary, non-monetary आपन देखते हैं, किस में के अंदर आपन देखते हैं, transaction वाले case में, translation वाले case में, no monetary, no non-monetary, सबको transfer करते हैं किस के ओपर, closing rate के ओपर, ठीक है, ध्यान रखना, अच्छा, आब इना इसके मेंने सिंपल सरु बता रखें, सुन लो, asset liability closing पर हो गया, what about equity and other equity, तो इसके लिए में एक summary बना रखें, all asset closing rate, current year में जो profit कमा होगे, average rate पर होता है, उसके अलावा, equity के लिए क्या करेंगे, opening equity, उसका converted amount दियावा रहता है, अगर नहीं दिया है, तो जिस सार अपने पैसा रेस किया था, सबोज मैंने पैसा चार साल पहले रेस किया थो, चार साल के पहले की conversion rate पर रखेंगे, ठीक है बड़ दियावा रहेगा information टेंशन मतलो, what about other equity, अब other equity के दो हिससे होते, opening balance of other equity, इसका भी converted amount दियावा रहता है, लेकिन जो other equity during the year create हुआ है, basically यह क्या होता है, current profit and loss वह तो आपन average rate पे लेते हैं, ठीक है, ध्यान रटना, तो वापस एक बार repeat कर दू, asset closing rate, liability closing rate, equity में जो capital है उसका rate दियावा रहेगा, other equity में opening का rate दियावा रहेगा, during the year other equity आया है, basically आपका current profit and loss, उसको average rate पे convert करते हैं, ध्यान रखना इधर, हम यहां monitor non monetary check नहीं करेंगे, मैंने disclaimer लिखके दिया हुआ है आपको, समझ गया, अब जब आप सोचे एक balance sheet को, आप अलग-अलग rate पे convert कर रहे हो ना, आपने balance sheet के सारे item तो same rate पे convert नहीं किये, asset liability closing पे किया, लेकिन इनको आपने किसी और rate पे convert किया न, तो कुछ difference आएगा, वो difference को हम बोलते FCTR, foreign currency translation reserve, क्या बोलते उसको, foreign currency translation reserve, वाप बेसे क्या बोलते उसको, foreign currency translation reserve, lag हो रहा है गया, एक second दिखने तो जा रहा, एक बार देख लूँ मैं lag हो रहा है गया, मेरे को लगता नहीं lag हो रहा है वैसे, सही है न, no lag न, हाँ हाँ मैं वापर रिपीट करता है सुन लो, क्योंकि आपने सारे item को same rate पे convert नहीं किया है, तो कुछ difference आएगा, उस difference करम क्या बोलते है, F, C, T, R, Foreign Currency Translation Reserve, अब वो difference कहा जाएगा, translation पे आने वाला difference जाता है OCI R के अंदर, कहा जाता है OCI R के अंदर, translation पे आने वाला, यह transaction का difference नहीं है translation, financials को आपने किसी और currency में translate किया, यह OCI R में जाएगा difference, question करूंगा चिंता बत करूं अच्छा, यह second chapter done, chapter number two समझा, chapter number one था transaction, chapter number two is translation, अब chapter number three, foreign operation, suppose मैं parent हूं इंडिया का, है न, अब मेरी subsidiary है US की, या मेरी joint venture है China की, या मेरी associate उबई की, या मेरा branch है Japan का, काभी फेलावा business है, तो यह सबको मैं क्या बोलूँगा, यह सबको मुना, rupees में financials भेज, क्या बोलूँगा इंस अब को, कि rupees में बेटा, financial, भीज, तो यह सबको मैं, रूपी में क्या मंगाउंगा, इसको बोलते है, foreign operation से financials मंगाना, अब सुनो मेरी बात, अब इतना मज़ेदा रहिए, अब आपको सबसे पहले यह चक करना है, कि foreign currency का functional currency कुन सा है, क्या वो parent की तरह सेम है, या parent से अलग है, अगर इनका functional currency, मतलब जो main currency है, अब अगर यह भार के है, तो इनका functional currency अलग ही होगा ना यार, यह ना उसके लिए कु और foreign operation वाला currency सेम है, तो लफडा ही नहीं है, लेकिन अगर parent का currency और foreign operation वाला currency अलग होगा तो, तो इसके लिए ना वो criteria दिया भी चेक करने के लिए, वो एक बाह रीड कर देना, इतना relevant नी एक्जाम पॉइंट अभी से, but main बात के चलो, मान लेते, मान लो कि आपका currency रूप इसके dollars के financial को, rupees में convert करना पड़ेगा चैंका युद्की जब parent बनाएगा CFS, उसको लगेगा रूपीज का, इसका मतलब foreign operation को, अपने को presentation currency में convert कराना पड़ेगा, foreign operation को अपने को presentation currency में convert कराना पड़ेगा, वापस से हो गया translation of FS, of foreign operation, into functional currency of parent, आसान बाशन में बोलू तो मैं मेरी subsidiary को बोल रहा हूँ भले ही तेरा currency dollars होगा, मेरे को फरक नहीं पड़ता parent के लिए चल रूपीज में भेज मतलब यहां भी मैं basically क्या कर रहा हूँ, यहां भी मैं basically इनको यह बोल रहा हूँ, अपने foreign operation को, कि बेटा, तेरा financials translate करके मेरे को भेज बराबर, मुझे तेरा financials translate करके भेज, तो मैं भूझे तो translate करने की बार या रही है, तो same rule as in two above, जो मैंने discuss किया न अभी foreign foreign operation के balance rule को translate करना है, तो translation के rule तो अपने को clear है न भाई, इसका मतलब, यह जो third chapter है, यह जो third chapter है, इसके जो rules है, वो same है, like second chapter, जो third chapter है, उसके rule है same like second chapter, तुम समझे, अब मैं summarize करो, मेरी बात ध्यान से सुनना, पहला, पहला, foreign currency transaction, foreign currency transaction में क्या होता है, check करते है, monetary, non-monetary है, एक होता है, translation into presentation currency, मतलब, पूरे financial translate करोगे, उसमें क्या है, asset closing, liability closing, equity या दर एकूट का दिया होँआएगा, similarly, foreign operation का भी translation, same like two, asset closing, liability closing, equity का दिया होँआएगा, तो chapter two और chapter three same है, बराबर बस इसके लिए इतना ध्यान लख लेना, बीच का जो जो ज्यान बाजी है, समझे तो ठीक, ने समझे तो इतना याद रख लेना, कि translation, FO का करो, मतलब, foreign operation का करो अपनी currency में, या अपना financials किसी और currency में translate करो, translate to translate है ना भाई, आईगा करने को, अब इसके उपर आपन, इसमें एक और concept है भाई, वो मैं last में कराऊँगा आपको, that is intra group transition वाला concept, वो मैं कराऊँगा last में, बट अब मैं जित्ता करा, उसको question करा दू क्या मैं आपको, क्यो question कराना जरूरी है इसके अंदर, आजाओ, तुमको lag हो रहा है क्या, मेरे यहां बराबर चल रहा है भाई, मेरे को लगता lag हो रहा है, बोलो lag, यह सौर नो फटाबट से बोलो, देखलो मैं एक बार, नहीं भाई, lag नहीं है, इसका lag हो रहा है एक बर इफ्रेश मार क्या हो, इलस्ट्रेशन इंडेश ट्वेंटीवान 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 यह रहा, आओ इदर, क्या बोलता है देखलो, वो एक सिम मेरा केस बाकी है, इंट्रा ग्रूप ट्रांजेशन वाला, उसको छोड़के बाकी साब अपना हो गया है, ठीक है, इलस्ट्रेशन नमबर एट, देखलो यह, सुन लो, अच्छा यह तो अभी तो नहीं कर पाऊँगा, मैं यह तो में बान में कराऊँगा, इसमें इंटर कंपनी ट्रांजेशन वाली बाती ही है, यह यह बला, इलस्ट्रेशन नमबर लेवें, अब सुनना क्या बोला हुए यह, बोलता है मेरा फर्शनल करेंशी डॉलर्स है, लेकिन मुझे प्रेजेंट करना है, एल्ड डॉलर में, मतलब किसी और करेंशी में प्रेजेंट करना है, बताओ यह फॉरंग करेंशी ट्रांजेक्शन है, जल्दी से बताओ, सब translation है ना यार बस यहीं interpret करना है, translation है, तो rule कहता है उसका, सारे asset closing पे, सारे liability closing पे, equity का दिया होगा, देख लो, equity का, अपने को दिया होगा है, equity share capital का converted value दिया होगा है, return earnings का opening का converted value दिया होगा है, बराबर, सिफ जो return earnings during there कमाया, उसका नहीं दिया होगा है, तो इसको तो आपन average rate पे लेंगे ना, जो current rate का profit हो, बाकि सारे asset closing पे, सारे liability closing पे, अगर asset translation पे कोई difference आया, asset liability के बीच में, उसको आपन FCTR बोलके, foreign currency translation reserve बोलके, पहले OCI, OCI से आपन जमा करेंगे इसको अधर equity के अंदर, अब इधर आप mistake कहा करोगे सुन लेना, यहाँ जो rate है वो किस तरीके से दिया हुआ है, आप शायद SFM पढ़ोगे, तो एक होता है direct quote, एक होता है indirect quote, यहाँ आपको indirect quote दिया हुआ है, जैसे closing rate लेता हूँ, for example, तो मेरा end पे rate कितना है, L$1 is equal to USD 1.13, है ना, अब यह अगर आपको नहीं समझता है, तो basic cross multiplication करने का, मैं example देता हू बोलने का, एक L$, कितने USD होता है, 1.13 होता है USD, ठीक है, इतना समझता है, ठीक है, अब मुझे क्या करना है, मुझे USD को L$ में convert करना है closing पे, तो मैं कैसे करूँगा, तो USD वाले column में लिग दे 50,000, 50,000 USD, कितना L$ होगा, एक बार यह करोगे, तो समझ जाएगा indirect quote दिवाइड करना है, मैं इस से easy तुम्हारे लिए नहीं कर सकता, ठीक है, वापस से, एक L$ इतना USD है, तो मेरे इतने USD कितने L$ होगे, cross multiply करते को answer आएगा, तुमको समझा, डिवाइड करना है basically, तो मेरे को सारे asset के लिए, डिवाइड बाए 1.13 करूँगा, सारे liability के लिए डिवाइड ब कितना difference आएगा, देख लेना वो कहात है, किस तरफ है, clear, ठीक है, अब इस question में, ये तो पूछे, translate करके दो, एक working भी पूछी है, ये न, prepare a working of cumulative balance of foreign currency translation reserve, अब ये working कैसे बनाएगे, ये basically एक reconciliation की तरह working है, ठीक है, मैंने इसको solution दिया वे किताब के अंदर, वैसे देख लेना तो basically, रिको की working, अब ये working कैसे करोगे, सुन लो, simple सी working है, तुमने सारे item को closing बे convert किया है, सिर्फ तीन item ऐसे है, जिसको आपने closing बे convert नहीं किया है, एक equity capital, एक opening return earnings और एक profit for the year, इन तीन को आपने closing बे convert नहीं किया है, तो रिको बना के देने का, कि अगर मैं इन तीन को भी closing पर convert करता, तो मेरी value इतनी होती है, लेकिन actual में इनकी converted value कुछ और है न, इन तीन को अगर मैं closing बे convert करता तो value इतनी आती, लेकिन actual में कितनी value है इनकी उससे compare करो, ये दोनों का difference आपका exactly इसी से match करेगा, तो आपको FCTR का balance आया है, ज्यान ना किना, ठीक है, आके बढ़ जा जाता है, बहुत मज़दार है ये, बोलते है, एक machine खरीदी 5000 में, credit basis पे, तो entry के हमारेंगे machine to trade payable, अब ये transaction की translation है, जल्दी से बताओ, transaction की translation है, बाई साभी तो transaction है, तो transaction पे monetary non monetary खिलना पड़ेगा न, बस आपको यही याद रखना है, और कुछ मत याद है को इसके अंदर transaction है, या translation है, transaction है, तो खेलेंगे monetary non monetary, translation है, तो सारे asset, closing, सारे library, मैं थग गया भूल भूल के भाई, तुम समझ गे न, transaction है, ठीक है, तो पहले entry का मारेंगे machine to trade payable, तो चलो मैं entry मार दूँगा, मैं रिखाल से मैं उपर solve कर रखा है, इसको मैं दिखा दे तो आपको आजाओ, यह रहा, machine to credit as a trade payable, जो बोलना है, बोल दो, जब first day पर दुनों को record कर रहे हो, तो आप कुन से rate पर record करोगे, जो transaction के day पी record, जो आज की rate उस पर record करेंगे, आज की rate पर record करती है, अब बोलता है, year end पर इसकी fair value होगे 5500, हम machine को रखते हैं fair value के उपर, ओ भाई साहब, सबसे पहले machine छोड़ो, trade payable monetary item है, remeasure करोगे, करेंगे सर, rate बढ़ गई है, तो नुकसान हो गया न, तो trade payable के नुकसान बुक कर पहले, exchange loss to creditors, नुकसान बुक क्या कहाने कतम, ठीक है, ओचे, monetary item पे जो exchange loss है कहा जाएगा, पेनल में जाएगा, ठीक है सर, उसके बाद, अब बात क exchange rate, that is 65, करो न, 5500 into 65, कितना आएगा, 357500, मेरे काल चाहिए इतना आते है अपने को, तो इसका मतलब आपका total gain कितने का हो गया, आपका था 3,00,000 value दिया हुआ, अब वो हो गया, 357500, है न, 357500 हो गया, तो बढ़ गया, total gain आए 57500 का, अब इस gain के कितने reason है, एक की दो, इसके gain loss, एकदम simple तरीक चाहिए तो सुनलो, fair value gain कैसा निकालने का, fair value में difference देखो, और day 1 की rate देखो, उससे आपको fair value gain मिल जाएगा, तो fair value में difference 500 डॉलर का है, और day 1 की rate 60 की है, 30,000 का gain आपको मिल जादा है, fair value gain, बराबर तो मेरे निकाला भी है, मेरे किया है, मेरे को machine का fair value gain है, 30 tax निकालने बोलता है, तो कैसे निकालेंगे, अचा depreciation निग्नोर करने बोला है, question के दियान रखना, चलो, हाँ, अब हम DT detail कैसे निकालेंगे, अरे simple है, देखो, यह exchange gain loss जो भी है, यह fair value gain loss जो भी है, account में आपने book किया, tax में book करना नहीं है, तो account में carrying amount आपकी हो जाएगी, 3575000, tax base कितना रहेगा, tax base आपका day one की value पे रह जाएगा, पाच लाक के उपर, ए सोरी, तीन लाक के उपर, अब बताओ difference कितना, 57500 का, carrying amount ज्यादा है, tax base कम है, तो मुझे carrying amount कम करना है, carrying amount कम करना है, asset का carrying amount कम करना है, तो क्या create करेंगे, liability create करेंगे, जितना भी difference हो, उस पर 30% का, तो बाचता detail create किया हुए, इन्होंने, अब ये detail भी कहां जाएगा, जब सब different जा रहा OCI में है, तो detail भी OCI में जाएगा, सिखा आतने इंडेस्टुवल में, difference का reason किया है, एक ऐसा gain जो OCI में जा रहा है, तो detail भी जाएगा OCI के एक दम simple, अब इसमें एक और चीज होनी rate होगे 67, और हमने payment भी कर दिया, ठीक है, पहले क्या करेंगे, पहले आप 67 पे payment कर दो, दो तरीके, या तो creditors को पहले 67 पे remager करके लेकर आओ, फिर payment करो, या फिर डिरेकली payment कर सकते हो, तो डिरेकली 67 पे payment किया, creditors पहले 65 के साब से, जो भी extra भरा वो gain loss आपका हो गया, तो क machine के लिए क्या करेंगे, बोलते है, fair value of machine remain unchanged, देखो, remain unchanged का मतलब क्या है, हमने fair value निकाली, बट वो same आई, ये नहीं बोला कि fair version perform नहीं किया, देखो, फरक होता है, जब आप कहता है, fair value नहीं किया है, तो remeasure नहीं करते हैं, लेकिन जब वो कहता है, हमने fair value निकाली same आई, ब revised exchange rate लेना होता है, जब आप fair value नहीं निकाल रहे हो, तो आप पुराने एड़े पर रख देते हो, तो मैं fair value निकाल लहा हो, A same रही है, मेरी क्या गलती है, तो मैं उसको remeasure तो करूँगा, तो 5000 amount से में लेकिन rate तो बढ़ी है, तो मेरे machine के value बढ़ जाएगी, और ये पूरा मज़ा आ गया sir, क्या feel आगे एक दमी, आगे बढ़ो sir, जल्दी सा आगे बढ़ो, उसके बाद, 13th वाला question तो same है, 14th, बाद में करूँगा 14th, मुझे concept कराना पड़ेगा, 15th के बाद में करूँगा, पहले मुझे देखने तो, एक काम करो, concept करा ही दूँ क्या रहे, उसके है ना वो एक और concept है, सुन लो इदर, अभी क्या होते है, कभी कभी, आपस में loan लें देन होता है, parent subsidiary के बीच में, ठीक है, सुन लो इदर कैसा होता है, intragroup transaction होता है, कभी कभी, तो होता किया है, इसके एक example है, मेरे पास किताब के अंदर, intragroup transaction, ठीक है, parent subsidiary के बीच में, parent ने loan दिया subsidiary को, USD 100 dollars के अंदर, अब मुझे बताओ, parent ने USD में loan दिया subsidiary को, क्या parent के लिए ये foreign currency transaction हुआ क्या, नहीं, parent का currency भी USD, loan भी दिया USD में, तो parent के लिए तो normal transaction हुआ है, foreign currency किसके लिए हुआ, subsidiary के लिए, क्योंकि currency इसकी euro है, ले dollars मेरा है, तो इसके लिए ये हुआ foreign currency, स SFS में parent क्या बोलेगा, loan दिया, तो parent के लिए वो loan, asset side पर देखेगा, 100 dollars, subsidiary बोलेगा, loan लिया, तो जिस दिन loan लिया, उस दिन के लिए उसको फिलाल तो, बराबर, ठीक है, तो मैं, वो subsidiary बोलेगा, parent बोलेगा, loan दिया, dollars में record करेगा, subsidiary जब entry मारेगा, अपने IFS के अंदर SFS के अंदर, तो subsidiary, euros में entry मारेगा, loan dollars में मिला, बट उसकी currency तो euros है, तो euros में entry मारेगा, तो जिस दिन loan लिया, उस दिन तो rate on the date of transition पर record किया, ठीक है, फिर loan is a monetary item, तो remeasure करेगा, 1.5 से rate हो गयती, 2, year end पे, तो remeasure करके, 150 के लोन जाएगा, 200 के उपर, बराबर, loan हो तो loss हो गया, तो 50 का loss भी दिखेगा, अब यह में SFS की बात कर रहा हो, इसका मतलब, parent के SFS में क्या दिख रहा है, balance sheet में सिफ दिख रहा है, asset loan to subsidiary, कोई exchange gain loss नहीं दिख रहा है, बराबर, लेकिन, अगर आप वो ही hand पे subsidiary के books देखोगे, तो subsidiary के books में क्या दिख रहा है, subsidiary government यह समजगे ए, यह सभू सा है, अब CFS में क्या होता है, CFS कौन बनाएगा, parent बनाएगा, हो जाएगा, एक second देदो, एक second देदो, एक second क्या देदो थीक हो गया, हो गया? ठीक हो गया? ठीक हो गया हो गया न हाँ मैं आप बिस रिपीट करता हूँ मैंने क्या बोला CFS कौन बनाएगा CFS बनाएगा Parent बराबर ठीक है किस करेंसी में बनाएगा Parent अपनी करेंसी में बनाएगा Dollars के अंदर ठीक है तो अब वो क्या करेगा उसको CFS बनाने के लिए मैं कहूं Subsidory के Financial Translate करने पड़ेंगे Translate का रूल क्या था All the Asset Liability At Closing Rate Translate करेगा Profit and Loss Average rate है तो Average rate लेगा नहीं है तो Closing ले लेना भाई क्या कर सकते हैं फिर तो अब Parent जब बनाएगा CFS तो देख लो एक तो उसके जो असेट है Loan to Subsidory वो Dollars में था Dollars में देखेगा Subsidory के वकसमें जो भी items है Closing पे Translate करेगा तो ये जो Liability वाला loan है वो यहाँ देखेगा अगर आप Translate करोगे Closing पे तो घूम फिर के 100 डॉल पे आ जाएगा ठीक है CFS में आओगे तो Loan Given, Loan Taken Cancel Up हो जाता है यह ना Loan दिया, Loan दिया आपस का Group का Translate Cancel Up हो जाएगा लेकिन ये Exchange Loss Eliminate नहीं होता है क्यूँ? आरे किसके अगेंश Eliminate करोगे Exchange Loss Eliminate करेंगे Game भी तो होना चाहिए दिक्कत यह थी Exchange Loss Eccision को आया था Corresponding Gain नहीं आया था किसी को देखो Loan के case में क्या इसके पास Loan Given इसको Loan Taken तो ये Cancel Up हो सकता है CFS के अंदर लेकिन इसको Cancel करने के लिए Game नहीं है इसके Books में तो इससे मैंने क्या सिखा जब Parent Subsidory को Loan देगा है ना तब Parent अपने SFS में Normal Accounting Subsidory अपने SFS में Normal Accounting CFS में Loan Given Loan Taken आएंगे Eliminate हो जाएगा लेकिन जो Exchange Gain Loss से Eliminate नहीं हो तो ये Exchange Gain Loss CFS में का देखेगा Profit and Loss में क्योंकि ये SFS में भी दिखेगा Profit and Loss में तो CFS में दिखेगा Profit and Loss के अंतर एक दम सिंपल ठीक है अब इसमें कुछ क्राइटेरियाज है सुनला एक ऐसा केस है जहां CFS में ये Gain Loss OCI में आ जाएगा एक ऐसा क्राइटेरिया है जहां CFS में ये Gain Loss OCI में आ जाएगा है बताता हूं में सुनलो देख इदर मैंने एक समरी बना के दिया अगर SFS में कोई Gain Loss आया तो SFS में तो यार ये Gain Loss है ट्रांजेक्शन का Gain Loss है पेनल में जाएगा CFS में अगर इंटर कंपनी ट्रांजेक्शन लेकिन क्या इलिमिरेट नियुएगा Exchange Gain Loss मैंने बताया क्यों इलिमिरेट नियुएगा तो वो CFS में का देखेगा PNL के अंदर इंटर कंपनी ग्रूप ट्रांजेक्शन लोन गिवेन लोन टेकन है तो पहले पूछने का किस नेचर का लोन है अगर्ष पैरेगेन लोन टेकन इलिमिरेट हो जाएगा लेकिन Exchange Gain Loss इलिमिरेट नहीं होगा CFS में जहां लोन गिवेन लोन टेकन है लेकिन एक चीज़ बोल दिये लोन इस नдоौट एक लोन टेकन पैस नहीं चिए बस इसी केस मेip loan given loan taken will get eliminated लेकिन exchange gain loss नहीं होगा eliminate बस फरक इतना है वो CFS के बदले OCR में दिखेगा कहां दिखेगा OCR में दिखेगा सब यह तो कितने सारे panel कितने सारे OCR होगे मैंने बताया ना confuse मत हो ना last में summary दे रखाया है मैंने तो इससे आपको ने सीखने क्या मिला normally CFS में loan loan cancel होता है exchange gain loss पेनल में रहेगा बस एक case में अगर यह loan returnable नहीं है तो पेनल के बदले OCR में दिखा देना CFS के अंदर अब मैं question करा सबता हूँ पहले मेरे पास question number illustration number 8 जो मैंने छोड़ा था उपड़ किदर गया किदर गया किदर गया illustration number 8 तुमको समझा गया यस नो बोलो पटाबट से करोगे ना आएगा तो एक question करा दू पटाबट से मीठा मीठा आज़ो आज़ो सुनो क्या बोलता है बोलता है M is engaged बता हो M फिर engaged है तुम ही engaged नहीं हो रहे हो हाँ वो किसके दाद English है subsidiary के साथ holy one subsidiary ठीक है अब इन्होंने क्या किया है मैं बताता हूँ inter company purchase sale किया है ठीक है inventory बेची है तो पहले देख लो किसकी currency क्या है M ने बेचा bottle G को ठीक है euro में cost of this is rupees 830 in the books of M मतलब M की currency है rupees बराबर G की currency जाद euro रहेगी transaction किसके लिए है G के लिए है या M के लिए है तो मैं बुलू foreign currency transaction ये M के लिए है क्योंकि euro में हुआ transaction ठीक है मतलब ये शाद parent M M parent है ये तो M parent के लिए it is a foreign currency transaction तो M foreign currency transaction मानेगा उसको record करेगा कैसे record करेगा आचाओ देख लो सबसे पहले वो book करेगा trade receivables to sales अब trade receivables is a monetary item year and pay करेगा remeasure rate क्या होगे rate बढ़ गई है में रिकाल से 83 से होगे 85 very good तो parent ये सब अपने SFS में कर रहा है parent ठीक है तो SFS में gain वगेरा book किया very good तो trade receivables कितना हो जाएगा मेरा इतना था इतना का gain book किया बढ़के हो जाएगा 1020 parent के इसमें और gain book किया 24 का gain लिख रहा है ये parent का SFS है subsidiary क्या बोलेगा subsidiary बोलेगा भाई मैंने purchase किया है तो trade payable आया अब subsidiary के लिए क्या ये foreign currency transaction है क्या नहीं तो कोई remeasure बगरा मत करना ये day की तरह भाई उसके लिए foreign currency है ही नहीं उसको 12 lakhs पे रहने है तो subsidiary के books में एक और चीज़ आएगी वो है inventory क्यों? purchase कहने inventory तो trade payable देखेगा inventory भी देखेगा इसकी बाद में करता हूँ समझा? अब जब CFS में आएगे तो CFS बनाएंगे रूपीज के एसाब से तो ये trade payable को आप CFS purpose के लिए closing rate पे convert करोगे रांस्टेट करते हो ना उसके financial को आप closing rate पे तो trade payable, trade receable cancel off हो जाएगा ये समझता है पहला चीज़ CFS के अंदर second जो exchange gain है क्या ये CFS में eliminate होएगा? very good ये पेनल में देखेगा CFS के अंदर तो देख लो क्या बोलता है CFS में exchange gain देखेगा पेनल में देखेगा ठीक है अब एक last चीज़ inventory है inventory जो included है इसके अंदर यूर्पी भी है क्योंकि इसकी purchase price किसी और की selling price थी तो यूर्पी भी निकालना पड़ेगा आपको तुम समझ रहे होगा अब यूर्पी कैसे निकालोगे अब आपने inventory को closing rate पे convert किया क्योंकि translate कर रहे थे तो closing पे convert किया है ना तो आपको कुछ तो value आई रहेगी उसकी है ना अब आपको शयाद value आई रहेगी उसकी 1020 बट question में कुछ बोला हुए question में already shared converted figure दिया हुए अपने को देखते है let's see question में अपने को बोला हुए अच्छा हाँ inventory के लिए वो बोलता है inventory को तो आपन closing rate पे convert केके लेकर आ गए वो आपकी NRV बन जाती है लेकिन inventory कोश किती थी तो inventory कोश थी आपकी 12 EUROS और जिस दिन बेचा उस दिन की rate 83 थी तो 12 EUROS इंटू 83 इससे आपको कोश मिलेगी ठीक है ये कितनी आपको 12 इंटू 83 तो 996 अब सुनो इसमें दो चीज़ है सबसे पहले आप जब convert के लाए थे तो वो 1020 पे थी यह न आप 1020 पे नहीं दिखाऊगे आप उसको उस दिन के cost पर दिखाऊगे 996 अब ये भली बोलने को cost है ये भली बोलने को cost है लेकिन ये किसके लिए cost है ये subsidiary के लिए cost है पेरेंट के लिए तो ये selling price थी 996 तो इसको पेरेंट की cost क्या थी वो 996 भी नहीं थी यह तो including URP है excluding URP देखोगे तो 830 थी वो given थी directly तो आपका URP आया 166 तो यह eliminate करना है आपको तो इसमें क्या important हुआ यह inventory वाला part important हुआ क्योंकि आधे लोग इधर ही mistake करेंगे तुम समझे लोग यहां 1020 लिखेंगे और 830 से compare करके आएंगे वा गलती हो जाएगे आपसे वो नहीं करना है तो इसको कर ले ना इस adjustment को star mark अच्छा सार इसको present ऐसे करेंगे अब यह तो सिखाने के लिए तुमको इसी को statement form में present करके आजाना English रिखने को आता है English कैसे लिखेंगे अरे यह लिखेंगे आना तुमको और क्या करना है भाई statement form में देखकर आजाना ग्यान देखकर आजाना अब और कुंसा है 12 कराब चुका मैं 13 कितना मज़ा दा निया सके अंदर 14 देख लो भाई क्या बोलता है हमने कोई consideration लिया था 50 million का upfront payment इसका कितना है अच्छा यह तो बड़ा simple है आपने 50 million का क्या मिला है consideration था ठीक है उसमें से आपको day one पे payment कितना मिल गया है upfront payment आपको मिल गया है 20 million का ठीक है आगे the functional currency of is INR the goods are delivered and revenue is recognized on 31st March 18 30 million is received on 1st April 18 in full and final settlement अब बात समने का try करना आपको 50 million का revenue promise किया था कितना मिला 20 million मिला बाकि 30 million मिला है नहीं मिला है वो next year के 1st day पे मिला है अब इसके accounting कैसे करोगे इसको मैंने LDR बोला है किसी reason की वज़े से देख लो इसके accounting कैसे करोगे कुन सा illustration है मिलेगा अपने को नीचे के दर यह देख लो इदर के दर सबसे पहले जब आपको पैसा मिला उस दिन revenue अक्रू नहीं हुआ था revenue last day पे अक्रू हुआ है साल के तो जब पैसा मिला तो advance की तरह मिलेगा 20 million तो जिस दिन पैसा मिला उस दिन के value पे record करो बराबर क्या cash bank to advance revenue अब यह advance revenue is a non-monetary item इसके अगेंच आपको पैसा नहीं देना है आपको इसके अगेंच service मिलेगी आपको मतलब service देनी है आपको अब यह rent पे क्या हुआ पूरे 50 का revenue अक्रू हो गया लेकिन क्या पूरा पैसा आया नहीं तो आप पूरे 50 का revenue बूक करोगे 20 का revenue 20 का पैसा आच चुका था तो उतना advance reverse करना remaining 30 जो आना बाखी है उसको आप receivable बूक करोगे उसको क्या बूक करोगे receivable बूक करोगे अब revenue कितना बूक होगा यहाँ ध्यान देना जो advance आपने first day पे जिस value पे बूक किया है यह non monetary है तो इसको as it is इसी value पे reverse करना receivable आप साल के अंत पे बूक कर रहे हो तो यह जब बूक होगेगा यह closing rate पे बूक होगेगा revenue क्या रहेगा इन दोनों का total will be your revenue समझाए ध्यान लगना है यह वाला part साल के अंत पे सारा पैसा अकुरू हो गया लेकिन सिफ 20 ही पहले receive आता तो उतना advance reverse करो exactly उतना amount पे because non monetary item है receivable आज बूक करें हो 30 million का because आज यह पैसा अकुरू हुआ है तो इसको आप आज के पे बूक करोगे बराबर बस आपको फिर मिल जाएगा revenue का amount इस तरह किसा आपको निकालना है कभी चार मक का question दिख जाए तो मज़ा आ जाएगा पैसा ठीके उसके आगे बढ़ू मैं आगे बढ़ू सर illustration number 15 फटा फट से देख लो क्या बोलता है बोलता है अपने पास है ना अब जब आपने कोई PC बगरा देके निकालना होता है ठीके तो गुडविल आपन पहले यूरो में निकालेंगे तो देख लो कैसे किया हुआ है तो बड़ा सिंपल है PC दिया 70% के लिए बराबर NCA कुछ बोला निया तो PSNA पर ले लिया आपने अब गुडविल के लिए अप एंट्री वगरा मांगिए तो आए ने 2 PC to NCA बैलंसे फिकर गुडविल वो तो सिंपल है तो 103 में यही तो करते है आपन बस इसमें एक बात ध्यान रख नहीं है कभी भी गुडविल का closing balance पूछा, तो closing rate पर convert करना monetary नon-monetary वाला गाना मत गाना इ將 closing rate पर convert कर देना, बराबर तो क्या करने का इसको closing rate पर sound 84 पर convert कर देना, बस इतना आपको ध्यान रख ना है गुडविल के लिए closing rate clear? yes, आगे उसके बाद, यह second वाला case कैया है sir वो second वाला case वापस से URP वाला है सिखाया थाने URP कैसे निकालेंगे वो आप निकाल देना, वो simple है URP वाला part ठीक है, मुझे first part के लिए discuss करना था उसको उसके बाद, ओ, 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 वापस आ गया देखो financial instrument घुमपिर के ये जो जो भी question है न जहां किसी और index और FI को combination है वो सबसे important question है, ज्यान रखना, ठीक है अब इसमें क्या बोला गया सुनना सपोज मैंने foreign currency में loan लिया FCY मतलब foreign currency का shortcut है 6 million FCY, 6 million foreign currency में loan लिया loan लेने के लिए मैंने 2 lakh का खर्चा incur किया इसको बोलते है transaction cost समझता है ये वाला part, ठीक है उसके अलावा, interest 6 lakhs is payable every year तो ये आपका coupon हो जाता है, ठीक है फिर बोलते है redeem का होएगा 6 साल के बाद redeem होएगा at a premium premium का amount दिया हुए, नहीं दिया हुए लेकिन EIR directly दिया हुए, EIR कितना दिया हुए अपने को 12% का, ठीक है अब day 1 पे rate दिया हुए, year end पे rate दिया हुए average rate दिया हुए, ठीक है, मजा आ गया अब क्या करोगे, सुन लो what would be the appropriate accounting treatment for foreign currency loan in the books of makers ठीक है, अब ये FCY है लेकिन makers की currency क्या है, makers की currency रूपीज है तो वो तो रूपीज में record करेगा अब कैसे record करेगा, सुन ले ना मेरी बाद सबसे पहले, आपने जो भी loan लिया हुआ है, इसका आपन मेरेंगे cash load table, ठीक है, पहले आप क्या करो, पहले आप चाहो तो है ना, इसको FCY में बनाना, FCY में, पहले मतलब foreign currency में बनाओ, डिरेक्ली आप रूपीज में मत बनाओ, तो foreign currency में 60 lakhs का loan लिया था, 6 million में बना 60 lakhs, less 2 lakhs का transition cost था, ठीक है sir, हर साल आपको coupon पे करना 6 lakh का, 60 year में कितना repayment है हमको पता नहीं कि premium पे redeem हो रहा है, premium कितना बताया नहीं है, anyways, अब fair value क्या करेंगे, मैंने क्या सिखाया था, कोई CFI है, CFI मतलब कोई compound financial instrument है, नहीं, को relationship है, नहीं, को level and input है, नहीं, तो fair value का आप क्या करोगे, assume करोगे, fair value will be equal to transaction price less, financial liability case में आपन TC minus करते है, तो मेरा कितना हो गया, 58 lakhs हो गया, day one का fair value, ठीक है, उसके अलावा, question, step number 3, EI, step number 4, LAT, अब एक साल का बनाने का LAT, अब भली अपना रूपीज, अपना currency रूपीज है, रूपीज छोड़ो, FCY के अंदर बनाओ, पहले साल का, तो मैं opening लिखूंगा FCY के अंदर, interest लगाऊंगा 12% EIR पे, repayment जो करूँगा, coupon का करूँगा, closing मिलेगा, अब कैसे करना है सुनना, यह जो opening है, इसको आपन कौन से rate पे convert करते हैं, opening rate पे convert करेंगे, कर दो, रूपीज में निकालो, यह जो interest है, item में profit and loss का, कौन से rate पे convert करोगे, average rate convert करो, निकाल दो, repayment साल के end पे repay करते हो न, तो कौन से rate पे repay करोगे, closing rate पे निकाल दो, और जो closing balance बचता है, इसको आप कौन से rate पे convert करो, closing rate पे निकाल दो, अब होएगा क्या, आप जब रूपीज का opening plus interest minus repayment करोगे, तो closing से match नहीं करेगा, of course match नहीं करेगा, क्योंकि आप जब आप opening plus interest minus repayment करते हो, तो वो आता है 145, मुझे लेकर जाना है 162 तक, क्यों 162 कौन गया, because of exchange gain loss, अब ये gainे की loss है, बुद्धी लगाओ, 145 से liability को बढ़ाने का है 162 तक, liability बढ़ेगा तो gainे की loss है, loss है न, तो loss हो गया बैसा, simple, तो exchange loss, समझा, अब ये foreign currency transaction है, transaction है, तभी तो मैंने loan को closing rate पर रखा न, तो जो भी loss आएगा, ये आपका जाएगा profit and loss के अंदर, सब को समझा, मैंने क्या बोला, yes, कहानी हो, उसकी हो गई, खतम भाई साब, इसको भी आपन side कर देते है, उसके लावा, मॉक्टेस का question number 1 एक बार refer कर लेना, वो simple है, इसमें, question number 4 है वह बहुत बड़ी company का बहुत सारा data, ठीक है, इत्तो सारा item अगेरा दिये हुए, अपने को very good, अब आपको बहुत सा rate भी दिये हुए, किसके लिए कौन सा rate है, क्या rate है, सब दिया हुए, ठीक है, पूछा क्या है, पहले आके वो देखो, बोलता है, पहले define करो, monetary क्या होता है, non-monetary क्या होता है, तो define कर देना, monetary मतलब, जो realizable है, fixed and determinable units of currency में, non-monetary मतलब, जो monetary नहीं हो, non-monetary है, या बोल देना, which are not realizable, in fixed and determinable units of currency, अब बोलता है, balance sheet के हर एक item को, monetary, non-monetary बताओ, तो बता देना, monetary है कि non-monetary है, वो आप एक बार देखोगे, समझ आएगा, मैंने लिखके दिया हुआ है, और मैंने उसका explanation भी दिया हुआ है, explanation मतलब, जब आपने concept किया, तो वहां लिखाया है, मैंने कुंसा monetary, कुंसा non-monetary देख लेना, अब यह पहला पार, तो बोला है, बता यह monetary है, यह non-monetary, ऐसा भी बोला है, ठीक है, अगले इसमें बोलता है, translate कर करो, अब देखो, concernedseya, करते हैं तो, अगले। अदेखो, अब लुईक है, अब डिर्फेेश करते हुआ है, तो, मैं मैं आसाद़ करते समय हुआ, मैं, मोनेटरी, औन्मोनेटरी, करते हा है, गले वाल बोला हुआ है, डिसी फ्लिक अचला अर इधी हैं, इसीफाना कृष्च प्राइट गेम क्या किया, इन्हों ने प्राइटों को फसाया, कि बताओं मॉनिटरी के नॉनिटरी है, फिर जब आप ट्रांसलेट करोगे, डेबिट्स और क्रेडिट्स आपका टोटल मैच नहीं करेगा, जहां भी डिफरेंस है, वहां लिख देना, FCTR का बैलेंस है, वहां तो ट्रांसलेट करने को आया करना हुआ, ठीक है, तो उसके लिए बहुर कुछ है क्या है, इन्डेस 21, क्यों, हिला डालाना, क्या हो गया, अरे इस प्रतों मैं करूंगा, सरसे, अरे सरसे मोरी चुनरी जाए, सरक है, सरक, सरक, ठीक है, अब मेरेको 2-4 छोटे इन्डेस और क 33 में नहीं करा पाऊंगा, 33 कराऊंगा, रात हो जाएगी, 12 बजे तुम टार्गेटी अचीव नहीं कर पाऊंगा, सिंपल साहिसाब है, बराबर 33 का मैं तुमको लिंक डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिवेजन लेक्च्चर देखला ना, दो के आज का टार्गेट भी है, तुम समझ रहे हो क्या, तो आप मुझे 15 मिनिट दोगे ना, तो मैं 2 चार्टर छुटे करा दूंगा, ताकि आपको उस पे लोड़ना है, तुम समझे जल्दी हो जाएगा, वो खुद करोगे ता टाइम लगेगा, अब जो छोटे मोटे बाकी ब 34 के ओपर, जल्दी आजाओ, 34, 34, 34 में को फटाफट से आखराओ, 34, 34 में मैं बताओ, कंसेप्ट करना ही मत, सिधा क्वेशन पर आओ, मैं आपको इन्डेस 24 का भी ट्रिक बताओंगा, रिलेटेट पार्टी का बड़े टेंशन आदाना तुम लोगको कुछ नहीं हो उसके अ जल्दी से आजाओ, अच्छा मुझे लगता है, इस बार CSR भी आ सकते हैं, CSR का यह आखरी अटेंप्ट है, श्रद्धान जली देने के लिए, पूछलेगा 6 मक का वो, श्रद्धान जली टेंप्ट है CSR का करके चले जाना कराऊंगा, मैं टेंशन बंद अधर कराऊंगा, इधर फटा फट से आजाओ, इंटरें फिनांचल लिपोर्टिंग के अंदर, जल्दी से आजाओ, सबसे पहले कुण सा क्वेशन करना है, हाँ, इंडेस टू करेंगे, ए स्री, लेस्टेशन नमबर टू करेंगे, जल्दी से देखो ना, इधर, क्या बोलता है सुनो, एक इ इसे अधर करूँगा लॉस, बराबर, तो मेरा नेट इंकम कितना हो गया, अब मैं को टैक्स कितना भरना है, इसको बर 40 पसंट, सुन दो, तो मैं 40 पसंट लगाऊंगा, तो कितना है का, 1200 का मेरा इंकम टैक्स आ गया, अब ऐसे मत निकालना का भी इंकम टैक्स, आपको सिफ करन्ड यर का प्रॉफित, नॉट आफटर लकेरी फरवर्वर्ड लॉस, एक्स्लूडिंग दा करी फर्वर्वर्वर्ड लॉस, शिफ करन्ड यर का प्रॉफित, तो 1200 डिवाईड बाइ 3600 करोगे, तो उससे आपको मैं लिगा एक एवरेज रेट, 1200 डिवाईड 3600 कितना आया मेरे इंकम कितना 900 उस पे rate कितना tax rate 33.33% ऐसा तो कितना आयगा मेरे इंकम कितना 900 उस पे इंकम कितना 300 ऐसा निकालना है आपको तुमको समझ पड़ा मैंने क्या बोला किस तरीके से बोला है यह सर समझ गया ना सर सिंपल है तुमको मैं इसका नोट्स भी खुल के दिखा दू आपको फटावर्स से अटाओ इसको इसका टाइम आ गया में को लग रहा है हो गया इसका काम यह बोल रहा है मिरको बगस दो तो इन इसको बोलेंगे तू भी रूख पढ़गे जा चलो आज़ो इदर अपना हाँ इलस्ट्रेशन नमबर टू यह देख लो तो 1200 डिवाइड बे 3000 मत करना 3600 करना ठीक है तो 33.33% होएगा हर क्वार्टर पे इतना अपलाई करना है आपको समझा यह ध्यान दतना ओके सर आगे बढ़ेंगे देखो आइपड थके का आपन नहीं धंगने वाले भाई आपन तो निच्छोड के चलेंगे इसको पूरा इलस्ट्रेशन नंबर 4 में लाश में कराऊंगा पहले 5 पे आजाओ और में बाद में कराऊंगा पहले 5 पे आजाओ करेंगे, बाद में बुक करेंगा चलेगा तो 50% बाद में बुक करेंगा जब ले लिया सब्या इसको चोड़े आगे exceptional loss of 28,000 50% have been deferred चलेगा क्या? नहीं चलेगा आज ही minus के 50% गी फाइल expenditure पर्टेनी तो 3rd quarter इस deferred पूरा deferring कर दिया 5 लाग चलेगा क्या नहीं चलेगा भाई जब का खर्चा तब भुक करो तो ये जो जितना भी defer कैसा आज भुक करने का है तो बुक किया आपको मिलेगा correct profit तो हर एक चीज का एक लाइन में रीजन देने का और correct profit निकालने का पाच माग इसका चार या पाच माग फ्रीका मिलेगा आपको इसका कर के आओगे तो मज़ा आ जाएगा भाई आगे बढ़ो सर उसके अलावा हाँ ये भी दिया हुआ है चलो वो दो क्या बोलता सुनो हर साल आप 15,000 का profit earn करोगे ठीक है slap कैसा है tax का 20% पहले 20,000 पे और 40% बाकी earnings पे है ठीक है अब इसका मतलब क्या है अगर आप पहले 20,000 पे पहले income निकालो चलो income कितनी आपकी 15 into 4 quarters तो 60,000 का आपकी income होगी अब आपको पूरी income पे same tax नहीं लग रहा न आपको बोला कि पहले 20,000 पे आपको tax किता लगाएंगे पहले 20,000 पे आपका tax लगाएंगे सिर्फ वो सिफ 20% बराबर तो चलो मैं निकाल के दिखाता आपको कैसा होगा चलो दी time बचेगा आपना उपर इदर गया वो उत्रड़ मैं तो मैं करी लेता ये रह देखो अब इसमें बोला हुआ है देखो simple एक average annual tax rate निकालना होता है इसका formula बड़ा simple है total tax expense divided by total profit tax expense कितना है बुला पहले 20 पर 20% आखरी challenge पर 40% इससे मिलेगा tax expense बराबर डिवाइब पर total profit कितना 60 मिलेगा एक average rate हर quarter के profit पर ये average rate लगाने आपको तो हर quarter में कितना profit कम है 15 इतना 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 बराबर ठीक है उसके बाद illustration number 7 7 में क्या बोलता है अब बोलता है अपने पास दो nature की income है एक normal income है और इसी के अंदर capital gain भी है तो जब दो nature की income है तो दो अलग rate निकालना दो nature की income है तो दो अलग rate निकालना ठीक है तो मेरे दो निकलेंगे weighted average rate तो capital gain को बाद में इससे मुझे मिलेगा total income मतलब 33 नहीं 25 से divide करना क्योंकि मुझे दो अलग rate निकालना है normal income का अलग CG का अलग तो मेरे को normal income का rate कितना मिलेगा मेरे ख्याल से मिलेगा 38% capital gain का rate single दिया है 12% अब क्या करना है जिस साल जिस nature की income होई है वो rate लगाना suppose quarter में कौन सी income होई normal income तो normal rate second quarter में कौन सी income होई समझा simple है मतलब दो nature की income है तो दो अलग rate निकालने का जिस quarter में जो income वो quarter में लगा देना आगे illustration number 8 तो कुछ है नी इसके अंदर 7 यहां दिया होई ठीक है मैं slow slow scroll कर था कि hang ना हो जाए illustration number 10 सुन लो 10 में क्या बोलता है अब मैं simple चीपा बताता हू कभी-कभी क्या होता है अपने सारे quarter दो अलग financial में fall कर रहे होते है वो बोलता है मेरा tax में year end क्या है 31st March बट मेरा accounting year end December है तो taxation के हिसाब से अगर आपको suppose December मेरा accounting year end है तो देखो quarter कैसे दिया हुए पहला quarter दिया हुए March ending, June ending, September ending, December ending तो accounting के साब से quarter दिया हुए लेकिन taxation के हिसाब से एक quarter मेरा previous financial में fall कर रहे है और बाकी quarter मेरे अगले financial में fall कर रहे है तो जब quarters आपके अलग-अलग financial में fall कर रहे है तो अलग financial year का अलग rate निकलेगा question में अलग rate दिया हुए वो बोला हुए कि पिछले साल मेरा rate 25% था तो जो quarter पिछले साल में fall कर रहे है ऐस पर taxation उस पर 25% का rate लगाना और बोलते है current year में आपका rate 30% था तो जितने भी quarter current year में fall कर रहे है उस पर 30% का rate लगाना simple इतना ही करना था इसके ओपर उसके अलावा question number one is same वो पता है क्या खर्चा differ करते वे चल रहे है नहीं चलेगा जिस साल का खर्चा है उस quarter पिक करने का question number two एक बार रीड कर लेना बस भाई साब question number two एक बार रीड कर लेना बस ठीक है अच्छा इसमें एक और आता है चीज वो होता है comparative बनाने का दो चीज बाकी है तो comparative वाला पाट सुन लो comparative कौन से कौन से बनते है ठीक है सबसे पहले interim financial reporting के comparative ऐसा मालो मेरा ये current quarter है तो balance sheet में comparative क्या बनता है एक तो balance sheet for the quarter for the year नहीं बनती है as on date बनती है तो मेरा quarter का बेंड हो रहा है तो एक तो बनेगा as on date और इसका immediately financial year बनाने का अगर आपने किताब में ऐसा रहागा ना previously as on date हो काटो वो ऐसा रहता है previous financial year का मतलब अगर सब्समेर करण quarter 31st December 24 है इसका immediately preceding financial year का end गया है 31st March 24 तो तब का देना है आपको पहला चीज़ second चीज़ PNL में कुन से कुन से आपको relevant comparators देने है तो अगर आपका current quarter ये है तो PNL तो बनता है for the quarter for the year तो ये पहले तो एक तो दोगे current period का और एक दोगे आप year to date इसका मतलब suppose quarter and hour 31 December में तो एक आप दोगे सिर्फ तीन महिने का एक आप दोगे शुरुवात से तीन महिने का शुरुवात चलेगा December तक नौ महिने का basically year to date और इन दोनों का previous सरका exact comparative cash flow में क्या देते हो cash flow में आप वो दोगे year to date और उसका comparative SOC में same year to date और उसका comparative यहां नदो आप अब एक last question बच जाते है अपना comparative करके जाओ भाई पिछले बार के शायद RTP के अंदर था वो पिछले बार के RTP के अंदर था तो मैंने करवा दिया वो चीज़ भी आपको उसके अलावा एक question बचता है जो है किदर गया आजा फटावट भाई बेपना प्यार है आजा भाई इसका आगया अंतिम समय आगया इसका मुझे लग रहे है अरे आ आओ राजा आओ अरे आजा आई निरा भाई आगया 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 सर इलेसर नमबर फूर तडड़ तड़ड़ क्या रहा था इधम पूरा इधम पूरा तुमको ऐसा निचोड रहा है वो सुन लो पिक्स प्रडक्शन ओवरेट्स और फिनांचल इस 10,000 ठीक है नॉर्मल कपासिटी कितना है आपका इधिस 2,000 यादे इंडेस तू में पढ़ाता पिक्स्ट ओवरेड को नॉर्मल या एक्च्वल विच्वर इस हायर से डिवाइड करेंगे बराबर तो मेरा नॉर्मल है 2,000 एक्च्वल है 1,900 किस से अब आपको सिफ यह बताना है कि 25,000 में से मैं inventory के cost में कितना capitalize करूंगा और unabsorbed मानके कितना profit loss में transfer करूंगा तो कैसे करेंगे सर सुन लो सबसे पहले आपने निकाला per unit 5 रुपया आया वो तुम लोको ठीक है बेस्ट अनन और्मल एक्च्वल विच्वर इस हायर ठीक है अ आप quarter 1 में आपने कितना actual में बनाया 400 metric ton तो क्या करेंगे 400 into 5 रुपिया इतना आप capitalized कर पाऊगे लेकिन पर quarter का overhead cost 2500 तो उसमें से आपने सिर्ट 2000 capitalized किया बाकि 500 रुपिया एन अब्सॉर्ब्ड ओवरेट प्रॉफिटल लॉस अब second quarter में आऊगे second quarter में जब आऊगे सिर्फ second quarter का मत देखना year to date देखना तो year to date में कैसे करेंगे सर उस case में आप सिर्फ हुआ सिर्फ quarter 2 का मत देखना quarter 1 में कितना बनाया quarter 2 में कितना बनाया तो मैं बोलू हजार रुट के हिसाब से अगर आप देखोगे तो पाँच हजार रुपया कैप्लाइस हो जाना चाहिए मैं बोलू तिल क्वाटर टू 5000 खर्चापन कर भी चुके है तो अब इसका मैं थोड़ा बाइफिकेशन दिया रिजनिंग दिया है 5000 में से 2000 आपने क्वाटर बन में कैप्लाइस कर दिया था अब वह बोलता है कि आपको रिवर्स करना पड़ेगा क्योंकि हमने बेटर परफॉर्म कर दिया यह क्वाटर टू के अंदर तो जितना भी ट्रांस्वर्स के था पी अनल में वह रिवर्स करके कॉस्ट में अलोकेट करो और जितना भी क्वाटर टू का वह तो आप अलोकेट करोगे कॉस्ट में इंवेंटरी कॉस्ट में सिंपल उसके बाद कॉर्टर टी में यह टू डेट देखो फिफ्टीन हंडेड मैं बूलो आपन कट्टू कट चल रहे है है ना तो इसमें भी पूरा का पूरा आप कैपलेस करोगे और आखिर में क्या बोलता है यह कॉर्टर फोर में टिल डेट बनाए 1900 सो यूनिट से आपन चूग गए तो क्या करेंगे अगर आप नैंटीन हंड का देखोगे आलोकेशन तो इंटू 5 करेंगे तो 9500 आएगा टोटल आप इतना ही कैपलेस कर पाओगे जो करेंट क्वाटर अब है ना सुनो इंटेस 24 प्या जाते है इंटेस 24 नॉर्मली मेरेको थोड़ा चांस कम लगते है तो बी ओनेस्ट बट आप वह बोल रहे हो कराओ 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 तो मैं थोड़ा ज्यान देता हो उसके उपर सुन लो क्या करना आपको मैं एक आपको काम दूंगा वह काम अग लिखा है spoiler alert ठीक है spoiler alert देख लेना ठीक है मैंने बोला हुआ है कि कौन से वारा relation relative party नहीं होते है spoiler alert देख लोगे तो काम बन जाएगा हर एक question बन जाएगा जहां मैंने लिखा है spoiler alert जैसे for example एक आदमी है वो दो जगे KMP है तो just because वो दो जगे KMP है that doesn't mean ने दोनों company होगी related बर suppose यह आदमी है यह दो जगे इसका influence है just because दो जगे influence है that doesn't mean कि यह दो होगी related बराबर एक जगे KMP एक जगे influence तो भी नहीं होगा related एक जगे पे at least control होना जरूरी है control KMP होता तो चल जाता control influence होता चल जाता लेकिन KMP और influence असे तो नहीं चलेगा ध्यान रखना यह spoiler याद रखन second यह देख लो suppose एक parent company है उसकी दो subsidiary तो associate है तो यह subsidiary आपस में हो जाती है related लेकिन अगर एक parent की दो associate है यह दो associate आपस में related नहीं होती है ज्यान रखना तुम समझा मैंने क्या बोला similarly suppose एक parent की दो associate है एक A1 एक A2 parent is related to A1 parent is related to A2 बट A1 और A2 related नहीं होते है समझा ठीक है उसके इसके इलावा मैंने यह spoiler वगेरा दिया हुआ इधर उसके अलावा एक और spoiler last spoiler सुनना government company का अगर किसी company में stake है तो exemption हो पता है CF उसके कुछ requirements exemption है exemption है exemption वो disclosure है लेकिन अगर government company का किसी individual में relation है for example government company का subsidiary S limited अब S का एक KMP है ठीक है सौरब तो होता किया है this KMP and government company also become related government company इस KMP के साथ disclosure करने से exemption available नहीं है वो बलते ना government company हो तो आप थोड़े बहुत exemption ले से तो disclosure से वो सिफ government company को किसी और company के relation में है अगर government company का relation person के साथ है तो कोई exemption अवेलेबल नहीं है समझा मैंने क्या बोला येस उसके इलावा जब मैं कहता हूँ कि आपके लिए कोई भी associate related है तो उस associate का subsidiary भी आपके लिए होता है related जब मैं कहता हूँ आपके लिए कोई subsidiary related है, तो subsidiary का subsidiary भी होता आपके related, लेकिन जब मैं कहता है, आपका कोई associate है तो ये A और B तो हो गए related लेकिन associate का associate is not related, तुम समझे किया, जैसा अगर associate का subsidiary होता, तो ये होता आपसे related लेकिन associate का associated related आपसे नहीं होता, ध्यान रखना है वाला बाट ठीक है यह 3-4 spoiler कर लोगे ना मेरी guarantee है तुम एक question बता तो जो solve नहीं होता है वो तुम 15-20 minute दिमाग खाऊगे ना उसमें कुछ नहीं है ये 4 spoiler देखो चार बार देखनेगा इसको हरे को और चोग चाप question करके जाओ मेरी guarantee है 10 minute के अंदर solve एगे देख ले ना CSR के लिए आजाओ किदर है मेरा CSR रोग जाओ CSR में दो ही चीज़े आद रखना मैं आपको जो revision 10 minute का उसका भी situation देता हूँ लोग इससे भी छोटा करके देता हूँ सुनलो अभी दो चीज़े आद रखना एक किसको applicable है तो उसमें 3 चीज़ चेक करनेगा कोई भी 1 minute का तो CSR applicable हो जाएगा ठीक है preceding financial data चेक करना है क्या चेक करना है अगर किसी भी कंबेंगा net worth 500 या उससे जादा है या फिर turnover 1000 या उससे जादा है या फिर net profit 5 crore या उससे जादा है तो आपको CSR का criteria requirement meet हो जाएगा CSR applicable हो जाएगा अब याद कैसे करेंगे जिदर जिदर N है वाँ amount 5 है और T से turnover T से 10 कैसे भी आत करो भाई तुम्हारी मर्जी है तो net worth 500 या उससे उपर turnover T से 10 1000 या उससे उपर net profit again एन आय तो 5 5 crore से उपर तीनों में से कोई भी एक meet हुआ preceding financial year का तो आपको CSR applicable हो जाएगा ठीक है उसके बाद applicable हो तो क्या करने का खर्चा incur करने का और committee बनाने का अब आप बोलोगे सर ये committee को लेकर रहना बहुत सारा amendment आपको के अंदर अरे वो तुम्हारे काम का नहीं है बबाबा एक बार हीड करके आगे बढ़ जाना उसको उसमें देखना भी है करेंट एर को छोड़के तीन साल देखना 16, 17, 15, 16, 14, 15 उन तीन साल का average profit निकालना suppose 100, 120, 140 add करना, divide by 3 करना उससे मिलेगा average उसका 2% 2% of average and profit of during 3 immediately preceding financial year ये दो चीज़ याद रहेगा एक आपका criteria का मेंटेगा और कितना खर्चा करना है ये पहना चीज़ second चीज़ मैं बीच में नहीं जा रहा है आपको देखना तो 10 मिट का वीडियो देख लेना उसके अंदर बताया है बट जो काम की बात इसमें भी कर रहा हूँ कभी-कभी क्या होता है अगर आप कोई goods बेशते हो market में लेकिन आपने उसको discount में दिया और एक्जामपल सब्सक्राइब बेशता हो और मैंने अभी क्या किया मैं पारले जी बिसक्राइब बेशता हो लेकिन मैंने flood वगर आया थे तो पारले जी को मैंने 40% discount में दिया है ना तो क्या यह 40% discount पर देने को भी CSR माना जाएगा किया तो इसका एक simple सा logic के ध्यान रखना इसको आपन CSR कम मनेंगे जब यह discount आपने normal course of business से भार दिया है मतलब यह normal discount आप कभी देते ही नहीं हो बट आपने क्योंकि flood आया इसलिए discount दिया तो यह CSR माना जाएगा मतलब जित्ता भी discount यह उत्ता CSR खर्चा माना जाएगा लेकिन अगर सब आप normally भी 40% discount देते हो और आप बोलो flat आते हो वापस 40% दे रहा हूँ यह कोई CSR नहीं है तुमको समझा मैंने क्या बोला अच्छा अब question क्या होता है सुनना दिया है तो हर question में ICN assume किया है कि जो भी discount दिया है वो मानता है कि normal course of business में दिया है तो आपने जो normal course of business में discount दिया है अगर exact वो ही discount आपने CSR में भी दिया है तो उसको CSR expenditure नहीं करेंगे बराबर तुमको समझ मैं आए मैंने क्या बोला आपको तुमको समझ मैं आया मैंने क्या बोला तो ये दो डैप के खर्चे है अब मैं आपको उसको question दिखाता हूँ आज ओफटाफट से रोको अच्छा एक और चीज़ अगर किसी साल में खर्चा excess incur किया है आपने तो क्या हम CSR का expenditure carry forward कर सकते है क्या तो बोलते कर सकते हो carry forward कित्ते साल तक carry forward करोगे तीन साल तक आप carry forward कर सकते हो कित्ते साल तक तीन साल तक you can carry forward सबको समझ मैं मेरी बात वो ऐसे है के पुराने question में उन्होंने solution change नहीं किया तो आपको दिखीगा कहीं कहीं बोला not carry forward नहीं इसमें बहुत सार डेटा दिया हुआ है, सिफ प्रीवेसर का चेक करना, बराबर कोई भी एक मीट करना चाहिए, क्या था, टर्न ओवर 1,000, नेट वर्थ 500, और नेट प्रॉफिट पाच करोड, नेट प्रॉफिट मीट कर गया, प्रीवेसर में सेसर अपलेकेबल, क्या करने का कमीटी बनाने का, और खर्चा करने का, ठीक है, अभी कमीटी की लिमिट है मेरीकाच, पचास लाग की कुछ लिमिट है ऐसा, कुछ खर्चा अगर आपका सेसर का 50 लाक्स के उपर है, तो ही कमीटी बनेगी, वो एक बाद देख लेना बस, ठीक है, एक यह हो गया, उसके अला क्योंकि प्रीवेस रकाई देखना है, अब इसमें एक और बात बोली है, बोलता है, पेंडेमिक आया, तो मैंने अक्टिविटी कंड़क किया, यह नहीं बोला है कि डिसकाउंट देना आपका नॉर्मल अक्टिविटी है या नहीं है, मैंने क्या बताया था, जब भी भी ड अगर आपने खर्चा किया है, कोर्ष्व बिजनस में शुड नॉर्ट कंड़िचर ईंकर इंद कोर्ष्व मीस बिजनस और वो नीचे बोला है, अगर तुमको लगता है कि और एकोर्ष्व में किया है, तोफ सुधट में मैंनेजमेंट देखओ, तो देखोगमें टेटमें the preceding financial year 1.8 CR please note that the company commenced its commercial activity only on the first day of immediately preceding financial year accountant बोलता है that CSR not applicable since it is 1 year old and in case if it is applicable he wants to carry forward the excess आज के इसाब से क्या आप excess carry forward कर सकते हो the answer is yes you can carry forward वो पहले दिया वा रहेगा शयाद पुराना question रहेगा नहीं कर सकते है लेकिन आज कर सकते हो मेरे साब से ध्यान रखना कर सकते हैं वा दिया वाईशत कर सकते है anyways उसके बाद question number 3 क्या बोलता है सुन लो audited or provisional figures दिये वे ठीक है company has spent 55,000 for vocational youth का development वगेरा क्या है very good company has also provided considerable discount under the underprivileged cost of which is 3,50,000 अब बोलता है company को carry forward करना है खर्चे को बतावे जो discount वगेरा दिया ये चलेगा क्या discount वगेरा नहीं चौल भी देखो बोलाव है पहले देखते कि vocational पे खर्चा किया वो permissible है however 3,50,000 at concessional rate does not qualify CSR expenditure वो ही है वापस से question number 4 वापस से वो ही गाना गाएगा पहले applicable है कि नहीं है तो प्रीवेसर का देख फिर बोलेगा फिर मैंने वो discount दिया किदर discount दिखाऊ इनका देखो क्या बोलता है decided to sell bathroom access rate 0.5 per unit which will qualify CSR expenditure है ना ठीक है इसमे शायद वो नहीं बोलावे बोलावे का देख लू एक बार पढ़ी लेते है आपन during the financial year on sale of certain selected item bathroom accessories 0.5 per unit was sold will be contributed to save water foundation which will qualify CSR expense वो खुदी बोलता है कि schedule 3 में qualify कर रहा है consequently by year end company recognized 1,50,000 expenditure however only 50% of the amount was paid by the foundation अब बोलता है इतना recognized कर लिया है लेकिन payment हमने 50% ही किया है तो काम चलेगा क्या चलता है अगर आप payment बात में करने वालो चलेगा फिर भी आज 1,50,000 को मान सकते हो CSR का खर्चा बट वो जो भी payment है तुरंत उसका कुछ अपने को amount transfer कर देना होता है unspent CSR account के अंदर बराबर ध्यान रखना वह या separate bank account के अंदर वो बोला हुए अप्लिकेब्टी का बात कर सबसे पहले तो applicable तो है फिर next part पढ़ लो the companies obliged to spend a sum of 1,50,000 है न hence 1,50,000 will qualify CSR expenditure मतलब ये concession वाला निये दूसरा है since only 50% has been paid provision for balance 50% शुड भी मेड और कुछ निये इसके अंतर खतम तो ये मेरे ख्याल से CSR के लिए आप जितने भी MTP, RTP वाले questions 123, 4S, R, A कर लेना ठीके काम बन जाएगा आपका अब काफी बच्चे पुछते सर ये इसका बता हो integrated reporting का इसका क्या करे भाई ये कोई पढ़ने का जरूरत है का मतलब पढ़ाने का जरूरत है का ये तुम क्या करने का question देखने का read करने का आगे बढ़ने का इसके जितने भी क्वेशन है फोड़ा बध point तक तक चले जाने का directly question करने का directly question करने का इसका मैंने board note जाना बहुत पहले डाला था टेलिग्राम के उपर तो वो देख लो तुमको मिल जाएगा question इतना करोगे काम बन जाएगा 9 बज गए भाई कब से बेठे अरे कब से बेठे है सर लेकिन फाइनली देखो अभी मैं बता दो क्या क्या अपना रहे गया है सुननो 101 33 और 7 मेरे ख्याल से मेरे को जहां तक ध्याना रहे अपना इतना ही रहे गया है 101 33 7 बस आपने भाई बहुत अच्छा coverage किया है तुम देखोगे न तुमने बहुत अच्छा coverage किया है भाई अगर तुम देखा जाए तो ध्यान से बराबर तो इसका tension मतलो मैं description box पर रिविजन का लिंक डाल दूँगा इसको अभी मत revise करना जब chapter खुल के बैठोगे न तब उत्ता revision video देखना सिधा question पर जम चले जाए ठीक है तो यह इसको छोड़के आपने करीबन करीबन 20 indices और एक CSR मतलब 21 और इंटेटर रिपूर्लिम चोड़ा बहुत तुमसे अगर तुम कहते हो ना कि तुम capable नहीं हो तुम गलत हो तुम कहते हो ना सा मिरसे बैठा नहीं जाता है तुम गलत हो तुम कहते हो ना सा मिरसे अगर तुम अभी सोचो ना there are more than 1100 students till life इसका मतलब तुम सब में कपैस्टिव है ना बैठने की तुम बैठ तो गए हो अब तुम जब यह कहते हो ना कि सर मेरसे हो नी रहे तुमसे हो सब रहे तुमसे कर्म नी रहे हो परक है और मैं बोलू तुम पहले कितने भी तुमारे क तुम पहले पड़े नई पड़े ठीक है आखरी के दिन सबसे ज़्यादा मैटर करेंगे I have seen students do blunders in their study leaf लेकिन आखरी के एक दो मेरे में पिक करके लाश के डेड़ दिन पास दिन में उठाके और पास हो जाते है क्योंकि यहां से थंडे रहते है और पूरा बहस दने का ट् करने बैठ जाना जितने question आपने पहली बार शड़ी करते समय मार्क किये ना उतने ही करना अपने marking बे भरोसा करना तुमने नहीं किये तो मैंने बताए ने LDR उतने करके चले जाना आईम बचे तो और देख लेना समझता तुम लोग यह वाला पाट पहली चीज सेकेंड ची है तुम 11 घंटे में अपने effective 10 घंटा पढ़ाई किया है कितना घंटा पढ़ाई किया है 10 घंटा अपने पढ़ाई किया है तो अब एक बाद आपको ध्यान रखनी है सिर्फ कि आज कमा को target दे रहा हूं 16, 38, 40, 36 यह करके ही सोगे यह करे बिना आप नहीं सोगया अच्छ और मेरी guarantee है लिख के लेलो हो जाएगा लिख के लेलो हो जाएगा क्योंकि आपना fresh fresh किया है अभी तो इतना मेरत से पढ़ा है और कोई भी पार्ट भूल से आपको चुटा से लगे ना मेरको याद नहीं आ रहा उतना पार्ट अरे खोलना मेरत फटा पढ़ से उतना कि दर कुछ नहीं देखने वाला तुमको कोई परिशान नहीं करेगा फटा फट जाके देख लेना ठीक है जरुद पढ़ी तो देखना उसके लावा अभी जब पढ़ोगे तो जो concept recall नहीं हुआ सिव उतना concept देखना और direct question पर जम मारना concept word by word पढ़ने में time खोटी मत करना अब question कैसे करेंगे सर रिफर करेंगा नहीं बबबा यहीं गलती करोगे अब मैंने तुमको 25 तीस question में चाप्टर में चार पाच छे साथ question बताए ना उसको at least scribble तो कर लो detail में करने का time नहीं स्क्रिबल तो कर सकतो ना बाजू में डाइरी लेके बैटो ना यहाईगा आज question के तो practice करो लिखके यही करना है अगर refer करना होता तो refer तो कर लिया ना बबाभी कितना refer करोगे तो थोड़े बहुत कुशन तो लिखके करो एक्जाम में हाथ चलना चाहिए दिमाग नहीं चलना दिमाग तो चलेगा बट हाथ भी चलना चाहिए तुम समझे मेरी बात ठीक है तो यह आपको मैंना आज कर टार्गेट दिया है आप टार्गेट अचीव करोगे और दिल से चीए तो आना marathon पर comment करके जाना टार्गेट डन नहीं करोगो तो भी चलेगा दिल से ऐसा बोल देना ऐसे वहां से आवर लगा देना जब भी टार्गेट करो अकसर हो गया सुनाई दे देगा मिर को क्या बात कर रहे है सर बोल देना अच्छा लगेगा ठीक है और किसी में और हिम्मत बचे कोई हो late night वाला तो 10541 जो भी आप उठा सको आगे उठा लेना भाई कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ठीक है कल आपन मिलेंगे marathon में कल का मेरा target क्या है कल मै उठाँगा major major topics financial instrument, business combination, CFS, share based payment है ना फिर मैं कोशिश करूँगा अगर समय बचता है तो मैं 115-116 भी लो मेरी कोशिश पूरी रहेगी मुझा पता आप बोलो को सब ले लो लेकिन again time जितना time में जितना कर पाएंगे उस हिसाब से ठीक है कोशिश करेंगे जितना कीचा के उस वो जबता खुझ लिखके practice नहीं किया मज़ा ही नहीं आएगा तो जब सारे इंडेस हो जाएंगे marathon में तो वो खुझ से एक बर कर लेना हर चीज के लिए dependency करने के जरुवत अपने को नहीं है क्योंकि practice कर लेना ठीक है मुझे लगता है कि वो आ सकता है आ सकता है आ सकता है आपको छोड़ दो आपको करके जाना है जितना आपने किया वो करना है कोई chapter अगर पहले छोड़ा हुआ है नया पढ़ने का stunt मत मारना मुझे ठीक है आखरी चीज I would like to wish you all the best for exams ठीक है आप सबसे आप सबको शुक्रिया कि आप सुबे से शाहन तक बैठे थे ना पता मेरे साथ है मुझे जब आप ऐसा support करता है तो मुझे भी अच्छा लगता है तो हम दोने इतनी महनत किया ना मजा कब आएगा जब रिजल्ट आएगा तो अपने को सब उको अच्छे से महनत करनी है ठीक है उसके अलावा एक आखरी चीज रिक्वेश्ट करूंगा marathon पसंद जब आपका break time होगा खतम होने के बाद कि comment करके चले जाना मैंने बताया था उसका अपना क्या motive है कि पहुंच जाए कुछ लोगों तक ज्यादा लोगों तक पहुंच जा है ठीक है उसके अलावा ज्यादा कुछ बोलूंगा निया आपसे सिफ उमीद रखूंगा बच्छा आपने इनको अभी लेते जिसको लेट हो रहा देखें लीव दो चार मिनट थोड़ा फ्रेश हो लेते आपन भाई साब हैं ना इंटोन देखो शुबम सर अरे रहे दूम क्या मचा दी सर हम जब राप-प के समें और आपने बड़ा टाइम पे कॉल गिया है मुझे लगता आप भी मेराथन देख रहे हैं सर अब सर एक बात थोड़ा सा हिल्प कर दो देखो सबको बता है आप रहें करो सबको पता है एफर में एड़ी रिमार्क्स आई तो सर ऐसा कुछ टिप्स होता है जो शायद आपको बेटर पता है तो अगर सर अब 30-40 शेकंड को बता बहुत तो मज़ा आजाएगा सर आपने जो आखरी में अच्छी बहुत ही प्यारी बात बोली ना बच्चों को आपने थोड़े कोशन खुद हाथ से प्रेक्टिस करना येस तो मुझे लगता है बहुत बढ़ी चीज रहती है पर मैं सच्छी बता हूं सर मैंना जनरली अगरा तो इस सादगी के साथ जो आपने एक पॉइंट को डिटेल में बच्चों के साथ कंसिडर किया है मतलब मैं सच्छी बता हूं सर्मेर को मेरा एक रिकॉल हो गया क्या बात है सर्याद आप तो रैंकर आपको याद रहता है यह सर्थ बच्चों को मुझे लगता है अभी देखो एफार स्यादा मुझे लगता जरुवत वैसे ओडिट में होती है क्या कहते हो गाइस येस येस सर येस बताइए बताइए सुन रहे हैं अगले तीन पेपर अच्छे हो जाएंगे और सर एक बात बताओ टेंशन लेकर पढ़ने से काम बनता है क्या इसी बात पर खुशी से बढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे तो ये भाई इस लाइन का बहुत डीप मीनिंग है कभी भी टेंशन मत लेना जितना हो सके अपना बैस देने का ट्राइब करना राइट शुभम सर आखरी कुछ एका दो लाइन आप कहना चोगे बच्चों से नहीं सर मैं बच्चों से बस यही रिक्वेस्ट करूँ है जैसे अकाश तर ने आज आज आपको पॉजिटिवली पढ़ाया आज अकाश तर ने आज आज आपको दिखा दिया कि 10 घंटे 11 घंटे कैसे पॉलिटी स्टेडिक है यही आपने बस अपना कंटिन्यू करना अगल अगर आज का मैंने अगर दुबार आ जाना इसी स्पीड से इसकी दुगनी एंजरी से कराऊंगा आपको ठीक है तो मज़ा आ जाएगा भाइस on that note thank you so much everyone first thing मैं लाश मैं आपके सबके नाम लेना चाहूंगा जितने लोग मेरे को दीखरें इतने starting से तुम बैटे हो thank you आरुशी वरुन रूपल जतिन कुमार अंसा उमकार वरुन यश देवानशी विधी सेजल दानेश सौमया आकाश मांसी उनकार शेफाली यश कवन अभिशेक अमोल आस्था अलिशा रिया प्रिंसी स्वाती जैश अमोल मयूर अरे बापरे मैं पागल हो जाओंगा thank you so much आस्ता, thank you so much दुरूवी, thank you अश्विनी, thank you गोपाल, thank you दीप, thank you so much कृतिका, thank you महक, thank you सिधात, thank you वेशनवी, thank you रौनक, thank you everyone, I wish you all the best for exams guys, आतंग बचा देना यार, इसी बात पर, अब मैं कर सबता हो कि अब मेरी energy खतम हो गए है, thank you so much, target आपको दे दिया है मैंने, bye bye everyone, take care, see you all, love you all, bye bye, दिल से love you, bye